पहली क्लास में आज हम आपको सिलेबस दिखाएंगे और पाठ्यक्रम दिखाएंगे। स्पेलिंग देखना मेरी सही है क्योंकि अंग्रेजी हमारी थोड़ी गोल है। सिलेबस सही है ना? तो ये क्या है भैया? सिलेबस यानी पाठ्यक्रम। सिलेबस क्या क्या है, मीन्स जैसे कहते हैं ना, बड़ी लड़ाई लड़ने के लिए हमें पूरी तैयारी के साथ आना पड़ता है। कमेंट हम किसी का नहीं पढ़ेंगे अभी, कमेंट लास्ट में पढ़ेंगे, जो जुड़े रहेंगे, जो नहीं जुड़े रहेंगे जाएं, राम राम। सिलेबस में आ जाओ भैया, देख लो क्या क्या पढ़ना है, पहले से तैयारी हो जाए बेहतरीन तरीके से। जैसा कि आप सभी जानते हो गणित में लगभग चैप्टर सबका सेम रहता है, कुछ अलग नहीं रहता है। लगभग सारे चैप्टर हर एक परीक्षा में आते हैं math में। लेकिन बीमारी एक है कि जब तक बैनर नहीं लगेगा यूपी पुलिस का तब तक बच्चा पढ़ेगा नहीं। ssc में भी संख्या पद्धति पढ़ाएंगे, पुलिस में भी संख्या पद्धति पढ़ाएंगे, लेकिन जब तक बैनर में टाइटल में लिखा नहीं जाएगा यूपी पुलिस में तब तक नहीं पढ़ेंगे। हाँ, परीक्षा में कुछ परीक्षाओं में क्वेश्चन के लेवल ऊपर नीचे होते हैं, बट पाठ्यक्रम लगभग सेम होता है, तो आप पढ़ के बहुत कुछ सीख सकते हैं। चलिए आइए देख लेते हैं। संख्या पद्धति आप पढ़ेंगे जिसको बोलते हैं इंग्लिश में नंबर सिस्टम। दूसरा चैप्टर आप सिंप्लीफिकेशन पढ़ेंगे, इसी के अंतर्गत आप बोर्ड मास रूल वगैरह पढ़ते हैं, ठीक है, बड़ा ही फेमस चैप्टर है ये। और संख्या पद्धति में आप क्या क्या पढ़ेंगे, पहले मैं चैप्टर का नाम एक बार दिखा देता हूं, फिर मैं आगे बात करूंगा, ठीक है। दशमलव और भिन्न पढ़ेंगे, एचसीएफ पढ़ेंगे जिसे बोलते हैं हाईएस्ट कॉमन फैक्टर या ग्रेटेस्ट कॉमन फैक्टर, ठीक है, डन। आगे बढ़े। ओ हाँ चलो आगे बात आगे बात करते हैं। लघुत्तम समापवर्तक भी है इसमें भैया। यहाँ पर देखिए महत्तम समापवर्तक और लघुत्तम समापवर्तक इन्होंने टाइपिंग मास्टर ने हमारे लिखा है, गलती किया है, हो सकता है कमेंट में देख भी रहे होंगे। तो भैया बाबू देखो अधिकतर लोग यही मिस्टेक मारते हैं। ये महत्तम समापवर्तक तो होता है बट ये वर्तक नहीं होता है, ये वर्त होता है। समापवर्त ये होता है, ठीक है। समापवर्त और समापवर्तक दोनों में अंतर होता है। ये मल्टीपल होता है, ये फैक्टर होता है। फैक्टर और मल्टीपल एक दूसरे के 36 के आंकड़े में होते हैं, बिल्कुल अलग अलग, समझ रहे हो। जैसे अगर मैं आपको एक एग्जांपल के तौर पे बताऊं यहां पर, क्योंकि सिलेबस डिस्कस कर रहे हैं, थोड़ा आपको मालूम भी होना चाहिए। जैसे मैंने 36 ले लिया, संख्या 36, तो 36 का ये जो 18 है ये इसका फैक्टर है, ये करियो वाला का है, फैक्टर है। भैया सभी समझा था ना, करियो वाला फैक्टर है, लेकिन ये ललका वाला का है, ये मल्टीपल है।
यहां पर हम एलसीएम एचसीएफ की बात नहीं कर रहे हैं, ओनली हम फैक्टर और मल्टीपल की बात कर रहे हैं। तो 72 is a multiple of 36 but 18 is factor of 36। ये फैक्टर है, ये मल्टीपल है, काला वाला फैक्टर है, लाल वाला मल्टीपल है, समझ गए? तो ये यहां पर गड़बड़ी थी, ठीक है। लघुत्तम समापवर्त, महत्तम समापवर्तक, लीस्ट कॉमन, ये भी फैक्टर। सत्यानाश हो यार, मैं क्या ही कहूं तुम्हें, यही पता चलता है ना देखने के बाद में। ये यहां मल्टीपल होगा। अब मुझे स्पेलिंग भी देखना पड़ेगा हर जगह। Least common multiple, greatest common factor, मुझे लगता है उन्होंने कहीं से कॉपी पेस्ट वगैरह किया है, यही होता है। हाईएस्ट कॉमन फैक्टर, ग्रेटेस्ट भी सही है बट इसको हाईएस्ट भी बोलते हैं, ज्यादातर फेमस यही है, ठीक है। Highest common factor, decimals and fractions, ठीक है, वो रेशियो एंड प्रपोर्शंस, ठीक है, अनुपात समानुपात। आ, सभी को मेरी बातें समझ में आ रही हैं, आगे बढ़ें, ठीक है। तो कुछ गड़बड़ नहीं है, आपको सिर्फ और सिर्फ यहां से पहले सिलेबस का परिचय ले लेना है कि पाठ्यक्रम में क्या-क्या पढ़ना है, उसके बाद आगे बढ़ना है। चलिए ये हो गया पहला, छह चैप्टर यहां पर आपने देख लिया, बढ़िया। यूपी पुलिस री एग्जाम हो रहा है, आपके लिए एक और सुनहरा मौका है। जिनका परीक्षा बहुत अच्छा नहीं हुआ था वो तो खुश होंगे, जिन्होंने मेहनत किया था उनके लिए दोबारा मेहनत है। लेकिन क्या करेंगे, हमारे देशवासी जो हैं वो सरकार बदलने के लिए आतुर रहते हैं, सिस्टम बदलने के बारे में कभी नहीं सोचते हैं। देखो यार, देश का सिस्टम बदलना चाहिए, सरकारें आती जाती रहती हैं और वही सिस्टम है जो आप लोग झेल रहे हो। एक चीज़ यहाँ पर बहुत ज़रूरी है जो आपको जानना चाहिए। बहुत से बच्चे कहते हैं, उनके घर वाले कहते हैं हम तो पढ़ाकू हैं, हमें राजनीति से क्या मतलब है, वोट देने तक नहीं जाते, घर में कमरे में बैठे वोट देने नहीं जाएंगे। अगर तुम्हारा सिस्टम सही रहेगा ना तो ये बार बार नहीं पढ़ना पड़ेगा। सिस्टम अगर गड़बड़ है तो जिंदगी भर तैयारी करो, नौकरी नहीं मिलने वाली है, ठीक है। तो आप समझदार हो गए, घर वाले कुछ भी कह रहे हैं, पुरानी सोच के हैं माँ बाप, उनका सम्मान करिए, लेकिन वोट जरूर करें अपनी सोच समझ के आधार पर, जो आपके शिक्षा स्वास्थ्य भविष्य की बात करे, बात ही नहीं बल्कि काम करे, दिखे। हम्म, समझ रहे हो ना? भूखे भजन ना हुए गोपाला, ले लो अपनी कंठी माला, समझ रहे हो? कोई लोग गरियाएंगे मुझे, चलो ठीक है, कोई बात नहीं। आइए, तो अगला चैप्टर क्या होगा आपका, परसेंटेज और फिर प्रॉफिट एंड लॉस होगा, ठीक है। परसेंटेज आप जान ही रहे हो, इसके बारे में पहले से परिचित हो, प्रॉफिट एंड लॉस यानी लाभ हानि। और आगे बढ़े, चलो ठीक है, बढ़िया, गुड, बहुत अच्छा, बढ़िया चल रहा है भाई। ये बातचीत वाले को ब्लॉक करिए फटाफट, इनको ब्लॉक करिए सर, ब्लॉक करिए इनको, लतिया भगाइए यहाँ से। एक मिनट रुकना, एक मिनट देना। मैं तो कमेंट देखा ही नहीं यार, यहाँ तो मार भूकंप मचा रखे हैं, चैटिंग इतनी लंबी लंबी, ना डिस्टर्ब हो, मैं मुंह से कुछ ना बोलूं, मेरा रिकॉर्ड हो रहा है लाइफ टाइम के लिए।
कुछ ना माँ बाप की गलती से पैदा हो जाते हैं तो वो ज़िंदगी भर सबको परेशान करते हैं। वैसे कुछ इसमें हो गए हैं, इनको ब्लॉक करिए आप लोग जो भी यहाँ इसमें एडमिन है। चलिए आइए, तो अगला चैप्टर क्या है? आ, अगला चैप्टर है आपका डिस्काउंट, यानी बट्टा वाला जिसे बोलते हैं, मुझे लगता है वही है ना ये। हाँ, छूट, इसको बट्टा भी बोलते हैं ना हिंदी में। साधारण ब्याज यानी सिंपल इंटरेस्ट, और अगला है चक्रवृद्धि ब्याज। ठीक है, ये मैं आपको सिर्फ सिलेबस दिखा रहा हूँ, सिलेबस देख लो भैया बाबू, उसके बाद फिर पढ़ाई पे बात करेंगे। सिलेबस जल्दी से मैं खत्म करता हूँ, फिर आगे बढ़ते हैं। चक्रवृद्धि ब्याज यानी कंपाउंड इंटरेस्ट, उसके बाद है भागीदारी यानी पार्टनरशिप, और फिर एवरेज पढ़ेंगे औसत। ठीक है, बढ़िया, कोई डाउट ना इसमें किसी को? ठीक है, सब बढ़िया है, मस्त है, कोई बात नहीं, अच्छा चल रहा है। तो ये आपके सत्रह अठारह चैप्टर हैं टोटली जो भी हैं। उम्मीद है कि आपको दिख रहा है पूरा। ठीक है, अगला चैप्टर है साथियों आपका टाइम एंड वर्क और टाइम एंड डिस्टेंस दोनों है। ठीक है, यहां पर ये दूरी में डब बड़ी ऊ का मात्रा रहता है, समय और कार्य, टाइम एंड वर्क स्पेलिंग सही है, टाइम एंड डिस्टेंस लगभग लोगों को पता है, लेकिन दिखाना हमारा काम है। बाकी जो बच्चे एप्लीकेशन में हैं, चाहे वो फ्री वाले में है, पेड वाले में है, उनको ये पीडीएफ फॉर्म में मिल जाएगा। ठीक है, अभी हम सिलेबस के बारे में थोड़ा डिस्कस करेंगे, इसलिए इसको दिखा रहे हैं, बाकी सिलेबस तो आप कहीं से भी देख सकते हो। ठीक है, सारणी और ग्राफ पढ़ेंगे अगले चैप्टर में, सोलह नंबर में। सत्रह नंबर में मेंसुरेशन पढ़ेंगे। मेंसुरेशन में आप काफी चीजें पढ़ेंगे, क्या बताइए कुछ याद आ रहा है? मेंसुरेशन बड़ा मजेदार चैप्टर है, आयत वर्ग वृत्त, मुझे लगता है ये सब चीजें इसमें होगा, है ना। और अंकगणितीय संगणना एवं अन्य विश्लेषणात्मक कार्य, भैया इसका क्या मतलब है यार, इसमें ज़्यादा कुछ है नहीं काम का, मुझे इसमें मज़ा नहीं आती, बाकी ठीक है पढ़ा देंगे ये भी जो कुछ है। ये सारी चीज़ें हैं, चैप्टर के नाम टोटल उन्नीस हैं जो मुझे दिख रहे हैं यहाँ पर। अ, बाकी अगर इसमें सिलेबस में कोई त्रुटि है, कोई चैप्टर छूट रहा है या कोई मैंने एक्स्ट्रा इसमें लिखा है, टाइपिंग किया है हमारे साथियों ने, तो बता दीजिएगा। ठीक है, कोई डाउट ना किसी को? आगे बढ़े, चलो ठीक है। चंदन समझ में आ रहा है? एनएसजी सबको समझ में आ रहा है भैया? रणबीर, शिवा, सुधांशु सबको आ रहा है? तो ये था सिलेबस यानी पाठ्यक्रम। अब आइए कुछ काम की बात करते हैं। ये भी काम की बात थी बट ये ज़्यादा काम की नहीं थी।
ठीक है। ऐसे बच्चे जिनको maths में कुछ भी नहीं आता है, अगर वो चाहें, उनको इच्छा है तो भैया बिल्कुल जीरो से बैच आ रहा है और ये आ रहा है आपका सिर्फ और सिर्फ पंद्रह मार्च से। आप PVR study app download करके इसको इनरोल कर सकते हैं जा करके आराम से प्यार से, और बिल्कुल जीरो से सीख सकते हैं। आगे बढ़ते हैं। ये बताना बहुत ज़रूरी है क्योंकि बच्चे परेशान रहते हैं। स्टार्टिंग की फ़ीस जो लगभग 2000 है वो सिर्फ 399 में मिलेगा, ओनली 399 में मिलेगा। ऑफर प्रथम 100 बच्चों के लिए है। इसको देख लिए, समझ में आ गया। जो बच्चे यूपी पुलिस वाले में इनरोल होंगे उनको Basic maths का जो विस्तृत बैच है, द्रोणाचार्य बैच, उसमें फ्री में इनरोल किया जाएगा। इसीलिए मैंने कहा था जीरो से एडवांस रहेगा। एक चीज़ मैं हाथ जोड़ के आपसे निवेदन करता हूँ और बताता हूँ, अगर आप चाहते हो कि जीरो से एडवांस लेवल हम इसमें पढ़ाएं तो पढ़ाया कई तरीके से जाता है। हम बहुत विस्तार में बेसिक में नहीं जा पाएंगे, नहीं तो सिलेबस खत्म नहीं होगा। ठीक है, हमारी कोशिश होगी कि स्टैंडर्ड लेवल बना रहे और आपके एग्जाम लेवल को हम टच करें, मीन्स वो क्वेश्चन करवाएं जो आपके परीक्षा में आए यूपी पुलिस वाले में, समझ रहे हो, जो एग्जाम में प्रीवियस ईयर आए हैं, जैसे क्वेश्चन अभी हाल ही में आए थे वैसे वैसे हों। ठीक है, तो बहुत ज़्यादा बेसिक के लिए आपको एक अलग कोर्स में इनरोल कर देंगे, उसके लिए आपको नंबर मिला होगा इंक्वायरी वाला, उस पर मैसेज कर दीजिएगा। ठीक है, जो बच्चे पुलिस वाले में इनरोल हैं उसको आप विस्तृत पढ़ सकते हैं। ठीक है, इसमें हमारी कोशिश होगी कि एग्जाम लेवल को बनाए रखें और अभी शुरुआत की क्लासों में बहुत बेसिक होगा तो हम बेसिक करने की इसमें भी कोशिश करेंगे। ओके, पहली क्लास है तो पहली क्लास में समझाना ज़्यादा पड़ेगा, पढ़ाई कम हो सकती है हो, लेकिन बातें समझ में आए कि हमें कैसे चलना है, किस आधार पे आगे बढ़ना है। ठीक है, आदि समझ में आ रहा है? कन्नू रावत, राजपूत साहब, सबको आ रहा है भैया? हम्म, प्रदीप कुमार, अनिकेत कुमार, आकाश कुमार, सबको आ रहा है? चलो, तो अब क्या करेंगे हम, अब हम बात करते हैं पहले चैप्टर की। पहला चैप्टर जो पढ़ना है उसी में थोड़ा बहुत आगे बढ़ते हैं, थोड़ा एक प्रकार से शुरू करते हैं, है ना। तो श्री गणेश करते हैं पहले चैप्टर में। पहले चैप्टर का नाम है साथियों संख्या पद्धति, number system. Number system ही ganit की माई बाप है, यहीं से सब कुछ शुरू होता है संख्या पद्धति से। एक चीज और आप लोग प्रॉमिस करेंगे, नोट्स जरूर बनाएंगे, नोट्स जरूर बनाएंगे, खाली हाथ नहीं पढ़ेंगे। सही लिखा हूं ना मैं? स्पेलिंग हमारी हिंदी वाली सही है भैया? नहीं सही है तो अंग्रेजी वाली देख लो। Number system सही है, गलत नहीं है, ऐसी बात नहीं। चलिए ठीक है, अब बात करते हैं इसमें एक एक पॉइंट की। जैसा कि अगर हम ganit की बिल्कुल जीरो से शुरुआत करें तो इसमें होता है अंक। अंक को इंग्लिश में बोलते हैं डिजिट। मुझे नहीं लगता इससे बेसिक भी कुछ है, इसके पीछे भी कुछ है।
अंक के बाद आता है संख्या। अब ये डिजिट क्या है सभी को पता है लगभग, इसमें बताने की जरूरत है नहीं। हम्म, इसकी कोई परिभाषा कहीं किसी परीक्षा में आज तक मुझे नहीं पता पूछी गई हो डिजिट क्या होता है, है ना, बस जानना चाहिए, ठीक है। कि आप कई तरीके से सिंबल बना सकते हो, मतलब इसकी परिभाषा कि एक ऐसे ऐसे सिंबल्स, ऐसे चिन्ह, ऐसे प्रतीक जिनका प्रयोग हम गणित के लिए करते हैं उन्हें अंक कहते हैं, है ना। ये मेरी बनाई द्वारा परिभाषा है। ऐसे आप कुछ भी कह सकते हो, या फिर सीधा सीधा मेन पॉइंट पे आओ कि जीरो से लेकर के नाइन तक कुल संख्या पद्धति में, दशमलव संख्या पद्धति में दस अंक होते हैं। कितने? टेन डिजिट होते हैं, ठीक है। इनकी परिभाषा बनती है ढंग की कि दो या दो से अधिक अंकों को मिला करके संख्या बनती है। दो या दो से अंक, अधिक अंकों को मिला करके संख्या बनती है। जैसे मान लीजिए मैंने पांच लिखा तो पांच क्या है? ये अंक है, ठीक है। लेकिन अगर मैंने पांच के साथ में एक और लगा दिया, इक्यावन संख्या है। अब कहोगे है देखो हम तो सुने थे कि पांच भी संख्या है। सुनने को तो स्टेशन को टेशन भी बोलते हैं ऑटो वाले, सुने हो कि नहीं? हुँ? बोलने को कहोगे हमारे इंडिया है, यहाँ पे कुछ भी बोलते हैं। हम्म, स्टेशन को टेशन बोलते हैं, तो टेशन थोड़ी हो गया हो। हाँ, कोई बुरी बात नहीं, किसी भी रेलवे स्टेशन पे आप चले जाओ, अगल बगल ऑटो वाले टेफन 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 करते रहते हैं, मतलब जो स्टेशन को रोड गया हो। तो बोलने वाली बात पे ना जाओ, जो फैक्ट होता है अलग चीज़ें होती हैं। बोलने वाली हम इंडियन लोग हैं, सब देसी जुगाड़ चलता है हर जगह, वो समझते हैं, वो कहते हैं बस, ठीक है। तो दो या दो से अधिक अंकों को मिला करके संख्या बनती है, ठीक है। दो या दो से अधिक अंकों के समूह को संख्या कहते हैं। अब दो या दो से अधिक, तो इसमें कितना भी अंक आप मिला लो, ये भी क्या है, एक संख्या है। बट अगर कहीं सिंबल वन है तो ये क्या है, अंक है। सात है तो क्या है, अंक है, ठीक है। नौ है तो क्या है, अकेले अंक है। कुछ समझ में आ रहा है नित्ता? समझ में आ रहा है? सबिता आ रहा है समझ में? देखो जो लोग बातचीत कर रहे हैं मेरी नज़र में हैं वो, और मेरी नज़र से जहां गिरे तहां बहुत नीचे जाएंगे, दोबारा कमेंट नहीं आएगा। और अगर एप्लीकेशन में इनरोल हैं तो उनका पैसा भी ख़राब हो जाएगा, क्योंकि हम भगा देते हैं बुरी तरीके से, पैसा भी नहीं वापस होता है। जो पढ़ाई करेंगे सिर्फ वही है बेहतर, हम्म? इसलिए मुझे डिस्टर्ब ना करो, पढ़ाई ध्यान दो, कोई बातचीत नहीं करेगा। लास्ट में बतलाना, हम भी बतियाएंगे, क्लास खत्म हो जाए फिर लास्ट में डिस्कस करेंगे, ठीक है। हम्म, चलो। तो ये क्या है, आपने देखा अंक क्या होता है, संख्या क्या होती है। इसका पीडीएफ आपको टेलीग्राम पे मिल जाएगा। पीडीएफ हम रोज रोज नहीं भेज पाते, बिजी रहते हैं, तो 10-15 दिन में इकट्ठा भेज देते हैं, ठीक है। और पीडीएफ का एक चीज़ और बता दें साफ साफ, पहली क्लास है, जानना चाहिए। देखो भैया ये mathematics है, गणित है बाबू, ठीक है। ये प्रैक्टिस मांगती, बड़ा समय मांगती है, ये आपकी गर्लफ्रेंड से ज़्यादा टाइम मांगती।
गर्लफ्रेंड, बॉयफ्रेंड, हस्बैंड, वाइफ, ये रिश्ते मैं इसलिए बोल रहा हूँ क्योंकि सबसे ज़्यादा समय यही खाते हैं, है ना। बाकी कोई देखो मम्मी पापा से कितना देर बात करते हो, ऐसे ऐसे लड़के लड़कियां हैं शहर में जो मम्मी पापा सप्ताह में एक आध बार करते होंगे, लेकिन वहाँ दिन भर में कम से कम दो तीन घंटा हूँ वहाँ करते रहते हैं। तो मेरा कहने का मतलब है टाइम मांगता है, टाइम मांगने का ये मतलब है प्रैक्टिस जरूरी है इसमें, ठीक है। अगर हम पीडीएफ में दे दें सब कुछ हल करके तो इसकी गाइड आती है, किताबें आती, सोल्यूशन आता, लेके बैठे रहो ना, क्या करोगे, नहीं समझ में आएगा, ठीक है। तो नोट्स अपने हाथ से बनाओ जो पढ़ाया जाए, और जितना प्रैक्टिस करो वही maths की असली पढ़ाई है। कहो कि हम पीडीएफ दे दिए, सोल्यूशन दे दिए, लेके बैठे हो, उंघा रहे हो, बाबू सोना का मैसेज आ रहा है, हाँ बाबू ने थाना थाया, हाँ थाया, ठीक है, पीडीएफ सामने रखा है, क्या करेगा, शोर थोड़ी मचाएगा, अरे ना बतला। हाँ, तन मन धन, धन मान लो पहले दे चुके होगे, तन मन आपका जो है वो इसमें रहना चाहिए तभी आएगा। पहली क्लास है इसलिए मैं आपको तैयार कर रहा हूँ, रोज बकैती नहीं होगी, रोज सिर्फ पढ़ाई होगी, फिर ये मत कहना कि हमें तो नहीं मजा आ रही, नींद लग रही, ठीक है। नींद तभी लगती है जब मन नहीं लगता है, समझ रहे हो, कहीं नींद तभी लगती है जब मन नहीं लगता। सोचो कि कोई ऐसा शो चल रहा है, जो लोग मूवी के शौकीन हैं, चाहे दो दिन से ना सोए हों, देखो उनको नींद आएगी वहाँ? नहीं आएगी, नहीं आएगी ना। सोचिए आप किसी को बहुत ज़्यादा चाहते हैं और आपकी मुलाकात साल दो साल बाद हो रही है, हाँ, और पूरा रात आप बतलाओगे तब वो आपकी पलक नहीं झपकेगी। क्यों? क्योंकि वहाँ आपकी अंतरात्मा जाग रही है। तो जहाँ पे आपके ना एक भूख होती है, एक चाहत होती है, एक शौक होती है, एक इच्छा होती है किसी भी चीज़ की, वहाँ नींद नहीं आती। और ganit की पढ़ाई में देखो सबसे ज़्यादा नींद ganit पढ़ने में आती है, है ना, सही है ना? क्यों? क्योंकि मन नहीं लगता, अच्छा नहीं लगता है। देखो किसी में इंटरेस्ट जगाने का सबसे आसान तरीका ये है कि आप उसमें स्टेप बाय स्टेप छोटी छोटी चीज़ें पकड़ो। जैसे ganit में हो गया, अगर नहीं आएगा तो नींद आएगी। आने के लिए क्या है कि बहुत छोटी छोटी पॉइंट पॉइंट पॉइंट, जैसे हमारी संख्या पद्धति पढ़ना, अंक क्या है, संख्या क्या है, सं-, प्राकृतिक संख्या, पूर्ण संख्या, पूर्णांक संख्या, परिमेय अपरिमेय, भाज्य अभाज्य, ऐसे एकदम बिल्कुल जीरो शुरू करो ना, फिर देखो आपको आएगा, चीजें आएंगी तो मजा आएगा, मजा आएगा तो नींद नहीं आएगी, समझ रहे हो? आप कहो कि डायरेक्ट हम प्रैक्टिस सेट शुरू कर दिए, पढ़े कुछ है ये नहीं है, हमें पता ही नहीं कि सबसे छोटी पूर्ण संख्या क्या है, तो हुआ तो बिल्कुल ये ganit नींद की दवाई जैसे काम करेगी। दिमाग काम कर रहा है ना, मतलब दिमाग की बत्ती जलती रहना चाहिए, समझ में नहीं आएगा तो बुझ जाएगी, बत्ती बुझ जाएगी तो अंधेरा हो जाएगा, फिर नींद आ जाएगी। पहली क्लास है इसलिए मैं सोच रहा हूँ कि आप तैयार हो जाओ पढ़ने के लिए, फर्स्ट क्लास है ना ये। आइए, तो अंक क्या है, संख्या क्या है, ये आप पढ़ लिए। अब हम बात करते हैं संख्या के परिवार बढ़ते हैं तब कैसे बढ़ते हैं, समझो यहाँ पे, ठीक है।
आओ यहाँ पे देखो भैया, जैसे कि हम अगर संख्या की बात करें तो हम बिल्कुल जीरो से पढ़ेंगे एकदम विस्तार से। हमारी कोशिश होगी आगे सिलेबस खींचने की। अभी स्टार्टिंग में आज पहली क्लास है तो जिनको कुछ भी नहीं आता उन्हें भी थोड़ा बहुत आए, हमारी कोशिश ये है। संख्या में देखिए मुख्यतः अगर हम बात करें तो यहाँ पर दो भाग होते हैं, ठीक है। ये लाइन पे मत जाना, टेढ़ी मेढ़ी जैसे भी बन जाए। पहला यही तो होता है ना वास्तविक संख्या, रियल नंबर। अगला क्या है, काल्पनिक संख्या, इमेजिनरी नंबर। इसकी स्पेलिंग बताओ भैया, इमेजिनरी वाली स्पेलिंग बताओ तो। अब देखिए वास्तविक संख्या में क्या है कि जो भी नंबर्स हैं, आप जो भी आप देखते हो पढ़ते हो कहीं से भी कैसे भी, वो सभी क्या है, लगभग वास्तविक संख्याएं ही होती हैं, ठीक है। कमेंट सभी का मैं देख रहा हूं, पढ़ाई पे ध्यान दीजिए, ओके। चलिए <clears throat> आगे बढ़े। वास्तविक संख्या के भैया इनके भी शादी विवाह होता है। देखो ऐसे समझो कि ये दादाजी हैं, इनके दो बच्चे पैदा हुए, वास्तविक संख्या और काल्पनिक संख्या। अब फिर वास्तविक संख्या की भी आगे शादी विवाह हुआ भैया, इनका भी परिवार बढ़ा, तो इनके हो गए दो ठीक, कौन, परिमेय और अपरिमेय। कौन हो गए, परिमेय संख्या और अपरिमेय। परिमेय संख्या को इंग्लिश में रेफनल नंबर बोलते हैं, इसको क्या बोलते हैं, इरेशनल नंबर, ठीक है। हाँ, इसकी स्पेलिंग होती है इमेजिनरी नंबर, ऐसे स्पेलिंग सही है ना, हम्म ठीक है। नंबर, तो ये क्या है, इमेजिनरी नंबर, बढ़िया। और रेफनल नंबर, देखो स्पेलिंग पर ना जाना क्योंकि अंग्रेजी में आपको पढ़ना नहीं, फिलहाल हिंदी में पढ़ना है, बाकी अंग्रेजी भी सही है, ऐसा कोई बात नहीं है। आप पॉइंट समझिए, टॉपिक समझिए, आपको गणित समझ में आना चाहिए, बस शब्दों का हेर फेर हो सकता है, उसके कोई मतलब नहीं है, आपको पढ़ाई ध्यान देना, ठीक है। तो मैं इसको जो है चार्ज में लगा के आ जाता हूँ सिस्टम, यहाँ पर कोई है नहीं आज की क्लास में, मैं अकेले ही स्टार्ट किया हूँ यहाँ पे, तो आप लोग इसको नोट कर लो, तब तक मैं आया आधा मिनट में, ठीक है। आया, थोड़ा सा रुकना, पढ़ाई पे ध्यान दो बाबू, पढ़ाई पे ध्यान दो, देखो बतियाओ ना तुम लोग, नोट कर लो, मैं देख रहा हूँ बस, आया तो आया, मैं आया, झट से आया, फट से आया।
ठीक है, बढ़िया। सभी लोग देख पा रहे हो मुझे क्या? सुन पा तो रहे हो ना देख पा रहे हो तो। आ, कोई बात नहीं। चलिए ठीक है। ऋषि समझ में आ रहा है? रिया सिंह बात कर रहे हो खूब मुझे पता है। ए के सैड सॉन्ग जी राम राम। के जी एन लिख रहे हैं गुरुजी पहले मेरा मैथ बहुत कमज़ोर था लेकिन आपसे पढ़कर मेरा बहुत मैथ बहुत तेज हो गया है। Thank you जी बहुत बहुत thank you. Sahil ji पढ़ाई में ध्यान दो। अरविंद यादव जी कमेंट आ रहा है। चलो आ गया हूँ ठीक है। तो ये मैं थोड़ा छोटा कर देता हूँ। परमीय संख्या के आगे इसी में पढ़ेंगे साथियों मेरे। प्राकृतिक पूर्ण और पूर्णांक संख्याएं बहुत ज़्यादा इसमें एक्सप्लेन नहीं करेंगे, मेन पॉइंट पे बात करते हैं। आइए। हाँ तो मैं ये बोल रहा था कि ये दादाजी हैं, दादाजी के दो बच्चे हुए, वास्तविक और काल्पनिक। काल्पनिक वाले भाई सन्यासी हो गए, इन्होंने शादी विवाह नहीं किया, आगे परिवार नहीं बढ़ाया, जनसंख्या ज़्यादा बढ़ रही थी, लेकिन इन्होंने नहीं माना। इनके फिर दो हुए, परमीय और अपरमीय, और फिर ये इनसे भी एक पीढ़ी आगे निकल गए, इनके फिर कईयों हो गए ढेर सारे। समझ रहे हो? भगवान की देन है, जैसे कहते हैं ना, भगवान का प्रसाद है। लिखो आगे, इसमें बहुत सारी संख्याएं होती हैं, चाहे तो मैं कुछ मेन मेन लिख दे रहा हूँ। प्राकृतिक पूर्ण पूर्णांक, बाकी प्राकृतिक संख्या के अंतर्गत आपका आता है सम विषम भाज्य भाज वगैरह वगैरह। लिख लीजिए, मैं मुंह से बोल रहा हूँ, सुन लीजिए। प्राकृतिक संख्या इंग्लिश में बोलते हैं नेचुरल नंबर। पूर्ण संख्या इंग्लिश में बोलते हैं इसको होल नंबर, और पूर्णांक संख्या यानी इंटीजर नंबर। ठीक है, देख लो भैया, देख लो, छाप लो। चलो आगे बढ़े, बढ़िया है, कोई दिक्कत ना किसी को। सभी साथी फटाफट सेशन को लाइक करें, और अगर आप यूपी पुलिस का फ्री में पढ़ना चाहते हैं तो यूट्यूब का जितने भी डेमो क्लास शुरू के आएंगे उन्हें खूब शेयर करें। ठीक है, अगर इनके व्यूज अच्छे खासे आते हैं, मान लो कि अगर आप 24 घंटे में 5000 व्यूज भी आ जाते हैं ना, तो हम टोटल फ्री पढ़ा देंगे यूट्यूब पर, आपकी फीस भी रिटर्न हो जाएगी। जो बच्चे पेमेंट किए हैं उनका सबका रिफंड हो जाएगा। बट 24 आवर में 5000 व्यूज आप लोग लाओ। Natural number, whole number, integer number.
ठीक है, समझ गए? तो ये थी आपकी मेन मेन पॉइंट वाली बात। अब इसमें हम थोड़ा विस्तार से चलते हैं, ठीक है। देखो समझने की कोशिश करो स्टार्टिंग में, बस तभी सिर्फ समझने की कोशिश करो। पढ़ाई पे ध्यान दो, पढ़ाई वाले कमेंट पे ध्यान नहीं देते हैं, कमेंट हम बाद में पढ़ लेंगे सबका। पढ़ाई वाले सिर्फ पढ़ाई पे ध्यान दें, कमेंट अभी मैं देख नहीं रहा हूं, जिनको जो मर्जी करने दो। अब बात करते हैं वास्तविक संख्या के बारे में। किसके बारे में बात करते हैं? वास्तविक संख्या के बारे में, ठीक है। शुरू तो यही हो गया यार, चलो जाने दो। वास्तविक संख्या क्या होती है भैया? रियल नंबर इंग्लिश में बोलते हैं। क्या बोलते हैं? Real number. ऐसी संख्याएं जो किसी भी प्रकार का कैलकुलेशन, क्वेश्चन, समीकरण हल करने पर मिलती हैं, वो सभी रियल नंबर होती हैं, ठीक है। जैसे कुछ भी आप ले लो, सिंपल सा नंबर ले लो, माइनस में ले लो, अंडर रूट में ले लो, कुछ भी ले लो, सब क्या है? रियल नंबर ही तो है, ठीक है। मतलब आप ये जान लो कि काल्पनिक संख्याएं बहुत बिल्कुल नाम मात्र की होती हैं, जल्दी आपको मिलती नहीं, उनकी कहानी अलग है, उनके बारे में हम यहाँ बात भी नहीं करेंगे क्योंकि उनका कोई मतलब भी नहीं है, ठीक है। तो ये सभी क्या होती है? रियल नंबर होती हैं। और अगर उनकी जरूरत लगती है कुछ तो उसकी क्लास हम आपको अलग से दे देंगे। जो टॉपिक इसमें अगर स्किप होते हैं कुछ आपको लगता है तो उसका हम आपको अलग से देंगे, ठीक है। बढ़िया, कोई डाउट ना किसी को? आदि, अग्री गुरु, आयुषी त्यागी, ऋषि, देखो बहुत से बच्चे खूब बात कर रहे हैं, मस्त है गुरु, बताता हूँ तुम्हारा, बतला लो बतला लो। इतना रोओगे जिंदगी में ना, आंखों में आंसू नहीं बचेंगे जो कर रहे हो। हाँ, पंपी सेट लगा के पानी भरना पड़ेगा, आंख में सूख जाएंगी। अभी जो मजा ले रहे हो ले लो मजा जब तक बाप की कमाई है। समझ रहे हो? ये क्या हो गया? Real number. तो रियल नंबर के पहले इसमें और आपने क्या पढ़ा था भैया? इसमें रियल नंबर के दो पार्ट बताया था ना। देखो इसमें महत्वपूर्ण पॉइंट की बात क्या है जो आपके काम का है, मेन बेसिक बेसिक, वैसे परीक्षा में भी पूछा जा सकता है एक नंबर में। क्या सभी वास्तविक संख्याएं परिमेय संख्याएं हैं? ऐसे आ जाता है, ठीक है। उसमें सही गलत वाला आ जाता है कि जो सही है उसको टिक करिए। सभी वास्तविक संख्याएं परिमेय संख्याएं हैं, सभी परिमेय संख्याएं वास्तविक संख्याएं हैं, सभी काल्पनिक संख्याएं पूर्णांक संख्याएं हैं, सभी पूर्ण संख्याएं प्राकृतिक संख्याएं हैं। क्या सही है क्या गलत है, जब तक पूरी कहानी नहीं जानोगे आएगा नहीं। हम्म, समझ रहे हो ना? चलो तो अगला इसमें पॉइंट क्या था? प्राकृतिक संख्या। प्राकृतिक नहीं यार, परमीय संख्या, रेशनल नंबर, परमीय संख्या क्या है? रेशनल नंबर। अभी हम इनको हल्के हल्के डेफिनेशन एग्जांपल के साथ बता रहे हैं। इसकी अगली जब क्लासें आएंगी तो उनको बढ़िया से क्वेश्चन के अकॉर्डिंग विस्तार से पढ़ाएंगे, ठीक है। आज बहुत ज़्यादा इसमें अगर हम विस्तृत घुस जाएंगे तो लोगों को मज़ा नहीं आएगा, लोग सोने लगेंगे, ठीक है। तो हमारी कोशिश है ना पहले हल्का हल्का डोज मिलना चाहिए जिससे हजम होता जाए अगले को। वो सुने नहीं हो कि बहुत अच्छा खाना आदमी को हेल्थी या स्ट्रांग नहीं बनाता है, सूखी रोटी भी खा रहे हो अगर ढंग का हजम हो रहा है तब वो फ़ायदेमंद होता है। तो वैसे अगर आप बहुत ज़्यादा पढ़ते हो, दस घंटा भी पढ़ते हो, आपको डाइजेस्ट नहीं होता, मीन्स आपको आपका माइंड, आपका शरीर उसको एब्जॉर्ब नहीं कर पाता है, तो कोनो मतलब नहीं। आप तीन घंटा भी पढ़ रहे हो बहुत है, ठीक है, लेकिन आपको वो लगना चाहिए, मीन्स आपको तैयार होना चाहिए। परमेय संख्या क्या होती हैं? इनकी परिभाषा बचपन से पढ़ते आए हैं, ऐसी संख्याएं जिन्हें पी अपान क्यू के रूप में लिखा जा सकता है, परिमेय संख्याएं होती हैं। आज भी हम उसी लेवल का बताएंगे, आगे की क्लासों में इनमें कुछ और नई चीज़ें बताएंगे जो एग्जाम के काम की होंगी, ठीक है। जैसे फॉर एग्जाम्पल तीन बटा पाँच, ये क्या है? परिमेय संख्या है। नौ क्या है? परिमेय संख्या है। आठ बटा नौ क्या है? परिमेय संख्या है। पाँच बटा सात क्या है? परिमेय संख्या है, है ना। कुछ लोगों ने सुना होगा कि अंडर रूट के अंदर परिमेय संख्या नहीं होती, होती है। अंडर रूट पच्चीस क्या है? परिमेय संख्या है। पाँच सौ बारह क्या है? परिमेय संख्या है। सत्ताईस क्या है? परिमेय संख्या है अंडर रूट के अंदर। काहे को है? क्योंकि इनका घनमूल निकालेंगे तो तीन आएगा, इनका घनमूल निकालेंगे आठ आएगा, इनका वर्गमूल निकालेंगे पाँच आएगा, है ना। जीरो क्या है? एक परिमेय संख्या है। समझ रहे हो कि नहीं? बढ़िया, कोई डाउट ना किसी को? नहीं, बढ़िया है, चले आगे। बात करने वाले को ब्लॉक करिए, अब मुझसे देखा नहीं जा रहा है, तुरंत ब्लॉक करिए, सबको ब्लॉक करिए। सर देख रहे हैं ना आप, जाग रहे हो ना? ब्लॉक करिए, जितने बात करें सबको ब्लॉक करिए, एकदम ब्लॉक करिए, जिंदगी में इनका दोबारा कमेंट ना आए। आइए, ठीक है, समझ गए। तो परिमेय संख्या के बारे में इतनी जानकारी बढ़िया है फिलहाल इस क्लास के लिए, और आगे इसमें बात करेंगे हम, ऐसा बात नहीं है कि यहीं ख़त्म नहीं हो रहा ये। आइए अब बात करते हैं वास्तविक संख्या, सॉरी अपरिमेय संख्या।
अपरिमेय संख्या यानी इरेशनल नंबर। इरेशनल नंबर क्या होता है? देखिए, एक लाइन में अगर ऐसे कहें खराब वाली परिभाषा कि जो संख्या परिमेय नहीं होती अपरिमेय होती है, तो ये थोड़ा कम सही होगा, है ना। ऐसी संख्याएँ जिनका वर्गमूल, हाँ, एक पूर्ण संख्या नहीं हो या जिनका घनमूल एक पूर्ण संख्या नहीं हो, कुल मिला के आप मोटा मोटा ये कहो जो होल नंबर नहीं होती है, पूर्ण संख्या नहीं होती है, है ना, जिनका वर्गमूल या घनमूल। या फिर ऐसे कह सकते हो कि ऐसी संख्याएँ जिनका जो ना तो पूर्ण वर्ग है ना तो पूर्ण घन है, ना तो पूर्ण वर्ग है ना तो पूर्ण घन है, जैसे इक्कीस हो गया। हाँ, अभी कहोगे कि पच्चीस तो उधरे साइड में भैया परिमेय बताए थे, इधर अपरिमेय बता रहे हो, तो यहाँ घनमूल का चिन्ह लगा हुआ वर्गमूल का लगा था, ठीक है। कोई भी सिंबल जैसे पाई हो गया, कैपिटल जी हो गया, स्मॉल जी हो गया, या आप जो भी आप कहीं देखे होंगे, ये सभी अपरिमेय संख्याएँ हैं अगर इनका न्यूमेरिक वैल्यू नहीं दिया है, ठीक है। समझ रहे हो? कोई डाउट ना किसी को? चंदन समझ में आ रहा है? हिमांशु आ रहा है समझ में? ठीक है, बढ़िया। तो ये हो गया परिमेय अपरिमेय। मोटी मोटी बातें करते हैं जिससे चीज़ों को, लोगों को चीज़ें समझ में आए, इनके बारे में फिर से बात करेंगे आगे क्लास में, ठीक है। मुझे याद दिलाना कि हाँ इसके बारे में आप बोले थे विस्तार से बताने के लिए, तो इसको विस्तार से बताऊंगा और आगे, ठीक है। तो ये परिमेय अपरिमेय हो गई। आगे अगर हम परिमेय में बात करें तो अभी मैंने आपको कहा था साथियों कि परिमेय संख्या में एक चीज कहा था, प्राकृतिक संख्या, जिसे बोलते हैं नेचुरल नंबर। क्या बोलते हैं? नेचुरल नंबर। ये क्या होता है? देखो नेचुरल वर्ड है तो इससे आपको थोड़ा बहुत तो अंदाजा लग रहा होगा। ऐसी संख्याएं जो बिल्कुल नेचुरली होती हैं, मीन्स सब नेचुरल होती है, प्राकृतिक होती हैं, जिनकी कोई खोजबीन नहीं की गई। मतलब हम पैदा हुए तब भी हमें पता था कि ये संख्या है, हमारे माई बाप पैदा हुए तब उन्हें पता था कि हाँ ये है, ठीक है। लेकिन क्या कोई संख्या फिर नेचुरल नहीं, आर्टिफिशियल भी है क्या? बताओ कौन सी संख्या आर्टिफिशियल है, मतलब नेचुरल नहीं है? जीरो ना, जीरो की खोज हुई थी, कौन खोजा था?
आर्यभट्ट जी ने खोजा था। कब खोजा था, कौन से ईयर में खोजा था? आर्यभट्ट जी का जन्म कहाँ हुआ था, उनके माई बाप का क्या नाम था, बताओ। चलो देखो, दूसरे भाषा में कह सकते हो कि ऐसी संख्याएं जिन्हें हम गिन सकते हैं, गिनती की सभी संख्याएं प्राकृतिक संख्याएं कहलाती हैं। अनंत तक, अनंत तक, ठीक है, समझ गए। एक लाइन में गिनती की सभी संख्याएं क्या कहलाती हैं? प्राकृतिक संख्याएं कहलाती हैं। बढ़िया। आईडी चेंज करने वाले को ब्लॉक करिए, ठीक है, समझ गए। चलो आगे, प्राकृतिक संख्या समझ गए। अगला क्या है? पूर्ण संख्या यानी होल नंबर। होल नंबर क्या है भैया? प्राकृतिक संख्या तो थी पहले से, लेकिन यह अधूरी अधूरी सी थी, तो इसको पूरा करने के लिए क्या हुआ, बीच में एक पुल की जरूरत पड़ी। पुल की जरूरत मतलब ऐसे समझो कि ऐसे हुआ ना, देखो ये संख्या तो थी वन टू थ्री फोर ऐसे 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 बढ़ती थी नाइन तक, फिर यहीं आके अटक जाती थी क्योंकि नाइन के बाद फिर इलेवन तो आ जाता था बीच में, बिना जीरो के टेन कैसे बनेगा? हम्म, तो फिर जीरो की खोज हुई, समझ रहे हो? तो ऐसे आप कह सकते हो कि प्राकृतिक संख्याओं के परिवार में जीरो को शामिल कर लेने पर बनी संख्याएं क्या कहलाती हैं? पूर्ण संख्याएं यानी होल नंबर कहलाती हैं। इसमें एक सवाल बनता है, सबसे छोटी पूर्ण संख्या बताओ, सबसे छोटी प्राकृतिक संख्या बताओ। पहली क्लास में परीक्षा लेवल का सवाल नहीं करवाया जाएगा भैया बच्चा, ठीक है, पहली क्लास है तो थोड़ा शुरू तो करने दो। लोग अभी अंगवा के जागे हैं, तुम चाह रहे हो कि हम हाई फाई में आ जाएं। जयंत बाबू कॉपी पेस्ट आप ना किया करो, ठीक है, बढ़िया। कोई कॉपी पेस्ट नहीं करेगा, एक बार कमेंट करेगा बस, नाम नहीं बोलूंगा दोबारा, कॉपी पेस्ट ना करें, निवेदन है। चलो, प्राकृतिक संख्या, पूर्ण संख्या, उसके बाद होता है क्या? पूर्णांक संख्या, है ना, यही तो अभी मैं दिखाया था। पूर्णांक संख्या क्या होती है? इंग्लिश में बोलते हैं इंटीजर नंबर। क्या बोलते हैं? Integer number. कक्षा नौ में अगर आपने पढ़ा होगा, वैसे कक्षा छः सात में भी शायद यहीं शुरू हो जाता था पहले तो, अब पता नहीं क्या हालचाल है, मुझे नहीं मालूम ज़्यादा। एक ऐसे लाइन होती थी जिसे बोलते थे क्या? संख्या रेखा। टेढ़ी मेढ़ी बन रही ना ये, सीधी बनेगी कभी नहीं मुझसे।
चलें आगे, चलो आओ देखो आगे, ठीक है, बढ़िया। ये क्या है? संख्या रेखा, बट इतनी छोटी संख्या रेखा का आएगा भाई, मोड़ के बनाओ। चलो टेढ़े जैसे भी बन जाए। ये बीच में क्या होता है? जीरो। हम्म, इसके दाहिनी तरफ सभी संख्याएं प्लस में होती हैं, वन टू थ्री फोर, इतनी भी क्या जल्दी है, four five dot dot dot, इधर सब माइनस में होती हैं भैया, ठीक है। ये जीरो के राइट साइड है, ये लेफ्ट साइड है। हम्म, तो आप कह सकते हो कि संख्या रेखा पर शून्य के किधर दाहिनी तरफ मौजूद सभी संख्याएं धन पूर्णांक कहलाती हैं, बाईं तरफ मौजूद संख्याएं ऋण पूर्णांक कहलाती हैं। लेकिन सवाल तो ये था ही नहीं भैया, सवाल वही रहन कि धन पूर्णांक ऋण पूर्णांक नहीं, पूर्णांक का होत है, हमें ये बतावे रहन। तो संख्या रेखा पर मौजूद सभी संख्याएं पूर्णांक संख्याएं कहलाती हैं, हम देसी भाषा में ऐसे कह सकते हैं। वैसे कहीं पूछा नहीं जाता, आपको जानना है बस, ठीक है। तो संख्या रेखा पर उपस्थित सभी संख्याएं क्या कहलाती हैं? पूर्णांक संख्याएं कहलाती हैं। और ये माइनस अनंत से लेकर के और प्लस अनंत तक जाती हैं, ठीक है। इधर जो जाता है माइनस में वो अनंत तक जाता है ना, कोई लिमिट थोड़ी होती है, उधर भी अनंत तक। समझ गए ना? आरपीआईसी स्कूल जी सर जी मैडम जी बताइए क्या सेवा। यह है पॉजिटिव इंटीजर, यह है निगेटिव इंटीजर, निगेटिव इंटीजर, ठीक है। इतना गंदा का है लिखे, डॉक्टर भाषा वाली थोड़ी लिखनी है। निगेटिव इंटीजर, जैसे स्पेलिंग स्पेलिंग ना आए ना तो ऐसे ऐसे कर दो, ऐसे ऐसे करके ऐसे ऐसे बस। तो आप क्या क्या पढ़ लिए? पूर्णांक, धन पूर्णांक, ऋण पूर्णांक जान लिए, पूर्ण संख्या, प्राकृतिक संख्या जान लिए, परिमेय अपरिमेय, वास्तविक संख्या, काल्पनिक संख्या, और ये नंबर का ट्री था बना था जो अंक और संख्या है ना। कोई डाउट ना किसी को? बढ़िया, चलो बढ़िया, गुड। तो अब इसमें जो बच रहा है छोटा मोटा चीजें उनको भी ले लेते हैं। जैसे आपकी सबसे आसान वाला है सम संख्या, लिख लो ये भी, सम संख्या।
इवन नंबर, विषम संख्या, ऑड नंबर। हाँ, तो सम संख्या क्या होती? बचपन में तो यही पढ़े थे कि ऐसी संख्या है जिनको दो से भाग करने पर पूरा कट जाए भैया, जीरो आ जाए, वो सम होती है। लेकिन जमाना बदल गया ये, हाँ जमाना बदल गया। लोग पहले पैर से पैडल मार के गाड़ी चला के जाते थे, अब ड्राइवरलेस ट्रेन आ चुकी है, ड्राइवरलेस कार आ चुकी है, तब वो जमाना पुराना हो गया। अब देख करके लोग समझते हैं। पहले के जमाने में वो था पहले इस्तेमाल करें फिर विश्वास करें, अब पहले विश्वास करना पड़ता है। ऐसी संख्या जिसका लास्ट का अंक क्या हो, लास्ट डिजिट, ऐसी संख्या है जिसका लास्ट डिजिट यानी अंतिम अंक जीरो दो चार छः आठ, इनमें से कुछ भी है या ये सब इकट्ठे हैं, तब क्या होती, सम संख्या होती है। आज मैच कर रहा है बोर्ड का कलर और मेरा भी कलर है ना, मैच कर रहा है ना, संयोग है, पहली क्लास भी है, भगवान की कृपा है, बजरंग बली की। देखो फॉर एग्जाम्पल जैसे ये बताओ इसमें कौन सम संख्या है। अब पूछना तो नहीं चाहिए लेकिन अब सवाल करवा ही रहा हूं तो पूछ लेता हूं इस तरीके का भी। इसमें सम संख्या कौन है भैया? ए बी सी डी में बताओ, जल्दी करो, बहुत फास्ट। सम संख्या कौन है इसमें? नैतिक बाबू पढ़ाई ध्यान दो। राजेश मीना, पहला प्रश्नावली है ये, शुरू है अभी। जयंत सिंह, बहुत अच्छा। चलिए कमेंट पे ध्यान नहीं, ओनली पढ़ाई। बढ़िया, मस्त है सब, गुड है। तो ये हो गया आपका। आगे बढ़े तो सम संख्या के बारे में अगर बात करें तो डी वाला है, कौन सा है? डी वाला है। अब विषम संख्या के बारे में भी बात कर लो, इनको थोड़ा समेट के रखो साइड में ले जाके कहीं। वाह देखो उनका खोपड़ी ले लेने इधर, हटाओ यार इनको पूरा, फैलारे दे दो, जगह ले जाए। लो।
आइए, विषम संख्या क्या होती है? ऑड नंबर ना, ऑड नंबर ऐसे नंबर्स जिनका लास्ट डिजिट यानी अंतिम अंक one three five seven one nine इनमें से कुछ भी है, वो क्या होती है? विषम संख्या कहलाती है। अंतिम अंक one three five seven nine इनमें से अगर कुछ भी है तो वो क्या कहलाती है? विषम संख्या कहलाती है। ठीक है, बढ़िया, कोई डाउट ना किसी को? चंदन मौर्य समझ में आ रहा है? ज्ञान सिंह आ रहा समझ में? ठीक है, बढ़िया। चलो, जैसे फॉर एग्जांपल अगर मैं इधर साइड में लिखूं, मुझे नहीं लगता कि इसमें पूछना चाहिए, बट हाँ चल रहा है तो पूछ ही लेता हूँ, क्योंकि लगभग सम विषम हर किसी को आता है। इसमें बताओ विषम संख्या क्या है, बताइए दो एक एग्जांपल, कौन सा है, जल्दी बताओ कौन सा है। ठीक है, बहुत अच्छा है, इसमें विषम संख्या बी वाला है। एक सबसे ज्यादा समझने वाला जो है वो है साथियों मेरे भाज्य अभाज्य संख्या। कौन सा है? भाज्य अभाज्य जो है वो समझने वाला है। आइए, ये बहुत ज़्यादा लोग रिलेट भी कर पाते हैं इससे। मैं बार बार इसमें ऐसा एग्जाम्पल बताता हूँ जो उनकी ज़िंदगी का ही होता है। और भाज्य अभाज्य से जो निकल पाएगा वो सहअभाज्य में जाएगा, जिसे बोलते हैं प्राइम नंबर, इनको बोलते हैं कंपोजिट नंबर। कंपोजिट नंबर, ठीक है, क्लियर है ना? एकदम मस्त दिख रहा है ना? एक बार यस बोल दो सभी फटाफट। जो साथी यूट्यूब या फेसबुक इंस्टाग्राम कहीं डेमो देख रहे हैं वो वहां पर हमें लाइक कर लें और फॉलो कर लें, जो भी ऑप्शन है, ठीक है। सब्सक्राइब का है तो सब्सक्राइब कर लें। एप्लीकेशन में देख रहे हैं तो अपनी अंतरात्मा को शांत कर लें और नोट्स बनाएं अच्छे से, ठीक है, क्योंकि शुरू की डेमो क्लासें हर जगह होती हैं, परेशान ना रहें। बढ़िया, कोई डाउट ना किसी को? कोई डाउट ना किसी को?
बढ़िया है ना? कमेंट मुझे थोड़ा सा डिस्टर्ब कर रहा है। हाँ, परीक्षा में आने वाले प्रश्न बताएंगे, थोड़ा सब्र रखो, पहली क्लास है, थोड़ा सा स्टार्ट जीरो से करना पड़ेगा, मीन्स बेसिक से मैंने कहा था, अगले क्लासों में और आगे लेवल बढ़ेगा, ठीक है। तो भाज्य संख्या क्या होती साथियों, इसके पहले आपको आता होगा, लगभग उससे पीछे जाने की जरूरत नहीं है। फैक्टर यानी गुणनखंड, है ना। जैसे अगर मैंने संख्या ले लिया बारह, तो इसके फैक्टर क्या क्या हैं, वन टू थ्री फोर सिक्स व ट्वेल्व। इसके कितने फैक्टर हैं आप गिन के बताओ, छह फैक्टर हैं। ये क्या है, भाज्य संख्या है। जैसे चार ले लिया तो इसके फैक्टर कितने हैं, तीन फैक्टर हैं। इधर अगर मान लीजिए मैंने तेरह ले लिया, इसके फैक्टर यही हैं। इधर मैंने दो ले लिया, इसके फैक्टर यही हैं। उदय, क्या समझा आपने? इधर सभी अभाज्य हैं ललकी वाली, और इधर करियई वाली सब क्या हैं, ये भाज्य हैं, वो अभाज्य हैं, ठीक है, क्लियर। तो आप एक लाइन में कह सकते हो कि ऐसी संख्या है जिनके गुणनखंड यानी फैक्टर वो संख्या खुद है एक तो, और दूसरा वन है, ठीक है। ऐसी संख्या जिसका फैक्टर यानी गुणनखंड वो संख्या खुद है और वन है, बाकी और कोई नहीं है, वो क्या है, अभाज्य। ऐसी संख्या जिसका फैक्टर वो संख्या खुद है और वन है, बाकी कोई नहीं दूर दूर तक, वो क्या है, अभाज्य, प्राइम नंबर है। और ऐसी संख्या जिसका फैक्टर वो संख्या वा तो खुद है, वन भी है, बाकी और अनगिनत हैं। अनगिनत नहीं, आप ऐसे कह सकते हो परिभाषा याद करने के तौर पे कि कोई भी एक और एक्स्ट्रा है, कुछ भी है एक्स्ट्रा हो बस। जैसे इसमें देखिए वो संख्या खुद है और वन भी है, लेकिन एक्स्ट्रा भी एक है, कौन, दो, बस गड़बड़, मतलब अभाज्य नहीं, फिर भाज्य में वो चला गया। इसको मैं आपको समझाने के लिए आपसे रिलेट करने वाला एग्जाम्पल बताता हूँ, गर्लफ्रेंड बॉयफ्रेंड वाला। अब चूंकि मैं बॉय हूं तो उसी तरीके का बताऊंगा, कोई बुरा ना माने। देखो अगर आपकी गर्लफ्रेंड है और सिर्फ आप ही की है, है ना, जैसे वो लाइन नहीं सुना आप, मेरी और तेरी मोहब्बत में बस फर्क है इतना, कि मुझे सिर्फ तुझसे मोहब्बत थी और तुझे हमसे भी मोहब्बत थी। अंतर समझ पाए कि नहीं? कुछ लोग समझ पाए होंगे, बहुत छोटा सा अंतर मैंने बोला इसमें, है ना, लाइन में। तेरी और मेरी मोहब्बत में बस फर्क था इतना कि मुझे सिर्फ तुझसे मोहब्बत थी और तुझे हमसे भी मोहब्बत थी। मैं काहे को बोला ये बात, इसमें क्या संबंध है बताता हूँ। देखो, मैंने कहा कि अगर आपकी गर्लफ्रेंड है और सिर्फ आप ही की है, मीन्स आप ही दोनों हैं, तीसरा नहीं, कोई एक्स्ट्रा अफेयर नहीं बीच में, तब वो क्या है? अभाज्य है। क्या है? अभाज्य। और अगर आप हैं, आप ही हैं, वो भी है, लेकिन एक ही एक्स्ट्रा चुप्पे चल रहा है, तो वो भाज्य है। और अगर इससे भी कुछ गुना आगे बढ़ गए कि भैया आप तो हैं ही, वो भी है, बट उसके और भी ढेर सारे छुपे रुस्तम छः सात आठ। ये जेंट्स में भी हो सकता है, उल्टा भी हो सकता है, गर्ल्स की जगह बॉय भी हो सकता है, गर्लफ्रेंड की जगह बॉयफ्रेंड भी हो सकता है। तो कोई कृपा करके गाली ना दें, बुरा ना लें, मीन्स पॉजिटिव वे में समझे मैं बताना क्या चाहता था। हाँ, गणित वाली भाषा भूल सकते हैं लेकिन ये वाला नहीं भूलेंगे। मैंने इसलिए एग्जाम्पल बताया और बिल्कुल सटीक बैठ रहा है ये, समझ गए ना? कोई डाउट ना किसी को? आयुषी त्यागी समझ में आया, अनिकेत समझ में आया, पंकज सिंह, परमेश्वर, लवकुश, मोहित, शोभित, हिंदी लेरिक, जानवी प्रजापति, सबको आया? तो कोई बड़ी चीज़ तो है नहीं है, लगभग सभी को आ गया होगा। हाँ, कुछ कह रहे हैं कि आप ऐसा एग्जाम्पल ही क्यों देते हो, क्योंकि आप उसी उम्र के हो। हाँ, अब भगवान भगवान का एग्जाम्पल देंगे इसमें तो तुम नहीं समझ पाओगे, क्योंकि पूजा पाठ में मन लगता नहीं इस उम्र में, है ना, समझ ही रहे हो। तो इस उम्र में तुम्हारा मन जहाँ लगता है, इस बैच के, इस क्लास के कैंडिडेट किस लेवल के हैं, उनको क्या अच्छा लगता है वो मुझे पता है ना, समझ रहे हो कि नहीं? हाँ, मुझे पता ना तुम्हारा अधिकतर ज़्यादा ज़्यादा टाइम कहाँ बीतता है। कुछ अपवाद हो सकते हैं एक आध परसेंट, बाकी 97 98 परसेंट बहुत अच्छे से समझ रहे हैं, समझते हैं, चुप्पे से हू करके बगल से हंस लिए, लेकिन सामने कहेंगे क्या बोले हम तो जान ही नहीं पाए, क्या आए। चलो तो ये समझ गए। आइए अब आगे देखते हैं। अभाज्य या अभाज्य में आप लोग बताओगे। हाँ चलो भाई, आज जैसे मान लीजिए मैंने नंबर ले लिया twenty seven, eighty one, seventy nine, eighty seven. अभाज्य बताओ इसमें कौन है? पहला ट्वेंटी सेवन अभाज्य है, एट्टी वन है, एट्टी सेवन है, डी वाले में सेवेंटी नाइन और एट्टी सेवन दोनों है, या ई वाले में सेवेंटी नाइन है, बताओ कौन सा है?
जितेंद्र बढ़िया चल रहा है सब? पढ़ाई पे ध्यान दो भैया, पढ़ाई पे ध्यान दो। हम्म, मजा भी आए, समझ रहे हो, मजा भी आना चाहिए क्लास में, और क्या। देखो यार, ना बोलने को मजबूर ना करो। इस देश की बहुत गंदी नींव बनाई गई है, जो लोगों ने एक मानसिकता बैठाई है और उसी पे लोग चल रहे हैं, ये बड़ी सोचनीय बात है। और यही वजह है देखिए कितने गलत काम होते हैं, कितने क्राइम हो रहे हैं, कितने गड़बड़ चीज़ें हो रही। फिलहाल हम क्लास पे आगे बढ़ते हैं, बस आधा मिनट बोलेंगे क्योंकि बोलने से मैं अपने आप को रोक नहीं पाता हूँ इसमें, क्योंकि आपने ऐसा टॉपिक कर दिया जो कि हर किसी को जानना चाहिए, जरूरी है। पढ़ाई के अलावा साथ साथ ये भी जरूरी है, ठीक है। सिर्फ पढ़ने से कुछ नहीं होता जिंदगी में, याद रखना। जिंदगी में जो जिंदगी सिखाती है ना वो किताब नहीं सिखाती है, और जो किताब में सीखते हो जिंदगी उससे नहीं चलती है। हम्म, ये कहते हैं कि आप गुरु हैं, आपने गर्लफ्रेंड कैसे बोल दिया, ये तो बड़ा खतरनाक नाम था, मतलब हो तो ना, वही चीज़ है। लोग इस देश में ये सब चीज़ें बहुत, वैसे जो सदी चल रही है आप ही बहुत पीछे हो एक प्रकार से। अगला लोग एक और टॉपिक है, सेक्स पे बात नहीं करना चाहते हैं, है ना। अगर घर में चल रहा है, टीवी चल रहा है, उसमें तो देखो सब चड्डी पहन के ही नाचने वाले होते हैं, लेकिन मेरे मुंह से बड़ा गड़बड़ लगेगा, ये तो गुरु है कैसे बोल रहे हैं। गुरु के पहले इंसान होता है अगला, ठीक है, गुरु बाद में होता है। तो मेरा कहने का ये मतलब है कि थोड़ा जो सच्चाई उसको देखने सुनने की क्षमता विकसित करो। पूरा परिवार देख रहा है, नंगा नाच हो रहा है टीवी में, लेकिन अगर कुछ ऐसा सीन आ गया खतरनाक वाला, समझ रहे हो ना क्या बोल रहा हूँ, तब मम्मी उधर सामान उठाने रखने लगेंगी, पापा उधर थोड़ा खांसने वासने लगेंगे, फलाने थोड़ा उधर भाग जाएंगे, अगला उधर मुंह कर लेगा, और कहीं मौका मिला किसी के रिमोट दबा के चैनल चेंज कर दिया। होता ना भारतीय समाज में ये। लेकिन पता सबको है क्या हो रहा है, क्या होगा, सबको मालूम है, क्या करेंगे। लेकिन आजकल तो ऐसा सिस्टम है, ऐसा देश को नंगा किया जा रहा है। सेलिब्रिटी हैं जो सिर्फ नंगा होना अपने आप को आज़ादी समझते हैं, समझ रहे हो। मेरे शब्द कुछ महिलाओं के खिलाफ जाते हैं। अगर आप रोड पे देखोगे कोई भी हस्बैंड वाइफ होंगे तो जितना कपड़ा वाइफ के शरीर पे होगा उसका तीन गुना हस्बैंड के शरीर पे होगा, क्योंकि वाइफ के शरीर पे नाम मात्र का कपड़ा होगा अगर वो बिल्कुल मॉडर्न है तो, है ना। हस्बैंड के पूरे घुटने ढके होंगे नीचे ऊपर हर जगह, लेकिन वाइफ के कुछ पॉइंट पॉइंट ढके होंगे अगर वो बड़े शहर से है ना। बड़ी कड़वी बात है ना। क्यों? इसका इस क्लास से क्या मतलब है? इसका इस क्लास से ये मतलब है कि ये कह रहे थे गुरु हैं, आपने गर्लफ्रेंड बॉयफ्रेंड जैसे बोल दिया। भैया इस देश की कुछ सच्चाई भी हो भी आपको जानना चाहिए, समझ रहे हो। और यही सब वजह है कि भारतीय संस्कृति बर्बाद हो रही है और उसका परिणाम आप देख रहे हो कितने क्राइम बढ़ रहे हैं। इसमें क्या है ना, जड़ को नहीं रोका जाता है, ऊपर ऊपर जैसे ना सांप जा रहा है, वैसे सांप को मारना तो नहीं चाहिए मैं कह रहा हूँ यहाँ पर, तो लोग सांप को नहीं मार रहे हैं, उसकी पूंछ पीट रहे हैं। वही है जो क्राइम होते हैं, जो गलत काम हो रहे हैं, लोग उसको ख़त्म नहीं करना चाहते हैं, लोग केवल उसको ख़त्म करने का दिखावा करते हैं। ठीक है, आइए क्लास पे आगे बात करते हैं, नहीं बात लंबी हो जाएगी। तो फिलहाल आप समझो कि इस देश दुनिया में क्या चीज़ें हैं और क्या हो रही, क्या होना चाहिए।
समझ रहे हो? तो ये चीज़ समझो कि बातें जो हैं वो सच्चाई है, उनका सामना करना चाहिए। और हो रहा है ऐसा, जो जितना ज़्यादा गंदा है, जितना ज़्यादा नंगा है, उतना ज़्यादा बोल्ड माना जाता है। जानते हो कि नहीं ये शब्द? बोल्ड, हॉट। और वही ट्रेंड होता है, वही लोग देखना चाहते हैं। चाहे यूट्यूब में देख लो, कोई भी गाना जितने ज़्यादा, जितनी ज़्यादा नंगता होगी, वो गाना मूवी उतना ज़्यादा वायरल होगी, है ना? एक चीज़ और जानते हो नहीं, सच्चाई, जिस मूवी में जितना ज़्यादा सेक्सुअल चीज़ें होंगी या किस उस वाला होगा, वो मूवी बहुत हिट जाती है। सच्चाई है ये समाज की, समझ रहे हो? और फिर तुम कहते हो कि इस पर बात कैसे कर दी, अब तो गुरु हैं। पूरा विश्व को छोड़ करके जनसंख्या में भारत आगे हो गया है। तो यही रीजन है कि इस पर बात नहीं होती इस देश में। आप कहोगे ये क्लास है, टाइम वेस्ट हो रहा है, चलो आगे बढ़ते हैं फिलहाल, लेकिन बहुत जरूरी है, हमें लगता है ये फालतू नहीं है। चलो फिर आओ। जैसा कि आपको पता है कि यूपी पुलिस कांस्टेबल स्पेशली आप क्लास देख रहे हैं और ये क्लास बहुत ही विशेष है और आपको पता है कि टाइम बहुत कम है परीक्षा के लिए। तो यहाँ पर जितना इंपॉर्टेंट है ना कि क्या पढ़ना है, कहीं ना कहीं उतना इंपॉर्टेंट ये भी है कि क्या नहीं पढ़ना है। बात समझ रहे हो ना? इस महासागर के जंजाल में उलझ ना जाओ कहीं, जो पढ़ना है वो छूट जाए, जो नहीं पढ़ना उसको पढ़ लो, तो ऐसा भी होता है। तो हम आपको पहली क्लास में सिलेबस दिखा ही चुके हैं और इस क्लास में आगे बात करेंगे। विभाज्यता नियम आप पढ़ेंगे जो कि नंबर सिस्टम का ही चैप्टर का एक अंश है और ये बड़ा अति महत्वपूर्ण है क्योंकि इसमें से कुछ ना कुछ जरूर ही आता है। ठीक है, समझ रहे हो? प्रीति यादव समझ में आ रहा है? मेरी बातें सबको समझ में आ रही? क्लियर? कमेंट नहीं पढ़ेंगे जब क्लास शुरू हो जाएगी। बढ़िया है सब? चलो ठीक है। तो कम पढ़ें, सही पढ़ें। क्या करें? कम पढ़ें लेकिन सही पढ़ें। सभी कॉपी पेन लेके बैठेंगे, हम उम्मीद करते हैं नोट्स जरूर बनाएंगे, पेन और कलम जरूर आपके पास होनी चाहिए। नंबर सिस्टम में क्या पढ़ेंगे आज? पढ़ेंगे सबसे पहले डिविजिबिलिटी रूल। डिविजिबिलिटी रूल में वही सब पढ़ेंगे जो अभी तक आप पढ़ते आए हो, बट इसमें क्या क्या पढ़ना है नंबर सिस्टम में, मैंने पहले उसको यहाँ पर हेडलाइन लिख दिया है। अगर कुछ आगे पीछे छूटता आपको लगता है तो बताना, उसको भी पढ़ा देंगे। विभाज्यता नियम पढ़ेंगे जिसे बोलते हैं डिविजिबिलिटी रूल। इकाई का अंक निकालना पढ़ेंगे, ठीक है, यूनिट डिजिट, और फिर उसके बाद फैक्टर पढ़ेंगे, गुणनखंड, और शेषफल प्रमेय पर आधारित क्वेश्चन करेंगे, फिर शून्यों की संख्या निकालना। ये शुरू में मैंने पांच टाइप चुने हैं, इन्हीं पांच टाइप से ही आपके परीक्षा में जो कुछ होगा सब कुछ होगा नंबर सिस्टम वाले चैप्टर से। बढ़िया, चलो मस्त है।
फर्स्ट में चलते हैं। विभाज्यता नियम यानी नंबर सिस्टम। विभाज्यता नियम में पढ़ने वाली संख्या को यानी जो जो हम संख्याओं का डिविजिबिलिटी रूल ज्ञात करेंगे, उनको मैंने पाँच छह ग्रुप में बांट दिया है, टाइप में बांट दिया है, पार्ट बाय पार्ट, ठीक है। तो पहला पार्ट आप देखना, मतलब एक परिवार के रूप में उनको डिवाइड कर दिया, भाई फलाने का परिवार है, ये फलाने का, फलाने का, फलाने का है, समझ रहे हो? कैटेगरी में कर दिया एक प्रकार से। जैसे आप देखो इस देश में सबसे ज़्यादा फेमस आजकल है जातिवाद वाला मुद्दा ना। इस देश में अलग अलग जातियाँ हैं, जनरल, ओबीसी, एससी, एसटी, अलग अलग डिवाइड है ना। तो वैसे मैंने उनको डिवाइड कर दिया है। डिवाइड कर देने पर कोई भी चीज़ कमज़ोर हो जाती है, और कमज़ोर हो जाती है तो उस पर विजय पाना आसान होता है। और यही रीज़न है कि अंग्रेज़ों ने भारत पर राज किया था। और वर्तमान में भी जो नेता मंत्री कुछ भ्रष्टाचार गड़बड़ कर रहे हैं वो भी जनता को बांट ही रहे हैं, अलग अलग कैटेगरी में बांट रहे हैं, चाहे जाति में, चाहे धर्म में, चाहे किसी प्रकार में वो बांट रहे हैं। बांटने से क्या होता है, बुद्धि विवेक लोगों का थोड़ा थोड़ा डाउन पड़ जाता है, क्योंकि अलग अलग पढ़ने पे, फूट पड़ने पे कमजोरी आ जाती है हर तरीके की, समझ रहे हो? चलो, तो पहला मैंने जो बंटवारा किया उसमें दो का परिवार शामिल किया, जिसे हम कह सकते हैं एक प्रकार से टाइप वन या ग्रुप वन, ठीक है। इसमें जितने भी हैं सब ये दो के फैमिली से संबंधित हैं। मेरी बात समझ रहे हो सभी? चलो, कमेंट सबका आ रहा है, पढ़ाई पे ओनली ध्यान दो। दो का डिविजिबिलिटी रूल, ठीक है, समझना यहाँ पे। साथ ही मेरे एक चीज ध्यान से देखना, जैसा आप तक पढ़ते आए हो वही सारी चीज़ें यहाँ पढ़ना है, कुछ नया नहीं पढ़ना है, कुछ नया बिल्कुल नहीं पढ़ना है, वही सारी चीज़ें आपको यहाँ पढ़ना है। क्वालिटी क्लियर है यार, कुछ मुझे ब्लर दिख रहा है बट हम्म देखो, जैसा कि एक बचपन से ही आप पढ़ते आए हो क्या, कि कोई भी संख्या जिसको दो से भाग करने पर पूर्णतः विभाजित हो जाए तो दो का मतलब कह सकते हैं कि विभाज्यता नियम इस पे काम करता है। लेकिन ये प्रक्रिया बड़ी पुरानी हो गई, क्योंकि अब लोग ड्राइवरलेस कार यूज करने लगे हैं, तो ये बहुत पुरानी बात हो गई। तो दो का विभाज्यता नियम के लिए क्या करेंगे साथी मेरे, पहले उसके पहले समझ लो करना क्या क्या है। हमें पहले दो का करना है, फिर दो का स्क्वायर यानी चार का विभाज्यता नियम देखेंगे, फिर दो का क्यूब यानी आठ का विभाज्यता नियम, फिर दो का फोर घात यानी सोलह का विभाज्यता नियम। इस कैटेगरी में हम इन चारों को समझेंगे, ठीक है, दो चार आठ सोलह। तो ऐसी संख्या जिसका अंतिम अंक, ऐसी संख्या साथी मेरे जिसका अंतिम अंक यानी लास्ट डिजिट जीरो हो या दो से विभाज्य हो, ये कह सकते हो आप।
क्या हो? ऐसी संख्या जिसका अंतिम अंक लास्ट का डिजिट या तो शून्य हो, शून्य हो या फिर दो से डिविजिबल हो, या एक आसान तरीका और भी है, या आप ये भी कह सकते हो कि दो, चार, छः या आठ हो। भाई कोई भी संख्या अगर दो से विभाजित होगी तो उसका लास्ट वाला जो अंक है वो या तो जीरो होगा या दो, चार, छः, आठ होगा, बाकी और कुछ होगा ही नहीं। तो हम दो से विभाज्य कह के थोड़ा सा आसान कर लेते हैं, लाइन थोड़ी छोटी हो जाती बट उसमें उतनी क्लियरिटी नहीं आती, इसमें ज़्यादा क्लियरिटी है कि कोई भी संख्या जिसका अंतिम अंक क्या हो, जीरो, दो, चार, छः, आठ हो, वो दो से विभाजित होती है। बहुत इंपॉर्टेंट है डिविजिबिलिटी रूल, याद रखना। संख्या पद्धति में ना ये बड़ा फेवरेट टॉपिक है किसी भी परीक्षा के लिए। एग्जामिनर इसमें से परी, जो परीक्षक होते हैं कुछ ना कुछ जरूर देते हैं। ठीक है, क्लियर, बढ़िया है, नो डाउट, नो दिक्कत, नो परेशानी। चलो तो दो का खत्म। भैया दो का स्क्वायर में क्या है, दो का स्क्वायर में क्या होगा? हम्म देखो यहाँ पे समझो, दो का स्क्वायर में भी ऐसा ही है। हम्म इनको मैं कहाँ एडजस्ट करूँ, थोड़ा छोटा कर दूँ ऊपर करके, ठीक है। ए भैया गड़बड़ाया नहीं, इनको थोड़ा छोटा करो साइड में, और चलो दो का स्क्वायर यानी चार वाले में इसमें क्या होगा भैया, इसमें होगा बाबू अंतिम अंक, अंतिम अंक डबल जीरो हो या अंतिम अंक क्या हो, डबल जीरो हो या चार से विभाज्य हो, बस। ठीक है, अगर कोई भी संख्या चार से फुली डिवाइड है तो उसका लास्ट का दोनों डिजिट या तो शून्य होगा या फिर क्या होगा, चार से पूर्णतः विभाज्य, फुली डिविजिबल। अभी एग्जाम्पल आगे करवाएंगे तो बहुत ही क्लियरिटी आ जाएगी। ठीक है, आइए थोड़ा कुछ एग्जाम्पल करवा देते हैं। दो का और चार का विभाज्यता नियम में थोड़ा देखना प्यार से। जैसे मान लीजिए कोई संख्या, मैंने कहा इसमें ध्यान देना, इसमें दो का विभाज्यता नियम किस पे अप्लाई होता है बताओ। पहला बता भाई, दो का डिविजिबिलिटी रूल इसमें किस पे लागू होता है, अप्लाई होता है, किस पे किस पे दो का विभाज्यता नियम अप्लाई होता है बताओ।
आसान है ना? बहुत आसान है, बिल्कुल, बहुत अच्छा, लाल टोपी वाले। तुम्हें क्या लग रहा है? बटुर के बैठे हो, देख नहीं रहे हैं? पढ़ाई ध्यान दो। चलो ठीक है, बढ़िया। पढ़ाई ध्यान दो, जो कर रहे हो मैं देख रहा हूँ। ओनली नोट्स बनाओ, फालतू काम नहीं। श्रेया कुमारी, हाँ बिल्कुल, कमेंट आ रहा है, हिमांशु, संजना। नाम बोलना अच्छा नहीं, नाम नहीं बोलूँगा, नाम बोलना पाप है, क्योंकि जो पढ़ता नहीं उसका नाम बोलने से क्या मतलब है, है ना? चलो कोई बात नहीं, बहुत अच्छा। इसमें दो का विभाज्यता नियम के लिए साथी मेरे, हमें यह देखना है कि लास्ट का अंक या तो जीरो हो या दो हो या चार हो या छह हो या आठ हो, इनमें से कुछ ना कुछ हो। कौन सा है? देखो ना जरा एक बार, देखो ना प्यार से। ये है पहला, तो एक ये मिल गया, एक ये मिल गया, यानी दो का डिविजिबिलिटी रूल इनमें दो पे अप्लाई होता है। क्लियर? हम्म, मस्त, एकदम क्लियर, ठीक है, बढ़िया, कोई डाउट ना? चलो मस्त है। तो दो का विभाज्यता नियम किस पे किस पे अप्लाई होता है? ए वाले पे और डी वाले पे। अच्छा, चार का डिविजिबिलिटी रूल में आ जाओ बाबू भैया, तो चार का विभाज्यता नियम किस पे किस पे अप्लाई होता है बताओ। चलो सफेद वाले फिर इनको लिखता हूं। ये क्या होगा? दो से विभाज्य, ये भी है दो से विभाज्य, मतलब पूर्णतः विभाज्य। चार वाले में कौन कौन जाएगा? हाँ, इसको क्वेश्चन नंबर वन मान लो फलाने को। चार वाले में कहता है कि किसी भी दी गई संख्या का अंतिम का दो अंक या तो जीरो हो, एक अंक नहीं दो अंक जीरो हो, और या तो चार से विभाजित हो। तो भैया ये चार से विभाजित तो है नहीं ना, तो इसका अंक जीरो है, इसका मतलब ये तो खिलाफ है चार के लिए, तो ये तो चार के लिए होगा नहीं, ये भी नहीं होगा, ये भी नहीं होगा, यही होगा। हाँ, ये क्या होगा? चार से पूर्णतः विभाजित। कंफ्यूजन में ना जाओ कि दो से भी है चार से भी है, होता है बहुत सारी संख्याएं, जैसे छोटी संख्या ले लो सोलह, सोलह क्या है? दो से भी फुली डिवाइड है, चार से भी है, आठ से भी है। हम्म, क्लियर? कोई डाउट ना किसी को?
बढ़िया ना, मस्त है सभी, फटाफट लाइक करो जल्दी जल्दी बाबू। देखो अगर आप यूट्यूब पे देख रहे हो डेमो के रूप में स्टार्टिंग में, तो क्लास को खूब लाइक शेयर करो जिससे ज़्यादा से ज़्यादा बच्चे देख पाएँ और फिर क्लास मस्त चल पाए। और हमारी कोशिश है अगर आप इसको ढंग से शेयर करोगे, अच्छे बच्चे आएंगे ज़्यादा से ज़्यादा संख्या में पढ़ने वाले, तो यूट्यूब पर टोटल फ्री पढ़ा देंगे, आपकी फीस भी सबकी रिटर्न हो जाएगी। हमारी पूरी कोशिश है, ठीक है। तो खूब दबा के शेयर करो, 24 घंटे में सिर्फ 5000 व्यूज आ जाएं बस, ओनली 5000। अब देखो भैया अगला क्या है, 8 वाले में क्या बाबू, देखो इधर 8 का विभाज्यता नियम क्या कहता है, दी गई संख्या का अंतिम 3 अंक, लास्ट का 3 डिजिट, अंतिम ऐसे लिख लो, अंतिम अंक 3 0 हो या 8 से पूर्णतः विभाजित, ठीक है। कोई भी संख्या 8 से फुली डिवाइड होगी यदि उसके लास्ट के 3 डिजिट या तो 0 0 0 हो और या फिर वो 8 से डिवाइड हो, ठीक है, क्लियर। बस इतना है, ज़्यादा कुछ नहीं है। बढ़िया मस्त है ना। हाँ मुझे आधा मिनट टाइम देना है, बहुत इंपॉर्टेंट काम है, ओनली आधा मिनट। चलो बताओ एक एग्जाम्पल बताओ आप लोग तब तक, 8 से विभाज्यता नियम का कोई एग्जाम्पल दो सभी, चलो बताओ सभी बताओ। आयुषी, दिलीप कुमार, तमन्ना खातून, मिस्ती, श्रेया कुमारी, बताओ भाई, बताओ बताओ बताओ। 8 से डिविजिबिलिटी रूल का कोई एक नंबर बताओ, कम से कम 4 अंक का होना चाहिए। ठीक है, बहुत अच्छा, ठीक है, देख रहा हूं कमेंट सबका, बस थोड़ा सा इंतजार करना, आधा मिनट बस, कुछ इशू है।
ठीक है, बहुत अच्छे, वेरी गुड। अच्छा एक एग्जाम्पल आप बता दो आठ का विभाज्यता नियम वाला। प्रतिमा कुमारी, बहुत अच्छा। सोहन सिंह, आ, मानी मानी, अरविंद यादव, ऑफिशियल पीयूष, ठीक है। एक चार वाला भी बता दो फिर इसी में लगे हाथ। ठीक है, आओ आओ चलो शुरू करें। बहुत अच्छा। अर्चना कुमारी, ठीक है बेटा। दिलीप कुमार तुम्हें ना ब्लॉक कर देंगे तुरंत, देर नहीं लगेगा क्योंकि तुम बतिया रहे हो। भगाओ इनको। चलो ठीक है, आगे बढ़े। देखिए नाम वाम के चक्कर में ना पढ़ो, ओनली पढ़ाई के चक्कर में पढ़ो, ठीक है। पढ़ाई के चक्कर में पढ़ो, नाम के चक्कर में ना पढ़ो। सोलह का विभाज्यता नियम क्या कहता है? सोलह का विभाज्यता नियम क्या कहता है? कोई भी ऐसी संख्या, कोई भी ऐसा नंबर जिसका लास्ट का चार अंक क्या हो, जीरो हो, ठीक है, या या क्या हो, सोलह से पूर्णतः विभाज्य हो। विभाज्य का मतलब होता है पूर्णतः विभाज्य। कोई भी ऐसी संख्या जो सोलह से पूर्णतः विभाजित होगी यदि उसका लास्ट का जो चार अंक है वो जीरो जीरो हो, चार बार जीरो, या फिर सोलह से कट जाए आपकी भाषा में, ठीक है, डन। चलो कुछ एग्जाम्पल्स करेंगे तो बहुत क्लियरिटी आएगी, और विदाउट एग्जाम्पल कम क्लियर होगा। बताओ, कह रहा है किस किस, मतलब सवाल क्या है, कह रहा है इतना किस किस पूर्णतः विभाजित होगी, मतलब इसका ये है किस किस संख्या से, हम्म किस किस संख्या से पूर्णतः विभाज्य होगी, ठीक है। चलो किस किस संख्या से पूर्णतः विभाज्य होगी, ये किस किस का मतलब कुछ और ही समझ में आ रहा था। हम्म बढ़िया बच्चा, बहुत अच्छा। चलो पढ़ाई पे ध्यान, ओनली स्टडी पे आओ, गुड, बहुत अच्छा, वेरी गुड। इसमें कौन सा ऑप्शन होगा? जिनको लगता है कि चार, भाई साहब वो वन बी लिख दें, जिनको लगता है कि ये भी सही ये भी सही है वो लिख दें वन ए बी, जिनको लगता है सब सही है वो लिख दें one A B C D, या फिर वन सी डी। क्या होगा, कौन कौन होगा? एक से अधिक ऑप्शन हो सकता है।
आइए, बहुत अच्छा, ठीक है बच्चा, वेरी गुड, बहुत अच्छे। देखो बहुत सिंपल है भैया, इसमें है क्या ना, संख्या हमें देखना है, सबसे पहले एक एक से ट्राई करो। दो से अगर हम बात करें तो कोई भी संख्या जिसका लास्ट का अंक जीरो दो चार छः आठ होता है, दो से डिवाइड होती है। इसमें लास्ट का अंक जीरो दो चार छः आठ है तो दो से ये भी विभाजित होगी। चार का नियम आओ देखो, दी गई संख्या का लास्ट का दो अंक चार फिर डिवाइड होना चाहिए, तो चार एक कम चार, चार अठे बत्तीस, यानी अठारह चौक बहत्तर होता है। इसका मतलब चार से भी है, आठ से भी हो, हम्म, आठ नौ बहत्तर, एट नाइन जा सेवेंटी टू, आठ से भी होगी, सोलह से भी होगी क्या? या तो लास्ट के चार अंक जीरो जीरो हो या सोलह से डिवाइड हो, तो भैया जीरो जीरो तो है नहीं, सोलह से डिवाइड होगा क्या? हो सकता है, देख लो एक बार। सोलह एक कम सोलह, बचेगा कितना? नौ, हो जाएगा सत्तानवे, और सोलह सत्ते ज़्यादा हो जाएगा, सोलह पंचे अस्सी, सत्रह। क्या बन रहा है यार ये, देखो तो पच्चीस बहत्तर, सोलह से भाग करोगे तो कितना आएगा? नौ आएगा, सात, छः बार जाएगा क्या? छः बार जाएगा ना, देखो एक बार, सोलह छक्का कितना होगा? छियानवे होगा, हम्म हाँ जाएगा। फिर क्या बचेगा? एक हो जाएगा बारह, नहीं है, नौ नहीं है ना, तो आप कह सकते हो ए बी सी करके देखो भैया, कहीं मिस्टेक होगा तो मुझे बता देना। आप कह सकते हो वन ए बी सी है ना, डी वाला नहीं होगा ना। चलो अगला बताओ, सेकंड, सेकंड नंबर क्वेश्चन समझ में आ रहा सबको ना? देखो आप लोगों से रिक्वेस्ट है, सभी से निवेदन है, पढ़ाई पे ध्यान दो, पढ़ाई पे, ओनली स्टडी, ठीक है। आगे चलें, नो डाउट, चलो ठीक है। तीन का विभाज्यता नियम नहीं, अब ये हमारा पहला परिवार कंप्लीट हो गया, मतलब हमारा नहीं संख्याओं का। अब दूसरा टाइप एक प्रकार से पढ़ेंगे, या एक दूसरा तीन का परिवार। अभी तक दो का परिवार था वो फैमिली ऑफ टू, तो तीन के परिवार में कौन कौन है भैया? इसमें तीन है और इनका स्क्वायर नौ है।
कोई भी संख्या तीन से विभाजित होगी, देखो ये बिल्कुल जीरो लेवल वाला नहीं है, ये वो लेवल वाला है जिस लेवल के क्वेश्चन परीक्षा में आते हैं। हमारी कोशिश है इसमें भी बेसिक से ही पढ़ाने का, बहुत हाई फाई नहीं कर रहा हूँ, लेकिन अगर आप PVR study application में जीत बैच ज्वाइन किए हैं और आपको इसमें कोई दिक्कत लग रही तो आप द्रोणाचार्य बैच में इनरोल हो जाएंगे फ्री में, कुछ पेमेंट नहीं करना होगा। बता दीजिएगा व्हाट्सएप पे कि मुझे इसमें थोड़ा सा ऊपर से जा रहा है, मुझे और बेसिक सीखना है, उसमें कर दिया जाएगा, ठीक है। तो उसमें जो परिभाषा यहाँ पर मैं मुंह से बोल रहा हूँ वो आपको सामने लिख लिख के दिखेगा, थोड़ा इससे और लेवल नीचे जाएगा, ठीक है उसमें। चलो एक चीज़ और, कुछ लोगों को लग रहा है और लेवल बढ़ाओ जल्दी जल्दी, देखो लेवल बढ़ाने के चक्कर में ना तुम्हारा लेवल गड़बड़ हो जाता है, परीक्षा में कुछ कर नहीं पाते हो, इसलिए ज़मीन से जुड़े रहो, आसमान में ना उड़ो, मतलब सिस्टम से ही पढ़ो। चलो तो तीन का सुन लीजिए, कोई भी संख्या तीन से फुली डिवाइड होती है यदि उसके अंकों का योगफल तीन से पूरी तरह से विभाजित हो, ठीक है, बस इतनी सी बात है। कोई भी संख्या तीन से पूर्णतः विभाजित होती है यदि उसके अंकों का योगफल तीन से पूर्णतः विभाजित हो। जैसे फॉर एग्जांपल ये वाला, अंकों का योगफल करो पाँच चार नौ एक दस, योगफल का मतलब जान रहे हो ना, इनको आपस में जोड़ना है, जैसे पाँच को चार में जोड़ दिया नौ, नौ को एक जोड़ दिया दस, दस को सात में जोड़ा सत्रह, सत्रह को तीन में जोड़ा बीस, बीस को पाँच में पच्चीस, पच्चीस को एक में जोड़ा छब्बीस, चार तीस दो बत्तीस एक तैंतीस, थर्टी थ्री आ रहा है। बताओ थर्टी थ्री थ्री से डिवाइड है, हाँ या ना? हम्म, थर्टी थ्री थ्री से डिवाइड है ना? है, पक्का है। तो आप कह सकते हो, you can say कि ये पूरी पूरी संख्या जो है वो तीन से डिवाइड है। क्यों? क्योंकि इनके अंकों का योगफल तीन से डिवाइड आ रहा है, बस इतनी सी बात है। अच्छा अगला वाला ये बता दो, क्या ये तीन से डिवाइड है, यस या नो, बताओ। बहुत अच्छा, वेरी गुड, ठीक है। पढ़ाई पे ध्यान न देने वालों को यहाँ से फटाफट ब्लॉक करिए, तुरंत ब्लॉक करिए इनको, मेरे मुंह से अब कुछ गड़बड़ निकल जाएगा। ठीक है, अगला बताओ, यस या नो, तीन से डिवाइड है, हाँ या नहीं?
बताइए। बहुत अच्छा, तमन्ना वेरी गुड। देखो बाबू क्लास शेड्यूल की गई है अपकमिंग वाले में, जाके हुआ बतलाओ, जाओ यहाँ से जाओ, मैं मना नहीं कर रहा हूँ, जाओ बर्बाद कर दो अपनी ज़िंदगी, मैं नहीं रोक रहा हूँ। और जो बच्चे एप्लीकेशन में फीस जमा किए हैं वो बतला रहे हैं ना, तुम्हारा तो बेटा पैसा भी गया, तुम्हें कुछ मिलेगा भी नहीं, और ब्लॉक भी कर देंगे। हुँ? और तुम्हारे माई बाप को फ़ोन करके बताते हैं कि तुम पढ़ते हो क्या करते हो। ठीक है जयंत, बहुत अच्छा। जयंत आपसे एक रिक्वेस्ट है, फर्स्ट एंड लास्ट, कि कॉपी पेस्ट ना करना, क्योंकि आपने बड़ा फूल माला लगा रखा है, कॉपी पेस्ट करते हो तो बड़ा गंदा लगता है। चलो ठीक, आइए इनके अंकों का योगफल करिए, सात पाँच बारह, तीन पंद्रह, एक सोलह, चार बीस, पाँच पच्चीस, तीन अट्ठाईस, दो तीस, सात सैंतीस। इनका जो सम है वो थर्टी सेवन है। थर्टी सेवन तो थ्री से डिविजिबल है नहीं, तो आप कह सकते हो ये पूरी पूरी संख्या तीन से डिवाइड नहीं होगी। ठीक है, तीन से डिवाइड नहीं होगी। बढ़िया, क्लियर। तो आप कह सकते हो कि ये संख्या क्या है, तीन से डिवाइड नहीं होगी, बाकी ये वाली होगी, ये वाली नहीं होगी। अच्छा, नौ का विभाज्यता नियम क्या कहता है? नौ का विभाज्यता नियम कहता है कि कोई भी संख्या नौ से विभाजित होगी यदि उसके अंकों का योगफल क्या हो, नौ से विभाजित हो। बस जैसे तीन का है, सेम नियम नौ का भी है। तो मुझे ये बताओ, इसी वाले एग्जाम्पल को ले लेते हैं और इन्हीं से काम चला लेते हैं, पड़ोसी तो थोड़ा किस दिन काम आएंगे। ए रुक रे धत, गड़बड़ा रहा है। लो इनकी सेटिंग इनसे करवा देते हैं अब जरूरत के अनुसार। चलो बताओ, नौ का विभाजित नियम अगर पालन करेगा ये क्या? कोई भी संख्या जिनके अंकों का योगफल नौ से डिवाइड हो, तो भाई साहब इनके अंकों का योगफल कितना आया था, जोड़ो तो। इनका योगफल आया था थर्टी थ्री। क्या थर्टी थ्री नौ से डिवाइड है? नहीं है। नौ त्रिक सत्ताईस होता, नौ चौका छत्तीस होता है, नहीं है। तो आप कह सकते हो ये नौ से डिवाइड नहीं है। ये है क्योंकि इनका योगफल कितना आया था, सैंतीस आया था। इनका सम कितना आया था भैया, थर्टी सेवन आया था। थर्टी सेवन भी नाइन से डिवाइड नहीं है। आप कह सकते हो ये दोनों संख्याएं नौ से डिविजिबल नहीं है, बट ये वाला थ्री से था, नाइन से नहीं था। ठीक है, क्लियर? आगे बढ़े, चलो।
आगे बढ़ते हैं, अगला परिवार में बात करते हैं। अभी एग्जाम्पल करवाएंगे ढेर सारे, ठीक है। अब बातचीत करने वालों को हमारे जो टीम के लोग हैं ध्यान दें, तुरंत फटाफट ब्लॉक करते जाएं, और जो एक से अधिक बार ये हरकत करे उन्हें परमानेंट ब्लॉक करिए, बिल्कुल सख्त, ठीक है। दस लोग पढ़ेंगे ना वही सेलेक्ट हो जाए बस, हम हजार लोग को पढ़ा के यहाँ दिमाग का दही नहीं बनाते हैं। चलो, पांच का परिवार में क्या है, टाइप नंबर तीन है पांच का परिवार, या ग्रुप नंबर तीन आप मान सकते हो। पांच के परिवार में हम देखेंगे पांच का विभाज्यता नियम और पांच का स्क्वायर, यानी पच्चीस का विभाज्यता नियम। क्लियर? क्या क्या देखेंगे? फाइव एंड ट्वेंटी फाइव का। साथियों पांच का विभाज्यता नियम के लिए कोई भी दी गई संख्या का लास्ट का अंक जीरो हो या पांच हो, क्या हो, जीरो हो या पांच हो, या आप ऐसे भी कह सकते हो पांच या जीरो हो, आप ऐसे भी कर सकते हो जीरो पांच हो या पांच जीरो हो, कैसे भी हो, हो यही दोनों बस, आगे पीछे ऊपर नीचे इधर का उधर उधर का उधर रहेंगे ही, ठीक है। जैसे आप देखो राजनीति में आजकल होता है हमारे यहाँ, विपक्ष वाले को लोग जो नेता लोग होते हैं, मंत्री लोग होते हैं, यहाँ तक कि अब तो प्रधानमंत्री तक भरी भरी सभाओं में गालियां देते हैं। गाली का मतलब माँ बहन वाली नहीं, वो वाली जो चलती है, जो वापस ली जा सकती है। हाँ होता है हमारे यहाँ सदन में, लोकसभा विधानसभा में गाली दे देते हैं, बाद में कहते हैं हम अपनी गाली वापस ले रहे हैं, लेकिन ये हर कोई वापस नहीं ले सकता, सिर्फ राजनीति में वापस होती है गाली, ठीक है। तो मेरा कहने का ये मतलब था उसको बताने का कि उसमें देखो आप कुछ ही चेहरे होते हैं, दो तीन, वही मुख्यमंत्री प्रधानमंत्री बनते हैं, चाहे वो बनेंगे या वो बनेंगे, वो बनेंगे या वो बनेंगे, मतलब रहेंगे वही दो तीन, ऐसा नहीं कि अगले साल तुम बन जाओगे। वैसे यहाँ पे या तो ये या तो ये या तो ये या तो ये, लास्ट में कुछ भी हो, ठीक है। तो समझ गए पांच का, क्लियर है, मस्त है, कोई दिक्कत ना किसी को? हम्म जयंत बेटा ब्लॉक हो जाओगे तुम फटाफट, तुम आंसर भी बताते हो लेकिन तुम अर्चना का आंसर भी बता रहे हो, ये गड़बड़ है, ठीक है। मैं कमेंट सबका देख रहा हूँ, मुझे ना बड़ी गुस्सा आती है जब कोई बातचीत करता है। चलो, तो कोई भी संख्या जिसका लास्ट का अंक जीरो हो, पाँच हो या पाँच या जीरो कुछ भी हो, वो पाँच से विभाजित होती है। पच्चीस में क्या है भैया? पच्चीस में भी वैसे कुछ सिस्टम है। क्या सिस्टम है? पच्चीस में बिल्कुल वैसे है। लास्ट का इसमें अंतिम दो अंक, अंतिम दो अंक ज़ीरो ज़ीरो हो या पच्चीस का गुणज हो, ठीक है? कोई भी संख्या जिसका अंतिम दो अंक या तो डबल ज़ीरो हो या वो पच्चीस का गुणज हो, गुणज मीन्स मल्टीपल हो, यानी पच्चीस, पचास, पचहत्तर, एक सौ पच्चीस, डेढ़ सौ, एक सौ पचहत्तर ऐसे ऐसे हो या दो सौ, यानी जो पच्चीस से पूर्णतः डिवाइड हो जाए, ठीक है? तो वो संख्या पच्चीस से पूर्णतः विभाजित होती है। क्लियर? बस यही नियम था। नो डाउट किसी को कोई दिक्कत नहीं, बढ़िया। चलो आगे बढ़े। ठीक है, अब बताइए, जवाब दीजिए फोर नंबर में फटाफट हर एक बच्चा बच्ची बताएगा कि किस संख्या से ये फलानी वाली संख्या पूर्णतः विभाजित है, फुली डिविजिबल है। बताओ, टू से है, फाइव से है, ट्वेंटी फाइव से है, सेवेंटी फाइव से है, किससे है? बता भैया, जल्दी बताओ। चलो, अगर आपको लगता है कि पांच से है तो आप कमेंट करोगे फोर बी, क्या लिखोगे? Four B. आपको लगता है कि पच्चीस से है तो लिखोगे फोर फी। ये कमेंट का तरीका है। अड़तालीस ग्यारह तीन सौ पच्चीस, बहुत अच्छा, वेरी गुड। ठीक है, तो अभी हमने जो डिविजिबिलिटी रूल पढ़ा है पाँच और पच्चीस का पढ़ा है, तो हम यही दोनों पहले ट्राई करेंगे। पाँच का डिविजिबिलिटी रूल पे ये पास होता है क्योंकि लास्ट में पाँच है, इसका मतलब ये पाँच से डिवाइड है, तो बी वाला तो सही है। दो से विभाज्य है नहीं है <clears throat> क्योंकि लास्ट का अंक जीरो दो चार छः आठ में से कुछ भी नहीं है, तो ये वाला तो बिल्कुल नहीं है, ये वाला तो है। कह रहा दी गई संख्या का लास्ट का दो अंक अगर पच्चीस से डिवाइड है तब पूरी संख्या पच्चीस से डिवाइड है, तो क्या इसका मतलब क्या? इसका मतलब पच्चीस से भी फुली डिवाइड है। अब बात आती है पचहत्तर की, तो पचहत्तर का डिविजिबिलिटी रूल तो मैं अभी बताया हूं नहीं आपको, नहीं बताया हूं ना, लेकिन आपको पता है एक चीज का पता है, जरूरत के साथ चीजें समझनी चाहिए। पचहत्तर को अगर हम ऐसे करें, थोड़ा समझना, समझने के लिए थोड़ा समझना, देखो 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 एक चीज, ए भाई पचहत्तर का नियम तो मैं नहीं बताया हूं, बट ये जो संख्या है वो इतनी है अड़तालीस ग्यारह तीन सौ पच्चीस। इनके अंकों का योगफल करके देखो एक बार, आ, क्योंकि जो पचहत्तर है इसे हम पच्चीस गुणा तीन लिख सकते हैं।
अगर कोई संख्या 25 और 3 दोनों से डिवाइड होगी तो 75 से भी होगी, भले नियम नहीं पढ़े वो बात अलग है। लगा लो जुगाड़, आओ देखो 3 से कटेगी क्या है, आठ चार बारह, तेरह चौदह, तीन सत्रह, दो उन्नीस, एक बीस, चार चौबीस। हे भैया अल्लाह ही गए हो, अल्लाह ही गए। एक योगफल 24 आवता है। अगर 24 आवता है मतलब ये तीनों से डिवाइड है। जब ये तीनों से डिवाइड है, पच्चीसों से है तो, तो फिर बिल्कुल क्लियर रास्ता कि ये 75 से भी डिवाइड है। तो आप कह सकते हो भैया यह सही। भाग करके देख लो कैलकुलेटर से, ऑलरेडी मैं कर लिया था पहले से ही, भाग करके देख लो है, ठीक है। नो डाउट, नो दिक्कत, नो परेशानी, कोई दिक्कत, कोई दुख दर्द, किसी को पेट दर्द इसको लेकर के नहीं ना। चले चलो, इसका पीडीएफ सभी को टेलीग्राम पे मिल जाएगा, ओनली पढ़ाई पे ध्यान दो बाबू। देखो भैया बातचीत वाले जो क्लास यूट्यूब पे शेड्यूल है अपकमिंग में, उसमें जाके बतियाओ आराम से, हम नहीं मना करेंगे। चलो तो ये क्लियर हो गया 5 और 25। अब भैया अगला आता है एक निर्दलीय पार्टी वाला। निर्दलीय है, किसी पार्टी से नहीं है। निर्दलीय मतलब इसका कोनो परिवार नहीं है, आप ऐसा कह सकते हो, लेकिन है बड़ा खतरनाक ये, ठीक है। समझ में आ रहा है? Rajput boy, cute girl, Pihu, Kashiram, बतिया रहे हो गुरु, चुप्पे चुप्पे देख रहे हैं हम। हम्म, थोड़ी तो शर्म कर लो हल्की सी। चलो बुढ़ा गए हो, ब्याह उम्र हो गया है, अब ना वही कर रहे हो। 11 का कोई परिवार नहीं है यहाँ पर, मैंने इसलिए लिखा है क्योंकि मैंने सब में लिखा था 3 का परिवार, 4 का परिवार, 5 का परिवार। चूंकि हम इनका जो डिविजिबिलिटी रूल निकालेंगे उनमें कोई ऐसा नंबर नहीं है कि उन्हें हम मल्टीपल करके अलग और भी दिखा सकें। जैसे 11 का स्क्वायर 121 हो जाएगा, 11 का क्यूब करोगे तो 1331 हो जाएगा। अब हमें 121 का विभाज्यता नियम का कोनो काम नहीं है, ठीक है। हम्म, हमें 1331 के विभाज्यता नियम का कोनो काम नहीं, कहीं यूज नहीं होता, कभी परीक्षा में नहीं आता, तो इसलिए मैंने लिखा है इनका कोई परिवार नहीं, ठीक। चलो तो 11 का विभाज्यता नियम ऑलरेडी कई बार बताया हूँ, फिर से बता देता हूँ। इसमें थोड़ा अलग तरीका है। कह रहा है कि एकांतर यानी अल्टरनेट संख्याओं के योग का अंतर जो है वो 0 हो या 11 का गुणज हो, कुछ पल्ले नहीं पड़ाना है हमें। अब एग्जाम्पल देख बाद सब एक समझ में आ जाए। इसका मतलब ये है कि दी गई संख्या के एक अंक को छोड़कर एक अंक पकड़ना है, उसको जोड़ लेना है। ऐसे अल्टरनेट का मतलब है, जैसे आपने सुना होगा कहीं फॉर्म वार्म अप्लाई करो, कोई चीज़ का रिक्वेस्ट कंप्लेन करो तो कहते हैं अल्टरनेट नंबर है का।
अल्टरनेट का मतलब जो आपके ने दिया ऑलरेडी उसको छोड़ के कोई और नंबर, ठीक है? तो जो हमारे पास है उसको छोड़ के कोई और, जैसे देखिए ये रिलेशन में लोग अल्टरनेट खोजते रहते हैं, है ना? जो अपने पास है उसमें मज़ा नहीं आता है। आओ चलो इधर, जैसे तीन छः तीन जीरो ना, क्या ये ग्यारह से विभाजित है? आओ इसको फैलारे बताते हैं, क्या ये ग्यारह से विभाजित है? चलो तो हम इसमें पहला नंबर ले लेते हैं, अल्टरनेट का मतलब एक छोड़ के इसको ले लेते हैं, जोड़ लो तो तीन तीन कितना छः। अब जो जो छोड़ा था उनको जोड़ो भाई, इनको दोनों को, छः में जीरो जोड़ो छः, इनका यो घटाओ जीरो आएगा। क्या कहा था? अल्टरनेट यानी एकांतर संख्याओं के योग का जो अंतर है वो या तो जीरो हो और या ग्यारह का गुणज हो। ग्यारह का गुणज मतलब या तो जीरो आ जाए या ग्यारह आ जाए या बाईस आ जाए या तैंतीस आ जाए या फोर्टी फोर आ जाए या फिफ्टी फाइव आ जाए, मतलब कुछ भी आ जाए जो ग्यारह से विभाजित हो जाए। अगर ऐसा होता है तो दी गई संख्या ग्यारह से पूर्णतः विभाजित है, ठीक है। चलो तुम्हें नहीं यकीन है? यकीन तो तुम्हारे दिमाग में घुस देंगे हम, कैसे नहीं यकीन होगा? देखो ग्यारह से भाग करो इसको, सब्ट्रैक्ट करो तीन आएगा, ऊपर से थ्री उतारो, थ्री थर्टी थ्री, सब्ट्रैक्ट करो खत्म, ऊपर से जीरो उतारो, जीरो बार ले जाओ जीरो खत्म। बोलो आया ना? हा? तुम्हें लग रहा भगियो गलत है तो सूत्र लगा लो ना, भाज्य बराबर भाजक गुणे भागफल धन शेषफल। अभी जीरो लेवल वाला तो है नहीं कि हम फैला फैला के दिखाएं कि निचोड़ निचोड़ के, जान गए इतना, ठीक है, क्लियर? नो डाउट किसी को, सभी साथी फटाफट लाइक शेयर करो जल्दी जल्दी, ठीक है। बढ़िया, कोई डाउट ना किसी को? आगे बढ़े। पढ़ाई वाले ध्यान दो बाबू, जिनको पढ़ना है चुपचाप प्यार से पढ़ो, ठीक है। लास्ट में हम बातचीत करेंगे सबसे, खूब सारी बातें करेंगे, प्यारी प्यारी अच्छी अच्छी, ठीक है। आपके उसकी बात भी करेंगे, जिन लोगों का दिल तोड़ के गई है ना, बताते हैं उसका लास्ट में, लेकिन अभी पढ़ाई कर लो। तो हो गया ये। तो पहला आप क्या कहोगे इसको? यस, ये ग्यारह से डिविजिबल है। अब अगला देखो, कह रहा निम्न में से ग्यारह से पूर्णतः विभाजित है, कौन सी संख्या ग्यारह से डिवाइड है? कैसे ट्राई करेंगे? इनमें एक एक नंबर लेकर के उनको प्रैक्टिकली समझेंगे। तो चलो एक एक नंबर ले लेते हैं, समझो यहाँ पे अठारह छः सौ तीस, क्या अठारह छः सौ तीस ग्यारह से डिवाइड है? आओ इधर फैलारे करते हैं।
ये ग्यारह से डिवाइड है या नहीं है? देखो अल्टरनेट, पहले ये लो, फिर एक छोड़ के इसको लो, फिर एक छोड़ के इसको लो, इनको जोड़ भैया। तो एक और छः ये कितना, एक और छः सात और जीरो, जीरो जोड़ोगे साथ में सात ही रहेगा, खत्म। अब सफेद की लाइन वाला लो, तो आठ तीन ग्यारह, कितना हुए भाई साहब, ग्यारह होगा, एट थ्री इलेवन होगा। इनको घटाओ आपस में, माइनस का तीन आएगा। ये तो ना जीरो आया ना ग्यारह का गुणज आया, भगवान की मर्जी है, नहीं आया मतलब नहीं है। अब ये ग्यारह से डिवाइड नहीं है, भाग करके देख लो, तो ये ग्यारह से डिवाइड नहीं है। अगला ले लो अठारह छः सौ तीस, अठारह छः सौ तीस लो। चलो पहला नंबर, फिर अल्टरनेट मीन्स एक छोड़ के, फिर एक छोड़ के, देखो एक एक छोड़ा बीच में, जोड़ो इनको, एक छः कितना सात, जीरो जोड़ोगे सात ही रहेगा, माइनस। ए भाई रुक जा, फिर वही लिख दिया क्या, एक मिनट, चौंतीस था चाचा, अगला चौंतीस था, ठीक है। तो ये छः सात और चार ग्यारह होगा, कितना होगा ग्यारह माइनस। अल्टरनेट का मतलब अब हम जो छोड़े थे उसको भी लेंगे, तो आठ तीन ग्यारह जीरो, मतलब बन गई बात। कोई भी संख्या इलेवन से फुली डिवाइड है यदि उसके अल्टरनेट डिजिट्स का सम करके आपस में सब्ट्रैक्ट करें वो जीरो आ जाए या ग्यारह का मल्टीपल आ जाए, तो ये क्या आ गया, जीरो आ गया, ठीक है। अगर ये ऐसा भी आता, ऐसा भी आता तब भी ठीक था क्योंकि ग्यारह से डिवाइड है। अगर ये इतना आता तब भी ठीक था क्योंकि ये भी ग्यारह से डिवाइड है, ठीक है। तो बस यही सारी बातें हैं। तो इसमें ये वाला सही है, फिर मुझे लगता है ये सब गलत हो जाएंगे, करके देख लेना, अगर हो सकता है एक आध ही सही बैठ जाए बताना। ऐसा नहीं कि इसमें एक ही संख्या डिवाइड है ग्यारह से। यार बड़ा एडवर्टीजमेंट आ रहा है, क्या बात है, बढ़िया, कोई दिक्कत ना किसी को? हाँ चलो, बात करने वालों को फटाफट ऐसा ब्लॉक करिए और दोबारा खींच खींच कंटाप मारिए अगर आए हैं दिखाई पड़े तो, समझ रहे हो ना, दौड़ा दौड़ा के मारिए जो जो बात कर रहे हैं, दोबारा क्लास में दिखाई ना पड़े।
हम्म बिल्कुल तीखे शब्दों में, सिर्फ पढ़ने वालों का बहुत बहुत स्वागत है, बाकी नालायकों की कोई जरूरत नहीं है, उन चल के लाइन में लग जाएं, हम बेरोजगार हैं, सरकार गंदी है, समझ रहे हो? पढ़ेंगे नहीं हम, हमारे अंदर हुनर नाम की कोई चीज़ नहीं, स्किल कुछ नहीं है, जानते कुछ नहीं है। जैसे कहते हैं ना वो लाइन सुने होंगे, फटे तो फटे ना बाबी ना घटे, ये हाल है। और आगे वाला शब्द मैं नहीं बोल सकता, तुम समझ गए होगे। चलो ठीक है, तो ये क्लियर। अब क्वेश्चन करेंगे, आ, क्योंकि 11 का भी पढ़ लिए, 7 का भी आगे पढ़ेंगे। अब कुछ क्वेश्चन करेंगे। बताओ 7 वाले में बताओ, 7 नंबर सवाल, ए बी सी डी कौन सा सही होगा? मोन स्टार समझ में आ रहा है? दिलीप कुमार, ओहो कह रहे हैं बेस्ट फ्रेंड जानू ओके। अब जानू कमेंट देख के हमारा खुद पढ़ावे मन का। चलो ठीक है, बताओ जल्दी से। इसमें कह रहा है कि यक्स का मान ज्ञात कीजिए यदि दी गई संख्या 11 से फुली डिवाइड है। सही बताऊं, कभी कभी ना ऐसा ऐसा कमेंट आता है, बहुत सारी यादें आ जाती हैं उसके साथ साथ। चलो, लेकिन इनको शर्म नहीं आती, इनको शर्म नहीं आती फिर भी। चलो 11 से विभाजित है तो यक्स का मान क्या होगा, क्या हो सकता है? मिनिमम मैक्सिमम क्या कहा है, कुछ नहीं कहना ऐसा तो कोई भी मान आप जो भी उस पर बैठे रख सकते हो। चलो देखो, तिरसठ, ये यक्स और 1, समझिए यहाँ पर एक्स की जगह पे क्या क्या मान हो सकता है। इसमें ऐसा तो कोई कहा नहीं कि छोटे से छोटा और बड़े से बड़ा तो कहा नहीं है, तो अल्टरनेट वाला हम लेते हैं। आओ, पहला मैंने ले लिया, एक छोड़ के एक और ले लो भैया, एक ही छोड़ के इसको ले लो। पहले के हिस्सा में आ गए ये छः तीन नौ और यक्स, यानी नौ प्लस यक्स, ये एक बना है। दूसरा कना वाले में देखो तीन पाँच और वन, तो भाई साहब तीन पाँच आठ और एक नौ, कितना बना है नौ, यानी ये भी बना है नौ। अब देखो यहाँ पे मुसीबत ये है कि इनको मिला करके एक ऐसी संख्या बने, रुकना मेरा आइटम गिर रहा है, इनको मिला करके एक ऐसी संख्या बने, मतलब आपस में घटा के। देखो अगर इसमें यक्स ना होता तब तो ये बन गई बात, क्योंकि दोनों नौ आ रहा था, नौ में से नौ घटाते जीरो आता, सो ये संख्या ग्यारह से डिवाइड है। अगर इसमें से यक्स हटा दें तो जो बचेगा वो ग्यारह से डिवाइड है। बट अगर है तो क्या करें, झेलना पड़ेगा। जैसे देखो नालायक लोग कमेंट में हैं, जिनको हम भी तो झेल रहे हैं ना, इनके माई बाप भी झेल रहे होंगे घर पे। हम्म, कुछ देर के लिए मोबाइल में लगे हैं तो खुश होंगे, चलो गया। हम्म, चलो देखो, तो सबसे छोटी वैल्यू देखते हैं। आओ पहले ये वाला नौ हम कहीं साइड में रख देते हैं चुप्पे से, इसका काम लगेगा ले आएंगे, बुला लेंगे। तो अगर हम सात रख दें पहला, तो सोलह आ जाएगा, ठीक है, पहला वाला वैल्यू। सोलह में से नौ घटाओगे तो कितना आएगा भाई साहब, फिर सात आ जाएगा। सही रख रहा हूं? हाँ, इसका मतलब जो सात आया ये ना तो ग्यारह से पूर्णतः विभाजित है ना जीरो है, तो पहला ऑप्शन तो पूरी तरीका गलत है। तो भाई साहब ये तो बैठेगा नहीं, चलो हटाओ इसको, भगाओ। दूसरा ऑप्शन है चार, अगर हम चार रखेंगे तो तेरह आएगा, तेरह में से नौ घटाओ यानी एकवा वाला वैल्यू तो चार आया, इसका मतलब ये नहीं बन रहा है, क्यों? क्योंकि ना तो जीरो है ना तो ग्यारह से विभाजित है ये, तो इसका मतलब ये नहीं बैठेगा भैया, एक को ना बैठेगा हो हमें, हमें लग रहा है ना बैठेगा एक को, क्योंकि तीन रखेंगे तो बारह आएगा, तीन रखेंगे तो बारह आएगा, बारह में से नौ घटाओगे तो तब क्या मतलब है, ग्यारह से विभाजित होगा नहीं, दो रखोगे तब वो नहीं होगा। इसका मतलब मैं कौनो ऑप्शन में नहीं सही है, फवारो गलत, एम टी जीरो रहना चाहिए था, ये ऑप्शन जीरो रख लो, यही सही मान लो। चलो क्वेश्चन गलत था, अगर ये परीक्षा में आ गया तो सबको नंबर मिलेगा, ठीक है, क्योंकि सवाल गलत था, इसमें ऑप्शन कोई सही नहीं था। कोई डाउट ना किसी को? बढ़िया, मस्त है। हम्म, अंजलि टाटवाल आ रहा समझ में? निधि, हम के एक बार thank you बोल दे भैया। हाँ, चैटिंग वाले खूब thank you हो रहा है, हम तो बेवकूफ़ है पैदा भर रहे हैं जो नहीं चिल्लाते ही आएगी ना। हम्म, आठ नंबर में बताओ, आठ नंबर में कौन सा सही होगा? आठ ए, अगर आपको लगता है पाँच है इसका आंसर तो आप कमेंट में लिख दो चुप्पे से आठ बी। अगर आपको लगता है कि ये दो ही इसका आंसर है तो आप लिख दो आठ डी। और जेका जेका लागत है कि आंसर सात है ना भैया, वो चुप्पे से आठ ए लिख दो। चलो ये तरीका कमेंट का।
बहुत अच्छा, वेरी गुड वेरी गुड, बहुत अच्छे, चलो बहुत अच्छा, ठीक है, कोई डाउट ना किसी को? पीहू पटेल बहुत अच्छा, ठीक है। क्लास में पढ़ना है तो भैया क्लास में आ जाओ, परेशान ना करो, ठीक है। चलें आगे। तो कह रहा था कि ये 11 से विभाजित है तो इसमें यक्स का मान निकालना है। आ जाओ, seven nine eight x four three, आओ चलो पहले ये ले, नंबर ले लो, एक छोड़ के एक और ले लो, एक छोड़ के एक और ले लो, जोड़ लो, आठ सात पंद्रह चार उन्नीस, ठीक है। अल्टरनेट वाला लो, क्या क्या बचा है, नौ एक्स और तीन, तो नौ तीन कितना होगा बारह, हाँ कितना होगा नौ तीन बारह, और यक्स तो जुड़ेगा नहीं उसमें, ये होगा बारह प्लस यक्स। अब बताओ भैया कि एमे हम यक्स की जगह पे कौन सी ऐसी गिनती रखें कि जो आए, हाँ उनको अगर आपस में घटाएं तो या तो जीरो हो जाए और या तो ग्यारह आ जाए या बाईस आ जाए, तैंतीस आ जाए, ऐसा कुछ आ जाए। तो सबसे आसान तो गुरु वही है जीरो लाने वाला, क्योंकि वो कहानी सुने हो कि अगर पूरे गांव में अंधेरा है और फलाने घरे दिया जल रहा है तो पूरे गांव में उजाला करना आसान नहीं है, लेकिन फलाने घर का दिया बुझा देना आसान है। सब लोग मिलकर, है ना, हम भारतीय यही करते हैं। हम्म, पुराना अनुभव है, हम लोग के गांव पहले बाग वाग लगाया जाता था, गर्मी में सबका सूख जाए, एक आध लोग का किसी कुछ बचा रहेगा तो उसको उखाड़ देते थे, जलनखोर लोग, समझ रहे हो कि हमारे नहीं लगा तुम्हारे क्या लगा। चलो तो उसमें क्या है, पहला वाला रखेंगे बारह प्लस सात आ जाएगा उन्नीस। अब उन्नीस को उन्नीस में घटाएंगे जीरो आ जाएगा, बात बन जाएगी। सो you can say ये वाला सही है पक्का, और एक ही सही होएगा तो हम बाकी चेक ना करेंगे, क्या मतलब है, हाँ, और कोनो मतलब ही नहीं, सही भी नहीं होगा, क्योंकि अगर पाँच रखोगे बारह पाँच सत्रह, उन्नीस से सत्रह घटाओगे दो आएगा, कोनो मतलब नहीं है। आ, एक रखोगे तो तेरह आएगा, तेरह छः घटाओगे, सॉरी उन्नीस से घटाओगे छः आएगा, कोनो मतलब नहीं। तो ये हो गया खत्म, ठीक है, बढ़िया।
कोई डाउट ना किसी को? गुड। अरविंद समझ में आ रहा है? दूंगा नहीं, इनको ना गरियाऊंगा सीधा सीधा। चलो, क्योंकि ऐसे ही मानेंगे नहीं। <laughs> मजा आ रही ना आज वैसे? हम्म चलो ठीक है। निम्नलिखित में कौन सी संख्या ग्यारह से पूर्णतः विभाज्य है? बताइए कौन सी विभाज्य है? ए बी सी डी कौन सा? जवाब दीजिए नाइन नंबर में। बाबू सोना से फुर्सत मिल जाए तो इधर कमेंट बता दो। जिनको लगता है कि ये वाली ग्यारह से विभाज्य है वो कमेंट में लिख दें नौ ए, जिनको लग रहा है ये वाली है वो नौ बी लिख दें, लेकिन बी भी मत लिखना, ओनली सिंगल बी। चलो बहुत अच्छा, वेरी गुड। देखिए कुछ बच्चे बता रहे हैं ब्लैक टी शर्ट वाले, बहुत अच्छा, वेरी गुड। देख रहा हूँ तुम कैसे क्या कर रहे हो, मोबाइल में घुसे हो, लग रहा है मम्मी पापा की पढ़ाई कर रहे हो, लेकिन तुम तो कुछ गड़बड़ कर रहे हो। चलो ठीक है, बहुत अच्छा, ठीक है, आओ चलो। देखो ग्यारह से विभाजित के लिए इसको चेक करना पड़ेगा एक एक अंक को। चलिए आइए चेक करते हैं। अल्टरनेट ले लो भाई, पहले अल्टरनेट नंबर ले लो, एक एक छोड़ के। तो दो ले लिया, तीन छोड़ दिया, चार ले लिया, नौ छोड़ दिया, तीन ले लिया, नौ छोड़ दिया। तो दो चार छः तीन नौ, कितना है योगफल? नौ। अगले अगले पाला वाले जोड़ो, तीन नौ और नौ, तो नौ नौ अठारह, एक उन्नीस, दो बाईस। ए बाईस थोड़े होगा रे दादा, नौ नौ अठारह दो बीस एक इक्कीस होगा। अच्छा इक्कीस से नौ घटाओ कितना आएगा? अगर इक्कीस से दस घटाते तो ग्यारह आता, नौ घटाने तो बारह आएगा, यही तो गड़बड़ हो गया। ग्यारह आता तो बात बन जाती, हो गया सही, बट ये पहला होगा नहीं फिर, सही ना? क्लियर? अगला बताओ, नेक्स्ट, अगला बताओ। ठीक है आइए इसमें देखते हैं। पाँच, एक एक अंक लेंगे अल्टरनेट वाला छोड़ छोड़ के, आ, तो पाँच तीन आठ चार बारह। अब इनको ले लो चार दो छः एक सात, कितना? सात। बारह में से सात घटाओ पाँच आएगा ना, तो जीरो आ रहा है ना ग्यारह का गुणा जा रहा है, सो ये आंसर भी ऑप्शन भी गलत। भाई कोनो सही है कि नहीं चेक करो रे बाबा, क्या कर रहे हो तुम लोग?
कोई नहीं कट रहा है? चलो ठीक है, जाने दो। ऐसे ट्राई करोगे जैसे अभी तक मैंने बताया वैसे ट्राई करोगे, बस बात खत्म। चलो आगे बढ़ो, चलो भाई, चलो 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 नेक्स्ट ट्राई करना अगला भी ऐसे, ठीक है, जैसे बताया हूँ। अब कुछ तुम भी तो करो, नौकरी तो का लेगा हमका। सात का विभाज्यता नियम बहुत इंपॉर्टेंट नहीं है फिलहाल यूपीपी की दृष्टि से, बट पढ़ा दे रहे हैं क्योंकि सब पढ़ रहे हैं तो लगे हाथ इसको भी लपट लें। चलो, है ना। यहाँ पे लिखी है पूरी स्टोरी। यदि कोई संख्या की इकाई अंक का दो गुना करके शेष बची हुई संख्या से घटाया जाए और प्राप्तांक सात का मल्टीपल आए, या गुणज मल्टीपल मतलब, या फिर जीरो हो जाए, तो ऐसी संख्याएं सात से पूर्णतः विभाजित होती हैं। जैसे फॉर एग्जांपल इधर देखा, कह रहा है ये संख्या सात से पूर्णतः विभाजित है या नहीं, बताओ कमेंट में हाँ या ना, बोलो फटाफट। आइए आपको मैं एग्जाम्पल देता हूं इस क्वेश्चन के अकॉर्डिंग जैसे दिया है, नियम के अकॉर्डिंग जैसे ये दी गई संख्या के अंतिम अंक का डबल करिए, तो आठ का डबल करोगे भाई साहब तो कितना आएगा, सोलह आएगा ना। हम्म, यही तो कह रहा है। और जो सोलह आया ना, जो बची हुई संख्या है इसमें घटाओ, सेवेंटी नाइन से सोलह घटाओ, सिक्सटी थ्री आया। ये दो अंक में आ गया। अब आपकी अकल काम कर रही, सात से डिवाइड होगा, हाँ होगा, सात नवाई तिरसठ, ठीक है। इसका मतलब you can say ये संख्या सात से फुली डिवाइड है, बस यही तरीका है। अब कहेंगे भैया जब बड़ी संख्या रही तब क्या करेंगे, तब तो ऐसा नहीं होगा, तब ये प्रक्रिया एक से अधिक बार करोगे। एक से अधिक बार मतलब जैसे तीन, इसका लास्ट का अंक है ना, इसका डबल करोगे छः, और छः को घटाओगे तिरसठ से तो कितना आएगा, सत्तावन आएगा, सत्तावन आएगा ना। जब बड़ी संख्या रहेगी तब ऐसा करोगे भी, यहीं कट रहा है तो आगे नहीं करोगे, ठीक है। वैसे एक सौ उन्नीस ले लो, एक सौ उन्नीस, इसका लास्ट का अंक का डबल करिए और घटाइए। लास्ट का अंक डबल करोगे अठारह, ग्यारह से अठारह घटाओगे कितना आएगा, माइनस सात आएगा। माइनस सात का मतलब ये क्या है, सात का गुणज है, सात का मल्टीपल आ रहा है ना। और ये जरूरी नहीं कि आप जो है इनको इधर से उधर घटाओ, उधर से उधर भी घटा लो, कोई दिक्कत नहीं, ठीक है। कुल मिला के सात आ रहा है बस, माइनस प्लस मत लो तो हो जाएगा ना। क्लियर, कोई डाउट ना किसी को?
भावना गोदरा, आ रहा समझ में? एक ठीक है, बड़ा दुख है, कह रहा है हमको काहे को ब्लॉक कर दिया, अभी तो मेरी कोई गर्लफ्रेंड भी नहीं बनी है। जिस दिन बन जाएगी ना उसी दिन तुम बिगड़ जाओगे, बर्बाद हो जाओगे। समझ रहे हो कि नहीं? दुकान पे देखे हो मिर्ची बिकती है जो लाल लाल वाली, बहुत अच्छी लगती है देखने में, हरी वाली बहुत अच्छी लगती है, सुंदर सुंदर से, मुंह में जाती तो पता चलता कितनी खतरनाक। वैसे है जो तुम खोज रहे हो, दूर से देखने में अच्छी लगती है। जिन लोग को मिली है उनसे पूछो कितना दुख है, जिन लोग को शादी हो गई उनसे पूछो उनकी ज़िंदगी बर्बाद हो गई कहते हैं। किसी शादीशुदा को देख लो, कुछ अपवाद हो सकते हैं, बाकी सब रो रहे हैं। अपनी वाली नहीं अच्छी लगती, बाकी पड़ोसी वाली अच्छी लगती है। यही बड़ी विडंबना है। बच्चे अपने अच्छे लगते हैं, बीवी पड़ोसी की। हस्बैंड में भी ऐसा हो सकता है, क्या जरूरी थोड़ी है। चलो अब एक अलग कैटेगरी है, मिश्रित वाला। मिश्रित वाले में क्या है? मिश्रित वाले में डायरेक्ट नंबर नहीं डिवाइड होगी। जैसे छः, वो दो के सहयोग से होगी, अकेले नहीं होगी, साझा वाला है ये। मिश्रित वाले में जैसे छः का विभाज्यता नियम, तो छः का विभाज्यता नियम में छः का अपना कोई रूल नहीं है अलग से, सिक्स का, ठीक है। ये कहता है कि भैया कोई भी संख्या जो दो से फुली डिवाइड होगी और तीन से भी फुली डिवाइड होगी, वो छः से डिवाइड होगी। समझा ना? कोई ऐसी संख्या जो दो और तीन दोनों से फुली डिवाइड हो, वही क्या होगी, छः से डिवाइड होगी। अब तुम ये मत कहना कि मुझे छः वाला भी पढ़ाओ, बताओ कर लोगे कि नहीं? दो का विभाज्यता नियम बता दिया हूं, तीन का भी बता दिया हूं, तो, तो तुम ऐसे पकड़ सकते हो, है ना। अभी कुछ और देख लो थोड़ा सा, फिर अभी एग्जाम्पल करवाता हूँ, प्रैक्टिस करवाऊंगा तो मजा आएगा, फिर सब क्लियर हो जाएगा। और विभाज्यता नियम यूपीपी के लिए बहुत इंपॉर्टेंट है, ठीक है। कोई भी टीचर के मुंह से सुन लो, जो भी पढ़ाता है आपको किसी भी इंस्टीट्यूट में, पूछ लेना अगर आपको लगेगा कि नहीं इनको तो नहीं पता है, क्योंकि कंपटीशन का मैं बहुत ज़्यादा दिन से नहीं पढ़ा रहा हूँ, अब तक मैं बेसिक बहुत पढ़ाता था, हुँ? लेकिन कंपटीशन में बच्चे बहुत रिक्वेस्ट करते हैं। चलो अगला जैसे बारह, अब हमें ट्वेल्व का डिविजिबिलिटी रूल नहीं पढ़ना है, हमें ट्वेल्व को इस तरीके से तोड़ना है कि वो संख्याएं मिल जाएं जिनका विभाज्यता नियम हम पढ़े हैं। तो बारह को हम तीन और चार के रूप में तोड़ सकते हैं, और आपको पता है तीन का विभाज्यता नियम और चार का भी पता है। तो कोई संख्या जिस पे तीन और चार दोनों का विभाज्यता नियम अप्लाई होगा वो बारह से भी डिवाइड होगी। मुफ्त में जान जाओ, फ्री में भी कुछ नहीं करना। वैसे चौबीस ले लो, ट्वेंटी फोर का डिविजिबिलिटी रूल, हमें ट्वेंटी फोर का डिविजिबिलिटी रूल अलग से नहीं पढ़ना है, ठीक है।
ऐसी संख्या जो आठ से फुली डिवाइड हो और तीन से भी फुली डिवाइड हो, वो क्या होगी? चौबीस से फुली डिवाइड होगी। बात खत्म। चलो अभी एग्जाम्पल करवाएंगे तो क्लियर होगा, अभी देखते जाओ। चौवालीस, छप्पन, बहत्तर, अगर इस तरीके के कोई भी क्वेश्चन आ गए पुलिस की परीक्षा में या एसआई या जो भी आप एग्जाम दे रहे हो सबके लिए ये है, बट ये बैच स्पेशली यूपी पुलिस के लिए चल रही, कांस्टेबल के लिए साठ हज़ार दो सौ चवालीस वैकेंसी के लिए, तो इसलिए उसका नाम लिया जा रहा है। बाकी अगर आपको SSC ten plus two देना है तो उसके भी लेवल लगभग ऐसे ही होते हैं, ठीक है, कुछ अलग नहीं होता है। एमटीएस वगैरह दे रहे हो तब भी आपके लिए, lekhpal वगैरह परीक्षा दे रहे हो तब वो ठीक है, ठीक है। तो काफ़ी लोगों के लिए ये लेवल वही है, अगर एक बार आप पढ़ लोगे तो। ऐसा नहीं है कि विभाज्यता नियम चेंज हो जाएगा, ssc cgl दोगे तब भी डिविजिबिलिटी रूल बदलेगा नहीं, उसके लिए वही रहेगा, बस क्वेश्चन के लेवल अलग हो जाते हैं। तो कोई संख्या 44 से डिवाइड होगी कब? अगर वो 4 और 11 दोनों से डिवाइड है। एक चीज़ और समझ लो, कहीं कहीं अपवाद भी होता है, तो ऐसा नहीं कोई संख्या जो 4 और 11 दोनों से डिवाइड है वही डिवाइड होगी 44 से। बहुत सारे क्वेश्चन में अपवाद अपवाद निकलता है कोई, लेकिन बताता नहीं, कहता नहीं ये बात अपने मुंह से, है ना, मैंने देखा है बहुत सारी संख्या में होता है, तो कहीं कहीं होता है वो। 56, 7 और 8 दोनों से डिवाइड होगी अगर कोई संख्या तो 56 से भी होगी। ये थोड़ा इंपॉर्टेंट है क्योंकि इस पर परीक्षा में क्वेश्चन पूछे जा चुके हैं, बहत्तर से विभाज्यता नियम पर आधारित। तो इसके लिए दी गई संख्या 8 से फुली डिवाइड होनी चाहिए, यानी लास्ट के तीन अंक मिला करके जीरो हो या 8 से विभाजित हो या अंकों का योगफल 9 से डिवाइड हो, ये दोनों कंडीशन अप्लाई होगी तो वो संख्या 72 से भी डिवाइड होगी, ठीक है। बढ़िया। आयुषी जी बहुत अच्छा कह रही हैं कि मुझे लोग बोलते हैं तुझे तो बेसिक भी नहीं आता, लेकिन आपसे आपकी क्लास देखने लगी तब से मुझे आने लगी। आयुषी जी आपसे एक रिक्वेस्ट है, आपसे जैसे और भी बच्चों से, कि आप ऐसे अपना फ़ोन सामने करके एक फीडबैक का वीडियो जरूर बनाएं, ठीक है। फीडबैक का वीडियो जरूर बनाएं और उसे भेजें, जिससे ऐसे छात्र जिनकी उम्मीदें छूट चुकी हैं मैथ से वो भी सीख सकें, ठीक है। रिक्वेस्ट है, करें ज़रूर।
उसी तरीके से 88 और 99 वाला है, ठीक है। ऐसे और आगे भी नंबर मिल सकते हैं, आप खुद से करना। आप क्वेश्चन पे आ जाओ, कुछ और क्वेश्चन करते हैं। चलो बताओ, वो बड़ी से बड़ी संख्या कौन सी है जो संख्या 1572 और P में P के स्थान पर आए जिसमें प्राप्त संख्या 5 से विभाज्य हो, ठीक है। जल्दी बता भाई। वेरी गुड, बहुत अच्छे, ठीक है, वेरी गुड। आइए, कह रहा कि संख्या 5 से डिवाइड हो। सबसे पहले यहीं से पकड़ेंगे इनको हम, यही इनकी कमजोरी है। 1 5 7 2 और P, कह रहा 5 से डिवाइड हो। भैया 5 का डिविजिबिलिटी रूल होता है कि दी गई संख्या का लास्ट अंक या तो 0 है या तो 5 है, या तो 0 या तो 5 है। तो बबुआ भैया P का जो मान है वो या तो 0 होगा या तो 5 होगा। क्या होगा? P का मान या तो 0 होगा या तो 5 होगा, ठीक है, या तो 0 या तो 5 होगा। तो इसमें ऑप्शन में क्या है, 0 और 5 दोनों है। अरे भैया भैया भैया, तो दोनों सही है फिर, ठीक है। आप कुछ गधा ये कहेंगे आप गलत क्वेश्चन करा रहे हो, आपके क्वेश्चन में दोनों कैसे सही है। अरे नालायक, तरीका सीख लो, परीक्षा में ऐसे नहीं आएगा दो ऑप्शन सही, ठीक है। मैं आपको तरीका बता रहा हूं, ये क्वेश्चन गलत नहीं ना, तरीका गलत है, सब सही है। आप केवल समझो कि कैसे करना है, कैसे समझना है बस। हाँ, इसमें दो ऑप्शन मैच कर रहे हैं, एग्जाम में जो क्वेश्चन आएंगे उसमें दो ऑप्शन मैच नहीं करेंगे। अगर दो ऑप्शन मैच करेंगे या कोई नहीं मैच करेगा तो फिर वो क्वेश्चन गलत माना जाता है आयोग की तरफ से और उसका नंबर सबको मिलता है, या तो फिर कुछ और चेंज होता है, ठीक है। हम्म, तो बात समझो कि करना क्या हमें। कोई भी संख्या पी के स्थान पर इसमें कह रहा है एक चीज और सुनो, एक मिनट एक मिनट एक मिनट, दो तो मैच नहीं करेगा, रुको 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 रुको, दो तो मैच कर रहा है, ठीक है। यहाँ एक गड़बड़ी है, गड़बड़ी जो आप नहीं समझ पा रहे हो। कह रहा बड़ी से बड़ी, सवाल तो पढ़ो, बड़ी से बड़ी, तो इसका मतलब ये वाला सही, ये वाला गलत है। क्यों? क्योंकि मैच तो दोनों कर रहे हैं, लेकिन जीरो और पांच में बड़ा कौन है? तो कौन है? पांच बड़ा है ना। ये हुई ना बात। एग्जाम में ऐसे क्वेश्चन आते हैं, आप कंफ्यूज हो जाते हो, कहते हो उसमें तो दो ही मैच कर रहा था, दो ही नहीं कर रहा है, तुम इसको भूल जाते हो। बड़ी से बड़ी कह रहा है तो बड़ी से बड़ी संख्या जो है वो रखा जाएगा, ठीक है।
नो डाउट चलो आगे बढ़ो। ठीक है, अभी बहुत अच्छा। अगला सवाल बताओ। बारह नंबर बताओ भैया। अगर दी गई संख्या तीन से डिविजिबल है तो इसमें पूछा है बताओ। जल्दी करो भैया। अरविंद, बहुत अच्छा। वर्षिका एडिट्स, जयंत सिंह। कह रहा है कि nine three five A one तो ए का न्यूनतम मान क्या होगा जबकि संख्या तीन से पूर्णतः विभाज्य है? चल भैया, तीन से पूर्णतः विभाज्य है। ए का न्यूनतम मान बताओ। कह रहा कि दी गई संख्या जो है वो भैया हो तीन से डिवाइड है तो इनका अंकों का योग करेंगे हम। नौ प्लस तीन प्लस पाँच प्लस ए प्लस एक, नौ तीन बारह, पाँच सत्रह एक अठारह अठारह प्लस ए। अगर तीन से डिवाइड है कह रहा है ये हम्म तो पहली बात तो अठारह ही तीन से डिवाइड है, अगर ए ना होता तो बाकी बची संख्या तीन से डिवाइड थी, बट इसमें कुछ ना कुछ रखना पड़ेगा, मजबूरी है। हाँ तो क्या रखेंगे, अठारह में तीन रखो तो इक्कीस आएगा, इक्कीस भी तो तीन से डिवाइड है, तो you can say क्या न्यूनतम मान पूछा है, अभी तो पहला तो ये मैच कर रहा है, अगला भी देखो क्या इससे छोटा भी कौन मैच कर रहा है, दो भी होगा क्या, अठारह में अगर आप दो रखोगे तो बीस आएगा, और बीस तीन से डिवाइड है नहीं, सो ये वाला ऑप्शन तो पक्का गलत है, फिर ये तो गलत है। तो न्यूनतम मान का मतलब फिर भैया तीन है, तीन के अलावा अगर पाँच भी सही हुआ या बारह भी सही हुआ, वैसे बारह भी सही होगा बट न्यूनतम पूछा है तो तीन ही इसका करेक्ट आंसर होगा, ठीक है। अगर देखेंगे तो मैच तो कर रहा है, मैच तो ये भी कर रहा है, बारह भी तीन भी, बट वहां कह रहा न्यूनतम, तो क्या होगा, तीन होगा। अच्छा एक बात बताओ, अगर कहता कि ए का अधिकतम मान बताओ, बड़े से बड़ा मान क्या होगा, तब बताओ, इसी के अकॉर्डिंग बताओ, सवाल ऑप्शन के अकॉर्डिंग बताओ, बड़े से बड़ा पूछता तो क्या होता। प्रतिमा समझ में आ रहा है? हम्म, पायल शर्मा सबको समझ में आ रहा है? चल भैया नाम बोलना मेरी बहुत बड़ी गलत आदत है, नहीं बोलना चाहिए, है ना, पढ़ाई ओनली, चलो नहीं बोलूँगा। तो अगर बड़े से बड़ा पूछता साथी मेरे तो बारह होता, क्यों? क्योंकि इसमें ऑप्शन के अकॉर्डिंग जो मैच कर रहा है वो बारह है, और चूंकि बारह में अठारह जोड़ते तो तीस आता, और तीस भी तीन से डिवाइड था। अगले में आ जाओ, थर्टीन नंबर बताओ।
थर्टीन नंबर बताओ। ठीक है, बहुत अच्छा। कह रहा वो सबसे बड़ा अंक बताओ जिसे संख्या, कौन संख्या, वो सबसे बड़ा अंक बताओ जिसे संख्या इतना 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 अब में यम के स्थान पर रखा जाए और ताकि संख्या नौ से पूर्णतः विभाजित तो हो जाए। भैया नौ से डिविजिबिलिटी रूल के लिए इनके अंकों का योगफल निकालना होता है, तो जोड़ो एक एक दो, नौ दो ग्यारह, ग्यारह छः सत्रह, सत्रह धन यम। अब बताओ मुझे कि यम की जगह पे क्या रखें कि जो आए वो नौ से कटे। हाँ, इसमें यम की जगह पे क्या रखें जो आए नौ से कटे। भैया पहले नौ रख लो, तो सत्रह नौ क्या होगा, छब्बीस, छब्बीस नौ से कटेगा नहीं, तो सो ये तो गड़बड़ है। तीन रख लो, बीस आएगा, और बीस भी नौ से नहीं कटेगा, तो ये भी गलत है। एक रख लो, हाँ मिल गया गुरु, एक रख लोगे तो अठारह आएगा, कितना आएगा, सत्रह धन एक बराबर अठारह, अठारह नौ से कटेगा, फुल डिवाइड होगा, सो you can say ये वाला सही है। बस आगे बढ़ने की जरूरत नहीं है, मिल गया तो। जीरो भी रख लोगे तो सत्रह ही रह जाएगा, बात नहीं बनेगी। तो करेक्ट आंसर क्या होगा, वन। क्यों भाई इतना है रहा यार ये, बढ़िया, कोई डाउट ना किसी को, मस्त है। चलो अगला सवाल बताओ, फोर्टीन नंबर, जल्दी करो। बढ़िया है। कह रहा निम्नलिखित में से कौन सी संख्या नौ से पूर्णतः विभाजित है? बता भैया, ऐसे टोल मटोल करके बताओ, जैसे अब तक तुम्हें बताया वैसे बताओ। चलो, नौ से पूर्णतः विभाजित है ए बी सी डी, जिनको लगता है हे ये फलाने सही है ना, जिनको लग रहा है ना वो कमेंट में लिख दें फोर्टीन सी, जिनको लग रहा है ये वाला सही है वो लिख दें फोर्टीन ए। बताओ चलो, देखो ठंडा कर दिया ना बातचीत करने वालों को, सब चले गए कूड़ेदान में चले गए, डस्टबिन में। कल फिर निकल के आएंगे नहा धो के। ब्लॉक नहीं किया है, आधा आधा घंटा के लिए किया बस, आधा घंटा बाद फिर आएंगे, फिर मस्ती करेंगे। आधा घंटा में क्लास खत्म हो जाएगी, लास्ट में हम लोग बातचीत करेंगे, वो भी आ जाएंगे।
चलिए, निम्नलिखित में से कौन सी संख्या नौ से पूर्णतः विभाजित है? तो इसमें क्या होगा, एक एक को ट्राई करना पड़ेगा, जोड़ घटा के कर लो भैया, मैं सब नहीं करने वाला हूँ, इतना तो समझदार हो ही गया हूँ मैं टाइम के साथ साथ। चलो तो पाँच छः ग्यारह, बारह, चौदह, सत्रह, अठारह, बाईस। तो पहला वाला तो नहीं बन रहा है गुरु, देखो मैं कोनो साथी बता नहीं रहा है का। सूर्या ने बता दिया डी वाला, अनूप ने बता दिया सी वाला। बड़ा गधा हो यार तुम लोग, अलग अलग काहे बता रहे हो, एक बताओ तो विश्वास भी हो। नौ छः पंद्रह, पाँच बीस, पाँच पच्चीस, तीन तेईस है, तेईस नहीं अट्ठाईस, तीस, उनतालीस। तो ये डी वाला तो गलत है। सात एक आठ दो दस पाँच पंद्रह और पंद्रह सात, ए भैया कौन है बैठेगा क्या यार, ये बाईस हो रहा है, करके देखना ठीक है, नौ से डिवाइड हो जाए बस। चलिए तो क्या पढ़ रहे थे हम लोग, नंबर सिस्टम ना, नंबर सिस्टम चल रहा था। अ, नंबर सिस्टम का अभी तक कितना पढ़ा था पता आप सबको? सबको मालूम है ना कितना पढ़ा था अभी तक? भैया अभी तक तो दो क्लास चली है। पहली क्लास में सिलेबस डिस्कस हुआ था और छोटी मोटी बात हुई थी, और सेकंड क्लास में आपको मैंने क्या पढ़ाया था, बहुत ही बेसिक, जैसे प्राकृतिक संख्या, पूर्ण संख्या, पूर्णांक संख्या, भाज्य अभाज्य, यही सब पढ़ाया था। आज जो पढ़ाएंगे वो एग्जाम लेवल का क्वेश्चन है जो परीक्षा में ऐसे आते हैं, ठीक है। मेरी आवाज़ आ रही सभी को? राहुल जी बिल्कुल कमेंट आपका आ रहा है, मनी जी आपका कमेंट आ रहा है, क्यूट बॉय आपका भी कमेंट आ रहा है, राजवीर गुप्ता, अभिषेक, राहुल राय, अंश, सोनिया कुशवाहा, प्रतिमा कुमारी। अ, देखो भैया सबका नाम लेना संभव नहीं है, सिर्फ क्लास पे ध्यान होना चाहिए, बाकी चीज़ें साथ साथ में आगे पीछे होती रहेंगी। चलो बढ़िया है, सब गुड है, ठीक है। तो बातचीत यहाँ पे अलाउ नहीं होगी, ओनली पढ़ाई। पहला सवाल है, कह रहा है कि find the value of k such that the number two six K eight become divisible by six. यहाँ पे हिंदी में लिखा है, इनके ऑप्शन क्या होंगे आप ये बताओ मुझे। अगर आपको लगता है कि इसका आंसर सात है ए वाला, तो आप लिख दो वन ए। अगर आपको लगता है कि इसका आंसर नौ है तो आप लिख दो वन डी। और जिनको लगता है कि मुझे नहीं आता है उनको मैं बताऊंगा अभी जस्ट। आपको लगता है आंसर आइए मैं इसका तरीका बताता हूं पहले, बाकी बात छोड़िए। <clears throat> देखो प्यारे साथियों, जो नंबर दिया है <clears throat> वो है क्या इतना? विभाज्यता नियम कल मैं आपको बता भी दिया था कि नहीं, बता दिया था ना? दो का विभाज्यता नियम, चार का विभाज्यता नियम, छः आठ सोलह सब बता दिया था ना। हाँ, तो छः का विभाज्यता नियम इसमें लगेगा। और छः का विभाज्यता नियम होता क्या है? हुँ? क्या होता है? मैं इसका अगर आंसर बताऊं तो सबसे पहले इसका आंसर आठ आएगा। आठ आएगा, लेकिन क्यों आएगा, कैसे आएगा, हम इसको अगले पेज पे ले चल के आपको समझाते हैं। ये ठीक है, के का मान पूछा है। आ, देखो बच्चा, कोई भी संख्या छः से डिविजिबल है यदि वो टू और थ्री दोनों से डिविजिबल है, तो टू और थ्री दोनों का डिविजिबिलिटी रूल तो आपको पता है। दो का विभाज्यता नियम के लिए इतना ही काफ़ी है कि उसका लास्ट का अंक जीरो दो चार छः आठ में से कुछ भी होना चाहिए। तो दो वाले पे तो ये पास है क्योंकि इसमें लास्ट में आठ है, काम खत्म। बट तीन वाले के लिए क्या होता है, इनके अंकों का योग करना होता है, अंकों का योग करना होता है। तो 16 प्लस के, अब बताओ भैया कि 16 में हम क्या जोड़ दें कि जो संख्या आए वो तीन से भी कट जाए, और अगर ऐसा बैठ जाता है तो वो तीन से भी डिविजिबल होगी, और तीन से भी होगी अगर तो दो से ऑलरेडी है तो छः से भी हो जाएगी। बस इतना ही करना था। ऑप्शन ले लो, सात आठ नौ जीरो, ऑप्शन है सात आठ नौ जीरो। पहला ऑप्शन, अगर सेवन जोड़ोगे सोलह में तो तेईस आएगा। अब तेईस तो सात से डिवाइड है नहीं, तो सो ये ऑप्शन गलत है, हो नहीं सकता। अगर आठ जोड़ेंगे तो चौबीस आएगा, चौबीस आएगा मतलब चौबीस तीन से डिवाइड है, तो आपका आंसर मिल चुका है आठ। क्या होगा, के के वैल्यू आठ होगी। कुछ लोग कहेंगे नौ नहीं होगी का, नौ भी रख लो, काहे को कंफ्यूजन की बात रहे, नौ रख के देख लो। देखो बच्चा, के की जगह पर नौ रखोगे जब बाबू भैया, तो ये आपका हो जाएगा पच्चीस, और पच्चीस तीन से डिविजिबल नहीं है, ये है नहीं है ना, तो इसलिए ये मान भी नहीं हो सकता है। और जीरो का तो कोई मतलब नहीं, क्योंकि सोलह में जीरो जोड़ोगे तो सोलह ही रहेगा, सोलह भी तीन से डिविजिबल नहीं है, सो आपका जो ऑप्शन है ये भी गलत है। क्लियर सभी को? क्लियर? कोई डाउट ना किसी को? बढ़िया। कपिल समझ में आ रहा है? अर्चना कुमारी आ रहा समझ में? सुल्तान सबको आ रहा है ना भैया? मस्त है, सब बढ़िया है। चलो, तो इस तरीके से आपका फर्स्ट क्वेश्चन हो चुका कंप्लीट। इसका करेक्ट आंसर है ये वाला।
सेकेंड क्वेश्चन पे आ जाओ। कह रहा है which of the following numbers is divisible by 24 इनमें से कौन सा नंबर है जो 24 से डिविजिबल है? ये क्वेश्चन मार्क है भैया। बताओ, कौन सी संख्या जो 24 से डिविजिबल है? देखो, बहुत आसान है गुरु, एकदम आसान है। 24 का विभाज्यता नियम तो हमें पढ़ना ही नहीं है। कहेंगे फिर कैसे निकालेंगे? परीक्षा में ऐसे सवाल आएंगे, याद रखना ये यूपी पे एग्जाम लेवल के क्वेश्चन है सब, ऐसे ही आएंगे। अभी तक जो हवा हवाई हो रहा था वो सब नहीं आएगा। देखो आ, नंबर इसमें से कह रहा कौन सी है। पहले तो हम ये समझते हैं 24 से डिविजिबिलिटी रूल के लिए क्या करना होता है। इसको ऐसे दो संख्या में तोड़ेंगे जिनका डिविजिबिलिटी रूल हमें पता है, तो वो होगा तीन और आठ। तीन का डिविजिबिलिटी रूल आपको मालूम है, आठ का भी आपको मालूम है। हम कहोगे हम भूल गए तो भूल गए तो फिर गड़बड़। तीन का विभाज्यता नियम के लिए साथियों दी गई संख्या के अंकों का योगफल करते हैं। ये थोड़ा प्रक्रिया बड़ी होती है। आठ के लिए क्या होता है? देखो यार, आठ के लिए जो होता है ना वो थोड़ा आसान होता है। क्या लास्ट के तीन अंक जो है वो आठ से डिवाइड होना चाहिए। इसमें देखो होगा क्या, आठ नौ बहत्तर ज्यादा हो जाएगा, एट एट जा सिक्सटी फोर, सिक्सटी फोर अगर आप देखोगे सात बचेगा अठहत्तर हो जाएगा, पहला डिवाइड नहीं आठ से। इसका मतलब ये कैंसिल हो सकता है, ये भी डिवाइड नहीं है क्योंकि आठ नौ बहत्तर इक्कीस, ये भी डिवाइड नहीं आठ नौ बहत्तर। भैया हो अगर ये तीनों आठ से डिवाइड हैं ही नहीं तो ये चौबीस से कतई नहीं होंगे, इनको हमें तीन से चेक करने की कोई जरूरत नहीं। भाग करके देख लो आठ से नहीं डिवाइड, ये आठ से डिवाइड है। क्यों? क्योंकि इसके लास्ट का तीन अंक ले लो, एट नाइन जा सेवेंटी टू, यानी नब्बे आएगा भाग करोगे इन तीनों गिनती को तो। तो अगर आठ से है तो तीन से ट्राई कर लो, अगर दोनों बन गई बात तो हो गया फिट। इनके अंकों का योगफल कर लो, सात छह तेरह दो पंद्रह, अंकों का योगफल पंद्रह आ रहा है। Fifteen is divisible by three, यानी ये थ्री से डिविजिबल है, एट से ऑलरेडी है, तो मियाँ बीबी राजी तो क्या करेंगे काजी, फिर बन गई बात और ये हो गया आंसर। ये चौबीस से भी डिविजिबल है, भाग करके देख लो। बोलो समझ में आया एक बार यस बोलो सभी फटाफट आया। देखो ये एग्जाम लेवल का क्वेश्चन है, इसमें ज्यादा लोग नहीं टिकेंगे, मुझे बहुत अच्छे से पता है, क्योंकि साठ हजार दो सौ चौवालीस वैकेंसी के लिए लगभग पचास लाख फॉर्म पड़े हैं, तो सबको नौकरी थोड़े मिलेगी। हम्म मानते हैं कि बच्चे छः हजार आठ हजार बच्चे कोर्स ले लिए हैं तो वो सबन थोड़ी पढ़ते हैं। तुम्हें एक चीज़ बताऊं बड़ा अंदर वाली बात, किसी बैच में अगर एक एवरेज एक हज़ार बच्चे ज्वाइन है ना, तो जो ढंग से पढ़ते हैं वो एक हज़ार में से तीन सौ बच्चे पढ़ते हैं बस। फीस जमा करने के बाद नहीं पढ़ते हैं।
हम क्या करें, उनके घर थोड़ी जाएंगे उनको घसीट के लाने, ना पढ़ो, हम अपना काम कर रहे हैं, ना करो तो हम क्या करें। हम्म, वैसे होता है। कुछ लोग तो फार्म डाल देते हैं, पड़ोसी डालता है, लिए हम डाल दें, कुछ लोग तो ये डाल देते हैं मेरी गर्लफ्रेंड डाल रही है उसके साथ जाने को मिलेगा, चलो हम भी भर देते हैं। क्या करेंगे, दुनिया है। चलो अगला सवाल पे आ जाओ। सभी को समझ में आया? ये भी एग्जाम लेवल के क्वेश्चन है सब, जितने भी आज होंगे सब परीक्षा में पूछे जाने वाले हैं, इसीलिए मैंने दोनों लैंग्वेज में लिखा है। कह रहा for what value of x is the six digit number two one one x eight zero divisible by seventy two. Hindi English दोनों लैंग्वेज में है। अब हमारी चीज़ें बदल चुकी हैं कि आपके एग्जाम में आए और आपको भाषा भी मेरी समझ में आए। बढ़िया मस्त चल रहा है ना सब, एकदम बढ़िया है। ठीक है, आइए 72 से डिविजिबल के लिए क्या करेंगे? देखो 72 को हम उन नंबर में तोड़ेंगे जिनका डिविजिबिलिटी रूल हमें पता है, 8 और 9। हम्म, ठीक है, चलो ट्राई करते हैं। इसका आंसर तो 6 आएगा पक्का है। कैसे? 6 डिजिट का नंबर है two one one x eight zero. आ इनको यहाँ ले लेते हैं साइड में। ये नंबर है two one one x eight zero. यहाँ पे देखो कि 9 का जो विभाज्यता नियम कहता है, हम्म, वो कहता है कि इनके अंकों का योगफल, जो अंकों का योग होगा वो 9 से डिविजिबल चाहिए। और जो 8 का डिविजिबिलिटी रूल है वो कहता है कि लास्ट के 3 अंक से मिलकर बनी संख्या 8 से डिवाइड होनी चाहिए। तो पहले हम 8 से ट्राई कर लेते हैं, फिर 9 से करना ही नहीं पड़ेगा। अच्छा, पहला अगर हम 5 रख दें यक्स की जगह पर तो ये हो जाएगा बाबू भैया लास्ट के 3 गिनती 580। क्या ये 8 से डिवाइड है? आठ सते छप्पन, बचेगा 20, नहीं है। यानी पहला ऑप्शन के लिए जो है 8 से डिविजिबल नहीं है, गलत है। दूसरा के लिए ट्राई कर ला भैया, अगर हम 6 रख दें यक्स की जगह पर तो ये 680 बन जाएगा। क्या ये 8 से डिविजिबल है? क्लियरिटी तो है, ज़्यादा चमक तो नहीं रहा, बहुत ज़्यादा वाइट तो नहीं दिख रहा है। हम्म, क्या कह रहे हो सभी, क्लियर तो है ना? आओ देखो, ठीक है। तो अगर हम यहाँ 6 रखेंगे तो 8 से डिवाइड करो, एट एट जा सिक्सटी फोर और एट फाइव जा फोर्टी है, ये 8 से डिवाइड है। ठीक है, इसे अभी साइड में रख लो, 9 से भी ट्राई कर लो, 9 रख के। आ, देखो अगर हम 9 रखेंगे नौ अगर यहाँ रखेंगे तो ये आठ से भाग करेंगे तो आठ इक्कम आठ, आठ दूना सोलह नहीं होगा। अगर कहीं कुछ भूल रहा है तो बता देना मुझे कि ये भूल रहा है, ठीक है, टेंशन मत लेना, मैं सब देख रहा हूँ। चलो, तो नौ भी नहीं होगा। जीरो रख सकते हैं तो जीरो के लिए तो है, जीरो के लिए तो है, और ये ऑप्शन में दो आंसर इस तरीके से सही हो रहे हैं क्या? नहीं, देखते हैं। अभी पहले आठ वाले में तो दो सही हो रहे हैं, ठीक है, और दो नहीं सही, लेकिन अब इन दोनों में क्या सही है? अब इसके लिए नौ का भी चेक करेंगे, अंकों का योगफल करेंगे। अंकों का योगफल दो, एक तीन, एक चार, और इस पे हम छः मान लेते हैं तो दस आठ अठारह, क्या हो रहा है? अठारह, अठारह नौ से डिविजिबल है, और ये पूरी संख्या भी छः से डिविजिबल, ओ सॉरी आठ से थी, अगर यक्स का मान छः रख रहे थे तब आपने देखा, तो ये तो दोनों में सेट है, मतलब ये आंसर हो सकता है, बट क्या जीरो भी हो सकता है क्या? क्या जीरो भी हो सकता है क्या? आइए जीरो वाला ट्राई कर लें। अगर हम इस जगह पे जीरो लेंगे तो दो दो चार और ये आठ बारह, क्या बारह नौ से डिविजिबल है? बारह नौ से डिविजिबल है? नहीं है ना, तो ये जीरो वाला भी यहाँ गलत सिद्ध हो जाएगा क्योंकि नौ से डिविजिबल नहीं होगा इसको अगर ले लेंगे तो, ठीक है, तो सो आपका आंसर बी वाला हो जाएगा। कोई डाउट ना किसी को? बढ़िया छाप लो फटाफट। चलो, ये क्लास PVR study application वाले बच्चों के लिए स्पेशली है, अगर वो एप्लीकेशन में देख रहे हैं तो नोट्स जरूर बनाएं, ठीक है, नाम लेने की उम्मीद ना करें, सिर्फ पढ़ाई पे ध्यान दें। बढ़िया है ना? आइए फोर नंबर क्वेश्चन करेंगे, उसके पहले ये देखिए जो आपको दिख रहा है, आ, मुझे ऐसा लग रहा है बहुत ही ज़्यादा वाइट है का यार, हम्म, कुछ ज़्यादा ब्राइटनेस दिख रही का, क्या कह रहे हो आप? अब इसमें हम कुछ कर नहीं सकते हैं, दिख तो रहा है वैसे क्लियर, कोई बात नहीं, देखने लायक है, ऐसा नहीं है। हाँ, कुछ ज़्यादा चमक रहा है कहाँ? वीडियो क्वालिटी बढ़ाओ, क्लियर हो जाएगा। देखो आप कम हुआ कुछ?
एक हज़ार अस्सी पे कर लो, ठीक होगा, ठीक है। आइए अगला सवाल पे चलिए, four number, four number question पे आगे बढ़िए। अरविंद समझ में आ रहा है? अच्छा इसकी लाइट ज़्यादा थी इसलिए थोड़ा और ज़्यादा दिख रहा था, कोई बात नहीं, चलो बढ़िया है, ठीक है। बताइए, जवाब दीजिए। फोर नंबर में क्या कह रहा है भैया? कह रहा है कि यदि छह अंकों की संख्या one five x one Y two संख्या फोर्टी फोर से डिविजिबल है तो x plus Y का मान क्या होगा? ऐसे क्वेश्चन परीक्षा में पूछे जाते हैं। आइए देखते हैं कैसे होगा, क्या होगा। देखिए बात यहाँ हो रही चौवालीस से डिविजिबिलिटी की, तो चौवालीस से डिविजिबिलिटी के लिए हमें चार और ग्यारह दोनों से वो संख्या डिवाइड करनी है। अगर ऐसा होती है तो फिर पूरी संख्या 44 से डिविजिबल होगी, ठीक है। तो पूरी संख्या क्या है बच्चा? One five x one Y two. इसमें हमें जो मान निकालना है x plus Y दोनों का एक संयुक्त मान निकालना है, हम्म? यानी दोनों का जो योग है वो इनमें से कुछ ना कुछ होना चाहिए, चाहे पांच हो चाहे नौ हो चाहे सात हो, ठीक है, ये होना चाहिए। आइए तो जो संख्या दी गई है इसको हम दोनों पे ट्राई करते हैं। पहले हम ये देखते हैं कि जो ग्यारह का डिविजिबिलिटी रूल होता है क्या इस संख्या पे बैठता है, फिर उसमें क्या कमी ज्यादा है वो देखते हैं, फिर चार का बाद में देख लेंगे। हम्म? ग्यारह का डिविजिबिलिटी रूल कहता है कि अल्टरनेट नंबर का सम करेंगे फिर उनका सबट्रैक्ट करेंगे, अगर वो जीरो आएगा या इलेवन का मल्टीपल आएगा यानी ग्यारह का गुणज, तब दी गई संख्या ग्यारह से विभाजित होती है। आइए अल्टरनेट नंबर लेते हैं। अल्टरनेट का मतलब एक नंबर लिया दूसरा छोड़ दिया, फिर तीसरा लिया तो चौथा छोड़ दिया, पांचवा पे आ गए, फिर इसको छोड़ दिया, ठीक है, इनको जोड़ो। तो भैया इनको जोड़ोगे तो one plus x plus Y आएगा, ये आपका हो गया एक पक्ष, ठीक है। अगर हम दूसरे पक्ष की बात करें भैया बाबू तो ये हो जाएगा पाँच वन और टू, तो पाँच एक छः दो आठ। दूसरा पक्ष क्या है भैया? आठ है। क्या है बाबू? आठ है, समझना यहाँ से। अब इनको हमें आपस में घटाना है, हाँ घटाना है। देखो यहाँ पे तो one plus x plus Y इनका एक मान होना चाहिए और माइनस आठ। और कह रहा है कि ये संख्या चौवालीस से विभाज्य है तो इतने का मान ज्ञात कीजिए। अगर चौवालीस से विभाज्य है तो इसका मतलब ये ग्यारह से भी विभाजित होगी तभी चौवालीस से हुई है।
और अगर चौवालीस से विभाज्य है तो चार से भी विभाजित तो होगी, तभी चौवालीस से विभाज्य है। वो कह रहा है कि विभाजित है, ठीक है, हमें पता नहीं करना है। तो इसका मतलब इसका जो घटाने के बाद आएगा वो या तो जीरो आ जाए और या तो फिर ग्यारह आ जाए, बाईस आ जाए, तैंतीस आ जाए, ऐसे आ जाए। लेकिन आ कैसे जाएगा? हमें ऑप्शन दिए हैं, इनमें से ऑप्शन हम रख के ट्राई करेंगे, ठीक है। चलो तो पहला ऑप्शन हम पाँच ट्राई करते हैं, थोड़ा इनको ऊपर कर लेंगे, समझना। पहला ऑप्शन भैया हम इनमें पाँच रख के ट्राई करते हैं बाबू। One plus x plus Y की जगह पे पाँच रखेंगे, पहला वाला ऑप्शन, और ये माइनस का आठ, ठीक है, इनको एक में ले लो, ठीक है, एक्स प्लस वाई की जगह पाँच रख दिया तो छः माइनस आठ, ये जो माइनस दो आएगा ये ना तो जीरो है ना ग्यारह का गुणज है, तो ये संख्या फिर इस तरीके से ग्यारह का मतलब गुणज नहीं आप कह सकते हो, तो ये ऑप्शन सही नहीं होगा, पहला गलत है, हो नहीं सकता। समझने की कोशिश करोगे तभी आएगा। अब हम यक्स प्लस वाई की जगह पे दूसरा ऑप्शन सात रख के ट्राई करेंगे, ठीक है, इनको ब्रैकेट में एक में कर दें जिससे आपको अलग लगे। तो आठ माइनस आठ बराबर जीरो, अगर जीरो आ गया तो ग्यारह से डिविजिबल माना जाता है, होता है, इसका मतलब ये बैठ रहा है, मतलब ये ऑप्शन सही है, यानी इसका आंसर क्या आएगा सात। लेकिन अभी फाइनल नहीं हो रहा है, क्यों? क्योंकि इसके एक हिस्सेदार और भी हैं चार, उनको भी ट्राई करेंगे। अभी फाइनल नहीं, लेकिन हाँ मिल गया, एक उम्मीद है। चलो अगला देखते हैं, नौ, नौ रख के ट्राई कर लो भैया। एक्स प्लस वाई की जगह पे नौ रखो, तो जब भैया बाबू नौ रखोगे इनकी जगह पर और माइनस आठ करोगे तो ये दस माइनस आठ बराबर दो, ना तो ये जीरो आ रहा ना ग्यारह का गुणा जा रहा है, इसका मतलब ये भी क्या है, डिविजिबिलिटी रूल के खिलाफ जा रहा है, तो ये भी ऑप्शन सही नहीं होगा। और जीरो रखें अगर तब तो कोनो मतलब ही नहीं है, क्योंकि माइनस सात आएगा। तो यानी जो यहाँ पर मोटा मोटा मिल रहा है वो केवल सात मिल रहा है, सात के अलावा और किसी पे फिट बैठ नहीं रहा है। तो सात को रख करके क्या होगा, x प्लस वाई, इस दोनों का मान क्या होगा, संयुक्त मान सात होगा। बस बात खत्म, कोनो मतलब नहीं। अगर ग्यारह से विभाजित हो गया चार से भी होगा। समझ गए ना, कोई डाउट ना किसी को, ठीक है, बस हो गया। इसमें से एक चेक करके दिखा दिया तो फोर होगा ही। फोर का डिविजिबिलिटी रूल क्या कहता है?
अरे तुम फोर यहाँ रख भी लो, सॉरी अगर y की जगह पे अगर मैं कहूँ कि y का ही मान है, हाँ अगर यहाँ पर हम y की जगह पे सात रख भी देंगे तब वो तो ये चार फिर डिवाइड है, चार एक कम चार, चार अठे बत्तीस होता है, अठारह चौक बहत्तर होता है। हम्म, लास्ट वाला दो ही अंक तो लेते हैं ना चार से विभाज्यता के लिए, तो उससे कोनो मतलब नहीं। फिलहाल हम कंपटीशन का एग्जाम देने जा रहे हैं तो हमें आंसर से मतलब है, इतना बड़ा ओझाई नहीं करनी है, ठीक है। बढ़िया, चलो तो बस यही चीज़ है। ये हैं एग्जाम लेवल के क्वेश्चन, इनको ऐसे ही करेंगे जैसे मैंने बताया। धीरे धीरे अगर आप प्रैक्टिस करोगे तो प्रैक्टिस के साथ साथ आपको ये बेहतरीन अनुभव हो जाएंगे, ठीक है। पांच नंबर पे आ जाओ, पांच नंबर में आ जाओ। चलो कमेंट में क्वेश्चन नहीं बताया जाएगा, पहले क्लास आगे चलने दो, क्वेश्चन का तरीका अलग है, ठीक है। क्लास के बाद कमेंट करना, चलो तो वहाँ पर रिप्लाई मिलता है, या फिर व्हाट्सअप नंबर दिया गया है सभी को, जो बच्चे एप्लीकेशन वाले हैं सबको नंबर मिला है, और वो नीचे वैसे भी नंबर चल रहा है, संपर्क करो उस पर, ठीक है। अगला सवाल क्या कहता है, कह रहा है यदि छह अंकों की संख्या 72 से विभाज्य है तो x plus Y का मान ज्ञात कीजिए। आइए यहाँ पर जो डिविजिबिलिटी रूल है वो 72 का है। आपको पता है कि 72 का डिविजिबिलिटी रूल हमने नहीं बताया, हमें नहीं पता, आपको नहीं पता, फिर कैसे करेंगे? इनको तोड़ते हैं, दो पार्ट में तोड़ते हैं। कैसे तोड़ते हैं देखो, ऐसी दो संख्या में तोड़ेंगे जिनका डिविजिबिलिटी रूल हमें याद है, और ये संख्या दी गई है nine x two seven four Y. भैया यहाँ से समझना हो गुरु, क्या कह रहा, कह रहा है कि संख्या बहत्तर से क्या है, विभाज्य है, तो x plus Y का मान ज्ञात कीजिए। तो पहले हम एक का ट्राई कर लेते हैं, किसका किसका ट्राई करें, नौ का ट्राई कर लो। चलो किसका, नौ का ट्राई कर लो, क्योंकि नौ का विभाज्यता नियम के लिए इनके अंकों का योगफल होना चाहिए। तो अंकों का योगफल करो, नौ दो ग्यारह, ग्यारह सात अठारह, अठारह चार बाईस, बाईस प्लस वाई और प्लस यक्स दोनों है। अब बाईस के साथ में यक्स प्लस वाई दोनों का ऐसा क्या मान रख दें कि जो आए वो क्या हो, नौ से डिविजिबल हो। बताओ तो 22 के बाद कौन सी ऐसी संख्या है जो 9 से डिविजिबल है? हम्म बताओ। कमेंट देख रहा हूँ, कुछ लोग रजाई में घुस के बैठे हैं, अभी भी ठंडी कम हो गई फिर भी। हाँ बस खोपड़ी देख रहा हूँ, लाल टी शर्ट वाले, ब्लैक टी शर्ट वाले, सबको देख रहा हूँ। चलो, कुछ लोग आईडी वाईडी मांग रहे हैं, उनको भी देख रहा हूँ मैं, सबको देख रहा हूँ, ऐसी बात नहीं है। चलो ठीक है, तो 22 के बाद जो 9 से डिविजिबल नंबर है भैया, वो 9 त्रिक सत्ताईस, वो क्या है? 27 है। क्या है वो? 27 है। तो फिर होगा क्या? 5 होगा क्या? रख के देखो भी बताता हूँ। चलो, दोनों के अलग अलग मान रखने हैं आपको, क्या करने हैं? अलग अलग मान ना। हम्म, आओ मैं तुम्हें ट्राई करके दिखाता हूँ। चलो देखो, क्वेश्चन में कोई मिनिमम मैक्सिमम तो कहा नहीं था, x plus Y दोनों के मान पूछा है। तो एक मिनट रुकना, क्वेश्चन तो ऐसे ही है ना, हाँ वही पूछा है, ठीक है। तो इनके संयुक्त मान भी हम रख सकते हैं। अगर देखो पहला रखेंगे सात, तो सात हो जाएगा उनतीस, उनतीस जो है नौ से डिविजिबल नहीं है, तो पहले वाला ऑप्शन गलत हो जाएगा। दूसरा वाला अगर 22 प्लस एक्स प्लस वाई की जगह पर अगर हम पाँच रखते हैं तो सत्ताईस होगा, सत्ताईस नौ से डिविजिबल है तो ये फिट बैठ रहा है। लेकिन अगर 22 में हम तीन रखते हैं अगला ऑप्शन, तो 25 आएगा, 25 भी क्या है, 25 भी डिविजिबल नहीं है नौ से, तो वही ऑप्शन बी वाला सही होगा, ठीक है। ये नौ पे फिट हो गया। और फिर इस तरीके से आप जो है आठ पे भी ट्राई कर सकते हो, नहीं तो कोई मतलब नहीं है। एक से अगर मिल गया और कोई नहीं मैच कर रहा, देखो ऐसा गड़बड़ तब होता है जब नौ से चेक करने पर एक से अधिक ऑप्शन मैच करते, तब हमें आठ से भी चेक करना पड़ता। लेकिन अच्छा है कि एक संख्या फिर ट्राई किया तो इसमें एक है फिट बैठ रहा है, बाकी सब गलत हो रहे हैं, तो फिर कोई अगला हो ही नहीं सकता है, ठीक है। ये आंसर है। समझने की कोशिश करेंगे इसके पीछे की अब तक तीन क्लास, मतलब ये तीसरी क्लास है, दो क्लास चली है। अगर उसको आपने देखा होगा, नोट्स बनाया होगा तो पक्का समझ में आएगा, ठीक है। और नहीं तो फिर ऐसे मज़ा नहीं आएगा। विशाल पढ़ाई ध्यान दो, ओनली पढ़ाई। हम्म, चलो चले आगे, कोई डाउट ना किसी को? बढ़िया।
हाँ DELED के की क्लास अभी बंद चल रही है। Basic math का विंटर बैच आज रात दस पंद्रह से होगा, रात दस पंद्रह से विंटर बैच, ठीक है। चलो तो ये सबको समझ में आ गया। एक बार यस बोल दें, सेशन को लाइक शेयर करें फटाफट। देखो अभी तक आप कहते थे एग्जाम लेवल का नहीं पढ़ाते हो, ये यूपी पुलिस के एग्जाम लेवल के क्वेश्चन है, ऐसे क्वेश्चन परीक्षा में आते हैं, ठीक है। ये सवाल बताओ अगला, सिक्स नंबर बताओ। चलो कह रहा है यदि दस अंकों की एक संख्या है nine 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 six eight nine P seven Q two, ये सेवेंटी टू से डिविजिबल है, तो पी के संभव अधिकतम मान क्या होंगे? अधिकतम संभव मान के लिए थ्री पी माइनस क्यू का मान क्या होगा बताओ, कितने लोग बता लेंगे? और जिनको लगता है कि इसका मान चार होगा वो कमेंट में लिखें सिक्स डी। इसको डी मान लो भैया लास्ट वाले का, इसको सी मान लो, इसको बी मान लो, इसको ए मान लो। संतु बहुत अच्छा, वेरी गुड। बातचीत वालों को ब्लॉक करिए फटाफट, हटाइए इनको। आइए ठीक है, बहुत अच्छा, चलो इनको हल करते हैं। चूंकि जो संख्या दी गई है इसमें तीन बार नौ शामिल है, सिक्स एट और फिर नाइन और फिर पी सेवन क्यू और टू। यहाँ पर मेन ध्यान देने वाली बात यह है कि संख्या सेवेंटी टू से डिविजिबल है। सेवेंटी टू से तो रूल हमने पढ़ाया नहीं है, मैंने ये पढ़ाया था कि इनको तोड़ दोगे आप ऐसी दो संख्याओं में जिनका डिविजिबिलिटी रूल आपको पता है, विभाज्यता नियम इनको पता है, मैंने इनको नौ और आठ के रूप में तोड़ दिया, ठीक है, बढ़िया, कोई डाउट ना किसी को। अब क्या करोगे पता है, अब इसमें आप चेक करोगे, क्या चेक करोगे, अधिकतम मान पूछा है, पी के संभव अधिकतम मान। अच्छा देखो, अगर हम कहें कि एक तराजू है, तराजू में दो पलड़े होते हैं, होते हैं ना, हाँ, एक तरफ बाट रखा है और एक तरफ हमें मान लो दूसरे वाले पलड़े में आलू और प्याज दोनों तौलना है, समझना, ठीक है। देखो देखो ये क्वेश्चन समझने के लिए बहुत जरूरी है। मान लो भैया ये क्या है, तराजू का ये एक पार्ट है, एक पार्ट ये है, आ, ये तराजू है, इसमें सैफे लगा है तौलने वाला, जो भी आप तुम समझ लो, ठीक है, ये पकड़ने वाला है, इसमें पाँच केजी है बाट है, और ये में आलू है और प्याज है।
ठीक है, समझना। अब अगर कोई ये कहे कि हमें पाँच किलो में ही तौलना है, दोनों आलू और प्याज मिक्स करके तौलना है, लेकिन प्याज की मात्रा ज़्यादा होनी चाहिए, समझना, हमें तौलना पाँच किलो है, इधर पाँच किलो का बाट है, उधर क्या है, आलू प्याज दोनों है, लेकिन लेने वाला कह रहा भाई प्याज ज़्यादा देना। तो एक बात बताओ, अगर ये लिमिट सेट है कि पाँच ही किलो होना चाहिए और प्याज ज़्यादा चाहिए तो आलू कम हो जाएगी नहीं? बोलो, अगर प्याज चार किलो कर देंगे तो आलू कितना होगी? भाई साहब लिमिट है पाँच ही किलो हो सकता, ज़्यादा नहीं हो सकता। तो अगर प्याज चार कर दोगे तो आलू एक एक किलो हो जाएगी ना, यानी एक घटेगा तो एक बढ़ेगा, एक वह बढ़ाओगे तो एक वह घट जाएगा, क्योंकि इधर लिमिट है। बोलो होगा ना? बिल्कुल वैसे इस क्वेश्चन में है, इसमें दो वैल्यू रखने हैं पी और क्यू का। कह रहा था पी का अधिकतम मान, देखो भैया पी का अधिकतम मान तब होगा बबुआ जब क्यू का न्यूनतम मान होगा, कि नहीं? पी का अधिकतम मान आप तब रख सकते हो जब क्यू का न्यूनतम मान रखोगे, क्योंकि टोटल जो योग है वो एक निश्चित संख्या होगी। निश्चित क्यों होगी? निश्चित संख्या इसलिए होगी क्योंकि ये 72 से डिविजिबल है, 72 से डिविजिबल के लिए 9 से भी डिविजिबल चाहिए, और 9 से डिविजिबल तब होगी जब दी गई संख्या के अंकों का योगफल 9 से डिविजिबल होगा। ठीक है, तो रुकना एक सेकंड, कोई जागा है। चलो तो आइए अब ट्राई करते हैं भाई। देखो आप समझो, समझना। अब इनके अंकों का योग करो, नौ नौ अठारह नौ सत्ताईस, सत्ताईस छः तैंतीस, तैंतीस में आठ जोड़ोगे तो तैंतीस सात चालीस एक इकतालीस, इकतालीस में नौ जोड़ोगे पचास, सात सत्तावन दो उनसठ, कितना हो जाएगा? उनसठ प्लस पी और प्लस क्यू। समझना है यहाँ पे, क्योंकि संख्या नौ से डिविजिबल है, अगर नौ से डिविजिबल है भैया बाबू तब इसका योगफल जो आना चाहिए वो नौ से डिविजिबल होना चाहिए। अब उनसठ के बाद ऐसी कौन सी संख्या है जो नौ से डिविजिबल होगी बताओ? उनसठ के बाद ऐसी कौन सी संख्या है जो नौ से डिविजिबल होगी? बताता हूं देखो, नौ से डिविजिबल होगी और उनसठ के बाद अगर आएगी तो पहला नंबर तो तिरसठ होगी, दूसरा नंबर बहत्तर होगी।
हाँ? अच्छा, अब मान लो इसमें से हम ऑप्शन लेते हैं और चूंकि कह रहा था कि P का संभव अधिकतम मान रखना है तो हम सबसे बड़ा वाला मान पहले इसमें रखेंगे, सबसे बड़ा वाला। तो सबसे बड़ा नौ है तो हमने नौ को रख दिया, और Q की जगह पे कुछ तो रखेंगे ही भाई, हमें ले जाके फाइनली कितना करना है, बहत्तर बनाना है ना। हाँ, लेकिन ट्राई करके देखो अलग अलग कैसे होगा, क्या बैठता है देखो। तो उनसठ एक साठ अड़सठ हो जाएगा, हम्म अड़सठ हो जाएगा। एक चीज यहां पर और देखना है, हम जो मर्जी वही नहीं रख सकते हैं। क्यों? क्योंकि इतनी आजादी नहीं है इसमें भाई साहब। बहत्तर से डिविजिबल अगर हमें देखना है बाबू भैया, तो नौ को ही नहीं फिट कर देना है कि हमने इसका मान नौ रख दिया, जितना बच रहा है इसको रख के पूरा कर लें। एक मिनट सोचो, अगर मैं रख के दिखा भी देता हूं। देखो मान लो ये अड़सठ हो रहा है, हम इसको बहत्तर बना दे रहे हैं। अब बहत्तर बनाने के लिए अड़सठ में हम चार जोड़ दें, चार, मान लो इसका मान मैंने चार रख दिया, आप समझना ये बहत्तर हो गया, यानी P का मान नौ, Q का मान चार रख दिए, बात बन गई। नौ के लिए तो फिट हो गया, बट क्या आठ से डिवाइड होगा? आओ देखते हैं। अगर हम सात रख दिए और चार रख दिए इस पे भैया, फंस गया गुरु, नहीं होगा। क्यों? क्यों नहीं होगा? क्योंकि अभी आठ से डिविजिबल नहीं है। आठ से डिविजिबल के लिए दी गई संख्या के अंतिम तीन अंक जो हैं वो आठ से डिवाइड होने चाहिए। तो हम Q का ऐसा मान रखेंगे कि बनने वाली संख्या भी आठ से डिविजिबल हो। ऐसा नहीं है कि यहाँ हमारा नौ रख रहे थे, चार की कमी थी रख के बना लिया। अपना ही नहीं देखना, अपना भला पड़ोसी का भी भला देखना है। तो हम चार नहीं रख सकते इस पे। फिर कहोगे क्या रख सकते हैं? देखो पहले हम Q का मान सेट कर लेते हैं अस्थायी तौर पे, फिर P का मान मैक्सिमम रख देंगे, ये हो सकता है। कुछ लोग कहेंगे इतना देर लगेगा तो परीक्षा हम कैसे करेंगे। देखो यहाँ समझना है, ठीक है। एक बार जब समझ लोगे, प्रैक्टिस करोगे तो परीक्षा हम पाँच सेकंड में कर लोगे। पहले पूरा नियम जानो, मंत्र तो समझो। हाँ, यहाँ समझना है, समझने वाली बात है। यहाँ एक क्वेश्चन में तुम्हें आधा घंटा भी लग सकता है, पंद्रह मिनट लग सकता है। जो सीख लोगे अच्छे से, प्रैक्टिस हो जाएगी तो पंद्रह सेकंड में भी कर लोगे, दस सेकंड में कर लोगे। देखो आओ, अगर हम इसका अधिकतम मान रखेंगे, अभी मैंने आलू प्याज वाला एग्जाम्पल बताया, सबको पता है। तो भैया अगर एक बढ़ाएंगे, जैसे बताया था ना भाई, आलू की मात्रा अगर घटेगी तभी प्याज की मात्रा बढ़ेगी। तो हमें P का अधिकतम मान रखना है तो Q का न्यूनतम मान रखेंगे, ठीक है। तो Q का हम न्यूनतम मान रख रख के पहले ट्राई कर लेते हैं, फिर इसको रखेंगे। चलो देखो, पहले क्यू का मान फिक्स कर लो, फिर पी का मान रखना। देखो कैसे आओ, समझो भाई, समझो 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 जी। देखो अगर हम क्यू का मान जीरो रख दें तो क्या डिविजिबल है आठ से? एट एट जा सिक्सटी फोर, आठ नौ बहत्तर ज़्यादा हो जाएगा, बासठ बचेगा नहीं होगा, संभव नहीं है, यानी जीरो नहीं संभव है। क्या एक संभव है? एट एट जा सिक्सटी फोर सेवन, हाँ है, संभव है। वन संभव है, आठ से कट जाएगा, भाग देके देखो। हम्म, क्या दो रखने पे संभव होगा? बहत्तर हो जाएगा, आठ नौ बहत्तर नहीं होगा, पॉसिबल नहीं है। तीन रखने पे संभव होगा? अरे भाई रख के देख लो ना रे यार दादा, देखो अगर दो रखोगे तो बाईस बनेगा, ये आठ से डिवाइड नहीं है, सात सौ बाईस आठ से डिवाइड नहीं है, करके देख लो। अगर तीन रखोगे क्यू की जगह पे तो, तो इतना बनेगा, ये भी आठ से डिवाइड नहीं है। चार रखो, चार रखोगे क्यू की जगह पर तो तब भी नहीं है, देखे ही थे। पांच रखो आठ की जगह पे, सॉरी क्यू की जगह पांच रखो, आठ नौ बहत्तर, तीन बचेगा आठ चौक बत्तीस है, गुड गुड, बहुत अच्छा। चलो यानी हमें दो मान मिल रहे हैं जो फिट बैठ रहे हैं आठ के लिए भी, कौन, एक वन और एक पांच। अब यहां वन और पांच दोनों रख के जुगाड़ लगा लो, देख लो। चलो चल भैया, देखो एक चीज तुम पहले समझो, क्वेश्चन में क्या कह रहा था, क्वेश्चन में कह रहा बाबू भैया कि P का अधिकतम मान रखना है, तो P का अधिकतम मान हम तभी रख सकते हैं जब Q का न्यूनतम मान रखें। हाँ, जब Q का न्यूनतम मान रखें तभी P का अधिकतम मान रख सकते हैं, ठीक है। तो समझना है यहाँ पे, आओ, P का अधिकतम मान एक तो नौ है, अगर नौ रख रहे हैं P का मान तो Q का मान अपने आप चार हो जा रहा है, जो कि फिट नहीं बैठ रहा है, क्योंकि Q का मान चार नहीं हो सकता है। Q का मान या तो एक हो सकता है तो पांच हो सकता है। और आप कहोगे अच्छा पांच तक तो ट्राई किया और आगे कहने ट्राई किया, अगर और आगे ट्राई करते तो Q का मान बढ़ता जाता, और Q का हमें न्यूनतम मान लेना है, अधिकतम नहीं लेना, हमें अधिकतम तो P का रखना है। अगर हम Q का मान बड़ा रखेंगे तो Q का अपने आप बड़ा हो जाएगा, तो P का अपने आप छोटा हो जाएगा। बोलो हो जाएगा नहीं? अगर ध्यान से समझोगे तब आएगा, नहीं तो पल्ले नहीं पड़ने वाला ये, क्योंकि परीक्षा के लेवल की मैथ है ये। हम्म, अगर P का मान हम रखेंगे बड़े से बड़ा तो Q का छोटा होगा। तो हम अगर यहाँ नौ रख देते हैं, यहाँ पर Q का अगला मान रख दें तो इसका योगफल जो है सत्तर लगभग आ जाएगा, उनहत्तर आएगा।
और ये नौ से डिवाइड नहीं है तो ये तो बातें नहीं बनी। इसका मतलब हम नौ और एक नहीं रख सकते हैं। अगला मान हमें इसका पाँच आया था, अब ये ज़्यादा हो जाएगा बहत्तर से, ये आठ कर देंगे, कम कर देंगे। अब देखो भैया सड़सठ, अब बहत्तर हो गया। देखो फिट बैठ गया ना, क्या बैठ गया कि P का मैक्सिमम मान हम आठ रख सकते हैं और Q का मान अपने आप पाँच हो जाएगा, योगफल बहत्तर हो रहा है, ये आठ से भी डिवाइड हो जाएगा अब और नौ से भी डिवाइड हो जाएगा। तो अगर आठ नौ दोनों से हो गया तो बहत्तर से भी हो जाएगा, यानी इसका जो आंसर हो जाएगा आठ हो जाएगा। ये है परीक्षा लेवल का मैथ, समझ में आया? तो ये नई नंबर जो बनेगी कुछ ऐसे बनेगी, नौ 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 छः आठ नौ, पी का मान क्या होगा आठ सात पाँच दो। इनको करके देख लो, ये आठ और नौ दोनों से डिवाइड होगी। बढ़िया, कोई डाउट ना किसी को, मस्त है, सब बढ़िया चल रहा है, ठीक है, बढ़िया है। एक बार बताओ सभी मस्त। देखो सभी का कमेंट पॉसिबल नहीं है, ओनली जो अच्छे बच्चे हैं उन्हीं का कमेंट पढ़ा जाता है बस, बाकी लोग ब्लॉक हो जाते हैं चुप्पे से। अब इसे बहुत अच्छा, शिवानी कुमारी, ठीक है। PVRstudy को इंस्टाग्राम पे फॉलो कर लें जिससे आपको क्लास की अपडेट वगैरह मिल सके और चीजें। हम्म, सात नंबर क्वेश्चन बताओ, सात नंबर प्रश्न कितने लोग कर लेंगे, जरा ध्यान से देखो भैया। कह रहा है कि यदि किसी पूर्णांक टी को पांच से विभाजित किया जाता है तो शेषफल तीन प्राप्त होता है। यदि आठ टी को पांच से विभाजित किया जाए तो शेषफल क्या प्राप्त होगा, बताओ। बहुत आसान सवाल है ये, आसान है, बताऊं कैसे करना है। सात नंबर है ना ये। ऐसे प्रश्नों में भैया क्या देखना है आपको, एक चीज देखना है, किसी संख्या को टी को अगर पांच से विभाजित किया जाता है तो शेषफल तीन आ रहा है, तो कह रहा है यदि आठ टी को भी पांच से विभाजित करें तो शेषफल क्या आएगा। तो जो जिसको विभाजित करने को बोल रहा है तो करें आठ टी को, पहली बार शेषफल आया था फर्स्ट टाइम में, उसी को अननोन वेरिएबल्स का मान बना देंगे, यानी हम इसके जगह पर तीन रख देंगे तो चौबीस आ गया। अब चौबीस को तुम भाग कर लो आठ से, पाँच से, चौबीस को पाँच से भाग कर लो, जितना शेषफल आएगा वही आंसर होगा।
बस यही तरीका है इस तरीके के सवाल में, ठीक है। पाँच से भाग करोगे, पाँच चौक बीस, चार बचेगा, शेषफल चार आएगा, सो आपका आंसर हो जाएगा चार। ये है परीक्षा लेवल की maths, यूपीपी लेवल की, या ssc CHSL, SSC MTS, lekhpal, ऐसे क्वेश्चन आते हैं एग्जाम में, ठीक है। बढ़िया, चलो आगे नेक्स्ट। देखो मजा नहीं आएगी इसमें, मुझे पता है, जीरो लेवल पढ़ते पढ़ते इसमें कहाँ मजा आएगी, मजा नहीं आएगी इसमें। पढ़ाई पे ध्यान दो बेटा, ओनली पढ़ाई, नॉट बातचीत। शिवानी कुमारी खूब बतलिया रही हो तुम। राहुल, लविस्टिक गर्ल, उन्हीं का कमेंट पढ़ रहा हूँ जो फालतू काम कर रहे हैं। क्यों? क्योंकि उनको सावधान करना है। बाकी जो पढ़ रहे हैं मैं देख रहा हूँ सबको सावधानी से बैठे हैं, जो बहुत अच्छे से पढ़ रहे हैं। कुछ लोग ना तो स्क्रीन में घुसे हैं ऐसे, देख रहा हूँ तुम्हारा थोड़ा धुल लो थोड़ा सा जाके। नहीं देख नहीं रहा हूँ यार, मजाक की बात है, चलो घबराना नहीं। चलो अगला क्वेश्चन कहता है निम्नलिखित में से कौन सी संख्याएं चार तीन दो चार तीन दो को विभाजित करेंगी? भैया बहुत आसान है ये, ये यूपी tet में पूछा गया सवाल है, ऐसे ही पूछा गया था दो हज़ार इक्कीस में, ठीक है। देखो कैसे, देखो इसमें एक चीज है, क्या है पता है, चार तीन दो चार तीन दो, अगर इनको मान लें ए बी सी और इनको ए बी सी बन रहा है ना, और A B C A B C तरह का अगर कोई सीरीज बन रही है तो ऐसी संख्याएं हमेशा सात ग्यारह और तेरह से डिविजिबल होती है। भाग दे के देखो, भाग दे के देखो, कहीं भी कोई भी नंबर अगर ऐसी होगी, जैसे देखो एक और बताऊं मैं, अगर अगर मगर तुम इधर देखो, अगर ये तीन दो एक हो फिर तीन दो एक हो, इसका ये मतलब है कि तीन अंक की कोई भी संख्या अगर दो बार रिपीट करती है, तीन अंक की कोई भी संख्या हो, तो वो हमेशा सात ग्यारह और तेरह से डिविजिबल होती है। एक बार भाग दे के देख लो, अगर नहीं हो रहा तो मुझे बताओ फिर। रुको मैं भी कर लेता हूँ कैलकुलेटर से, का है फालतू दिमाग लगाए ना। कोई भी संख्या ले लो, ऐसा नहीं कि जो मैं लिखा हूं वही, कोई भी तीन अंक की संख्या ले लो तुम, तीन अंक की संख्या कोई भी, जैसे मान लो मैंने ले लिया एक एक नौ, ये तीन अंक की संख्या है, इसको एक बार और रिपीट कर दो, अब ये सात ग्यारह तेरह से डिवाइड है। कोई भी संख्या ले लो तीन अंक की, मान लो मैंने एक सौ सत्ताईस ले लिया, अब इसको एक बार और रिपीट कर दो, तीन अंक की संख्या थी, अब इसको सात ग्यारह तेरह से डिवाइड करके देख लो, मुझे बताओ हो रहा है कि नहीं।
करके देखो, हो रहा है ना? है ना कितना मजेदार जुगाड़, हम्म, है ना, बढ़िया मस्त है। कोई भी तीन अंक की संख्या ले लो, अगर उसे एक बार रिपीट कर देते हो और, तो वो हमेशा सात ग्यारह और तेरह से डिवाइड होगी। जैसे मान लो मैंने ले लिया दो तीन पाँच, इसको एक बार और लिख दो दो तीन पाँच, अब इनको भाग कर लो सात ग्यारह तेरह से, बोलो हो रहा है कि नहीं, करके देखो। कॉपी पेस्ट करने वालों को होल्ड किया जाता है, ठीक है, पढ़ाई ध्यान ओनली। चलो ठीक है, इसमें एक और ट्रिक इसी में बता दूं मैं लगे हाथ, क्योंकि इसी से संबंधित है, तो वो भी देख लो भैया, है आपके काम की चीज बहुत। आ, देखो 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 भैया, देखो, रुको थोड़ा दिखा रहा हूँ, रुकना थोड़ा सा, रुकना थोड़ा सा, रुकना, ये मिल गया। देखो ये भी है, हम्म, अगर कोई भी संख्या क्या हो, किसी भी अंक को लगातार छह बार अगर दोहराया जाए तो वो सात से पूरी तरह से विभाजित होता है, ठीक है। और सात से ही नहीं, वो सैंतीस, ग्यारह और एक सौ एक से भी डिवाइड होता है, बट एक सौ एक वाला थोड़ा डाउटफुल है, रुकना मैं चेक करके बताता हूं। एक सौ एक से नहीं बैठता है, बाकी सब सही है, ठीक है, एक सौ एक नहीं होगा। तो कोई भी अगर आप ले लेते हो अंक और लगातार छह बार रिपीट होता है तो वो क्या होगा, सात से और ग्यारह और सैंतीस से डिवाइड होता है। जैसे एक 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 ले लिया हमने, तीन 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 ले लिया छह बार, ठीक है, कुछ भी ले लो, कोई भी नंबर ले लो, मान लो आप नौ नौ ले लिया छह बार, तो ऐसी संख्याएं क्या होती हैं, सात से ग्यारह से और सैंतीस से डिवाइड होती हैं। बढ़िया है, मस्त है। चलो तो इसमें एक ट्रिक ये भी थी, एक ट्रिक और देख लो, ये भी बहुत काम की चीज है, परीक्षा देने जाओगे तो बड़ा काम की है ये, सब कंपटीशन के लिए है ये।
कोई भी दो अंक की संख्या अगर तीन बार रिपीट होती है, अभी तो आपने देख लिया कि तीन अंक की संख्या दो बार रिपीट वाला है ना, ये भी होता है। अगर कोई भी दो अंक की संख्या लगातार तीन बार रिपीट होती है, जैसे मान लो दो अंक की संख्या मैंने पच्चीस ले लिया, अब ये तीन बार रिपीट हो जाए, मतलब देखो पच्चीस एंड पच्चीस, ऐसी संख्या सात से तीन, तेरह और सैंतीस से भी डिवाइड होती है। ट्राई करके एक देख लेते हैं, चलो फिर से हम भी। ये ट्रिक है भी सही कि बस ऐसे हवा में चल रही। सैंतीस से हो रही है, तेरह से भी हो रही है, तीन से भी हो रही है, सात से भी हो रही है, बिल्कुल मस्त बैठ रहा है। एक और ट्राई कर लेते हैं, बहुत मस्त है। चलो कोई भी दो अंक की संख्या ले लो, कोई भी, और उसको तीन बार रिपीट कर दो। ऐसी संख्याएं हमेशा हमेशा और हमेशा तीन, सात, तेरह और सैंतीस से फुली डिवाइड होती हैं। अगर कोई अपवाद मिलता है तो मुझे बता देना हाँ ये नहीं हो रही, ठीक है। जैसे मान लो मैंने ले लिया बयालीस, इसको तीन बार रिपीट कर दो, ये तीन बार रिपीट हो गया। अब ये क्या होगी, तीन, सात, तेरह और सैंतीस से पूर्णतः विभाजित होगी। आंख बंद करके लिख देना हाँ इससे है। ये ट्रिक है, अब तक जीरो लेवल पढ़ते थे ना, ये जीरो लेवल नहीं है, परीक्षा लेवल का है। अभी सिंह समझ में आ रहा है? आशीष सिंह आपको भी आ रहा है? तमन्ना कुमारी आ रहा है? लौकुश, पंकज, मोहित सबको आ रहा है ना? देखो कमेंट सबका नहीं पढ़ पाएंगे, क्लास पे ध्यान दो, ठीक है। आगे बढ़े तो इसमें का आपने कितना ट्रिक देखा? पहला देख लिया, ये भी देख लिया। देखो एक आध ट्रिक शायद और भी है, वो भी दिखा देता हूं तुम्हें। वो तो मैं अभी बता ही दिया हूं, लगातार अगर दो अंक की संख्या है लगातार, सॉरी तीन अंक की है, दो बार रिपीट है ना, ये तो हो चुका है ना।
वो सात ग्यारह तेरह के लिए था, इसमें एक सौ एक हर जगह काम नहीं करता है। देख लो इसमें कर रहा है कि नहीं कर रहा है, इसको हटा देता हूं यहां से भी। चलो, तीन अंक की संख्या अगर लगातार दो बार रिपीट है, कोई भी संख्या ले लो, तो वो सात ग्यारह तेरह से डिवाइड होती है। अभी जैसा कि पहले बता चुका हूं, है ना। कोई भी तीन अंक की संख्या ले लो, मान लो मैंने ले लिया चार तीन दो, फिर इसको दो बार रिपीट कर दिया, ये देखो दो बार हो गई। अभी जो पूरी पूरी संख्या बन रही है ये सात तेरह और ग्यारह से डिवाइड है। बात समझ में आ रही सबको? मस्त है एकदम। पढ़ाई पे ध्यान दो भैया, onlinestudy, onlinestudy, ठीक है। चले आगे, आज पढ़ेंगे यूनिट डिजिट। थोड़ा शॉर्टकट में मैं समरी वाइज पढ़ा रहा हूं, जिससे कि अगर पेपर जल्दी भी हो जाए तो आप अच्छे खासे रैंक में आ सकें, समझ रहे हो, अच्छा नंबर पा सकें। विभाज्यता नियम खत्म हो गया, आप पढ़ेंगे यूनिट डिजिट, इकाई अंक। एक पूरा टॉपिक कंप्लीट होगा, इसकी एक क्लास अभी और भी होगी। बहुत आसान होता है। जैसे अगर मैं आपसे बोलूं कि इसमें इकाई अंक क्या है तो आप बता लोगे? बताओ कमेंट में। बहुत अच्छा, नाम के चक्कर में नहीं पढ़ना चाहिए, ओनली पढ़ाई पे ध्यान दो। इसमें इकाई अंक क्या है भैया? तो दो है ना, ठीक है। कितना है? दो। बहुत अच्छा। लास्ट वाला अंक क्या है? यही है इकाई अंक। जैसे यहाँ देखो लिखा है सभी लोग, जो लास्ट में होता है उसको बोलते हैं इकाई, इंग्लिश में वंस बोलते हैं। पीछे फिर दूसरे नंबर वाले गिनती को दहाई बोलते हैं, इंग्लिश में टेंस बोलते हैं। उसके आगे वाली गिनती को सैकड़ा, इंग्लिश में हंड्रेड बोलते हैं। हमें इकाई अंक पढ़ना है, इसलिए इसके आगे मैंने नहीं लिखा है। अगर गुणा करें तो इसका गुणा करने के बाद जो आएगा वो इकाई अंक होगा। लेकिन हम इतनी मेहनत क्यों करें, इतनी जहमत क्यों करें, क्या फायदा है? जैसे देखो, जैसे मान लो पंद्रह का गुणा पैंतालीस में करें और कहें इकाई अंक क्या होगा, तो इसका दो तरीका है। दोनों तरीका देखो। आपको कंपटीशन की परीक्षा में सिर्फ आंसर से मतलब है, कॉन्सेप्ट से मतलब नहीं होता है। पहला तरीका यह है कि आप पूरा गुणा करो, पंद्रह पचे पचहत्तर का पाँच, हाँ फिर सात, पंद्रह चौका साठ, सात सड़सठ।
इसका इकाई अंक पांच है, है ना, मिल गया। ये पहला तरीका है, बिल्कुल बेसिक वाला जो बच्चे करते हैं, ये आपका तरीका है। लास्ट लास्ट का अंक लो और गुणा करो। पांच का पांच में गुणा हुआ पच्चीस आया, पच्चीस का इकाई अंक पांच है, यही उत्तर है। बोलो कौन सा सही था, ए या बी? कोई डाउट ना किसी को? सुहानी सिंह समझ में आ रहा है? सूर्या समझ में आ रहा है? कोमल ब्लॉक कर देंगे, जान लो, काहे लिए तुम्हें पता है। चलो अगला जितेंद्र आ रहा है, सबको आ रहा है भैया, मस्त। सत्येंद्र बहुत अच्छा, चलो आओ बढ़िया मस्त। तो ये क्या था, ये आपका ट्रिक वाला तरीका था। आपको सिर्फ लास्ट लास्ट डिजिट को पकड़ना है बस, पूरा गुणा नहीं करना, उतना बड़ा गुणा करने कोई फायदा नहीं है, ठीक है। केवल चीजें समझो बस। जैसे और देखो, अगर मैं कहूं कि इनका इकाई अंक क्या होगा तो बताओ क्या होगा, कितना देर लगेगा? कहोगे इतना बड़ा गुणा करना पड़ेगा। नहीं करना उतना बड़ा गुणा, लास्ट लास्ट का अंक पकड़ो बस, इनका गुणा करो बस, दो पंचे दस, अठे अस्सी, इकाई अंक क्या आएगा? जीरो, काम खत्म। इनका पूरा का भी गुणा कर लोगे तब वही आएगा, करके देखो एक बार, इकाई अंक क्या आएगा? जीरो। इनको मैं कैलकुलेटर से गुणा करके आपको दिखा देता हूं, बत्तीस पैंतालीस तीन सौ अट्ठावन, पाँच सौ पंद्रह पाँच सौ बीस आएगा। अब बताओ इतना बड़ा उत्तर लाने के लिए हम काहे ओझाई करेंगे? लास्ट में इकाई अंक जीरो आएगा, मिल गया ट्रिक से, उसमें भी जीरो ही आया। कोई डाउट ना किसी को? नहीं? जितेंद्र बाबू तुम्हें भी वहीं जाना है जहां सुहानी गई है, बताओ जाना है तो। गए वैसे तुम भी गए, चलो तो सभी समझ गए। आओ तो इसका इकाई अंक के लिए लास्ट लास्ट के अंक को पकड़ोगे, गुणा करोगे सात का एक में तो आंसर आएगा सात, बस काम खत्म।
इसका तुम समझ ही गए, कोई दिक्कत नहीं। बताइए सेकंड नंबर में तिरालीस बत्तीस का गुणा कर रहे हैं, इकाई अंक क्या होगा? बहुत आसान है। लास्ट लास्ट का वन वन डिजिट पकड़ो, जैसे इसमें का दो ले लिया, इसमें का तीन, तो दो तिहाई छः, इकाई अंक क्या होगा? छः। इसमें कोई सही नहीं है, नॉन ऑफ this. इसमें इकाई अंक बताओ भैया। चलो तीन नंबर में बताओ, जिनको लगता है कि दो है ना वो कमेंट में लिखें तीन सी, जिनको लगता है इसका उत्तर एक है वो लिखें तीन डी। वेरी गुड, बहुत अच्छा। लास्ट लास्ट का अंक पकड़ोगे मेरे भाई मेरे बाबू। देखो इसमें का पांच, इसमें का आठ, इसमें का एक, तो आठ पांच तेरह और तेरह में एक जोड़ दो चौदह, चौदह का लास्ट डिजिट क्या है? चार है, इसका आंसर फोर आएगा। इसमें कौनो ऑप्शन सही नहीं है, तो इसमें एक सही मान लो, चलो ये था, इसका आंसर क्या आएगा? फोर। फोर नंबर सवाल में बताओ, आ रहा समझ में आकाश? कोई डाउट ना किसी को? चलो गुड। इसमें इकाई अंक क्या होगा भैया? देखो बहुत आसान है बाबू, बहुत आसान है। ये आपको पता है दो और तीन तरीका नौ, नौ धन सात यही रहेगा ना, तो दो गुणे नौ सात सोलह, बत्तीस आएगा। बत्तीस का इकाई अंक क्या है? दो है। तो you can say A number option correct. A number means four A, comment कर सकते हो आप। नेक्स्ट क्वेश्चन आपकी तरफ, बताओ ए में क्या होगा? कितना आसान है ना, इसमें से एक आध जरूर आएगा। अभी आगे थोड़ा बड़ा भी चलेगा, बट अभी स्टार्टिंग है तो थोड़ा सा सिस्टम से पढ़ना है। इंग्लिश में यूनिट डिजिट बोलते हैं, यूनिट डिजिट, ठीक है मिस्टर। इकाई अंक को बाबू क्या बोलते हैं? यूनिट डिजिट बोलते हैं। अब इसमें आप तुम्हें और का अंग्रेजी बताऊं, बस हो गया काम खत्म। लास्ट डिजिट पकड़ो भाई, आठ है इसमें तीन है, गुड़ा का चिन्ह है तो गुड़ा लगा दिया। इसमें का लास्ट लास्ट पकड़ो, बीच में प्लस है तो प्लस वन प्लस दो, आठ त्रिक चौबीस। देखो इसका चौबीस का लास्ट डिजिट चार है और इसका एक है, इसका एक है, दो, सात आएगा टोटल, चार एक पाँच दो सात।
कितना आसान ना? रुकना। चलें। चलो ठीक है, गुड। अगले वाले में बताओ मुझे। सिक्स वाले में, सिक्स वाले में क्या होगा? प्रियंका सिंह, बहुत अच्छा। अमन केसरवानी, वेरी गुड। इसमें भी लास्ट लास्ट का अंक पकड़ो भैया बाबू, अंतिम डिजिट पकड़ो सबके। तो सेवन प्लस वन फिर प्लस है थ्री इंटू फाइव, तो कर लो तीन पचे पंद्रह, तो ये हो जाएगा सात धन एक धन पंद्रह का पांच लोगे लास्ट का बस, तो सात एक आठ पाँच तेरह, तेरह का तीन, यूनिट डिजिट क्या आएगा तीन, कितना आया थ्री ना? समझ में आ रहा कि नहीं बताओ? आ रहा है ना? मैंने क्या किया देखो, सबका लास्ट लास्ट अंक लिया, सात, फिर बीच में प्लस था तो प्लस, इसका वन, बाद में प्लस था तो प्लस, इसका लास्ट डिजिट तीन, गुणा का चिन्ह था तो गुणा लगा के फिर इसका पाँच, इनका दोनों पहले गुणा किया, बोर्ड मास नियम में जानते हो पहले गुणा होता है, तो तीन पचे पंद्रह, और पंद्रह का लास्ट अंक फिर लिया पाँच, ओनली लास्ट अंक, जोड़ लिया तेरह हो गया, तेरह का तीन। ये दस बजे वाली क्लास का टाइम मैं बदलूंगा अब, क्योंकि दस बजे बचवा सो जाते हैं सब। चलो इसमें बताओ क्या होगा, बताओ। जो बच्चे PVR study app में जीत बैच ज्वाइन किए हैं उनसे एक निवेदन है कि नोट्स जरूर बनाएं बाबू, जितना पढ़ाया जाए, खाली हाथ ना पढ़ें, नोट्स जरूर बनाओ जिससे आपको कुछ मिले। चलो आओ आगे बढ़ें। चलो दो नौ आठ इंटू एक सौ पैंतीस इंटू चार सौ बत्तीस में यूनिट डिजिट। बहुत आसान है, एक मिनट भी नहीं लगेगा। इसका आठ ले लो, इसका पाँच, इसका दो, आठ पंचे चालीस, समझाने में थोड़ा टाइम लग जाता है। अस्सी का लास्ट डिजिट जीरो है तो आंसर हो गया जीरो। क्या है जीरो? इसमें बताओ, इसमें थोड़ा अलग है, बताओ ऑप्शन है, जल्दी बताओ। चलो वेरी गुड अंजलि गुप्ता, ठीक है, अनिकेत सिंह, ऋषि, लगभग सही बता रहे हैं सब बच्चे, आसान है, इजी है। ओनली लास्ट डिजिट पकड़ोगे सबके, बस, बाकी गुणा हमें थोड़ा करना है, हमसे क्या मतलब है। आम के आम गुठलियों के दाम, सब तीने तीन तो है यार। सत्ताईस आएगा, सत्ताईस का लास्ट डिजिट क्या होगा, सात आंसर है। इसमें कोई ऑप्शन सही नहीं है, ऐसे ऑप्शन नहीं रहेगा एग्जाम में आपके, एक फिर ऐसे रहेगा नन ऑफ दीज, तो ये सही हो जाएगा। अगला बताओ, इकाई अंक है ना आसान, मैं बताऊं जल्दी से फट से कितना आएगा पता है तुम्हें? नौ आठ सत्रह, सात आएगा, सात आएगा। कैसे पता चला मुझे? ओनली लास्ट डिजिट पकड़ लो भैया, लास्ट डिजिट पकड़ लो बाबू, नौ आठ सत्रह। एक बड़ी पॉइंट वाली बात आ रही है, अब जब माइनस में आ जाए तब कैसे होगा? किसी भी संख्या का अंतिम अंक कभी माइनस नहीं हो सकता है, तुम्हें पता है ना, उसमें एक जुगाड़ लगाते हैं, बताऊंगा, देखो देखो समझो, कभी भी माइनस नहीं हो सकता, वो कैसे समझना है यहाँ पे। आ, पहली बात तो इसके पीछे चलो, दस और ग्यारह नंबर कहाँ गया पेज, इधर भी जुड़ता है क्या पेज? ऐसा तो हो नहीं सकता है। देखो जैसे अगर इसमें कहा जाए अगर इसमें इकाई अंक बोलें तो क्या होगा? लास्ट लास्ट के अंक को घटाओगे, क्या आएगा उत्तर? छः। आंसर क्या आएगा? छः। घटाने वाले में भी ऐसे होता है, ठीक है। आंसर क्या आएगा समझ गए? इसमें क्या आएगा इकाई अंक? दो आएगा। क्या आएगा आंसर? दो आएगा इकाई अंक। बट आगे मुसीबत ये जब माइनस में आ जाता है, जैसे इसका इकाई अंक चार है, इसका क्या है? पांच है। तो भैया साहब अगर चार से पांच घटाओ ना बाबू तो माइनस एक आएगा। किसी भी संख्या का इकाई अंक कभी भी माइनस में नहीं आता है, है ना, कभी भी माइनस में नहीं आता है। कभी भी अगर माइनस में आता है इकाई अंक ना, उस संख्या को चुप्पे से दस में से घटा लेना बस, या ये कहो कि इसमें दस जोड़ देना, दोनों बात वही है, बस आंसर आ जाएगा। अगर इकाई अंक कहीं निगेटिव मिलता है तो उसमें दस जोड़ देना या दस उसमें से घटा लेना, बात एक ही हुई। जैसे मैंने इसको दस में से घटाया, अगर मैं इसमें दस जोड़ देता तब भी वही आता, कोई फर्क नहीं पड़ता। किसी को कोई डाउट ना? देखो वही विस्तार से यहां लिखा गया कहानी जो मैंने आपको बताया माइनस वाला। क्वेश्चन आठ एक बार देख लेता हूं, उसके बाद एक लोग को ब्लॉक करना है। क्या गलत है बताओ? अच्छा एक मिनट, सॉरी, इसका लास्ट अंक लेना था, हाँ ये सॉरी सॉरी, सभी का लास्ट अंक लेना बाबू, इसमें ये कहाँ से इसमें घुस गया, ये वाला लास्ट अंक, सभी का लास्ट डिजिट लेना है, ओनली लास्ट डिजिट। बहुत अच्छा आपने ध्यान दिया, वेरी गुड। तो तीन चार तीन, बीच में एक चार है।
है ना? मैं बार बार बोल रहा हूँ, देखो कहीं अगर मैंने बाई मिस्टेक कुछ चेंज कर दिया थोड़ा बहुत तो आप उसे ध्यान रखें, मुझे सूचित करें। वैसे तो मैं करता नहीं हूँ, लेकिन कहीं अगर छोटी सी मिस्टेक हो जाए, मैं बार बार चिल्ला रहा हूँ कि कहीं भी मल्टीपल है या जोड़ घटाना गुणा भाग कुछ भी है, सभी संख्या का लास्ट अंक लेना है। इसमें मैंने तीन पे लगा दिया था, पता नहीं कैसे, लास्ट अंक तो चार है ना, तो ये आपको याद रहना चाहिए। तो तीन चौक बारह, छत्तीस आएगा, छत्तीस का छः, ऑप्शन नंबर ये फिर ए वाला सही था। ओके चलो ग्यारह नंबर बताओ, ग्यारह नंबर बताओ। प्रियंका राजपूत, बहुत अच्छा। आर्यन बाबू, अच्छा तो मैं समझ गया, तुमको मैं यहाँ से हटा रहा हूँ। कोई किसी का नाम लेके कमेंट करता है ना तो मैं उसको ना सुन देता हूँ तुरंत, फट से नीचे चला जाता है, ब्लॉक हो जाता है। चलो इसका आंसर कितना आएगा? सभी का लास्ट लास्ट अंक लोगे दो गुणे सात माइनस नौ, तो दो सात चौदह माइनस नौ, इनका लास्ट अंक ले लो, इनका लास्ट अंक ले लो भाई साहब, तो चार माइनस नौ कितना आएगा? माइनस पाँच। माइनस में कभी आंसर नहीं आता है, दस में से घटा दो पाँच आएगा प्लस में, तो क्या आएगा इसका आंसर? फाइव। इकाई अंक पढ़ रहे थे जिसको इंग्लिश में बोलते हैं यूनिट डिजिट। यूनिट डिजिट में क्या पढ़ेंगे भैया आज? यूनिट डिजिट, अगर घात वाली संख्याओं का यूनिट डिजिट निकालना है तो उनके लिए हम कुछ स्पेशली ट्रिक लाए हैं जिनका यूज करके आप सेकंडों में निकाल सकते हो। पहला देखो, पहला ट्रिक क्या कह रहा है, देखो सभी ध्यान से। कह रहा किसी संख्या की इकाई अंक अगर जीरो एक पाँच छः है तब संख्या की, लेकिन शून्य को छोड़कर, मतलब घात जो है क्या कह रहा है, किसी संख्या की इकाई अंक अगर जीरो एक पाँच छः है तब संख्या की शून्य को छोड़कर कुछ भी घात हो। मतलब कहने का ये कोई भी संख्या लिखी जिसका लास्ट का अंक अगर जीरो एक पाँच छः में से कुछ भी है, ठीक है, तब उस संख्या की कोई भी घात लगी हो लेकिन जीरो ना हो। जैसे फॉर एग्जांपल ऐसे देखो, इसकी घात जीरो ना हो, ठीक है, क्योंकि किसी भी संख्या की जीरो घात का मान एक हो जाता है, ठीक है, तो उसका मतलब यहाँ नहीं बात कर रहा हूं, ये जीरो ना हो बस। इसकी घात जैसे देखो लास्ट में पांच है, इसकी घात उनतीस है, दो सौ इक्यासी इसकी घात है, कुछ भी घात हो इसकी, लेकिन लास्ट का अंक देखो इसमें पांच है, इसमें पांच है, मतलब इसी में से है ना, मतलब इसमें से ही कोई एक होना चाहिए चारों में से। उसकी घात फिर कुछ भी हो, दो सौ इक्यासी हो, उनतीस हो, बत्तीस हो, कुछ भी हो, लेकिन जीरो ना हो। ऐसी दशा में उसका जो इकाई अंक है क्रमशः जीरो एक पाँच छः ही होंगे। देखो मोटा मोटा बिना घुमाए कहूँ तो कोई भी संख्या उसका कोई भी घात ऊपर लगी हो, अगर इकाई अंक इनमें से है तो उस पूरी संख्या का इकाई अंक भी वही संख्या होगी, ठीक है। जैसे 325 का घात उनतीस है तब भी इसका इकाई अंक पाँच ही होगा, क्लियर। और इसका घात दो सौ इक्यासी है तब भी इसका इकाई अंक पाँच ही होगा, क्लियर। कोई डाउट ना? चलो इसमें बताओ पहला में फिर लगे हाथ लपेट के बताओ भाई। चलो चलो 350 इसकी घात अड़तीस, कह रहा है इसका जो इकाई अंक है वो क्या होगा, इकाई अंक बताओ, जल्दी करो। वेरी गुड, बढ़िया, कोई डाउट ना किसी को? चल भैया बहुत अच्छा, अभी जैसे बताया अगर लास्ट उसका अंक जो है इनमें से है जीरो एक पाँच छः में से, तो उसकी घात कुछ भी हो उससे कोई मतलब नहीं, उसका इकाई अंक वही संख्या होगी जो उसकी संख्या थी लास्ट में। जैसे अगर ये 350 में दोबारा लिखूं, इसकी घात अगर मैं 1001 लगा दूं, 101, तब भी इस संख्या का जो मान आएगा उसका इकाई अंक जीरो ही आएगा, ठीक है। इसमें इकाई अंक क्या होगा जल्दी बताओ। चलो भाई बहुत अच्छा, सोहन ठीक है, वेरी गुड। हाँ कमेंट सबके आ रहे हैं, बस थोड़ा सा इंतजार।
क्या बात है यार, चल रहा है क्या? मनी बहुत अच्छा, पिंकी राठौर, सूर्या, अंजनी, ठीक है। इसमें इकाई अंक क्या होगा? वही जो तुम्हें दिख रहा है क्या? इसका लास्ट का डिजिट छः है तो घात कुछ भी हो इसका इकाई अंक वही होगा जो लास्ट का डिजिट होता है। चलो तीसरे में बताओ, तीसरे नंबर में बताओ। देखो इतनी बड़ी गिनती है, इसका लास्ट का अंक पांच है, इकाई अंक क्या होगा? जीरो होगा, पांच होगा, तीन होगा, अनंत होगा, पता ही नहीं। सोहन सिंह बहुत अच्छा, सूर्या वेरी गुड बच्चा। मैंने बताया अभी ट्रिक पे ही वही लगेगा। लास्ट का अंक जीरो एक पाँच छः में से अगर कुछ भी है, ऐसी कंडीशन में दी गई संख्या की घात कुछ भी हो मैटर नहीं करती, उसका आंसर सदैव वही होगा जो उसका लास्ट का अंक होगा, तो पाँच होगा। चलो इसमें क्या है, लास्ट का अंक एक है, इसकी घात कुछ भी है उससे नहीं मतलब, तो बी वाला होगा। उम्मीद है कि आप ये ट्रिक समझ गए। ये ट्रिक था, ये रूल था, यहाँ पे देख लो। किसी भी संख्या का अगर इकाई अंक जीरो एक पाँच छः है तब संख्या की कोई भी घात हो लेकिन शून्य ना हो, ऐसी कंडीशन में अगर होता है तो उसकी इकाई अंक सदैव जीरो एक पाँच छः ही होता है। क्रमशः लिखा है, क्रमशः का मतलब अगर संख्या का इकाई अंक जीरो होगा, मतलब पूरी संख्या का, तो फाइनल इकाई अंक भी जीरो होगा। दूसरा एक और नया तरीका, एक नया सवाल, यदि किसी संख्या की यूनिट डिजिट चार हो, इकाई अंक क्या हो, फोर हो, और घात विषम संख्या हो, तो उसका इकाई अंक चार ही होगा। समझा ना? यदि किसी संख्या की यूनिट डिजिट जो है फोर है, मतलब बड़ी सी संख्या दी है, उसका इकाई अंक चार है, और घात विषम संख्या है, तो उसका इकाई अंक क्या होगा, चार ही होगा। जैसे फॉर एग्जाम्पल देख भैया, कोई डाउट है तो बताना मुझे। जैसे मान लो कह रहा है कि यूनिट डिजिट चार हो, घात कह रहा विषम संख्या हो, कुछ भी हो, तो इसका इकाई अंक क्या होगा, चार होगा। कोई डाउट ना? क्यों? कह रहा किसी संख्या की यूनिट डिजिट फोर हो, यानी इसका यूनिट डिजिट क्या है, फोर है, और घात विषम संख्या हो, तो इसका इकाई अंक चार ही होगा।
और यदि घात सम संख्या हो तब इकाई अंक छह हो जाएगा। ठीक है, समझ रहे हो? यही संख्या, सेम संख्या ले लो, तीन नौ सात चार, इसकी घात अगर एक सम संख्या हो गई तब तब इकाई अंक बदल जाएगा, हमेशा छह हो जाएगा। क्या हो जाएगा? छह। चलो अगला सवाल बताओ, पाँच नंबर में बताओ। ए नंबर पाँच, बी नंबर चार, C number zero, D number not none of these. बताओ जल्दी करो फास्ट। देखो आओ आगे, कह रहा इसका इकाई अंक। ट्रिक बताया कि अगर दी गई संख्या का लास्ट का डिजिट क्या है, फोर है, और उसकी घात विषम संख्या है, अगर विषम संख्या है तो ऐसी स्थिति में उसका इकाई अंक हमेशा क्या होगा, फोर ही होगा। बताया था, इसका आंसर फोर आएगा। देखो इसमें भी लास्ट अंक फोर है और इसका घात भी विषम संख्या है, सो इसका आंसर क्या आएगा, फोर। चलो घात सम संख्या वाले में आ जाओ। वेरी गुड। अगर घात सम है, लास्ट का अंक फोर है, तो उसका इकाई अंक हमेशा छह होता है, जान गए हो। इसमें भी क्या है, लास्ट का फोर है और घात क्या है, सम संख्या है, तो इसका आंसर क्या आएगा, सिक्स। अंजू वर्मा DELED चलेगा, इंतजार करिए, अगले कुछ दिनों में चलेगा, अभी डिस्टर्ब है, टाइम बिजी है, अभी सिर्फ एप्लीकेशन में चल रहा है DELED का। इसमें इकाई अंक बताओ, पहला ऑप्शन चार, दूसरा छः, तीसरा ऑप्शन पाँच, चौथा ऑप्शन जीरो। बताओ।
ट्रिक में क्या बताया कि लास्ट का अंक अगर पूरी संख्या का फोर है और उसकी घात विषम संख्या है तो ऐसी स्थिति में उसका इकाई अंक फोर होगा। क्यों भाई? यही तो। अगर सम है तो छः होगा। इसमें घात देखो सम है, लास्ट में फोर है, सो इसका आंसर क्या होगा? छः। मनी, बहुत अच्छा। मनी जी, आपका कोई और भी नाम है, पूरा नाम? राजा राम जी, आपका भी पूरा नाम है कुछ? कुछ ऐसे बच्चे हैं जो मुझे लगता है एप्लीकेशन में भी ज्वाइन है और फीडबैक भी दिए हैं, है ना? उनके बारे में जानना ज़रूरी है क्योंकि वो एक्टिव रहते हैं। अगला नया टाइप का, यदि दी गई संख्या की इकाई अंक नौ हो, दी गई जो संख्या उसका इकाई अंक क्या हो, नौ हो, और उसकी घात विषम संख्या हो, तो फाइनल जो इकाई अंक आएगा उत्तर वो नौ ही आएगा। किस पे? घात विषम पे, ठीक है। और अगर घात सम है तो इकाई अंक एक होगा। क्या सीखा आपने? बिल्कुल चार वाला जैसे था वैसे ही रूल है। चार वाले में क्या था? दी गई संख्या का इकाई अंक चार है और उसकी घात अगर विषम है तो इकाई अंक चार आता था। अगर सम होती थी तो छह आता था। इसमें सम होने पे एक आएगा बस। ये ट्रिक है, याद रखना। बताओ ग्यारह नंबर बताओ। ये आसान होती है, ट्रिक वाली मैथ आसान होती है, बेसिक में बड़ा मेहनत लगती है। ये आसान है, इसमें ज़्यादा कुछ करना ही नहीं है, बस ऐसे बकर बकर कर देना है, पढ़ाना थोड़ी रहता है। चलो बहुत अच्छा। दी गई संख्या का लास्ट अंक फोर है, सॉरी नाइन है, और संख्या सम है। अगर संख्या सम होती है तो ट्रिक में क्या बताया, इकाई अंक एक होगा। इसमें देखो लास्ट का अंक नौ है और घात सम है, और घात सम होने पे मैंने अभी बताया कि एक होगा। और वैसे भी तुम इसको प्रैक्टिकली देख लो, मैंने इसलिए लिखा था उन्नीस का स्क्वायर तीन सौ इकसठ होता है, तीन सौ इकसठ में इकाई अंक एक है ना, ये प्रैक्टिकल के लिए लिखा था, छोटी गिनती, नो डाउट। थर्टीन नंबर बताओ। प्लेयर बॉय, समझ में आ रहा भैया? हम्म, बढ़िया है सब, गुड लक। चल भैया, दी गई संख्या का लास्ट अंक नौ है, संख्या क्या है? विषम है। संख्या विषम होती है तो उसका आंसर क्या आएगा? नौ आएगा। इसमें भी संख्या विषम है, क्या आएगा? फोर्टी नंबर नौ आएगा। हम्म, अगर घात विषम संख्या होती है तो आंसर वही संख्या आती है लास्ट वाली नौ। ये होमवर्क है, लेकिन अभी क्लास खत्म नहीं हुई, अभी क्लास और आगे होगी। इसको स्क्रीनशॉट ले लो, नहीं तो मैं अभी आपको क्यूआर कोड दिखा दूंगा, आप उसे स्कैन कर लेना। ठीक है, क्यूआर कोड जो स्क्रीन पे दिखेगा अभी इसको स्कैन कर लेना, जिससे आप इसका पीडीएफ भी पा जाओ, डाउनलोड कर लो। तो बहुत टाइम लगा रहा, फालतू टच कर दिया, क्यूआर कोड वाला लास्ट में करना चाहिए। कोई बात नहीं, अभी हट जाएगा तो आगे बढ़ेंगे, तब तक ले लो भैया। आज मैंने पहली बार क्यूआर कोड दिया क्लास में, नहीं तो मैं देता नहीं था इसलिए। स्मार्ट बाबू पढ़ाई ध्यान दो, पढ़ाई ध्यान दो। ये है क्यूआर कोड आ गया ना, इसको स्कैन कर लो फट से, दिख रहा है, इसको स्कैन करो। इन लार्ग, ये इन लार्ग भी होता है गुरु। फट से स्क्रीनशॉट ले लो झट से। चलो ये पीडीएफ मिल जाएगा, इसको स्कैन कर लोगे। चलो डन, आगे बढ़े नेक्स्ट। तो ये होमवर्क कर लेना। अब ये रामबाण ट्रिक है, और ये रामबाण ट्रिक भी देख लो, ये सबके लिए है। रामबाण ट्रिक क्या कहती है भैया? ये कह रही है कि यदि कोई भी संख्या ऐसी है उसकी घात कैसी भी है, तो सबसे पहले दी गई संख्या के इकाई अंक और उसकी घात को पकड़ते हैं, जकड़ते हैं, फिर संख्या की घात को चार से भाग करते हैं, जो शेषफल आता है पुनः उसी संख्या पर लगा देते हैं। बस यही उत्तर होता है। कंटेंट बड़ा कम था यार, मुझे लगता है तो था बहुत सारा था। हम्म, क्लास बहुत छोटी हो रही ना, ज़्यादा मेहनत वाला तो था नहीं, फटाफट लपट लपट के आप लोग कर रहे ना, कोई बात नहीं। आ, इस तरीके का क्वेश्चन भी करा दूं क्या?
जैसे देखो फॉर एग्जांपल एक देखो बैठता है कि नहीं इस पे, देखो। जैसे मान लीजिए कोई भी संख्या उसकी घात कुछ भी लगी है, मान लो मैं बहुत ही छोटी सी संख्या ले लेता हूँ दो, इसकी घात अगर मैं लगा दूं पाँच, पाँच मैंने लगा दिया, ठीक है। ट्रिक समझना, ट्रिक कहती है कि दी गई संख्या की घात को हम भाग करेंगे किससे, दी गई संख्या की घात को हमेशा चार से भाग करेंगे, तो चार एक कम चार। और फिर कह रहा था जो शेषफल आएगा घटाने पर वही उस संख्या की घात लगा देंगे, और यही टोटल संख्या का इकाई अंक होगा जो मान आएगा। सही बैठा है इसका मतलब। सही क्यों बैठा है? क्योंकि दो का घात पांच का मान बत्तीस होता है और बत्तीस में इकाई अंक दो ही तो है। समझा कि नहीं? यही क्या है, यही ट्रिक का चेकअप था कि ट्रिक सही है। और दूसरे देखो, दूसरा देखो, एक दूसरा छोटा देखो, जैसे मान लीजिए मैंने लिखा तीन, तीन की घात मैंने लिख दिया सात। अब इसका इकाई अंक के लिए रूल ये है कि दी गई संख्या की घात को चार से भाग करते हैं। चार से भाग करने के बाद दी गई संख्या में जो शेषफल आता है वही घात लगा देते हैं, फाइनल में नौ आएगा। इसका मतलब इसका इकाई अंक नौ आएगा। इसका हल करो, इकाई अंक नौ आएगा। देखो, देख भैया आता है क्या, देखो नौ आता है क्या, तीन सात हो गया, देखो तीन चार सात, ठीक है। देखो तीन त्रिका नौ त्रिक सत्ताईस, तीन हो गया, तीन त्रिका नौ त्रिक सत्ताईस और गुणे तीन। इकाई अंक निकालने के लिए तुम्हें पता है क्या, अब वो वाला ट्रिक लगा दो जो पहले लगाए थे गुणा करने में, हमें सबका गुणा नहीं करना, लास्ट लास्ट अंक का करना है। तो सात सात तीन का गुणा कर लो, तो भैया सात सता उनचास, सात सता उनचास, उनचास का फिर लास्ट अंक ले लोगे नौ, नौ का तीन में गुणा करोगे आएगा सत्ताईस, सत्ताईस का लास्ट अंक सात ही तो है। गड़बड़ा गया क्या यार ये फिर, रुको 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 रुको, चार एक कम चार तीन, तीन एक मिनट भाई, सॉरी सॉरी सॉरी, ये यहाँ गड़बड़ा रहा है ना। तीन घात का मान तो सत्ताईस आएगा ना यार, तो इकाई अंक सात होगा, सॉरी ये गलत था, सात आएगा, वहां भी सात आ रहा है, बस खत्म, समझ गए ना। तो मतलब ट्रिक काम कर रही, कोई डाउट ना किसी को। थोड़ा सा रुकना, मैं एक बैटरी चेंज करूंगा कैमरे का, आधा मिनट रुकना, जाना नहीं कहीं।
तो आ गए आप, यस, बढ़िया, मस्त है ना सब? चलें, चलो, तो ये चीज़ क्लियर हो गई। चल भैया ठीक है। अब देखिए बेसिक मुझे लगता है ना मोटा मोटा लगभग मतलब इकाई अंक का खत्म ही हो गया। वैसे ये बेसिक नहीं था, ये परीक्षा लेवल का था, इसमें ट्रिकी सवाल थे। एक बार फिर से देख लो एक नज़र सरसरी निगाह से। सबसे पहले मैंने बताया कि इकाई अंक कैसे निकालते हैं, है ना। ये तो आपने देख ही लिया, ये रूल था ट्रिक वाला कि किसी भी संख्या की इकाई घात अगर जीरो, इकाई अंक अगर जीरो एक पाँच छः कोई है और उसकी घात कुछ भी लगी है, जीरो नहीं है, तो उसका इकाई अंक वही होता है जो उसकी लास्ट अंक होती है। जैसे इसमें देखो लास्ट अंक जीरो है, इकाई अंक जीरो, लास्ट अंक छः है, इकाई अंक छः, लास्ट अंक वन रहेगा, इकाई अंक वन, पाँच रहेगा तो पाँच। कुछ कहना है तो बताओ। चलो ये सारी चीज़ें आप पढ़ चुके हैं, उसी में आगे पढ़ेंगे, ठीक है भैया। राहुल जी कमेंट आपका आ रहा है, ठीक है। लक्ष्मी यादव, सरवन, रिसु, गोदावरी, महबूबी बेगम, बढ़िया। तो ये चीज़ें आप पढ़ चुके हो, इसका आज यूज होगा फिर से, क्योंकि आगे कुछ क्वेश्चन करेंगे तो ये चीज़ें यहाँ पर कहीं ना कहीं यूज होंगी। पिछली क्लास में ये सब पढ़ चुके हैं, जो पीछे क्लास देखे हैं। आज चलते हैं कहाँ से पढ़ना है वो देखते हैं। यहाँ से पढ़ना है। ये रामबाण ट्रिक पिछली क्लास में क्लियर नहीं हुई थी, है ना। ये चीज़ तो आपने पढ़ लिया था। इसका इकाई अंक क्या होगा बताओ, इसका इकाई अंक क्या होगा बताओ, इसका क्या होगा? पिछली क्लास में सब बताया हूँ, है ना। अच्छा एक छोटा सवाल बता दो फिर लगे हाथ, पिछली क्लास की बात ही है तो इज्जत का मान है, सम्मान है। चलो बताओ क्या बोलते हैं।
इकाई अंक बताओ, जल्दी करो, इकाई अंक को बताओ, यूनिट डिजिट। जैसे मान लो मैंने इकाई अंक अगर इसमें पूछूं तो दो है, ठीक है। वैसे इनका गुणा करने के बाद जो आएगा वो इकाई अंक होगा। कहोगे अच्छा इतना बड़ा बड़ा गुणा करेंगे तभी तो बताएंगे, गुणा थोड़ा करना है, हा? हमें गुणा नहीं करना इसको। इकाई अंक के लिए हमें लास्ट लास्ट के अंक पकड़ना है। तो पाँच अठे चालीस, चालीस दूना अस्सी, इकाई अंक जीरो आएगा। क्या आएगा? जीरो, है ना? क्लियर है ना? बढ़िया है। कितना आएगा? सुनना आएगा ना? चलो आगे आज वाला पढ़ते हैं, छोड़ो जाने दो। ये रामबाण ट्रिक है, किसके लिए है? सभी तरह की संख्याओं पर लागू होगा, चाहे कोई प्रकार का क्वेश्चन हो। सबसे पहले दी गई संख्या के इकाई अंक और उसकी घात को पकड़ना है। कोई भी संख्या है उसका इकाई अंक और उसका घात लेना है बस, ठीक है। पावर संख्या की घात को चार से भाग करना है और शेष बचे शेषफल को पुनः उसी संख्या पर लगा देना है, यही उत्तर होगा। सिचुएशन के अकॉर्डिंग आगे बढ़ेगा, वही उत्तर नहीं होगा, बताता हूँ। चलो जैसे देखो फॉर एग्जाम्पल ये, इसमें इकाई अंक क्या होगा कैसे पता करेंगे? क्योंकि 248 को छप्पन बार गुणा करना मेरे बस का नहीं है, तुम चाहे कर लो। देखो एक मतलब समझो, जैसे दो का घात तीन है ना, इसमें अगर इकाई अंक कहें तो हम इसको ओपन करके नहीं लिख सकते हैं, क्योंकि दो घात तीन का मतलब यही होता है, बराबर आठ होता है, तुम सबको पता है, है ना। अगर तीन का घात हम तीन लिखें तो इसका मतलब होता है तीन गुणा तीन गुणा तीन, सत्ताईस होता है, क्योंकि ये आसान है, छोटा है, कर लेंगे। लेकिन अगर हम कहें भैया दो सौ अड़तालीस का गुणा करा तो सब वही और दो सौ छप्पन बार करो, तो दो सौ छप्पन बार में पूरा बोर्ड भर जाएगा, हम बुढ़ा जाएंगे और खत्म नहीं होगा, ठीक है। तो हम दो सौ छप्पन बार या छप्पन बार नहीं करेंगे, छप्पन बार भी बहुत है। तो कहेंगे फिर क्या करेंगे, इतना नौटंकी बता रहे हो, तो फिर वही ट्रिक लगाएंगे। दी गई जो संख्या है उसका लास्ट अंक पकड़ेंगे, लास्ट अंक क्या है, आठ है, और जो घात है उसको चार से भाग करेंगे। घात छप्पन थी, चार से भाग किया, शेषफल कितना आया भैया? शेषफल तो में जीरो आ रहा है गुरु, बट ये सवाल अभी बाद में बताना चाहिए, जीरो शेषफल वाला। जीरो शेषफल वाला एक थोड़ा सा अलग सिस्टम होता है। हम्म, पहले इसको देख लो, पहले इसको देख, करना इसमें भी वही है, जीरो शेषफल वाला थोड़ा सा अलग है बस, उसको बताऊंगा बाद में। देखो दी गई संख्या को क्या करना है, चार से भाग करना है। और दी गई संख्या कितना है, चौदह, चौदह को चार से भाग करो, चार तीन बारह, घटाने पर कितना आया दो।
मैंने क्या कहा था? दी गई संख्या के जो घात है उसको चार से डिवाइड करेंगे और जो रिमाइंडर आएगा दी गई संख्या के अंतिम अंक की घात लगा देंगे। तो दी गई संख्या का अंतिम अंक सात था, केवल अकेले था, तो सात का घात कितना, जितना शेषफल आया दो आया ना, दो आया शेषफल, तो यहाँ दो घात लगाओगे, यहाँ दो, तो आंसर कितना आएगा? उनचास। इसका मतलब इसका क्या आएगा इकाई अंक? इकाई अंक क्या आया? नौ आया ना, क्या है नौ? ये तो था ट्रिक वाला तरीका, और बेसिक तरीका लगा लो तुम तब का होगा। बेसिक में सात को चौदह बार गुणा करना है, कैसे? ऐसे ऐसे करना है, इसे चौदह बार करना है, चौदह बार। और जब इसको करेंगे तो इतना आएगा, इतना हम करके लिखे हैं चौदह बार। इसमें देखो लास्ट में नौ आ रहा है, इसमें भी नौ आ रहा है, मतलब हमारा तरीका सही था। ये शॉर्टकट वाला था, ये विस्तृत वाला था, एकदम लंबा वाला। समझ में आया? इसका मतलब ये ट्रिक हमारी सही है, मैंने इसको दिखा दिया ओपन करके छोटी संख्या पर। अब बड़ी संख्या पर लगाएंगे तो बिल्कुल शक ना करना, ठीक है। छोटी संख्या पर इसलिए दिखाया जिससे ये चीज हम कर सकें। सारी संख्या का हम ये नहीं निकाल सकते जो यहाँ लिखे हैं। अब जैसे इसका करना हुआ नहीं कर सकते हैं भाई, तेईस सौ पैंतालीस को हम चौदह सौ पचहत्तर बार गुणा नहीं कर सकते, बहुत बड़ा हो जाएगा, कैलकुलेटर में नहीं हम आएगा। तो वही ट्रिक लगाएंगे। चलो, दी गई संख्या का जो घात है उसको चार से डिवाइड करेंगे, तो चार तिया बारह, घटाएंगे दो आएगा, ऊपर सात उतार लिया, चार छंग चौबीस, घटाएंगे तीन आएगा, ऊपर से पाँच उतार लिया, चार अठे बत्तीस, घटाएंगे तीन आएगा, तो क्या आया? शेषफल तीन आया। क्या आया? शेषफल तीन। दी गई संख्या का अंतिम अंक पकड़ो, अंतिम अंक। एक चीज और ट्रिक है यार, पहले आंसर लिख लो, बताता हूं ट्रिक क्या है। पांच है ना, पांच की घात कितना आई? तीन। अब तुम्हें पता है कि पचम पच्चीस पंचे एक सौ पच्चीस होगा, ये आंसर आएगा क्या? पांच। अगर पांच है इकाई अंक दी गई संख्या का या जीरो है तो उसकी घात कुछ भी हो। एक चीज और, इतना ही नहीं, इतना नहीं, रुक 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 भैया, रुक जा रुक जा रुक जा, इसमें सब मिल गया मुझे, रुक जा रुक जा, भूल गया था मैं। देखो देखो देखो, अगर किसी संख्या का लास्ट अंक जीरो वन पाँच या छः।
इनमें से कोई भी है इकाई अंक, यानी यहाँ पे, तो उसकी घात कुछ भी हो, उसका इकाई अंक हमेशा वो संख्या खुद होती है। ठीक है, जैसे अगर इसमें लास्ट में पांच था, उसकी घात कितना बड़ी है, तो उसका इकाई अंक कितना आएगा, पांच। अगर यहां पर जीरो होता, शून्य, तो, तो घात कुछ भी होती, उसका मान क्या आता, जीरो। अरे देख लो एग्जाम्पल अपने सामने सबूत देखो, बताओ, चलो चलो ठीक है। आओ हम एक मिनट के लिए मानते हैं कि ये तरीका गलत है, हम नहीं मानेंगे, हम बेसिक तरीका लगाएंगे। चलो बेसिक लगा लो, दी गई संख्या के घात पावर को चार से डिवाइड करो, जो शेषफल आएगा उसको आधार पे घात लगा देना। ठीक है, चलो सब ट्राई कर लेते हैं। मान लो कि हमने पांच की जगह एक मान लिया होता अगर, तो शेषफल तभी तो तीन ही आता ना, तरीका वैसे करते तीन ही आता। एक का घात तीन लगाओ, एक आएगा। जीरो का घात तीन लगाओ, जीरो आएगा। छह का घात तीन लगाओ, तब वो लास्ट में क्या आएगा, छह छह छत्तीस, इक्कीस। बोलो आया कि नहीं? हम्म, आया ना। अगर हम इकाई अंक पांच की जगह पर छह रख देते, छह रख देते, घात वही रहती, तो क्या करते, घात को तो हम तीन भाग करते चार से, और जो शेषफल आता उसको क्या करते, छह पर घात लगा देते। आया ना? याद रखना बहुत मजेदार ट्रिक है। अगर किसी भी संख्या का इकाई अंक यानी यूनिट, यूनिट डिजिट जीरो, वन, पांच या छह, सॉरी पांच और छह दोनों, ठीक है, कुछ भी इनमें से है, तो उसकी घात कितना हो, हजार करोड़ लाख अरब खरब कुछ भी हो, उसका इकाई अंक हमेशा वो संख्या खुद आती है, किसी और को नहीं आने देती है। जैसे ये एग्जाम्पल, तो इसका आंसर पांच होगा। अगला बताओ, जल्दी बताओ कितना आएगा। बहुत अच्छा, वेरी गुड। चलो अभी तुमको बताते हैं क्या है, रुको बतला लो। चलो देखो इसमें क्या कह रहा है, इकाई अंक निकालिए। इतना प्रैक्टिस करवाते हैं भूलो ना जिंदगी में। दी गई संख्या का जो लास्ट का सॉरी घात है उसको चार से भाग करो, लेकिन हम पूरे चार को भाग काहे से करें, पूरे संख्या को काहे करें। चार के विभाज्यता नियम में लास्ट का दो अंक देखा जाता है ना, फोर का डिविजिबिलिटी रूल पढ़े हो, लास्ट की टू डिजिट फोर से डिवाइड होनी चाहिए, तो हम इसको पूरे को भाग नहीं करेंगे रे दादा, लास्ट के सिर्फ दो अंक को भाग करेंगे चार पे।
तो चार एक कम चार, खत्म, चार दूना आठ, खत्म, ज़ीरो। ये वही पॉइंट आ गया जो मैं पहला सवाल छोड़ दिया था। अब कहोगे अगर शेषफल ज़ीरो आ गया तब तो गजब आसान है। भैया सात है, सात की घात ज़ीरो का मान एक आ गया। नहीं, एक कैसे आ गया? क्योंकि किसी भी संख्या चर या वेरिएबल कांस्टेंट कांस्टेंट या वेरिएबल अगर उसकी पावर ज़ीरो है तो हमेशा उसका मान वन होता है, ठीक है? लेकिन ये यहाँ पे चीज़ें ऐसी नहीं होती हैं। अगर शेषफल ज़ीरो आया है तो इस ट्रिक के अकॉर्डिंग हमेशा इसकी घात आप ज़ीरो नहीं लगाओगे, बल्कि फोर लगाओगे, ठीक है? याद रखना, क्या लगाओगे? चार लगाओगे, कभी भी आप ज़ीरो नहीं लगाओगे, याद रखना। अगर शेषफल कुछ गिनती आई है, एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ नौ कुछ भी आया है, तब तो आप उसकी घात लगा दोगे, लेकिन अगर ज़ीरो आया तो ज़ीरो नहीं लगाओगे, याद रखना, लिख लो चाहे, उसकी जगह आप चार लगाओगे, ठीक है? तो चार का मतलब क्या हुआ भैया फिर? इनका सबका गुणा करना है, अब गुणा हमें आ नहीं रहा है, फोर्टी नाइन को फोर्टी नाइन से गुणा करना है। अब उनचास का पहाड़ा हमें आता नहीं, तुमको भी नहीं आता है, हम लोग वैसे हैं तो क्या दिक्कत है, सब बढ़िया है। हमें इकाई अंक निकालना है, हमें लास्ट लास्ट अंक से मतलब है, तो इकाई अंक वन आ गया बस, हमें सिर्फ अंतिम डिजिट से मतलब है, बाकी कुछ भी हो कोनो मतलब नहीं, ठीक है? जानते हो कि नहीं इसको? जैसे देखो, अगर हमें इकाई अंक निकालना होता तो क्या होता, क्या होता? हम इसका गुणा थोड़े करेंगे, हमसे कहा मतलब इसके गुणा उड़ा से। इकाई अंक के लिए हम लास्ट का दोनों का एक एक अंक पकड़ेंगे बस, सात सात का गुणा करो उनचास, इकाई अंक नौ आएगा बस। पूरा गुणा करने से हमसे कहा मतलब है? हा? अगर कहीं दूर का रिश्ता आया है, निमंत्रण मिला है, बारात गए हो, तुमको खाना खा के घर आने से मतलब है। अब दुल्हन करिया है, गोर है, तो उसे क्या मतलब है, तुमको क्या मिलेगा? समझ रहे हो ना? बिल्कुल वही से ही है। अब इतना अच्छा एग्जाम्पल से भी ना समझो तुम तो हाथ है फिर। चलो ये समझ में आ गया ना सभी को? आ गया समझ में? ये जीरो घात वाला था, ठीक है? ये क्या था? जीरो घात वाला था। आगे बढ़े, चलो बढ़िया। PVR study एप्लीकेशन की ये जीत बैच आप देख रहे हो। जो बच्चे ऐप में ज्वाइन है, अगर उन्हें यूट्यूब या ऐप कहीं भी मिल रहा है पढ़ने को, वो सिर्फ पढ़ाई पे ध्यान दें, ओनली पढ़ाई। आइए जीरो घात वाला इस पे देख लेते हैं।
चलो भाई, इनको जो बातचीत वाले हैं उनको यूट्यूब पे ब्लॉक करते जाओ बाबू फटाफट। जो बच्चे यूट्यूब पे हैं उनको ब्लॉक करिए, जो बात कर रहे हैं परमानेंट ब्लॉक करिए इनको, ओनली पढ़ाई वाले रहेंगे। चलो कितना आएगा उत्तर? आइए, दी गई संख्या को क्या करेंगे, फोर से डिवाइड करेंगे उसकी घात को। तो फोर से डिवाइड किया तो क्या आया, जीरो शेषफल आया। अब दी गई संख्या का लास्ट का कितना घात लगाओगे, जीरो तो लगाओगे नहीं, शेषफल जीरो आया है, चार लगाओगे। तो चार का मतलब ये हुआ, ये हुआ एट एट जा सिक्सटी फोर। हम चौंसठ का नहीं पहाड़ा पढ़ेंगे, हमसे का मतलब है, चार चौक सोलह, आंसर आएगा ये छः। खत्म। हम्म अर्चना समझ में आ रहा है? महबूबी बेगम, लवकुश, पंकज, अनमोल, एमडी सोनू, सबको आ रहा है भाई? देखो पढ़ाई ध्यान दो ओनली। कमेंट पर किसी का बोल देता हूँ तो ये मत सोचो कि उनको देख रहा हूँ मैं, मैं इसे बोल देता हूँ हवा हवाई में कोई दिक्कत नहीं। चलो पढ़ाई पे ध्यान दो, मेरा कोशिश पढ़ाई होनी चाहिए। पता नहीं कहाँ बैठे हैं वो, बैठे हैं खड़े हैं क्या कर रहे हैं, हम उनका नाम उनको देख के थोड़े बोल रहे हैं, कमेंट कर रहे हैं तो देख लेता हूँ कभी कभी। चलो जो बच्चे एप्लीकेशन में देख रहे हैं उनके लिए सुझाव है, सलाह है कि आपका उद्देश्य क्लास ज्वाइन करने का क्या था उसे ना भूलें। क्या था आपका उद्देश्य? गणित सीखना था, ना कि लाइव देखना था। मैं ऐसा इसलिए बोल रहा हूँ क्योंकि अलग अलग टाइम पर बच्चे चाहते हैं क्लास। अब हम अगर यूपीपी का ये एक ही बैच चलाते हैं एक ही टाइम, उस टाइम पे जो नहीं जुड़ पाता उसको बड़ा गुस्सा लगता है, हम इस टाइम तो नहीं जुड़ पाते, टाइम बदल नहीं रहे हो। भैया अपना उद्देश्य मत भूलो, आपका उद्देश्य गणित सीखना था। क्लास चल गई, आपको मिल रहा है, आप अच्छे से देखो, नोट्स बनाओ, कोई डाउट है हमसे पूछो। अगर हो सकता है लाइव जुड़ जाओ, नहीं जुड़ पा रहे हो कोई फर्क नहीं पड़ता है, पढ़ो बस, समझो चीज़ों को, सीखो बस, ठीक है। लाइव से कोई मतलब नहीं मैं बोल रहा हूँ। हाँ बाकी ऐसा नहीं लाइव नहीं चलता, लाइव चलता है, हम आपको इन्फॉर्म करते हैं, आप चाहो तो आ जाओ, अगर आप आओ, ना आओ तो कोई बात नहीं, बाद में देखो। आइए नियम चलते हैं। दी गई संख्या के इकाई अंक को पकड़ करके और दो अंक में चार से भाग करेंगे। चार अठे बत्तीस घटाने बाया तीन, कितना आया? तीन ना। जो शेषफल आया है वो दी गई संख्या के अंतिम अंक का क्या लगाएंगे? घात। देखो अभी तुम्हें ट्रिक भी तो बताया था ना यार, क्या भूल गए क्या? दी गई संख्या का अगर अंतिम अंक जीरो एक पांच छह है, उसकी घात कुछ भी है, उसका इकाई अंक सदैव वो संख्या खुद होती है, सर्वे सर्वा, कोई और नहीं। बस देखो वो यहां पे लागू भी हो गया, 216 होगा ना, इसका यूनिट डिजिट क्या है? सिक्स है। एक बार फिर से इसको ताजा कर लो, यहां पे जीरो रख लो लास्ट में, तब पूरे का इकाई अंक जीरो होगा। एक रख लो लास्ट में, एक होगा इकाई अंक। पांच रख लो, पांच होगा फिर। चलो आगे कुछ नया सवाल करो, ये सब तो पुराना घिसा पटा। ये जब अब सारी वजाई खत्म हो गई तो ये यहाँ लिखे हैं कि जब जीरो आए वाला। हम्म सिस्सू खन्ना पढ़ाई कर लो, पढ़ाई कर लो, नहीं सब बोलने लगेंगे अभी। पढ़ाई कर लो चुपचाप, वरना ये बहुत मार भी पड़ती है, समझ रहे हो कि नहीं? बहुत मार पड़ती है, नहीं पढ़ते हो। पूछो यहाँ जो बैठे हैं, तेल लगा लगा के आते हैं खोपड़ी में अपने। चलो चले आगे। ये अभी जस्ट जो कहानी लिखी है मैं सब बता चुका, समझा चुका हूं, इसको नोट कर लो, आपके लिखने के लिए एक नजर में देखने के लिए था। जब शून्य शेषफल आए तो संख्या के अंतिम अंक की घात शून्य नहीं बल्कि चार लगाएंगे, बस, ठीक है। Tell the digit in seven two five nine four three वगैरह वगैरह वगैरह। हमने सोचा थोड़ा अंग्रेजियों में लिख दी ना है तो वही सोची है कि इनका कुछ हुए ना करत, तो एक सवाल अंग्रेजियों में लिख दिए, देखा हमारे हाथ का लिखा आई। इकाई अंक पूछ रहा है भैया, अगर इसको हम फाइनली हल करके एक उत्तर लाए ना, जैसे देखो सात का घात दो का मतलब उनचास जानते हो ना तुम, अगर इस तरीके का इसका उत्तर लाएंगे ना तो हम बुढ़ाई जाएंगे, हमारे आवे वाली दो तीन पीढ़ी बुढ़ाई जाएगी, पीढ़ी पूढ़ी नहीं, समझ रहे हो, क्योंकि बहुत बड़ा लगेगा। इसकी घात देखो तो सात अंक में घात है, सात अंक में घात है तो सात सौ अंक का इसका आंसर भी आना चाहिए। तो भाई साहब बहुत बड़ा हो जाएगा, हम इतना कर ही नहीं सकते हैं, काहे को करें फालतू काम, क्यों करें? हाँ चलो देखो आगे, छोड़ो जाने दो। तो हमें सिर्फ लास्ट का अंक पकड़ना है बस, क्योंकि हमें भाग चार से करना है। चार के विभाज्यता नियम के लिए हमें दो अंक चाहिए लास्ट का। चार से भाग करो चौबीस में, तुम सभी को पता है शेषफल जीरो आ रहा भैया, तो तीन का घात जीरो नहीं लगाओगे, लास्ट का अंक पकड़ो, तीन का घात जीरो नहीं चार लगाओगे, तो तीन त्रिका नौ त्रिक सत्ताईस तीन इक्यासी, एट्टी वन, इकाई अंक वन। छाप लो फटाफट।
आगे बढ़े, चलो बढ़िया है, ठीक है, आगे चलें। एक तो कह रहा है नंबर दें, एक और कह रही है आपकी एज कितनी है। पढ़ लेता हूँ ना तो लोगों को मैं ही मूर्ख साबित हो जाता हूँ उनके सामने। कमेंट देख लो कभी कभी, कितने बेशरम है ना ये, इनको जिंदगी से, पढ़ाई से, दुनिया से कोई मतलब नहीं। कमेंट इसलिए पढ़ता नहीं हूँ, देख लो मैं छोड़ दिया पढ़ना, छोड़ दिया मैं वो रास्ता ही। इनका स्क्रीनशॉट ले लेके ना अब हम शेयर करते हैं आपको कम्युनिटी में देखना। चलो इसका तो आंसर सभी जान गए होंगे, ट्रिक वाला है ना ये। लास्ट का दिया गया अंक वन है ना, जीरो वन फाइव सिक्स अगर कुछ भी है इनमें से तो उसकी घात कुछ भी लग जाए, उसका इकाई अंक वो संख्या खुद होती है। तो भैया इसका आंसर वन होगा, हम फालतू काहे हो जाए करें। चलो खत्म। एग्जाम में ऐसे सवाल आते हैं जो नहीं जानते ट्रिक वो गड़बड़ा जाते हैं। इसको बताओ कितना आएगा, सेवन में सेवन कैसे आएगा भैया, वन आएगा, वन वन। आठ नंबर में आ जाओ, आठ नंबर में आ जाओ। चलो देखो तीन का घात पाँच है, तो तीन का घात पाँच, पाँच को आप चार से भाग करो, शेषफल एक आएगा, इसका मतलब हम तीन का घात एक लिखेंगे। पैंतीस है तो भाई साहब पैंतीस का घात दो हम नहीं करेंगे, हम पाँच का घात दो करेंगे, हमें अंतिम अंक से मतलब है। तो, तो पाँच के घात दो पच्चीस आएगा, ठीक है। पच्चीस का भी आप पाँच लिखो बस, पच्चीस का आप पाँच लिखो केवल अंतिम अंक। इसमें भी वैसे होगा, तीन की घात एक तो तीन त्रिका नौ पच्चीस पैंतालीस, अंतिम अंक क्या आया पाँच। कोई डाउट ना? बढ़िया। ये होती है ट्रिक, ये होती है ट्रिकी वाली math. कोई डाउट ना किसी को? अगला चलो।
आइए आइए जनाब, देखिए इसमें क्या है, पाँच की घात अठारह अठारह है कुछ जो भी। अभी आपने क्या पढ़ा है कि अगर दी गई संख्या का अंतिम अंक जीरो वन पाँच छः है तो उसकी घात कुछ भी है, उसका इकाई अंक वही होता है। तो भाई साहब इनका इकाई अंक तो पाँच ही होगा, कुछ नहीं करेंगे हम। इनका इकाई अंक वन होगा, इनका इकाई अंक वन होगा, ए रुक जा, वन फिर प्लस फिर वन फिर प्लस। अब इसमें चार की घात बावन है, चार की घात बावन, देखो बावन आप चार से भाग करते हो तेरह आता है, यानी जीरो शेषफल आएगा। जीरो शेषफल पर हमेशा अंतिम संख्या की घात लगती है चार, अगर शेषफल जीरो आया तो घात चार लगती है, अभी बताया हूं। तो चार की घात चार लगाओगे सोलह आएगा, और सोलह का अंतिम अंक छः ना, तो यहाँ पे छः लोगे। बारह, बारह का अंतिम अंक क्या आएगा दो। इस तरह से उत्तर क्या आ गया टू। आया समझ में सभी को? कोई डाउट ना भैया? बढ़िया है सब, नो डाउट नहीं? चलो दस नंबर बताओ, बताओ। आइए, इसमें क्या हाल चाल है? इसमें दी गई संख्या का लास्ट अंक छः है। आप ट्रिक पढ़े हो कि अगर छः है या जीरो है, पाँच है, वन है तो उसका इकाई अंक हमेशा हमेशा वही संख्या होती है, छः होगा। डिवाइड बाई, इसमें भी छः है तो इसका भी इकाई अंक छः ही होगा, कुछ हमें करना ही नहीं है। फिर प्लस ये फोर्टी एट, यहाँ पे मामला अलग है। अब तेरह को चार से भाग करो, क्योंकि घात को फोर से डिवाइड करते हैं, जान रहे हो, घटाएंगे एक शेषफल आएगा, और जो शेषफल आया उसको दी गई संख्या के अंतिम अंक का घात लगाते हैं, यानी एट का घात वन यानी एट आएगा, फाइनल में आठ आएगा। छः को छः से भाग करोगे एक आएगा, धन आठ नौ आएगा, उत्तर आएगा नौ। ये होती है ट्रिक। किसी को कोई डाउट ना इसमें? बढ़िया।
रमेश समझ में आ रहा है? बढ़िया है, चलो ग्यारह नंबर बताओ भाई, अंग्रेजी में है टोटल ये। कह रहा है if x equal फलाना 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 then the unit digit of x is, मतलब यदि x का मान ये इतना दिया है जो बराबर में है, ठीक है, तब आपको x का इकाई अंक निकालना है, बस इतना ही था। आइए पकड़ते हैं इनको पहले। हमारे पास जो मटेरियल है वो है चार पाँच सात तिरालीस छः चार एक चार सात एंड सात पाँच चार इनकी अठारह। सबसे पहले हम तिरालीस को चार से भाग करेंगे। आप भाग देके देखो क्या होगा, चार धाम चालीस, शेषफल तीन आएगा। हम्म, चार से भाग देकर देखो, ये चार से भाग इसमें जाएगा नहीं कार्य दादा, देखो तुम चार से भाग करो, चार एक कम चार, अब भाग ये ना जाएगा, जीरो ऊपर बढ़ा लो, जीरो बार जाएगा, तीन, शेषफल तीन आएगा। अब जो शेषफल आया उसी को घात लगाओ, शेषफल तीन आया तो सात की घात तीन लगेगी। वैसे इसमें करो चार, चार की घात सात, सात नहीं फोर्टी सेवन, फोर्टी सेवन को चार से भाग करो, कितना शेषफल आएगा, ग्यारह चौक चौवालीस, चार से भाग करेंगे ग्यारह बार जाएगा और तीन शेषफल बचेगा, है ना, तीन बचेगा तो यहाँ पे हो जाएगा छः का घात तीन। अठारह को चार से भाग करो, चार चौक सोलह, दो शेषफल आएगा और दो शेषफल आएगा, चार का घात दो ही लगाओगे, बस खत्म खिलाड़ी। सात सत्ता उनचास फतेह तीन सौ तिरालीस, तीन सौ तिरालीस का इकाई अंक लेंगे तीन, छः छः छत्तीस छक्का दो सौ सोलह, दो सौ सोलह का इकाई अंक लेंगे छः। हे भैया ये सब प्लस का फाइन था बाबू, सब प्लस का था, तो हम यहाँ गुड़ा काहे लगाई फिर। चार चौक सोलह, छः छः बारह तीन पंद्रह, इकाई अंक आया पाँच, बस खत्म। इकाई अंक कितना आया पाँच। कोई डाउट ना किसी को? कहीं कुछ छूट गया, कहीं कोई भूल हुई है तो कृपया करें और जो नंबर दिए गए उन पे मैसेज करें, ठीक है भैया।
कुछ भूल गया, कुछ डाउट है तो मैसेज करें नंबर पे, ठीक है। अच्छा, तो ये सारी चीज़ें हैं और अच्छे से पढ़ें, नोट्स बनाएं। आज जो टॉपिक है वो संख्या पद्धति का खात्मा करेगा। आज इस क्लास में संख्या पद्धति खत्म हो जाएगा, the end हो जाएगा। इस क्लास में हम आपको कुल गुणनखंडों की संख्या निकालना भी सिखाएंगे और एक चीज़ और सिखाएंगे, पता है क्या? आ, वो ये सिखाएंगे कि जो फैक्टोरियल वाली संख्याएं हैं उनका इकाई अंक कैसे निकालते हैं, वो भी नया है। चलो पहले जब आप बताओ फट से जल्दी से आधा मिनट में। बहुत अच्छा, व्हाइट शर्ट, हम्म, बहुत ध्यान से देख रहे हो तुम, एकदम लग नहीं रहा क्लास देख रहे हो। आइए ठीक, बहुत आसान है। इकाई अंक निकालना है हमें, लास्ट का इकाई अंक ही पकड़ना है। घात तीन लगी है, माइनस इकाई अंक पाँच है, इसकी घात पाँच है। देखो सिंपल सी बात है, इसको तो आप जानते हो, एट एट जा सिक्सटी फोर और एट जा फाइव वन टू, तो इसमें इकाई अंक दो आएगा। भाई आठ का क्यूब पाँच सौ बारह होता है। पाँच वाले में क्या होगा, कोई भी संख्या जिसकी मतलब सॉरी पाँच की कोई भी घात लगी हो, फाइव की कितनी भी घात लगा दो उसका इकाई अंक पाँच ही आता है, तो इसका तो पाँच ही आएगा, घटाओगे माइनस तीन आएगा। किसी भी संख्या का इकाई अंक माइनस में तो होता नहीं है, तो मैंने इसका जुगाड़ बताया था आपको, दस में से इसको घटा लेना है या दस प्लस दस में जोड़ देना है। तो तीन घटाओगे दस में से क्या आएगा, सात, क्या आएगा, दस में से घटा लो इसको, सात आएगा ना, तो इसका आंसर हो जाएगा सेवन। कितने लोग को सही था? आओ चलो अगला नेक्स्ट, जल्दी करें। वेरी गुड, बहुत अच्छे, ठीक है सेकंड में आ जाओ। वेरी गुड, अभी कमेंट सबका देखूंगा, अगर क्लास को पूरा देखोगे तब। लास्ट में जिनको सिर्फ नाम बोलवाना है भाग जाओ यहाँ चुपचाप। सिर्फ पढ़ाई करना यार, अच्छे से पढ़ाई करना कि सिलेक्शन हो। आप कंपटीशन का मैथ पढ़ रहे हो, अब जीरो लेवल थोड़ी मजा भी आता रहे। हाँ मजा धीरे धीरे बीच बीच में आता रहेगा, लेकिन कमेंट वमेंट नहीं। इसमें इकाई अंक, वेरी गुड। देखिए बहुत से बच्चे जस्ट बता दे रहे हैं, बहुत से बच्चे अभी बच्चा बन रहे हैं। ठीक है बच्चा, आओ लास्ट का अंक पकड़ो आप, दो है, इसकी घात पाँच है, माइनस पाँच है, उसकी घात चार है।
बहुत आसान है। दो का घात पाँच का मतलब जानते हो? ऐसे कर लो ना, दो दूना चार दूना आठ दूना सोलह दूना बत्तीस, बत्तीस का दो, इकाई अंक क्या है? दो। पाँच की घात चार क्या होगा? पचम पच्चीस पंचे एक सौ पच्चीस पंचे छः सौ पच्चीस, लास्ट में पाँच घटाओ फिर माइनस तीन आएगा, फिर वही इकाई एक आएगा सेवन। ये ट्रिक बताया था, जिनको ट्रिक नहीं आती वो नहीं आएगा। आप यूपीपी का पढ़ रहे हो अब ये एक चीज़ और याद रखिए, अगर आप ssc के स्टूडेंट हैं या आपको रेलवे ग्रुप डी वगैरह देना है, कोई भी आपको एग्जाम देना है, lekhpal वगैरह, अगर आपका ये चैप्टर है नंबर सिस्टम तो ये सबके लिए है। ऐसा नहीं कि इसमें यूपीपी का बैनर लगा है तो स्पेशली उन्हीं के लिए है, ठीक है, सबके लिए। ये थोड़ा दमदार है बट है आसान। चलो गुड, वेरी गुड, ठीक है। आज मैंने काफ़ी अच्छे अच्छे क्वेश्चन लिए हैं। देखो इसमें ट्रिक भी बताया था और बेसिक भी बताया था। ट्रिक क्या बताया था? देखो यहाँ पे संख्या चार है, चार का इकाई अंक इसमें अगर हम बात करें तो सिक्स सेवन है, जो कि एक विषम संख्या है। मैंने आपको ट्रिक में बताया था कि फोर के ऊपर अगर कोई घात लगी है और अगर वो विषम संख्या है तो उसका इकाई अंक हमेशा फोर आता है। मतलब तुम्हें दिमाग नाम की चीज प्रयोग ही नहीं करना है। अगर फोर के ऊपर विषम संख्या में घात लगी है, इसकी कोई भी घात लगी है जो विषम संख्या है, कुछ भी लगा दो, तो इसका इकाई अंक हमेशा फोर आता है। यहां पे लिखा भी। अगर इस घात सम संख्या में है तो इकाई अंक हमेशा छह आता है, ठीक है। तो इसमें तो कुछ करना है नहीं, मतलब इसका जो आएगा फाइनली क्या आएगा, फोर आएगा। आओ अगले में बढ़ते हैं। तीन, तीन का घात सैंतीस, क्या बताया था पिछली क्लास में? घात को चार से भाग करोगे, जो शेषफल आएगा इस संख्या की घात लगा दोगे। चार से भाग करोगे, चार नौ छत्तीस, एक शेषफल आएगा, थ्री का घात एक लगा दो, थ्री का पावर वन मीन्स थ्री, हो गया खत्म। आगे इसमें क्या है, सात है, सात की घात छत्तीस, लास्ट का दो अंक लोगे। हम्म, अरे यार तुम, हाँ ठीक है, ये भी ठीक है, भाग करो कितना आएगा, चार से भाग करिए, वैसे तो एक में चला जाएगा। चार नौ छत्तीस, जीरो शेषफल आएगा, जीरो घात तो लगेगा नहीं, हम्म जीरो घात तो लगेगा नहीं, फिर क्या करोगे आप, चार घात लगा दोगे, है ना? क्या करोगे, चार घात लगा दोगे, किस पे, सात पे चार घात, हल कर लो बस। देखो इसको पहले हम फाइनल कर देते हैं। चार घात का मतलब सात गुणा सात गुणा सात गुणा सात, दो बनेगा। इसका गुणा करोगे उनचास आएगा, उनचास का नौ ले लो, इसका उनचास का नौ ले लो, नौ नौ इक्यासी, फाइनल में इसका एक आ जाएगा। क्या आएगा, एक। तो हम इसकी जगह पे ओनली वन लिख सकते हैं। अब सात माइनस वन बराबर छः आंसर आएगा टोटल। किसी को कोई डाउट है, कुछ गड़बड़ लग रहा है, कुछ मिस्टेक लग रहा है, कुछ अपना सुझाव है तो बताओ। ठीक है, क्लियर, देख लो, समझ में आया ना? ये टोटली ट्रिक वाली क्लास है, इसमें कोई बेसिक नहीं है। चलिए अगला, अगला एक नया पॉइंट है आज, फैक्टर वाली संख्याओं का। क्या बवाल है नया ये? देखो ये क्लास हर कोई देखेगा भी नहीं, ये भी जान लो। जहां डेमो वेमो अगर आप कहीं देख रहे होंगे, वैसे तो स्पेशली यूपीपी के बच्चों के लिए ये ऐप वाली क्लास है, PVR study ऑफिशियल ऐप वाली, तो इसमें ज़्यादा लोग नहीं देखने वाले हैं, ठीक है। सुजीत बाबू नंबर पे संपर्क करो, ठीक है, नंबर पे। यहाँ गंदगी करने से कोई फायदा नहीं जितना सारा कर रहे हो। चलो पहले तो ये जानो ये जो फैक्टोरियल वर्ड है इसका मतलब क्या है। पहले कहते हैं ना किसी चीज़ का नाम लेना सीख लो, नाम लेना सीख लो, फिर आगे कुछ काम करना। तो इनका चिन्ह दो तरीके से होता है, यहाँ पे मैंने लिखा भी है। एक तो ऐसे लगा देते हैं, आप लिख बोलते हैं क्या इसको हिंदी में जो भी, ठीक है, ऐसे कुछ होता है। दूसरा ऐसे, ठीक है, आ, थोड़ा विस्तार से इसमें मजा आएगी। देखो जैसे अगर किसी संख्या के बगल ऐसे लगा है या फिर इसके हम पास में ऐसे लगा सकते हैं, इन्हें बोलते हैं फैक्टोरियल वाला चिन्ह। फैक्टर नहीं, फैक्टोरियल। फैक्टर अलग है, फैक्टोरियल अलग है, ठीक है, मतलब समझना, ठीक है। चलो भैया ये फैक्टोरियल की क्या कहानी है? ये फैक्टोरियल दो का मतलब ये होता है कि दो गुणा एक बराबर दो, समझना भैया समझना, तीन गुणा दो गुणा एक बराबर छः, चार गुड़ा तीन गुड़ा दो बराबर ना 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 ना, एक तक जाएगा। चौबीस। ऐसे ऐसे आगे बढ़ते जाओ, पाँच गुड़ा चार गुड़ा तीन गुड़ा दो गुड़ा एक। चार तीन बारह दूना चौबीस पंचे एक सौ बीस। देखिए इतने में तो आपकी अकल खुल गई होगी, दिमाग काम कर रहा होगा कि इसका मतलब क्या है। इसका मतलब यह है कि हम जहां पे हैं वहीं से नीचे को जाएंगे, डाउन टू अर्थ, ऐसे बोल सकते हैं कुछ। मतलब जिस भी नंबर का फैक्टोरियल निकालना है उसको इतना मतलब घटते क्रम में लिखेंगे कि वन आ जाए लास्ट में, वन, और सबका गुणा कर लेंगे। तो फैक्टोरियल टू की वैल्यू टू होती है, थ्री की सिक्स होती है, फोर की ट्वेंटी फोर होती है और फाइव की एक सौ बीस होती है। अच्छा तो छः का क्या होगा बताओ जल्दी से, छः का क्या होगा? बहुत अच्छा, वेरी गुड। छः का क्या होगा? वेरी गुड। गे अप्पू गप्पू जो नाम आपने बना रखा है उसको अच्छे से कर लीजिए, और आपको मॉडरेटर बना दिया जाए तो आप कमेंट इनका लोगों का रिप्लाई कर सकते हैं, ठीक है। आशीष, ठीक है, बहुत अच्छा। देखिए बहुत से बच्चों ने बता दिया, वेरी गुड। <coughs> देखो समझो, छः में क्या है, इसमें छः से और गुणा हो जाएगा बस, तो बारह छंग बहत्तर, सात सौ बीस आएगा। किसका भैया हो, छः का मान आएगा सात सौ बीस, फैक्टोरियल छः का मान। पता है कैसे आएगा, आओ बताता हूं। देखो छः वाला देख लो, आ, इनको छोड़ दूं या मिटा दूं? रहने दो, काहे को मिटाऊं ना, हम्म काम ही आएगा। तो इनको साइड में लिख दूं ना, यहीं में इसी में जुगाड़ कर लो। चलो छः वाला भी देख लो कैसे आता है। आ, देखो इसमें भी ऐसे बढ़ेगा, छः पाँच चार तीन दो एक, सात सौ बीस। छः पंचे तीस, तीस चौका एक सौ बीस, एक सौ बीस का तीन में गुणा करो तीन सौ साठ, तीन सौ साठ दूना सात सौ बीस, खत्म। ऐसे इसका मतलब आप सभी समझ गए। अब इसमें बताने की कोई जरूरत नहीं है। अगर मैं इसमें अब आपसे सवाल पूछूं कि भैया फैक्टोरियल दो का मान क्या होगा, जल्दी बताओ। बहुत अच्छा, वेरी गुड।
ये कौन कह रहा है फुल स्क्रीन पूरा तो दिख रहा है यार। हम्म क्या कह रहे हो? इसको जो और जूम करके दिखाऊं? मोबाइल की जो क्वालिटी है वीडियो की उसकी बढ़ा लो, क्वालिटी बढ़ा लो। मुझे ना फुल एचडी दिख रहा है एक हज़ार अस्सी पिक्सल पे। जूम कर लिया करो थोड़ा, मोबाइल जूम होती है सभी में, यूट्यूब जूम होता है, एप्लीकेशन में भी जूम होता है थोड़ा बहुत। तो इसका मान होगा दो, इसका मान क्या होगा? अभी अभी बताया था क्या, चार तीन दो चौबीस होगा ना। सभी क्लियर? आइए इसमें जवाब दीजिए फिर फोर नंबर क्वेश्चन जल्दी से फटाफट आंसर लगाते हैं। हाँ चलो जूम कर दे रहा हूं जिनको तकलीफ हो रही, चलो बताओ। अर्चना कुमारी, नीलम, ठीक है, बहुत अच्छा। नाम वाम नहीं बोलूंगा किसी का, नाम बोलने से गड़बड़ हो जाता है, अगले को जलन होती, मेरा कहीं नहीं बोल रहे हैं, इनका बोल रहे हैं। फिर अगला कहता है तो लाइव नहीं है ये, तो तेल मसाला मिला के बनाई क्लास है, पढ़ाया तो है नहीं इसमें। हाँ इनको लगता है इसे ही हल्दी मिर्चा मिला के बना दी जाती है, पढ़ाया नहीं जाता है। मतलब रिकॉर्डिंग में इनका मतलब होता है पढ़ाया ही नहीं जाता अगर लाइव नहीं देखे, पढ़ाया सिर्फ लाइव में जाता है। ये तो वैसे घास फूस मिला के बना दी गई है ना। चलो इसलिए नाम बोलना नहीं। इसका मान क्या होगा? Twenty four, very good. अगला बताइए फाइव में, अभी सिर्फ और सिर्फ कंसेप्ट है ये। चलिए इसका सात का मान क्या होगा? सात से शुरू होगा, सात गुणे छह गुणे पांच गुणे चार गुणा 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 ऐसे करते जाओगे। बहुत अच्छा, वेरी गुड, छियासी चालीस, ठीक है। इसी क्रम में साथी मेरे अगर आगे बढ़ोगे, अगर यन कहीं दिया है, ये मेन है, स्टैंडर्ड फॉर्म यही है, इसको समझना जो ऊपर वाला है, ये जो यन वाला है ऊपर, इसको समझना, देखना। अगर ये यन तक कहीं जाता है ना तो ये एक एक घटता जाता है। जैसे पहले क्रम में यन, दूसरे में यन माइनस वन, फिर यन माइनस टू, फिर यन माइनस थ्री, मतलब संख्या का मान कम होता जाता है, घटती जाती है। जैसा यन की जगह पे नौ रख दो तो नौ गुणे नौ माइनस एक यानी आठ, फिर गुणा नौ माइनस दो यानी सात, फिर गुणा नौ माइनस तीन यानी छः, यानी नौ गुणे आठ गुणे सात गुणे छः गुणे पाँच ऐसे होता है ना। तो ये स्टैंडर्ड फॉर्म है।
बढ़िया, चलो इसका जवाब छह वाले का। अब इकाई अंक पे आ जाओ, मेन पॉइंट पे आ जाओ, यही सवाल है। इकाई अंक बताओ इसका जल्दी से, चलो। वेरी गुड, चलो बहुत अच्छा, ठीक है बच्चा, वेरी गुड। इकाई अंक क्या होगा इसका? भाई फैक्टोरियल टू का वैल्यू क्या होता है? Two into one equal to होता है, तो इसका आंसर भी टू होगा। सभी को आ रहा है, मजा आ रही, मस्त। चलो सेवन नंबर, सेवन नंबर बताइए, कह रहा है निम्न अभिव्यक्ति में इकाई अंक क्या होगा? थोड़ा सा अलग है ये बच्चा। आप ये समझ लो कि अगर हम संख्या पांच या पांच के ऊपर किसी संख्या का इकाई अंक निकालने को बोलेंगे तो उसका इकाई अंक हमेशा जीरो होगा, याद रखना। बट वो संख्या पांच या पांच से ऊपर होनी चाहिए। बताता हूं अभी कैसे और क्यों बताता हूं। तो ये इसमें तो बहुत सारी चीजें हैं। तो एक का फैक्टोरियल वन का वैल्यू वन, टू का वैल्यू टू, फैक्टोरियल तीन का मान छः, फैक्टोरियल चार का मान जानते हो ना, पढ़े हो अभी ना? क्या इकाई अंक निकालना है? चार का क्या होगा? चार गुणे तीन गुणे दो, चौबीस ना, चौबीस का चार, और बाकी सबका जीरो, उसके आगे सब क्या होगा? सुन्ना, उसके आगे सब सुनना होगा, सब सुनना। तो एक दो ये तीन हो गया, तेरह, भैया तेरह होगा टोटल, इकाई अंक तीन, तो क्या आंसर होगा? तीन। पांच के ऊपर कोई भी संख्या है उसका इकाई अंक जीरो होता है फैक्टोरियल में, सबका, कुछ भी। कृति मिश्रा समझ में आ रहा है? ज्ञान सिंह, जो बच्चे PVR study ऐप में देख रहे हैं, स्पेशली एप्लीकेशन वालों के लिए ही है, उनसे निवेदन है नोट्स जरूर बनाएं। कुछ बच्चे हो सकता है इसे कहीं एज ए डेमो देख रहे हैं तो उनको तकलीफ नहीं होनी चाहिए कि हमें तो डेमो में काहे को दिखा दिया उनको इसको, ये तो ऐप वाली है। भैया पढ़ो सभी ना, सभी पढ़ो, सभी पढ़ो, ऐप में क्या है, फीस दे के ज्वाइन हो, और कहीं डेमो देख रहे हो फ्री है। उद्देश्य ये नहीं कि फ्री है या पेड है, उद्देश्य पढ़ाई होना चाहिए। हमारी कोशिश हर कोई पढ़े, चाहे वो फीस जमा करे या ना करे, समझ रहे हो ना। लेकिन मजबूरी एक हो जाती है जिसका नाम है कि यहाँ सिस्टम मैनेज करने के लिए खर्चा लगता है, इसलिए आपसे पेमेंट करवाना पड़ता है। वही तो सब खेला है, है ना। चलो कोई बात नहीं, पढ़ाई पे ध्यान। अगला आठ नंबर पे चलिए।
बताइए, find the unit digit in the expression given below. भैया इंग्लिश में लिख दिया हूं थोड़ा सा, इसका आंसर फट से बता लेंगे आप आधा सेकंड में। देखिए बहुत से बच्चे ने बता भी दिया, बहुत अच्छा, वेरी गुड, बहुत अच्छा, ठीक है, बहुत अच्छा बच्चा, वेरी गुड, ठीक है, ठीक है, ठीक है, ठीक है। जीरो आएगा, जीरो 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 जीरो। क्यों? क्योंकि इनका सब में गुणा है, मल्टीपल है, एक दूसरे से चैन बाई चैन जुड़े हैं, जुड़े हैं सब ये। देखो यहां तक तो चार तक तो क्या होगा, तीन होगा इकाई अंक, उसके आगे जीरो है तो जीरो जीरो जीरो। याद रखना, अगर पड़ोसी के घरे आग लगी है ना तो खुश मत होना, तुम्हारा जलेगा, वही हाल है हमें, इसके पड़ोस में आग लगी है तो जीरो आएगा इसका आंसर। चल भैया एक नया, एक नया टेस्ट करते हैं। जब संख्या क्रमानुसार गुणा में दी गई हो, फैक्टोरियल वगैरह जो है तो कुछ और है बात है, दिखाऊं? शर्त है बीच में दो गुणे पांच जरूर आना चाहिए। चलो फैक्टोरियल चीज ना हो, वैसे डायरेक्ट गुणा में दी गई हो संख्याएं क्रमानुसार, सीरियल बाय सीरियल, तो इकाई अंक क्या होगा? आओ देखते हैं। चलो बढ़िया, मस्त है ना सब? चल भैया ठीक है, ठीक है। ऐसी स्थिति में इकाई अंक हमेशा शून्य होता है, unit digit will be zero. क्यों? क्योंकि बीच में कहीं ना कहीं पांच गुणे दो होता है और पांच गुणे दो में इकाई अंक जीरो हो जाता है और इस वजह से सब जीरो हो जाता है। ठीक है, आगे बढ़े, चलो आओ। तो इसका क्या होगा, कैसे समझेंगे? देखो ये कहां तक जा रहा है, अठारह तक ना, समझना। अगर हम एक एक अंक की बात करें, इकाई अंक में हम सिंगल अंक लेते हैं लास्ट वाला, तो पांच गुणे छह गुणे सात गुणे आठ गुणे नौ गुणे दस का जीरो, ग्यारह का एक, बारह का दो, वैसे जीरो बन गया, बीच में जीरो आ जाएगा एक।
सब ज़ीरो हो जाएगा वैसे ही। सभी का सिंगल अंक, देखो दस का ज़ीरो लेंगे लास्ट अंक, ग्यारह का लास्ट अंक, बारह का लास्ट अंक। अगर ये ज़ीरो ना भी आता तो पाँच और दो मिलके वैसे भी आग लगा सकते थे, क्योंकि पाँच और दो का गुणा करने पे दस आता, दस में ज़ीरो था। और इस तरीके से सबका इकाई अंक सब शून्य हो जाता। ठीक है? तो कहीं भी अगर संख्याएँ सीरियल में दी गई हैं, क्रमानुसार दी गई हैं, और उसमें कहीं भी ज़ीरो या दो और पाँच दोनों आ रहे हैं, या तो ज़ीरो आ रहा है या पाँच और दो आ रहे हैं, ऐसी इकाई अंक हमेशा शून्य होता है। क्लियर? चल भैया अगला अगला एक नया टॉपिक। जल्दी जल्दी हम लोगों को इसको कवर करना है ना, एग्ज़ाम पता नहीं कब हो जाए, कुछ पता तो है नहीं। चलो बहुत अच्छा। नंबर ऑफ़ फैक्टर्स, गुणनखंडों की संख्या। वैसे Basic math में भी इसको मैंने बहुत एक्सप्लेन किया है, सबको पता ना इसके बारे में। <clears throat> दिव्या पढ़ाई पे ध्यान दो, यहाँ मैसेज रिप्लाई नहीं करने आए हैं, सिर्फ़ पढ़ाने आए हैं। ओनली पढ़ाई, दोबारा मत बोलना मेरा नाम नहीं ले रहे हो, नहीं ब्लॉक कर देंगे तुरंत। सिर्फ़ पढ़ाई, लास्ट में नाम बोल देंगे सबके, खुश हो जाना, ठीक है। हमें पता है कि आपने फीस जमा किया है, लेकिन नाम बोलने के लिए नहीं, पढ़ने के लिए ना। चलो, गुणनखंडों की संख्या, इसमें तीन टाइप ये तीन अगले पेज पर। पहला गुणनखंडों की संख्या निकालना, नंबर ऑफ़ फैक्टर। दूसरा नंबर ऑफ़ इवन फैक्टर यानी सम गुणनखंडों की संख्या। नंबर ऑफ़ ऑड फैक्टर यानी विषम गुणनखंडों की संख्या। तीन चीज यहाँ से करेंगे। अगला तीन चीज इसमें और आएगा सेक्शन बी में, मैंने दो पार्ट में बांट रखा है। गुणनखंडों का योग यानी sum of factors, sum of odd factors and sum of even factor, ये चार टाइप इसमें होंगे, ठीक है। बढ़िया, चलो बढ़िया, गुड, वेरी गुड। आइए, कह रहा है संख्या आठ के गुणनखंडों की संख्या बताओ। पहली बात तो आप सभी फैक्टर तो जानबे करते हो, गुणनखंड हर कोई जानता है ना, कोई डाउट ना किसी को।
चलो, संख्या आठ के कुल गुणनखंडों की संख्या। एक चीज तुम्हें सीक्रेट बता दूं चुप्पे से, चाहे तुम एप्लीकेशन में क्लास ज्वाइन किए हो या यूट्यूब पर डेमो देख रहे हो, जो तीन चार बार कमेंट करता है ना फालतू, उसको बिना कुछ बोले चुप्पे से ब्लॉक कर देते हैं आधा घंटा के लिए। आधा घंटा वो ठंडा पड़ा रहता है। इसे अपने दिमाग में रख लो। हम कुछ बोलेंगे नहीं कि हाँ फलाने को ब्लॉक कर रहे हैं, नहीं नहीं, तुम अपनी तरफ से कमेंट करते रहोगे, कहीं जाएगा नहीं वो, तुम्हें दिखेगा, खुश रहोगे, हाँ मेरा जा रहा है। इसलिए चाहे एप्लीकेशन में हो, चाहे यूट्यूब पर हो, चाहे फेसबुक इंस्टाग्राम, कहीं भी पढ़ रहे हो आप, सिर्फ पढ़ाई करो। चलो, संख्या आठ के कुल गुणनखंडों की संख्या। पहले तो आपको अभाज्य गुणनखंड आना चाहिए। अभाज्य गुणनखंड आता है तो इसको कर लोगे। मैं बताऊं क्या होगा, आठ के कुल गुणनखंडों की संख्या ये होगी, एक दो चार आठ, यानी इसके कुल गुणनखंडों की संख्या चार है। अभाज्य गुणनखंड तुम सबको बताया हूं, बताऊं कैसे होता? चलो देखो, जैसे बचपन में पढ़े थे जब हम छोटे से थे पिल्ला भर के, कैसे पढ़े थे? अभाज्य गुणनखंड, प्राइम फैक्टर। सबसे पहले ऐसे हराई फंदाते हैं ऐसे, ठीक है, फिर यहाँ वो नंबर लिखते हैं इसके ऊपर लाइन के। अब इनको सबसे छोटी से छोटी संख्या से भाग करेंगे। जैसे वन से करोगे तो कोई फर्क पड़ेगा नहीं, तो आप इन्हें क्या करोगे पता है, दो से भाग करोगे। दो से जब आप भाग करोगे चौबीस में, ऐसे भाग करना जानते हो सभी, समझना यहाँ पे ज्यादा सब में थोड़ा ऐसे हम खींच खांच के बताऊंगा, एक बता रहा हूं बस। जो संख्या भागफल आई है उसको इसके नीचे लिखते हैं, और जिस संख्या से हमने भाग किया था वो संख्या क्या करते हैं पता है तुम्हें, इसके आगे लिखते हैं, बस यही, ठीक है। ऐसे आप दो से भाग करोगे बारह में, जब दो से बारह में भाग करोगे तो छः आएगा। अब ऐसे छः में भाग करोगे दो से तो तीन आएगा। अब ऐसे तीन में अगर दो से भाग करोगे तो एक शेषफल आ जाएगा, इसलिए हम तीन में दो का भाग नहीं करेंगे, हम तीन को तीन से ही करेंगे। इस तरीके से इनके अभाज्य गुणनखंड आएंगे दो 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 और तीन। लास्ट में एक आता है, एक भी लिख लेते हैं इसकी संतुष्टि के लिए, बस। ये है अभाज्य गुणनखंड, ठीक है।
निखिल बाबू क्वेश्चन हिंदी इंग्लिश दोनों में होता है। ये टॉपिक है क्या? नंबर ऑफ फैक्टर फाइंड करना। इंग्लिश में भी बता रहा हूँ, लेकिन अगर आप डायरेक्ट इंग्लैंड से आए हो तो आपके लिए नहीं है, बाकी पढ़ने वालों के लिए हिंदी इंग्लिश दोनों लैंग्वेज में है। नयना शर्मा समझ में आ रहा है? अ, रीफन चौधरी, चलो भैया बढ़िया। अ, संख्या 24 के अभाज्य गुणनखंड क्लियर। तो ये चीज आप समझ गए, गुणनखंड की संख्या निकालना। चलो फिर बताओ, अब मेन पॉइंट पे चलते हैं। संख्या 32 के कुल कितने फैक्टर हैं? जैसे अगर थोड़ी सी हम छोटी बात करें पीछे और, जैसे मैंने कहा कि संख्या 16 के कुल factor, number of factor in 16, number of factor in 16, English वाले सुन लो कैसे। देखो 16 में जिस जिस संख्या का भाग करने पर 16 में 0 आए वही गुणनखंड होता, फैक्टर होता। तुम्हें पढ़ाया हूं Basic maths, अगर नहीं जानते हो जाके बेसिक पढ़ो पहले, क्योंकि यहां बेसिक एक्सप्लेन करने का वक्त नहीं है, ठीक है। तो 16 में हम भाग करेंगे किससे? 1 से करेंगे 0 आएगा, 2 का भाग करने पर 0 आएगा, 3 से नहीं आएगा, 4 से आएगा, फिर 8 से आएगा, फिर 16 से आएगा। तो number of factor in 16 is 5, 5 है ना। तो 16 के कुल जो गुणनखंडों की संख्या है वो क्या है? 5 है। लेकिन ये अभाज्य गुणनखंड नहीं है, ये सिर्फ गुणनखंड है, ओनली गुणनखंड है, ठीक है। टॉपिक क्या था? कुल गुणनखंडों की संख्या निकालना था, बस कुल निकालना, ठीक है। तो कुल निकालना है तो ठीक है, ये भी सही है। कितना है? 5 ना। अच्छा, अगर ऐसे मैं आपसे बोलूं कि 32 के कुल गुणनखंड बताओ, ये पेपर में भी ऐसे आता है, find the number of factor in 32, मतलब ये किस किस संख्याओं से पूर्णतः विभाजित हो जाती है, यानी इनका किससे किससे चल रहा है। अब तुम इससे ज्यादा और क्या समझ सकते हो बताओ, ठीक है। तो 1 से, 2 से, 4 से, 8 से, 16 से या 32 से।
कर लोगे ना? और कौन नंबर छूट रहा है क्या? छः। कितना? छह संख्या से। कहोगे हाँ ये तो कर ही लेंगे, ये तो आसान है। लेकिन देखो बात लेकिन तब हो जाती है जब अगर हम तुमसे पूछें कि ये बताओ चचा, number of factor in this number, A में नंबर ऑफ फैक्टर कितना होगा? अब ए में आफत आएगी क्योंकि ये उतना आसान है नहीं। फिर क्या करोगे? फिर यहाँ गड़बड़ होगा, है ना, फिर ये गड़बड़ होगा। चलिए आइए कैसे, आइए कैसे। इसके लिए अब एक तरीका है। तरीका क्या है? पहले ये तरीका हम उसी पे आजमाएँगे जिसका हम छोटा छोटा निकाले हैं, फिर बड़ी संख्या बाद में दिखाएँगे। आओ देखो कैसे। पहले हम ये तरीका बत्तीस पे अपनाएँगे, ठीक है। कैसे? इसका तरीका मैं कहीं लिख के भी रखा हूं, अभी तुम्हें दिखाता हूं। देखो ये तरीका है इसका, ये तरीका है गुरु। चलो चल भैया रुकना थोड़ा सा। क्या करना है? पहले अभाज्य गुणनखंड करना है, फिर गुणनखंडों की घात रूप में लगाना है उनको, फिर प्रत्येक घात में एक जोड़ना है और उनका गुणा करना है घातों का, फिर जो मिलेगा आंसर है। इतना स्टेप फॉलो करना है। चलो आओ बढ़ते हैं आगे। चलो हम बत्तीस में ट्राई करते हैं। संख्या क्या है? बत्तीस है। तो कह रहा है कि सबसे पहले इनके अभाज्य गुणनखंड करोगे, दो दूना चार, दो से भाग करोगे सोलह, दो से भाग करोगे आठ, दो से भाग करोगे चार, फिर दो से भाग करोगे, फिर दो से करोगे। यानी इनको फिर मैंने क्या गुणनखंड कर लिया। अगला कह रहा था इनको घात रूप में लिखना है गुणनखंडों को।
दो का घात पाँच। अगला स्टेप में घात में एक जोड़ना है और इनका गुणा कर लेना जो फाइनल आएगा। तो छः अकेले है तो अकेले क्या गुणा करेंगे, कहाँ खोपड़ी पटेगा ये? ये गुणा तब होता जब इसके साथ और कोई नंबर होता। अभी अगले में क्लियर हो जाएगा देखना, ठीक है। चलो ये हो गया आंसर। छः क्या है answer? Number of factor in thirty two is six. देखो ये अच्छा आया था ना, ये देसी तरीका है, देसी, इसमें कोई ट्रिक व्रिक नहीं है, बिल्कुल बेसिक। छः था ना, ट्रिक से भी छः आया। एक और देखो अभी, अभी एक और, आ, जैसे मान लो कि संख्या बीस ले लो, संख्या बीस, बीस के कुल कितने गुणनखंड होंगे, नंबर ऑफ फैक्टर। आओ पहले इनके अभाज्य गुणनखंड करते हैं, तो दो, फिर दो, फिर पांच, ठीक है, बस खत्म। इनको घात रूप में लिखिए तो दो का घात दो, फिर पांच का घात कितना होगा, दो, है ना। अब कहते हैं घातों में एक एक जोड़ते हैं तो ये तीन हो जाएगा, इसकी घात में एक जोड़ो भैया। ए भाई पांच की घात एक होगी यार, पांच तो अकेले है ना, सिंगल को मिंगल का कर रहे हो, एक जोड़ोगे घात में दो आएगा, फाइनल में छः। आप कहोगे क्या सब में छः आएगा का? नहीं, पहले देखते हैं कि बीस का रियल में छः आता भी है कि गलत है। आओ, अगर हम बीस में एक का भाग करेंगे तो जीरो आएगा शेषफल, दो का भाग करोगे जीरो आएगा, चार का भाग करोगे जीरो आएगा, पांच से बीस में भाग करोगे जीरो आएगा, ठीक। छह से हम्म नहीं, सात आठ नौ दस और बीस। भाई साहब देखा हो छह ठियावत आया वैसे हो ना, कितना आया, छह आया ना। इसका मतलब तरीका सही है गुरु, जुगाड़ सही है ये, है ना। कोई डाउट ना किसी को? थोड़ा रुकना आधा मिनट। चलो अगला बता दो फिर इसी में लगे हाथ। एफ ए ट्रिक एफ ए काम करेगी। बत्तीस में फैक्टर की संख्या बताओ, एक बार नकल करके बताओ, जल्दी करो भाई फटाफट। चलो।
गुड, वेरी गुड, बहुत अच्छा। चल भैया चलो ठीक है, अभी सभी देखे हो, छः आया था ना, ठीक है। जॉबी, सूर्या, नेहा, प्रीति, रोशन, करण सिंह। तो इसमें तो कोई दिमाग नाम की चीज प्रयोग करना ही नहीं था आपको, छः आएगा सभी जान रहे हो। तो अब जब ट्रिक जान गए हो तो ऐसे ट्रिक सब में लगाओगे, ये तरीका था। खत्म हो गया यार, तो बस यही था। लेकिन अभी सवाल और करवाएंगे, ऐसा थोड़ा है। चलो हमें बता दो, क्वेश्चन है अगला, दो सौ छप्पन में कुल गुणनखंडों की संख्या। अच्छा एक काम करते हैं, दो सौ छप्पन में नहीं, पहले सौ कर लो, जिससे ऐसी संख्या लो जिनका हम डायरेक्ट बेसिक रूप से भी पकड़ सकें आसानी से, जिससे एकदम पूरा विश्वास ढेर सारा हो जाए कि हाँ बिल्कुल ट्रिक सही है, है ना। चलो बताओ सौ में अभाज्य नहीं, ओनली गुणनखंडों की, कुल गुणनखंडों की संख्या बताओ। देखो तरीका क्या कहता है, पहले दी गई संख्या का हम अभाज्य गुणनखंड करेंगे तो दो से भाग करोगे पचास आएगा, फिर दो से करोगे पच्चीस आएगा, फिर पाँच से भाग करोगे, फिर पाँच से करोगे, फिर चाहे एक लिख लो लेकिन कोई मतलब नहीं। यही तो होगा अभाज्य गुणनखंड। तुम्हें सबको पता है ये चीज, मैं बचपन में सिखाया हूं और बुढ़ा गए हो, अब सब जान रहे हो ना, जानते हो करना। गुणनखंडों की संख्या के लिए इनका घात रूप में लिखोगे तो दो का घात दो, इसका पांच की घात दो, क्योंकि दो बार है। फिर से बता दूं, सबसे पहले दी गई संख्या के अभाज्य गुणनखंड करोगे, ये मैंने कर दिया पीला वाली लाइन में। फिर गुणनखंडों को घात रूप में लिखोगे, घात रूप में मैंने लिख दिया ग्रीन वाली लाइन में, और फिर ये पता नहीं कौन सी रंग है, घातों में एक जोड़ोगे।
घातों में एक जोड़ोगे तो दो में एक जोड़ोगे तीन, इसमें एक जोड़ोगे तीन, फाइनल में नौ। ये आंसर, यानी जो संख्या सौ है वो कुल नौ संख्याओं से पूर्णतः विभाजित होगी, यानी उसके नौ फैक्टर होंगे टोटल। कितने होंगे? Number of factor nine. Ganesh समझ में आ रहा है? आगे बढ़े, क्लियर? अच्छा हाँ, ये नौ कैसे होगी? अभी तो छोटी संख्या है ना, हम पकड़ सकते हैं कैसे होगी, आओ दिखाते हैं नौ कैसे होगी। संख्या मैंने दिया सौ, इनके कुल जो गुणनखंड है नौ कैसे होंगे? पहले तो एक से पूर्णतः विभाजित है, दो से है, चार से है। इसका मतलब ये है कि अगर दो से भाग करेंगे सौ में जीरो आएगा। क्या बोला मैंने? दो से सौ में भाग करेंगे जीरो आएगा। अगर चार से सौ में भाग करेंगे तो जीरो आएगा। पांच से भाग करेंगे सौ में जीरो आएगा। दस से भाग करेंगे जीरो आएगा। बीस से भाग करेंगे जीरो आएगा। पच्चीस से भाग करेंगे जीरो शेषफल आएगा। नौ संख्या होगी टोटल, गिन लो कितना हुई अभी, तीन चार सात हुई, अभी दो संख्या और है। वो दो कौन कौन सी है? एक तो पचास है और एक सौ खुद है। बस हो गया इनके नौ फैक्टर, खत्म। समझ में आया ना? कोई डाउट ना किसी को? बढ़िया, चलो रुकना थोड़ा सा। चलो ठीक है, बढ़िया है, गुड। तो अब थोड़ी बड़ी संख्या लेंगे, ठीक है? आओ, जिनमें हम डायरेक्ट वैसे आसानी से ना कर पाए। बताओ, दो सौ छप्पन में, दो सौ छप्पन तो सेम है, गिनती आएगी सब इसमें। आ, ये बताओ एक सौ अड़तालीस, हाँ, कुल गुणनखंडों की संख्या, जल्दी करो, कुल गुणनखंडों की संख्या बताओ, कर लोगे? आओ चलो, भाई सबसे पहले इस नंबर का आप करोगे अभाज्य गुणनखंड एफ ए वन फोर एट, दो सौ चौदह, दो चौक आठ, दो तिहाई छः, यही तरीका और कोई तरीका है नहीं। घात रूप में लिखोगे दो का घात दो और सैंतीस का घात एक, घात में एक जोड़ोगे तो तीन, इसमें एक जोड़ोगे दो, फाइनल में छः, यानी 148 के कुल गुणनखंडों की संख्या ओनली सिक्स। कितना? सिक्स। गणेश समझ में आ रहा है? रिसन चौधरी, सूर्या, नेहा सबको आ रहा है, बढ़िया मस्त है। ये सिर्फ उनके नाम बोलेंगे जो डेली लाइफ में आते हैं, ये मत सोचना इनका नाम का है बोल रहे हैं, जो हर दिन आते हैं। ऐसा नहीं एक दिन आ गए शकल दिखाने अपनी तो मैं तुम्हारा कमेंट का नहीं पढ़ रहा हूँ। डेली आओगे, पहले आंसर बताओगे, इस बेस पे हम कमेंट पढ़ते हैं, सबका नहीं पढ़ते हैं। कमेंट तो सत्ताईस सौ बच्चे कर रहे हैं, क्या करें, सबका थोड़ी पढ़ेंगे। चलिए अब हम शुरू करते हैं, क्लास पे आ जाते हैं। छोड़ो, जो बच्चे कमेंट कर रहे हैं उनके कमेंट बाद में देखूंगा अगले दस मिनट में। जैसे कहें संख्या बारह में कुल कितने सम गुणनखंडों की संख्या है, सम और विषम गुणनखंडों की संख्या निकालना है। पहले तो आप इनका मतलब समझ लो बिल्कुल बेसिक वाला, और फिर मैं आपको ट्रिक भी बता देता हूं। ठीक है भैया, हम्म समझो इनका सही जवाब क्या है मुझे नहीं पता, तुम्हें नहीं पता, पता भी नहीं होना चाहिए अभी, पहले सीखना चाहिए। गुणनखंड क्या है ये तो बहुत अच्छे से जानते हो। इनके अगर टोटल फैक्टर की बात करें तो one two three four six twelve, ये सब क्या होंगे, इनके फैक्टर होंगे। क्लियर? ठीक है, ये क्या होंगे, इनके फैक्टर होंगे। अब आगे समझना, इसमें अगर मैं कहूं कि number of factor, total number of factor कितना है, संख्या बारह के कुल कितने गुणनखंड हैं बताओ। तो टोटल नंबर ऑफ फैक्टर, इसके कुल गुणनखंडों की संख्या कितनी है भैया, गिन लो, छह ही है। कितना है, छह। ठीक है, अगला सवाल इसमें बनेगा total number of even factor, जो फैक्टर है उसमें कितने ऐसे नंबर हैं जो सम संख्या है, चार संख्या, ये सम है चार। अगला सवाल इस टाइप का है आज, total number of ऑड फैक्टर, तो ऑड फैक्टर कितना भैया? तीन है यह है। ए भाई रुक जा, हाँ सम था, ठीक है। विषम में ये अकेला है, ये है दो। ये तो बिल्कुल छोटा सा गिनती थी जिसमें आप एक एक ठू पकड़ पकड़ के लिख दिए, लेकिन जब आगे नंबर बड़े बड़े हो जाएंगे तो उनके सारे फैक्टर भी सामने लिखना आसान नहीं होगा, फिर वहां ट्रिक लगाएंगे, ठीक है। कल मैंने आपको ये बताया था कि टोटल नंबर ऑफ फैक्टर का ट्रिक क्या होता है, बताया था, क्या बताया था याद करिए। दी गई संख्या के अभाज्य गुणनखंड करेंगे, फिर उनको घात रूप में लिखेंगे और फिर प्रत्येक घात में एक एक जोड़ देंगे और सबका गुणा कर लेंगे, वही आंसर हो जाता था। कल की क्लास नहीं देखा देख लेना, तभी समझ में आएगा। आज हमारा मेन टॉपिक है ये, ये दोनों है, total number of even factor, total number of odd factor, और इसके आगे बचेगा तो sum of even factor, sum of odd factor, यानी कुल सम गुणनखंडों का योग, कुल विषम गुणनखंडों का योग, ये भी आगे पढ़ेंगे, टाइम मिलेगा, ठीक है। इनको हिंदी में बोलते हैं कुल सम गुणनखंडों की संख्या, कुल विषम गुणनखंडों की संख्या। तो 12 में कुल सम गुणनखंडों की संख्या कितना है? 4। आंसर आपका बी। क्लियर? कमेंट नहीं देख रहा हूं तभी तक मजा है, बढ़िया है, बिल्कुल टेंशन फ्री हूं मैं, कमेंट नहीं पढ़ूंगा अभी, कमेंट लास्ट में पढ़ूंगा। जिनको पढ़ना है चुपचाप पढ़ें, जिनको नाम वाम बुलवाना भाग जाए यहाँ से। क्लास सिर्फ उनके लिए जिनको सीखना है, उनके लिए मेरे दिल और जान हाजिर है, बस उन्हें पढ़ना है। कमेंट पढ़ने से दिमाग डाइवर्ट होता है, वो चीज़ बन नहीं पाता जो बनना चाहिए क्लास में, क्योंकि कमेंट में तुम कौन बहुत अच्छा चीज़ लिखते हो। चलो, कुल सम गुणनखंडों की संख्या निकालने के लिए अभाज्य गुणनखंड की घातों में सिर्फ विषम संख्या की घात में एक जोड़ जोड़ेंगे, सम वाले में नहीं जोड़ेंगे। क्या मामला है, नहीं समझ में आया? आएगा भी, आएगा। देखो जैसे फॉर एग्जांपल अगर हम कहें 12 में कुल कितने सम गुणनखंड हैं, तो हम पहले इसका अभाज्य गुणनखंड करेंगे 12 का। अभाज्य गुणनखंड में हमें मिलेगा two into two into three, सबको पता है, दो दूना चार तीन बारह। फिर इनको हम घात रूप में लिखेंगे, तो दो का घात दो बना, तीन का घात एक बना।
कह रहा था कि गुणनखंडों में सिर्फ और सिर्फ विषम संख्या की घात में एक जोड़ेंगे, सम वाले में नहीं जोड़ेंगे। तो इसमें सम वाले की घात दो थी, मैंने दो को दो ये लिख दिया। विषम वाले की घात इसमें एक थी, उसमें एक जोड़ा तो दो बन गया। अब इन दो दो का गुणा किया, फाइनल में चार आया। ये आंसर है कि संख्या बारह में कुल सम गुणनखंडों की संख्या कितना है, चार है। अब तुम्हें यकीन भी हो जाना चाहिए, क्योंकि ये तो ट्रिक था, जुगाड़। तुमको मैंने बिल्कुल देसी तरीका दिखा दिया था पहले ही, दिखा दिया था ना, चार था ना, तो इसका मतलब हमारा जुगाड़ सही बैठ रहा है। अब इनमें सब में बताओ, एक एक में कर लोगे, पक्का कर लोगे ना? चलो अगले दस पंद्रह मिनट पढ़ा के फिर मैं आपका कमेंट लेता हूँ। अभी मैं वहाँ देख रहा हूँ, अभी डिवाइस मेरा बंद है कमेंट वाला। आओ पहले अभाज्य गुणनखंड करेंगे तीस का, तो दो तिहाई छः पंचे तीस, ये तीस का अभाज्य गुणनखंड है। अभाज्य गुणनखंड क्या है मैं बता चुका हूं। इनको घात रूप में लिखेंगे, घात रूप में लिखोगे तो कुछ नया तो है नहीं, घात एक एक लगेगी क्योंकि इनकी रिपीट मतलब कहीं रिपीट तो हो नहीं रही है। हम्म, तो सबकी घात भी एक एक लगेगी, चाहे तो अलग लिख लें या ना लिखें, खाना पूर्ति के लिए लिख लो। कह रहा था कि जो सम संख्या है, फिर से एक बार देख लो, हमें सम गुणनखंडों की संख्या निकालनी है। ऐसे में विषम संख्या की घात में एक जोड़ेंगे, विषम वाले में जोड़ेंगे। अगर सम निकालना है तो विषम वाले में एक जोड़ेंगे और सम वाले में कुछ नहीं जोड़ेंगे। तो विषम कौन कौन है? तीन विषम है और ये विषम है, तो दो का घात एक को एक ले लेंगे क्योंकि ये सम है, इसमें दो जो एक जोड़ेंगे, इसमें भी एक जोड़ेंगे घात में, तो फाइनल में चार आएगा। यानी बत्तीस में जो कुल, सॉरी तीस में जो सम गुणनखंडों की संख्या है वो चार है। मैं बताऊं कौन कौन है? देखो एक तो दो है, एक और कौन है वो जो सम हो। तीस में सम कौन कौन सा हो जाएगा? एक तो दो हो जाएगा, एक तीस हो जाएगा, पंद्रह तो सम होगा नहीं, कुछ उल्टा हो रहा है कहाँ, थोड़ा देखना, सम वाले में नहीं जोड़ेंगे। देखो वेरीफाई करने के लिए मैं एक बार एक काम करता हूँ, तीस के जितने भी फैक्टर हैं, जितने भी संभावित फैक्टर हैं, सब लिख देता हूँ, ठीक है। हाँ देखो एक तो दो हो जाएगा, एक दस हो जाएगा, एक तीस हो जाएगा, एक और कौन हो जाएगा इसे, कौन, अभी सब आ जाएगा। देखो आओ बताता हूँ।
लेकिन चार संख्या होनी चाहिए, चार कहाँ बन रही? पहले इनको सबको हटा दो अभी, इनको भी बाद में बताऊंगा। पहले एक एक कर लो, कोई भी नंबर ले लो। तो मैं मिटाऊं काहे को यार इसको, रुको, इनको अगले पेज पे कर देता हूं, ठीक है। पहले बेसिक तरीके से समझते चलेंगे तब फिर हम ट्रिक में आएंगे। बेसिक आपके बिल्कुल दिमाग में घुस जाए। तो इनके टोटल नंबर ऑफ फैक्टर बताओ जल्दी से, कौन कौन होंगे जिनसे पूरा तरह डिवाइड हो जाए। एक, दो, तीन, पाँच, छः, दस, पंद्रह और तीस। इनमें सम संख्या चार होनी चाहिए। हाँ तो है तो चार ले लो ना। सम गुणनखंड कितने हैं? चार। कौन कौन से? एक तो दो है, एक छः है, एक दस है, एक तीस है। ये क्या है? इसके सम गुणनखंड है। समझ में आया? तो देखो ट्रिक से हमारा कितना आया था? चार आया था आंसर। ट्रिक से चार आया था। ये क्या था तरीका? किसी भी संख्या के कुल सम गुणनखंडों की संख्या निकालना। यहां पर देखो ट्रिक से मैंने लगाया तो कितना आया था? चार आया था। क्लियर? बेसिक मैंने लगाया तीस के कुल सम गुणनखंड कौन कौन से हैं? ये चार मिल गए सम गुणनखंड, बाकी सब विषम है। विषम वाला भी ट्रिक अभी बताऊंगा। विषम वाले में क्या करते हैं पता है? बताऊं, देखो विषम वाले में एक ही लेते हैं, दूसर का छोड़ देते हैं। देखो कैसे, विषम वाले में पता है इसमें क्या करते हैं, सम गुणनखंडों की घातों को छोड़ देते हैं। जब विषम वाले की संख्या निकालते हैं तो सम वाले गुणनखंड को इग्नोर कर देते हैं, कोई वैल्यू नहीं देते हैं। सिर्फ विषम वाले में एक एक जोड़ के हिसाब कर लेते हैं बस। लेकिन पहले एक एक समझो, नहीं सब ये डाइजेस्ट नहीं होगा, हजम नहीं होगा। अब इसी तरीके से आप मुझे 45 में बता दीजिए, 45 में कितने लोग बता लेंगे? इनको इनके आगे लिख देता हूं ले चल के। दिख रहा है कि नहीं सामने? थोड़ा छोटा हो गया होगा ना, लेकिन दिखेगा। 45 बताओ। चलो इनके सबसे पहले हम क्या करते हैं, टोटल प्राइम फैक्टर कर लेते हैं। तो तीन, तीन का नौ, पचे पैंतालीस हो गया। इनको घात रूप में लिखिए तो थ्री का पावर टू, फाइव का पावर वन, नियम क्या कहता है कि जो सम संख्या की घात है, सम संख्या की घात, उसको बिल्कुल नहीं छेड़ेंगे, वैसे रहने देंगे। तो सम संख्या इसमें कोनो है ही नहीं है, तो जितनी है उनको सबको हम चेंज करेंगे, सब में वन वन जोड़ेंगे। तो इसमें एक जोड़ोगे तीन, इसमें एक जोड़ोगे तो दो हो जाएंगे, तो तीन गुणा दो फाइनल में छः, यानी पैंतालीस में कुल छः संख्याएं ऐसी होंगी इसके फैक्टर में जो सम होंगी। भाई मुझे भी नहीं यकीन हो रहा है पैंतालीस में छः संख्या कैसे सम होंगी। जरा देखो तो सही जोड़ा है का? हम्म सही जोड़ा मैंने। आओ देखते हैं पैंतालीस में वो छः संख्या कौन कौन सी है, कहाँ से आएंगी, वो किधर से आएंगी। मुझे इस ट्रिक पे थोड़ा बिलीव कम हो रहा है अभी, इसीलिए मैं हर एक संख्या को चेक करके बता रहा हूँ, लेकिन सही है, गलत नहीं है। इस भ्रम में ना रहना, गलत है, गलत नहीं है। सम संख्या इसके छः कैसे होंगी इसके फैक्टर में? आओ, एक, तीन, पाँच, नौ, पंद्रह। ए भैया मैं तेरे को सम आ ही नहीं रहा यार, कैसे छः आ गया? वो कैसे काम करेगा फिर? ट्रिक गलत है क्या कि कुछ गड़बड़वाया है? रुको देखूं थोड़ा, रुकना, समझते चलो, यही चीज़ तो समझना है यहाँ पे। कह रहा है के लिए अभाज्य गुणनखंडों की घातों में सिर्फ और सिर्फ विषम संख्या की घात में एक जोड़ेंगे, लेकिन सम वाले में नहीं। लेकिन ये सवाल यहाँ नहीं है कि अगर सारी घातें विषम ही आए तो उसका एक अलग तरीका होगा, मुझे ऐसा लग रहा है। अब अगर सारी घातें विषम आए तो फिर उसका तरीका अलग हो जाएगा। इसमें कोई सम वाली संख्या की घात आई ही नहीं है, आई है? देखो ये विषम संख्या ये भी विषम है, ये भी विषम है, सब विषम है। तो इसका ट्रिक मैं आपको अलग बताऊंगा, जिसमें सम और विषम दोनों मिक्स हैं, आज मैं वही बताता हूं, ठीक है? क्योंकि ये ट्रिक पर ये बैठेगा नहीं। क्यों, कहाँ बैठ रहा है बताओ? अगर इसमें आप एक एक जोड़ दोगे तो ये तीन दूना छः हो जाएगा, और इसके फैक्टर में, टोटल फैक्टर में कोई भी प्रकार की सम संख्या आएगी नहीं पैंतालीस में, इसके सम फैक्टर होंगे ही नहीं। तो उन्हीं को अभी करते हैं जिनमें मिक्स आते हैं, ठीक है, सम विषम दोनों आते हैं, ये ट्रिक उन्हीं के लिए काम करेगी, ठीक है। ये भी चलो अच्छा हुआ क्लियर हो गया इसी में। तो अभी हम उनको लेते हैं जिनमें सम विषम दोनों आते हैं, उनमें सही बैठ रहा है। जैसे देखो अभी बारह में किया सही बैठा, और में सही बैठा, वैसे इनमें भी देखते हैं। इसीलिए तो कोई ट्रिक यूज करो तो उसके साथ बेसिक फंडा भी लेके चलो। देखो बेसिक वाला सही बैठ रहा है कि नहीं बैठ रहा है, ठीक है। कुछ गलती हो रही होगी तो बताना मुझे।
इनको करिए, दो से डिवाइड करेंगे, छत्तीस आएगा, फिर दो से करेंगे, अठारह आएगा, फिर दो से करेंगे, नौ आएगा, फिर तीन। चलिए इनको घात रूप में लिखते हैं। तो दो का घात तीन इंटू तीन का घात दो। नियमानुसार जो सम संख्या है उसकी घात में कोई चेंजिंग नहीं करेंगे, विषम वाले में करेंगे। तो सम संख्या घात तीन है, इसमें कोई चेंज नहीं, और इसकी घात दो है तो इसको तीन कर देंगे। फाइनल में जो इसके सम फैक्टर आएंगे वो नौ आएंगे। अब चलो बेसिक में रख के इनको ट्राई कर लेते हैं, क्या तरीका सही है, किस किस प्रकार की संख्या में लगेगा। जिसमें मिक्स गुणनखंड होंगे उसमें पक्का लगेगा। ठीक है, बढ़िया ना, कोई दिक्कत ना किसी को। चलो आओ, तो ये क्या है इनका बेसिक तरीका, आओ मैं आपको ट्राई करके दिखाता हूँ। बहत्तर में कैसे नौ सम गुणनखंड आ रहे हैं। चल भैया आओ, बहत्तर, एक, दो, तीन, चार, छः, आठ, चार सम गुणनखंड बताना है, नौ बताना था यार, नौ बताना था, ठीक है। बारह, ये इनके सारे मैं फैक्टर लिख रहा हूँ, नंबर ऑफ फैक्टर कितने हैं बहत्तर के वो लिख रहा हूँ। अठारह, छत्तीस, बहत्तर, टोटल कितने जा रहे हैं भाई, जोड़ो तो। चार, चार आठ एक नौ एक दस। कौन छूट भी रहा है, जरा कोशिश करो, देखो तो कौन छूट रहा है। गड़बड़ नहीं होना चाहिए, सही सही बैठना चाहिए। चलो देखो, गिन लेते हैं सम कितने हैं, एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ। एक कौन सा छूट रहा है बहत्तर में, एक और कौन छूट रहा है, तीन ऑड है, बिल्कुल सही है। अभी सारा लिख रहा हूं, मिक्स है ये, इसमें केवल सम नहीं है, इसमें सब लिख रहा हूं पूरा।
बहत्तर के और कौन कौन से फैक्टर हो सकते हैं? चलो पहले ट्रिक से देख लेते हैं कि इसमें कितने फैक्टर जो है टोटली हो सकते हैं, ठीक है। पहले इसमें देखता हूँ टोटल कितने फैक्टर हो सकते हैं, समझना। आओ, टोटल नंबर ऑफ फैक्टर 72 में कितने होंगे, सब चीज़ एकदम पूरा एक्सप्लेन करके समझते हैं, फिर ट्रिक पे बाद में काम करेंगे, क्योंकि ट्रिक जो है तभी लगाएंगे जब हम पूरी तरह से संतुष्ट हो जाएं कि हाँ ये सभी में सही बैठ रहा है, और जबकि सही है गलत नहीं है। आओ चल भैया, इसमें नंबर ऑफ फैक्टर कितने हैं, इसके लिए सबसे पहले इनकी अभाज्य गुणनखंड करेंगे। दो से डिवाइड करोगे छत्तीस, फिर क्या करते हैं, इनको घात रूप में लिखते हैं। इनकी घातें देखो कितनी है, तीन, तीन की घात दो, इनमें एक एक जोड़ लो सब में, चार और तीन बारह। इनके नंबर ऑफ फैक्टर टोटल बारह आने चाहिए, ट्वेल्व आना चाहिए। चल भैया देखते हैं, बारह निकालते हैं। अभी कितने आए हैं? हमारे तो दस आए लगभग ना, दो छूट रहे हैं। हाँ, एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ, ओहो चार तीन सात दोनों एक दस, अभी दस आए, दो और छूट रहे हैं। चलो उनको भी देखता हूँ कौन कौन से हैं। पाँच तो होगा नहीं, छः लिख ही दिया हूँ, सात होगा नहीं, आठ, हाँ नौ आठ बहत्तर, नौ भी तो है इसमें, नौ नौ, ठीक है, दस ग्यारह बारह तेरह चौदह पंद्रह होगा नहीं, सोलह सत्रह नहीं होगा, अठारह लिखा हूँ। एक और कौन छूट रहा है यार, यस करो भाई। उन्नीस तीन सत्तावन, इक्कीस बाईस तेईस चौबीस, हाँ चौबीस छूट रहा है, एक चौबीस छूट रहा है, चौबीस चौबीस चौबीस, लो हो गया, हो गया आपका, हो गया। क्या ट्रिक सही हो गया? कैसे सही हो गया? आओ सम फैक्टर की संख्या जोड़ो, यही तो है ना पढ़ाई, पूरा टाइम देखोगे हम बिल्कुल खोज निकालेंगे। हमें नौ संख्या प्राप्त करनी सम में, चलो गिनो, एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ और ये नौ।
सम फैक्टर हो गए ना ना? हो गए ना? तो ये थी आपकी ट्रिक जो कि बिल्कुल सही है, आपको ये ट्रिक लगानी है। देखो नौ हो गए संख्या सम वाली। बढ़िया। श्रेया बात ना करो वरना तुम्हें परमानेंट ब्लॉक कर दूँगा, ठीक है? और तुम्हारे जैसे कितने नालायकों को मैंने ब्लॉक किया अभी, सुन रहे हो ना? भाग जाओ यहाँ से। जो अगर ये फीस जमा किए हो इनको तब वो ब्लॉक करिए, ब्लॉक करिए, दोबारा इनको कोर्स नहीं देना है। जो भी क्लास में बात करा भगाओ इनको। आइए चलिए, ये हो गया। तो क्या सीखा आपने? कुल सम गुणनखंडों की संख्या निकालने के लिए दी गई संख्या के हम अभाज्य गुणनखंड करेंगे, उसके बाद उनको घात रूप में लिखेंगे। घात रूप में लिखने के बाद क्या करेंगे, जो सम संख्या की घात होगी उसको बिल्कुल डिस्टर्ब नहीं करेंगे, जो विषम संख्या की घातें होंगी उनमें एक एक जोड़ देंगे और फिर गुणा कर लेंगे, आंसर आ जाएगा। वैसे मैंने इसमें भी किया, लेकिन शर्त यह है जो अभी मैंने सीखा पिछली क्लास से कि जो इनके अभाज्य गुणनखंड हों संख्याओं के वो मिक्स होने चाहिए। अगर सभी गुणनखंड सिर्फ विषम संख्या में ही हैं तब ये जुगाड़ नहीं लगेगा। इसका ट्रिक मैं कल बताऊंगा समझ के, अभी इसकी ट्रिक मुझे समझा नहीं मैंने, क्योंकि ऐसा कभी फेस हुआ नहीं। मुझे लग रहा था ये ट्रिक सब में लग जाएगी, लेकिन मैंने 45 में देखा उसमें फेल हो रहा है ये, है ना। तो ये भी याद रखना, ये ट्रिक उनमें लगेगी जिनके अभाज्य गुणनखंड मिक्स आते हैं, मतलब सम और विषम दोनों में आए। इनमें आओ करते हैं। चल भैया, दो से भाग करोगे साठ आएगा, फिर दो से भाग करोगे तीस आएगा, फिर दो से भाग करोगे पंद्रह आएगा। दो से भाग करोगे एक सौ बीस में, अभाज्य गुणनखंड कर रहा हूं मैं, साठ आएगा, फिर दो से करोगे तीस आएगा, दो से करोगे पंद्रह आएगा, तीन से करोगे पांच से करोगे, दो दूना चार दूना आठ त्रिक चौबीस, चौबीस पंचे एक सौ बीस। घात रूप में लिखो, दो का तीन, तीन का वन एंड पांच का वन। सम संख्या की घात को बिल्कुल डिस्टर्ब नहीं करोगे, विषम संख्या उसको वैसे लिख लोगे, विषम संख्या की घात में एक एक जोड़ देंगे, तो तीन दूना छह दूना बारह। इसके सम गुणनखंड जो होंगे कितने होंगे, बारह होंगे, ठीक है। ये हो गया आंसर। आगे बढ़ो, चलो भाई।
बताइए 1024 में कुल सम गुणनखंडों की संख्या कैसे करेंगे? ये याद रखना हमेशा, मिक्स आना चाहिए इनका फैक्टर। अगर मिक्स नहीं आया तो इसका मतलब फिर उसमें कुछ और हो सकता है, वो जुगाड़ ना लगे, ये हो सकता है। अगर सिर्फ विषम विषम आ रहा है गुणनखंडों की संख्या तो ये ट्रिक नहीं लग रहा, मैंने देख लिया। आओ आगे देखते हैं, अब एक और भी ट्राई कर लेते हैं, उसके बाद इसमें डाउट क्लियर करते हैं आपका। हम्म देखो समझते हैं, एक और भी पहले इसमें डाउट क्लियर कर लें पीछे वाले में ना। देखो ये जो ट्रिक मैंने बताया, ये मुझे लग रहा था सब में लागू है, बट ये ट्रिक उसमें लगेगी ऐसी संख्या जिनके अभाज्य गुणनखंड मिक्स हों, यानी सम और विषम दोनों हों। अगर सिर्फ और सिर्फ विषम संख्याएं हैं उनके गुणनखंड में तो ये ट्रिक नहीं लग रही है, गलत हो रहा है। जैसे 45 में ले लो, हाँ काहे को 45 में देखो क्या हो रहा था, अभी दिखाया था ना। 45 में देखो क्या होगा, 45 का एक बार फिर से इधर देख लो, तीन त्रिका नौ पचे पैंतालीस, इनकी घातें बन रही हैं, तीन का घात दो और पाँच की घात एक, है ना। हमें सम गुणनखंडों की संख्या निकालनी है, अगर इनमें हम एक एक जोड़ेंगे तो ये तीन और दो हो जाएगा। फाइनली कहता है इस नियम के अकॉर्डिंग अगर ट्रिक लगाएंगे, इनमें सम गुणनखंडों की संख्या छः है, जबकि सच्चाई ये है कि पैंतालीस का कोई भी सम गुणनखंड है ही नहीं, है ना। तो ये ट्रिक इसमें नहीं लगेगी जिसमें सारे गुणनखंड विषम आए। आइए इसमें देख लेते हैं जिनमें सारे गुणनखंड सम आए, उनमें लगता है कि नहीं। जैसे मान लो सोलह ले लिया मैंने, चलो दो के घात चार होगा। इस नियम के अनुसार कह रहा था कि जो सम संख्या की घातें हैं उनमें कोई चेंज नहीं करेंगे, विषम वाले में चेंज करेंगे। तो इसमें विषम कुछ है नहीं, सम ही है जो भी है। तो हम क्या करेंगे, मान लें आंसर इसका, जो विषम घात है उसकी आंसर मान लें, यानी 16 में जो सम गुणनखंडों की संख्या है वो चार है। क्या ये सही है रियल में? आओ देखते हैं। 16 के कुल गुणनखंड एक दो चार आठ सोलह, इसका मतलब ये तो सोलह में तो सही बैठ रहा है। आओ और किसी में ले लेते हैं, दूसरे में देख लेते हैं, ट्राई कर लेते हैं।
बत्तीस में ले लेते हैं, चलो। दो का घात पाँच बनेगा। अगर हम उस ट्रिक के अकॉर्डिंग चलें तो इसमें सम संख्या की घात में कोई बदलाव नहीं करना, विषम वाले में करना है, है ना? विषम वाले में करना है, सम वाले में कोई बदलाव नहीं करना है, समझना। तो भाई साहब इनका आंसर हम पाँच मान लें, क्योंकि इसमें कोई विषम संख्या तो है नहीं और सम संख्या की घात में कोई बदलाव करना नहीं है ना। चलो देखो आओ, बढ़िया है, कोई बात नहीं। तो तो क्या अब रियलिटी देखो इनकी, कुल फैक्टर इनके वन टू फोर एट सोलह और बत्तीस। हे गुरु, एम सही बैठ रहा है भैया। इसका मतलब जब किसी संख्या के गुणनखंड में, अभाज्य गुणनखंड में सिर्फ और सिर्फ सम संख्या आए तब वो ट्रिक काम करेगी, लेकिन अगर उनके गुणनखंड सारे विषम संख्या में आ रहे हैं तब वो ट्रिक काम नहीं कर रही। इसके बारे में बात करूंगा अगली क्लास में, जरूर आपको बताऊंगा, ठीक है? समझ गए? फिर से पीछे देख लो, ये जो ट्रिक है वो ऐसी संख्याओं में काम करेगी जिनके अभाज्य गुणनखंड मिक्स हैं, सम और विषम दोनों हैं, या फिर किसी संख्या का अभाज्य गुणनखंड सिर्फ सम संख्या है, उसमें विषम संख्या शामिल नहीं है। लेकिन अगर किसी संख्या का अभाज्य गुणनखंड सिर्फ विषम संख्या है, उसमें सम संख्या नहीं है, तो ये ट्रिक नहीं लग रही है, याद रखना, ठीक है। चलो इसमें बताओ, निधि समझ में आ रहा है? बीरू कुमार बहुत अच्छा, नीलम, लौकुश, पंकज बढ़िया, सब मस्त चल रहा है। चलो आओ, बढ़िया है, गुड, बहुत अच्छा। इनका क्या कहता है, पहले ट्रिक लगाएंगे, अभाज्य गुणनखंड निकालेंगे। अभाज्य गुणनखंड सभी लोग कर लेंगे इसका। दो पंचे दस, दो एक कम दो, दो दूना चार, ये तो सभी को आता है ना, सबको पता है ना। बत्तीस को दो का घात पांच लिख सकते हैं, तुम सबको पता है। कैमरे की बैटरी चेंज करना पड़ेगा, आधा मिनट रुकना बस, ओनली आधा मिनट, कहीं जाना नहीं।
आ गो भैया, आ गए हम हम आ गए चलो। चलें आगे, आओ चलो। फिर क्या करोगे आप? देखो यहाँ पे। आप दो से डिवाइड करोगे, सोलह, दो से करोगे आठ, दो से करोगे चार, फिर दो से करोगे दो और फिर दो से करोगे एक। ठीक है, क्लियर? गिन लो कितने हैं टोटल। एक, दो, तीन, चार, पाँच, छः, सात, आठ, नौ, दस। सही जा रहा है ना? गिन लो एक, दो, तीन, चार, पाँच, छः, सात, आठ, नौ, दस। दो की घात दस। क्या बन रहा है? दो का घात दस। ट्रिक क्या कहता है कि सम गुणनखंडों की संख्या निकालने के लिए आपको जो सम संख्या की घात है उसमें कोई चेंज नहीं करना है, विषम वाले में एक जोड़ देना है, सबका गुणा कर लेना है। तो विषम वाला तो कोई है नहीं इसमें, सम वाले में कोई चेंज नहीं करना, सो दस घात है। हम कह सकते हैं कि इसके गुणनखंड में 1024 के गुणनखंड में कुल सम गुणनखंड दस है। कितना है? Number of sum factor ten. बस पास है ट्रिक, कई सवाल पे लग चुकी है। इसमें बताओ जल्दी से। नीलू कुमारी बहुत अच्छा, रानी रावत जी वेरी गुड। ईमानदारी से सिर्फ पढ़ने वाले लोग रहेंगे बस। बाकी मैंने ना आज अभी 127 लोगों को ब्लॉक किया है, 127 लोगों को ब्लॉक किया, अभी सिर्फ 25 लोग हैं बस, वो पढ़ने वाले हैं। मुझे भीड़ नहीं बटोरनी गधों की, जिसमें से मैंने 18 लोगों को उनको ब्लॉक किया जिन्होंने फीस जमा किया है। फीस जमा किया और हमें खरीद थोड़े लिए हो कि जो मर्जी वो करोगे क्लास में, पढ़ने के लिए किए हो ना। चलो संख्या 256 में कुल सम गुणनखंडों की संख्या क्या होगी?
दो दूना चार दूना आठ दूना सोलह दूना बत्तीस दूना चौंसठ दूना एक सौ अट्ठाईस दूना दो सौ छप्पन। दो का घात सात बन रही है और सब दो की घात में जाएगी तो दो की घात सात, सम गुणनखंडों की संख्या सात होगी, आंसर ये हो जाएगा। क्या होगा? सात। क्यों भाई साहब? दो का घात सात लगाओगे तो दो सौ छप्पन होता है ना, कि नहीं? पांच घात पे बत्तीस होता है, छह घात पे चौंसठ होता है ना यार, सात घात पे तो एक सौ अट्ठाईस होता है, आठ घात पे होता है, एक सौ अट्ठाईस दूना आठ घात पे होता है, सॉरी, तो आठ घात लगाओ इनको, आठ घात, आठ घात, सो आंसर है ये वाला, ठीक है, बिल्कुल सही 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 जवाब है नीलू कुमारी, बिल्कुल करेक्ट है आपका, आकाश कुमार, ठीक है। हाँ हो जाता है कभी कभी आगे पीछे। चार हजार छियानवे में कुल सम गुणनखंडों की संख्या बताओ, कर लोगे ना आप? ये होमवर्क है, करो, जैसे बताया हूं सब वैसे करना है। जल्दी कर भैया सब ही लोग फटाफट, चलो। बहुत अच्छा, वेरी गुड, चलो बच्चा मस्त है, सब बढ़िया है, गुड है, नंबर एक है। ठीक है, अगला आओ, नंबर ऑफ ऑड फैक्टर, विषम गुणनखंडों की संख्या निकालना। देखो सबसे इंपॉर्टेंट जो चैप्टर है वो आपके प्रतिशत वाले हैं, एवरेज वगैरह वाले हैं। ये थोड़ा कम इंपॉर्टेंट है एग्जाम की दृष्टि से, लेकिन पढ़ना तो पड़ेगा, सिलेबस में है तो। विषम गुणनखंडों के लिए सम गुणनखंडों की घातों को छोड़ देते हैं। अभी तक जो मैं बता रहा था कि सम और विषम में एक एक जोड़ लेते हैं, वो तरीका इसमें नहीं लगेगा। इसमें क्या करते हैं हम, सम गुणनखंडों की संख्या को बिल्कुल इग्नोर कर देते हैं, फिर विषम घातों में एक जोड़ करके उनका गुणा कर लेते हैं। देखो कैसे, नंबर ऑफ ऑड फैक्टर, संख्या तीस में कुल विषम गुणनखंडों की संख्या क्या है बताओ? तीस में कुल विषम गुणनखंडों की संख्या क्या है?
तीस में कुल विषम गुणनखंडों की संख्या क्या है? सबसे पहले उसका फैक्टर करेंगे। तो तीस का अगर अभाज्य गुणनखंड करोगे तो क्या क्या होगा पता है? दो, तीन और पाँच, ये होगा। कह रहा कि सम संख्या की जो घात है उसको छोड़ देंगे और विषम वाली की घातों में एक एक जोड़ लेंगे, तो इसमें एक जोड़ लिया, इसमें एक जोड़ लिया, यानी हम कह सकते हैं कि तीस में जो विषम गुणनखंडों की संख्या है वो चार है। मान सकते हैं? कैसे? आओ दिखाते हैं। संख्या तीस में कुल चार विषम गुणनखंड हैं, आओ देखें इनके कुल नंबर ऑफ फैक्टर देखना कौन कौन से हैं। One, two, three, six, ten and fifteen and thirty. हमें विषम संख्या लेना है, इनमें विषम गुणनखंड कौन कौन से हैं, यानी ऑड फैक्टर। भाई साहब एक, दो, तीन, ए भैया कौन छूट गया हो? पांच भी तो है चच्चा बिचवा में, पांच लो, एक, दो, तीन, चार हो गया। ये सभी क्या है? तीस के विषम गुणनखंड हैं। ठीक है, तो विषम वाली ट्रिक समझ में आई। किसी भी संख्या में अगर ये ज्ञात करना है कुल कितने विषम गुणनखंड हैं, तो आपको उनको पहले अभाज्य गुणनखंड में चेंज करना है, फिर उनको घात रूप में लिखना है। फिर जो सम संख्या की घात है, सम संख्या की घात को छोड़ देना, इग्नोर कर देना, और विषम वाली घातों में एक एक जोड़ के गुणा कर लेना, काम खत्म। समझ में आ रहा है? चलिए बताइए, 180 में कुल कितने विषम गुणनखंड हैं? संख्या 180 में कुल कितने विषम गुणनखंड हैं? बीरू कुमार, बहुत अच्छा बीरू, नीलम कुमारी, आनंद सिंह, श्वेता तिवारी, बहुत अच्छा। तो पहले 180 के आप क्या करोगे? अभाज्य गुणनखंड निकालोगे। इसको कर लो होमवर्क में, बता ही देता हूं, नहीं तो कहेंगे सब होमवर्क है दे दे रहे हैं। तरीका तो बता दिया हूं, लेकिन एक और बता देता हूं।
180 अभाज्य गुणनखंड करो। 180 के अभाज्य गुणनखंड करो भैया। घात रूप में डायरेक्ट लिखो, देखो दो घात दो घात और एक घात। सम संख्या छोड़ दोगे, विषम वाली घातों में एक एक जोड़ोगे, इसमें एक जोड़ोगे तो तीन, इसमें एक जोड़ोगे दो, फाइनल में छः। ये क्या आ गया? क्या आ गया ये? कुल विषम गुणनखंड पूछ रहा है ना? छः। एक सौ अस्सी में इसके अभाज्य गुणनखंड में, सॉरी अभाज्य नहीं, आप गुणनखंड बोलोगे, टोटल छः ऐसे गुणनखंड होंगे जो विषम होंगे। क्लियर? कोई डाउट ना? क्लास में कमेंट उन्हीं का आएगा जिनका नाम होगा, इंसानी नाम होगा। बाकी लोगों को मैं ब्लॉक करता हूँ, जैसे smart buddy, gamer, hater, hacker, I love hate, I love फलानी, ये सब नाम बोल रहा हूँ, ऐसे ऐसे नाम रख लेते हैं। हाँ, या कुछ भी लगा देंगे सिंबल उम्बल ढेर सारा, कुकुर बिलार। ऐसे लोगों को मैं होल्ड कर देता हूँ, उनके कमेंट नहीं आते हैं। तो अगर आप एज आ स्टूडेंट हैं, पढ़ने वाले हैं, तो आप ढंग का नाम रखो ईमानदारी से, जैसे आपका नाम है आओ फिर। हाँ, तुम्हारा नाम कुछ और है तो कोई और नाम रख लो, ठीक है, लेकिन नाम रखो इंसानी का, जिंदा इंसान का नाम, जिससे मुझे भी लगे हाँ बच्चे ही पढ़ रहे हैं, इंसानी है। हाँ चलो चलिए, ये होमवर्क है, इसको करके मुझे बताना, कर लोगे पक्का? ठीक है, बहुत अच्छा, वेरी गुड बच्चा। चल भैया अगला next, positive factor of n. कह रहा है यदि एन इक्वल सेवन का स्क्वायर इंटू फाइव का थ्री यानी फाइव का घन है तो एन का धनात्मक गुणनखंड क्या है? धनात्मक गुणनखंड का मतलब भी वही है, क्या? Total number of factor, total number of factor ना।
पहला तरीका पुराना वाला, टोटल नंबर ऑफ फैक्टर, इसमें सम विषम की बात नहीं हो रही, ठीक है। धनात्मक का मतलब धनात्मक गुणनखंड पूछ रहा है भाई, जितने भी इसके गुणनखंड होंगे सब धनात्मक ही तो होते हैं जो हम लिखते हैं ना, तो वही सीधा सीधा नहीं पूछ रहा है, देखो घुमा के पूछ रहा है। हाँ घुमा के पूछ रहा है। जैसे मान लीजिए कोई आपका भाई है और वो प्रधान भी है गांव का, तो कोई आए तो वो ये ना कहे कि आपके भाई का घर कौन सा है, आपके घर चल रहा हूँ, वो कहे हम प्रधान क्या जाएंगे, तो घुमा के बोल रहा है ना वो वैसे। तो इसमें निकालना है कुल गुणनखंडों की संख्या, लेकिन ये कह रहा धनात्मक वाला, हाँ धनात्मक। तो ट्रिक क्या होती है, अभाज्य गुणनखंडों के सभी घातों में एक एक जोड़ेंगे, तो पहले दो में एक जोड़ोगे तीन, तीन में एक जोड़ोगे चार, गुणा करोगे बारह। टोटल जो इनके फैक्टर है धनात्मक कितने होंगे, बारह होंगे। और संख्या कौन सी थी, उनचास गुणे एक सौ पच्चीस कर लो, वही संख्या थी, बड़ी से बनेगी। उनचास गुणे एक सौ पच्चीस, संख्या शायद कुछ बन रही थी, पता नहीं, गुणा करके निकाल लेना, काम तो कोई है नहीं उसका। Number of total factor, number of total factor बताओ, sorry sum of total factor, sum of total factor, गुणनखंडों, कुल गुणनखंडों का योग, कुल गुणनखंडों का योग देखो कैसे करते हैं। चलो आगे बढ़िए, आइए बताता हूँ कैसे करते हैं। देखो जरा समझना है यहाँ पे, सम ऑफ टोटल फैक्टर बहुत आसान है, बहुत ही आसान, इससे आसान हो ही नहीं सकता है। जैसे कह रहा है सम ऑफ टोटल फैक्टर ना, ये फैक्टर है, फैक्टर है, ट्रैक्टर नहीं है। जो भी संख्या आपको दी गई हो पहले उसका अभाज्य गुणनखंड निकालो, जो कि आप सभी जानते हो, ये हो गया। फिर आपको एक काम करना, जैसे तीन का घात तीन है ना, तो इसको आप तीन का घात जीरो शुरू करो, प्लस तीन का घात वन टू, तीन घात तीन, खत्म। जितना उसकी अधिकतम घात हो उसको जीरो से शुरू करके ऐसे करो। फिर अगला वाला इंटू दो का घात जीरो, दो का घात वन, दो का घात दो, हल करो। किसी भी गिनती का घात जीरो का मान एक होता है, सबको पता है। तीन का घात तीन का मतलब सत्ताईस, ठीक है, सबको जोड़ कितना हो जाएगा, नौ एक दस, तीन तेरह, सत्ताईस तीन तीस दस चालीस, दो एक तीन चार सात, दो सौ अस्सी। दो सौ अस्सी क्या है? इस संख्या के कुल गुणनखंडों का योग है। ये संख्या क्या थी? संख्या क्या थी? सत्ताईस गुणे चार करो, चार सत्ते अट्ठाईस, हासिल दो, चार दूना आठ, दो दस, एक सौ आठ था। संख्या क्या थी? एक सौ आठ। यानी एक सौ आठ में जो कुल गुणनखंडों का योग होगा, सम होगा, वो दो सौ अस्सी होगा। कुल गुणनखंड जानते हो क्या है? अरे यही तो है रे दादा, देख ना भैया इधर एक सौ आठ के कुल गुणनखंड यही सब हैं, एक दो तीन चार। गुणनखंड का मतलब जिनसे भाग करने पर इसमें जीरो आए, ठीक है, वही क्या है, गुणनखंड है। पांच होगा नहीं, छह भी हो जाएगा क्योंकि छह कम छः, छः अट्ठे अड़तालीस, सोलह छक्का एक सौ आठ। सही होता है क्या? सोलह छक्का एक सौ आठ नहीं होता है, गलत है, सोलह छक्का छियानवे। सही बोल रहा हूँ? कहेंगे इनको खुद ही डाउट है, नहीं होता है छियानवे, गलत नहीं। चलो छः इसका फैक्टर है क्या? छः कम छः, चार बचेगा, हो जाएगा अड़तालीस, छः अट्ठे अड़तालीस, अठारह छक्का एक सौ आठ होता है, ठीक है। सात तो होगा नहीं, आठ होगा क्या? नहीं होगा, नौ हो जाएगा, नौ हो जाएगा, फिर बारह हो जाएगा। ये ऐसे इनके सारे फैक्टर निकालने हैं जैसे एक सौ आठ तक, और उन सबको जोड़ना आपस में, ठीक है। ये बेसिक तरीका बहुत लंबा हो जाएगा, ऐसे करना है, one plus two plus three plus four plus six plus nine plus twelve plus dot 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 dot, मतलब फलानी फलानी सबको जोड़ना है, जोड़ करके फाइनल में दो सौ अस्सी आएगा। कितना आएगा? दो सौ अस्सी। लेकिन हम इतना मूर्ख थोड़ा हैं सब जोड़ेंगे बैठ के, जुगाड़ लगाएंगे ये वाला ट्रिक वाला। ये मैं आपको ये बता रहा था कि इसका मतलब क्या जो यहाँ लिखा है, इसका मतलब ये जो रिजल्ट है वो इतनी ओझाई करके आया है, वो ट्रिक में आया है आसानी से।
संख्या बारह के कुल गुणनखंडों का योग। देखो ये विस्तार से समझाया गया है, कुल गुणनखंडों का योग का ये मतलब है, विस्तार से समझाया। बारह के कुल गुणनखंड कर लिया और सबको जोड़ दिया, तो सबको जोड़ के कितना आ गया? अट्ठाईस। ठीक है, बढ़िया ना, कोई दिक्कत ना किसी को? आनंद इन्वर्टी समझ में आ रहा है? पली जी ऑफिशियल सबको आ रहा है? पूजा बहुत अच्छा। पाल जी तुमको भेज देंगे बेंगड़ी में, वो जान लो। हाँ बुरा ना मानना, लेकिन जरूर भेज देंगे, तुम पढ़ नहीं रहे हो। चलो ये हो गया, बढ़िया। ये ट्रिक वाला तरीका देख लो बारह का। जैसे देखो ये बेसिक तरीका था ट्वेल्व के लिए, बेसिक अट्ठाईस आया, ये ट्रिक वाला है, ये ये ट्रिक वाला है। पहले इनके अभाज्य गुणनखंड कर दिया, फिर इनको जैसे बताया था भी वैसे कर दिया, अट्ठाईस तब भी आया, ये भी अट्ठाईस आया और ये भी अट्ठाईस आया। बताइए इनका जवाब दीजिए, कितने लोग कर लेंगे, ईमानदारी से बताओ, पक्का कर लोगे? चलो कह रहा था इनमें क्या करना है, इनके कुल गुणनखंडों का योग निकालना है। ये टोटल संख्या थी इकसठ पच्चीस। आसान है ना? क्या करोगे? सात की घात जीरो से शुरू करो, ऐसे पांच की घात जीरो शुरू करो, ऐसे। सात, ए रोकना, सात नहीं एक, एक धन पाँच धन पच्चीस धन एक सौ पच्चीस, सबको जोड़ करके गुणा कर लेना जैसे बताया था, ये हो गया। अब नहीं बताऊंगा मैं, जैसे बताया था अभी सबन में वैसे करो, इनको जोड़ो उनको जोड़ो, गुणा करो आपस में। चलो क्लियर, बढ़िया, मस्त। चलो संख्या पांच में पच्चीस में कुल गुणनखंडों का योग। ए देखो ये तो इधर उधर टीम टाम हो गया, ऐसा नहीं था ये, ये ऐसा था, ये हुई ना बात।
ये भी होमवर्क है, अब ये भी नहीं बताऊंगा मैं। तुम्हें क्या लगता है मैं इतना बेवकूफ़ हूँ, सब बताऊंगा? हाँ, ये भी होमवर्क है, जैसे बताया हूँ सब करिए। नंबर सिस्टम में अभी एक आध क्लास और चल जाएगी, फिर नंबर सिस्टम हो जाएगा द एंड। स्पेशली एक प्रकार से इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट टॉपिक हम पहले ख़त्म करेंगे सारे चैप्टर में, फिर बाद में विस्तार से पढ़ते रहेंगे आराम आराम से, क्योंकि हो सकता है परीक्षा जल्दी हो जाए तो धोखा ना हो, है ना। आज क्या है, सम गुणनखंडों का योग और फिर विषम गुणनखंडों का योग निकालना, उसके बाद कुछ प्रैक्टिस क्वेश्चन करेंगे। आज दो ही टॉपिक हम क्लियर करेंगे, उसके बाद ढेर सारे क्वेश्चन प्रैक्टिस। देखो बहुत आसान है, अगर कुल गुणनखंडों का योग निकालना हो तो उसका तो एक तरीका आप पढ़े हो, कुल गुणनखंडों का योग है ऐसे निकलता था। देखो इधर है तो, जैसे मान लो कि मैंने क्वेश्चन कहा दो का घात पाँच, पाँच तो लंबा हो जाएगा, तीन लिख लो, सात का घात दो। कुल गुणनखंडों का योग जानते हो कैसे निकलता था? भाई साहब ऐसे शुरू करते थे तुम, दो की घात जीरो से, फिर वन, फिर दो, फिर तीन, ऐसे है ना, ऐसे, फिर इंटू सेवन वाले में ऐसे ना, इनका सब का हल करके क्या कर लेते थे, जोड़ लेते थे, यही तरीका था। लेकिन इस वाले में थोड़ा सा बदल रहा है सिस्टम, पता है क्या हो रहा है, बताता हूं। देखो देखो भाई, देखो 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 देखो, इनका मान एक हो जाएगा, दो चार आठ, एक सात, सात सता उनचास, है ना, बढ़िया, गुड। आओ चलो आगे, चलिए ये कुल गुणनखंडों का योग है, ठीक है। ये संख्या क्या रही होगी जरा देखो, सात सता उनचास, और वो संख्या क्या रही होगी आठ, आठ का उनचास से गुणा करिए, बता देता हूं पहले रुको, आठ नौ बहत्तर, आठ चौक बत्तीस, बत्तीस सात उनतालीस, यानी तीन सौ बानवे के कुल गुणनखंडों का योग निकालना, सही है, कोई डाउट नहीं, कुछ भूल नहीं रहा। चलो ये आठ, पंद्रह इंटू ये क्या होगा? उनचास एक पचास सत्तावन, है ना? कितना होगा? Fifty seven. क्लियर? इसमें किसी को कोई डाउट नहीं, कोई दिक्कत नहीं, सब बढ़िया है, मस्त है। चलो बढ़िया, गुड। आओ यहाँ यार, ये ना ये सब मुझे परेशान करके रखे हैं, पता नहीं कहाँ से आ गए आज, ये हैरान कर दिए, इनको भी मारना पड़ेगा दौड़ा दौड़ा के। चलो आगे चलें। तो पंद्रह सत्ते एक सौ पाँच है ना, गुणा कर लो भाई, पंद्रह पचे पचहत्तर, दस पचासी, आठ सौ पचपन, है ना। ये तो फोकट में बता दिया फालतू का, क्योंकि ये बताया था इसके पहले भी बताया था। ये क्या था? ये था जब संख्या के कुल गुणनखंडों का योग निकालना हो। आज हमें कुल का योग नहीं निकालना, आज हमें सिर्फ सम गुणनखंडों का योग निकालना है। यानी जो गुणनखंड है, जैसे इसमें देखो ये सम संख्या है, ये विषम है, तो हमें सिर्फ सम वाले का योग निकालना है, विषम वाले से मतलब नहीं। ऐसा ही कुछ कहा है, इसका ये लॉजिक नहीं कि हमें इसको जोड़ लेना है। फिर से थोड़ा डिस्क्राइब कर देता हूं एग्जाम्पल के लिए, देखो समझ में आना चाहिए, थोड़ा सा टाइम लग जाए अलग बात है। जैसे मान लो संख्या बारह है, इसके फैक्टर क्या क्या होंगे जरा देखना, ये होंगे ना। इसमें सम गुणनखंडों का योग का मतलब ये है साथियों कि इसका, इसका, इसका और इसका योग निकालना है, ठीक है। ये क्या है? सम गुणनखंडों के योग में आएंगे ये, क्लियर। और अगर विषम गुणनखंडों का योग की बात करेंगे तो ये वन और थ्री आएंगे, ये विषम गुणनखंड के योग में। अगर हम कहें कि संख्या बारह के विषम गुणनखंडों का योग क्या है तो फोर है। सम गुणनखंडों का योग क्या है? चार दो छः, छः बारह, बारह चौबीस। सभी को समझ में आया? ये था गुणनखंडों का योग जो पिछले पेज पे, ये है सम गुणनखंडों का योग जो सफेद और ग्रीन कलर में है, विषम गुणनखंडों का योग जो रेड कलर में है। इधर ये क्या है? सम वाला है, ये विषम वाला। ये तो बिल्कुल बेसिक था क्योंकि इनके गुणनखंड ही गिने चुने थे। भाई साहब अगर एक बड़ी संख्या आ गई मोटी तगड़ी तो उसका थोड़ी ऐसे निकल जाएगा, हाँ तब उस बड़ा टाइम लग जाएगा। जैसे मान लो तुम्हें मैंने कहा कि संख्या इसका, इसके सम गुणनखंडों का योग बताओ, तब इसमें तो लंबा हो जाएगा कहानी ना।
इसके सम गुणनखंडों का योग लंबा हो जाएगा कि नहीं? फिर ऐसे थोड़ी जोड़ पाएंगे कि दो दो एक एक जोड़ लें, तो उसके लिए ट्रिक लगाएंगे। चलो आगे बढ़ते हैं, चले आगे, बढ़िया, ठीक। कमेंट में सभी का देखूंगा, थोड़ा तसल्ली रखें, थोड़ा सब्र रखें, कमेंट देखूंगा, थोड़ा रुके रहें। चलो आगे, अब ट्रिक पे आ जाते हैं। सम गुणनखंडों के योग में एक चीज ध्यान रखते हैं, जो सम संख्या होती है, यहां पे देखो अभाज्य गुणनखंड के बीच में जो सम संख्या होती है उसमें जो घात जीरो लगती है, अभी ये योग वाले में बताया हूं, पीछे ऐसे बनता है ना, ऐसे कहानी, ये चीज नहीं लेते हैं बस, ये रेड कलर से काट दिया मैंने, सिर्फ दो की घात जीरो वाला छोड़ देंगे बस, बाकी सब लेंगे। वही क्या हो जाएगा, सम संख्याओं का गुणनखंडों का योग। जैसे अगर ये था एग्जाम्पल, हमने इसको छोड़ दिया, दो का घात एक धन दो का घात दो धन दो का घात तीन, तो क्या हुआ, ये सबको जोड़ लिया, हल कर लिया, बस हो गया खत्म। अभी कुछ एग्जाम्पल करेंगे तो क्लियर हो जाएगा। बढ़िया समझ में आ रहा, मजा आ रही? इसका जवाब बताओ फिर, चलो जल्दी करें, बहुत से बच्चे कमेंट कर रहे हैं, मैं सबका देखूंगा, थोड़ा तसल्ली रखें। घात एक धन दो का घात दो धन, चलो बढ़िया, बहुत अच्छा। आ, सिंपल बॉय, लौकुश, पंकज, मोहित, सुधांशु, ठीक है, अमृत कुमार पाल नाम है इनका ये, किशन कुमार, अंजलि गुप्ता, शिवानी, शिवम प्रजापति, वेरी गुड। चलो आओ, इस क्या करेंगे, कह रहा है कि सम गुणनखंडों का योग कैसे निकालेंगे, बताता हूं। आओ, सबसे पहले ये बिल्कुल वही तरीका लगाओगे अब तक जो करते आए हो। तीन का घात जीरो शुरू होगा, पांच था तो पांच तक लगा दिया। इनको हल करना पड़ेगा, लेकिन आप ही को जनाब, मैं नहीं करने वाला, ठीक है। फिर गुणा का चिन्ह, इनको एक कोष्ठक में कर लो। वैसे दो का घात जीरो, दो घात एक, दो घात दो धन दो का घात तीन धन दो घात चार, ऐसे होगा, और ये काफी लंबा हो जा रहा है, तो थोड़ा जगह करते हैं। देखो बेसिक अगर थोड़ा सा तरीका सिखाने में वक्त लग जाता है, ठीक है, आप हल करोगे तो इतना टाइम नहीं लगेगा परीक्षा में, बट यहाँ वक्त लग जाता है। हल करना और सिखाने में अंतर होता है।
चल भाई। दो का घात तीन, दो घात चार। अब इसमें क्या है, सम गुणनखंडों का योग बोल रहा है, तो आपको एक काम करना है, सिर्फ इसका जीरो वाला पार्ट काट देना है, दो घात जीरो वाला बस, बाकी सब वैसे ले लेना है। तीन की घात जीरो का मान एक, तीन की घात एक का मान तीन, तीन की घात दो का मान नौ, तीन की घात तीन का मान सत्ताईस, तीन की घात चार का मान इक्यासी और तीन की घात पाँच का मान तीन से गुणा कर लो दो सौ तिरालीस। क्लियर? ये हो गया आपका तीन वाला। इसमें दो का घात जीरो का मान छोड़ देंगे, यही एक स्पेशल विशेषता है इसकी, बाकी सब ऐसे करते हैं। दो की घात एक का मान दो, दो की घात दो का मान चार, ऐसे आगे बढ़ेंगे आठ, फिर सोलह, सबको जोड़ लेंगे, बस यही हो गया आंसर। इनका गुणा कर लेंगे बीच में, ठीक है, खत्म। तीन एक चार, नौ चार तेरह, ठीक है, तेरह में सत्ताईस जोड़ो, सत्ताईस तीन तीस दस चालीस, चालीस में इक्यासी जोड़ लीजिए और फिर दो सौ तिरालीस ऐसे जोड़ लो, चालीस इक्यासी दो सौ तिरालीस, तीन सौ चौंसठ आएगा ना, कोई डाउट ना किसी को? कितना आएगा? तीन सौ चौंसठ। अब इनका गुणा कर लेना है उधर वाले से, चार दो छः और आठ कितना, चौदह, चौदह में सोलह जोड़ लो, चौदह दूना अट्ठाईस और दो तीस। बहुत आसान है दादा, बहुत आसान है, इससे आसान कुछ हो ही नहीं सकता है। बढ़िया है, समझ में आ रहा है? हम्म, चलो बढ़िया, गुड। आइए इनको थोड़ा छोटा करता हूं। मल्टीपल करना बहुत इजी है, जीरो उतार लीजिए, तीन का गुणा कर दीजिए तो तीन चौक बारह, हाफिल एक, तीन छंग अठारह, एक उन्नीस, हाफिल एक, तीन त्रिका नौ एक दस, ये हो जाएगा आपका दस हजार नौ सौ बीस। कुछ छूट रहा है, कोई गड़बड़ है तो बताओ। पंकज सिंह, हाँ कमेंट आ रहा है, गीता राजपूत, नीलम कुमारी, सजमा, ठीक है, कोई फालतू कमेंट करे तो बता देना, मैं उनको तुरंत ब्लॉक करूंगा फट से।
एप्लीकेशन वाले बच्चे को तो परमानेंट ब्लॉक कर दिया जाता है, कोर्स भी रिमूव कर दिया जाता है, याद रखना। या तो सिर्फ सीरियसली पढ़ाई करना, फालतू काम नहीं, ओनली पढ़ाई, ठीक है। बंस शर्मा, हाँ ठीक है बंस। चलो अगला, इसको कौन बताएगा? कर लोगे पक्का? सम गुणनखंडों का योग कह रहा है, सारा प्रक्रिया वही करेंगे जो गुणनखंडों के योग वाले में करते थे, बट स्टार्टिंग का जो सम वाला पार्ट है उसका दो की घात जो जीरो होगा उसको छोड़ देंगे बस, ठीक है। आओ देखो कैसे, सात की घात तीन है, इसको सात की घात जीरो से शुरू करोगे, तीन पे खत्म, तीन तक तो था। अब दो की घात चार में दो की घात जीरो से शुरू करोगे, वन टू थ्री एंड फिर फोर। सात की घात जीरो का मान एक, सात की घात एक का मान सात, ये उनचास और ये सात सत्ता उनचास सत्ते तीन सौ तिरालीस, खत्म। दो घात जीरो का मान एक, दो घात दो का मान दो, दो घात दो का मान चार, ये आठ और ये सोलह। अंजलि समझ में आ रहा है? बहुत अच्छा। रोहित यादव आ रहा है ना? पीयूष सिंह, सबको आ रहा है? एक बार बोले जाओ फटाफट। देखो ईमानदारी से समझोगे सब समझ में आएगा। ये परीक्षा लेवल के सवाल हैं, जीरो लेवल नहीं है। ऐसे क्वेश्चन एग्जाम में आते हैं। आप कहोगे ऐसे एग्जाम में करेंगे तो लंबा लंबा तब तो होएगा, है ना। इसके लिए कैलकुलेशन फास्ट होनी चाहिए, इसको लिखना नहीं पड़ेगा। अरे भाई सात की घात तीन लिखा है, लिखना नहीं पड़ेगा। तुम ऐसे मन में करोगे कैलकुलेशन कि सात की घात जीरो का मान एक हो जाएगा, सात की घात दो का मान उनचास हो गया, सात की घात तीन का मान तीन तिरालीस हो गया। अब तीन सौ तिरालीस को उनचास में जोड़ लो मन ही मन, उसमें एक जोड़ दो, हो गया एक पक्ष। दूसरे में दो की घात चार था, आपको पता है कि इस तरीके वाले में क्या करते हैं, इसको छोड़ देते हैं। ये यहाँ फोकट में लिख लिया फालतू का, इसको छोड़ना है, ठीक है। आप ये हिसाब लगाओगे कि दो की घात एक से हमें शुरू करना है, यहां से इसको मन ही मन जोड़ लोगे आप, तो ये चार दो छः तीस हो जाएगा ना, थर्टी, काम खत्म। ये करना नहीं पड़ता परीक्षा में, कंपटीशन में जाओगे तो उतना कैलकुलेशन फास्ट करके जाओ कि दिमाग में सारा कैलकुलेशन करो, पटक दे उत्तर दो झट से।
अभी तो यहाँ हम हल करवा रहे हैं बिल्कुल बच्चों जैसे, तो ये सब कुछ कर रहे हैं यहाँ पे। एग्जाम में ऐसे सवाल आते हैं सेम टू सेम। फिलहाल इन सभी टॉपिक से बहुत कम आते हैं, लेकिन आपका जैसे प्रतिशत हो गया, लाभ हानि हो गया, ब्याज वाले हो गए, उन सब का बहुत ज़्यादा रोल रहता है। बट इसमें से भी आ सकता है, सिलेबस में है, तो इसको इग्नोर नहीं करना। उनचास एक पचास और सात ये हो गया सत्तावन। ठीक है भैया, सत्तावन में तीन चार तीन जोड़ना है, जोड़ लो, सात तीन दस, पाँच चार नौ, तीन एक चार, चार सौ, और गुणा ये कितना हो जाएगा टोटल तीस। चार तीन का गुणा करो बारह, तीन ठी जीरो चिपका दो, हो गया आंसर बारह हजार। क्लियर? नीलम कुमारी बहुत अच्छा, तुलसीदास प्रजापति वेरी गुड, कृष्णा कुमार समझ में आ रहा है भाई साहब? बारह हजार चार सौ आएगा क्या? कहाँ से? बारह हजार आएगा, ओनली बारह हजार। चलो चलो अगले सवाल की ओर आगे बढ़ते हैं। सिर्फ पढ़ाई पे ध्यान देंगे, बार बार बोल रहा हूं, कोई बातचीत करता मिला तो तुरंत ब्लॉक करेंगे, बिल्कुल सख्त निर्देश, सिर्फ पढ़ाई। समगुणनखंडों का योग कर लोगे पक्का आप, कोई बड़ी बात तो है नहीं इसमें। इसके बाद विषम वाला करेंगे। आइए, समगुणनखंडों का योग यहीं से स्टार्ट करो भैया। पांच की घात जीरो, पांच की घात एक, पांच की घात दो, इंटू दो की घात जीरो, दो की घात एक, दो की घात दो और दो की घात तीन। ठीक है, सम वाले में यही आसानी है कि हमें ये छोड़ देना होता, याद रखना, सम गुणनखंडों वाले में इसको छोड़ दोगे। पांच की घात जीरो का मान एक, किसी भी चर अचर का मान जीरो, अगर सॉरी घात जीरो होती है तो मान एक होता है। ठीक है, ये दो की घात एक का मान दो, दो की घात दो का मान चार, दो की घात तीन का मान आठ, पच्चीस पाँच तीस एक इकतीस, और ये चार दो छः, ये चौदह हो जाएगा। गुणा कर लो, फोर्टीन वन जा फोर्टीन का फोर, फोर्टीन थ्री जा फोर्टी टू, चार सौ चौंतीस ना।
रवि जी बहुत अच्छा, वेलकम। रानी रावत जी बहुत बहुत स्वागत। वंश शर्मा, थोड़ा वीडियो पीछे करके देखना आ जाएगा। एक बार सभी ये बता दो मुझे आ गया समझ में, कितने बच्चे एप्लीकेशन वाले हैं इसमें। देखिए एक सीक्रेट बताऊं, जो बच्चे PVR study app वाले हैं, हो सकता है इसमें भी वो देख रहे हों, क्योंकि बहुत सी क्लासें हैं, हम एज ए डेमो हर जगह पब्लिक करते हैं। उनके लिए एक जानकारी है कि कोई भी बैच जो इस लेवल की होगी, हम कोशिश करते हैं संयुक्त बैच इकट्ठा पढ़ाने का। तो उनको अगर सबको बच्चों को एक में जोड़ा गया है तो आपको हैरानी नहीं होना चाहिए, सिर्फ पढ़ाई पे ध्यान देना है, ठीक है। आपको पिछले आठ भाग मिल गए हैं यूपी पुलिस मैथ के, तो कोई टेंशन की बात नहीं है। कहीं भी देखो आप, हो सकता है कुछ क्लास यूट्यूब पर मिल गया हो, इंस्टाग्राम फेसबुक कहीं मिल गया हो। एप्लीकेशन में तो आपको इकट्ठा मिला है, आपने वहाँ फीस जमा किया है, बाकी कहीं भी मिले उससे कोई दिक्कत नहीं, आपको पढ़ाई करना ओनली। विषम गुणनखंडों का योग, सम ऑफ ऑड नंबर क्या है? सम ऑफ ऑड नंबर। इसमें थोड़ा सा अलग कहानी है। विषम गुणनखंडों के योग में सम वाले को बिल्कुल इग्नोर कर देते हैं, अनदेखा कर देते हैं, लेकिन सम वाला क्या करता है? सम वाला थोड़ा दयालु टाइप का है, थोड़ा सीधा साधा है, वो सिर्फ दो की घात जीरो को छोड़ देता है, बाकी सबको लपेट के चलता है। लेकिन ये थोड़ा बेईमान टाइप का भी सम वाले में, ये इसको पूरा पूरा छोड़ देता है, एकदम साइड कर देता है। तो इसमें क्या करते हैं भैया, जो विषम संख्या है उसी का पूरा पूरा हिसाब करते हैं, वही आंसर आता है, ये बस खत्म। सम वाली संख्या को शुरू में ही छोड़ देते हैं, पूरा कुछ नहीं करते हैं। चलो पांचवा बताओ इसी हिसाब से। चलो अर्चना कुमारी आ रहा समझ में, नटवर पांडे सबको आ रहा है? देखो कमेंट सिंगल पे होता है तो सबको एक दूसरे का कमेंट नहीं दिखता है, ठीक है, प्राइवेट कमेंट होते हैं, तो इसलिए इस चक्कर में ना रहें कि काहे को आप किसी और को बोल रहे हैं, हमारा नहीं बोल रहे हैं, और वो इंसान तो यहाँ है ही नहीं दूर दूर तक। सिंगल पे कमेंट का ऑप्शन होता है, उसमें हम और वो दो ही लोग देख सकते हैं, सुन सकते हैं, तीसरा नहीं। ये फीचर होता है आपके अंदर एप्लीकेशन में। चलो।
अब इसमें क्या करा, विषम गुणनखंडों का योग, यानी सम वाली संख्या से हमें कोई मतलब नहीं, इसको छोड़ देंगे। तो तीन की घात जीरो, एक, दो, खत्म। अगले में आ जाओ, पाँच की घात जीरो, पाँच की घात वन, पाँच की घात टू, पाँच की घात तीन। तीन घात जीरो का मान एक, तीन घात वन का मान तीन, तीन घात टू का मान नौ, पाँच घात जीरो का मान एक, पाँच घात एक मान पाँच, पच्चीस। ये सिर्फ और सिर्फ विषम संख्याओं को मैंने लिया, सम संख्या वहीं छूट गई, ठीक है। विषम गुणनखंड जब निकालेंगे तो सम वाली संख्या को पूरा पूरा छोड़ देते हैं, इग्नोर कर देते हैं। बढ़िया, चलो इनको जोड़ेंगे, इनको भी जोड़ लो। एक सौ पचास, छः छप्पन, एक सौ छप्पन। कहीं जोड़ने घटाने में कोई दिक्कत है बताना। तेरह छक्का अठहत्तर होता है क्या? कहेंगे आता ही नहीं है। थर्टीन सिक्स जा सेवेंटी एट का एट कैरी आया कितना सेवन, थर्टीन फाइव जा सिक्सटी फाइव, और सिक्सटी फाइव में सेवन जोड़ो तो बहत्तर, हासिल सात, तेरह कम तेरह, तेरह सात बीस। आंसर बढ़िया समझ में आ रहा है। ऋषि चौहान बेटा निकल लो यहाँ से, भाग लो तुरंत, भागो तुम, चलो <clears throat> इनको ब्लॉक करिए। ठीक है, बहुत अच्छा, वेरी गुड। <clears throat> आंचल, अर्चना, पंकज, नीलम, बहुत अच्छा, मनी, ठीक है। अगला जवाब दीजिए छः नंबर, छः नंबर जवाब दीजिए जल्दी से फट से। मैं बोलता हूँ, मेरा एक ही सिद्धांत है, मैं एक लोग को पढ़ाऊंगा जो बिल्कुल दिल से पढ़ेगा। देखो मेरी ना बड़ी गड़बड़ आदत है, मैं सुनता कम हूँ सुनाता ज़्यादा हूँ, ये मेरी गड़बड़ आदत है। आपने देखा होगा पिछले एजुकान में गया था, उधर कई बार मीटिंग में गया था बड़े बड़े लोगों के साथ में, मुझे पता था उससे काफ़ी मुझसे बहुत बड़े हैं, लेकिन मैं सुना कम बोला ज़्यादा। मुझे बाद में वीडियो देख के खुद बुरा लग रहा था, इसलिए मैंने काफ़ी वीडियो पब्लिक नहीं किया। और तुम लोग यहाँ क्या करते हो, कमेंट में बतियाते हो, हम तुमको देखें बैठ के, मतलब पढ़ाए वढ़ाए ना।
तो सिर्फ पढ़ाई ओनली। चलें आगे, चलो कितने लोग कर लेंगे इसको एक बार ईमानदारी से बताओ, हाथ उठाओ। कर लेंगे सभी? आसान है ना। विषम गुणनखंडों का योग, इसका मतलब इसमें जो सम वाले पार्ट हैं ये सब खत्म हो जाएंगे, इनका कोई रोल नहीं है। हमें सिर्फ इसको लेना है और इसको लेना है, बस, सम वाला खत्म। तो जीरो वन टू, ये जीरो वन, ये two, one seven forty nine, one three and nine, बस खत्म। कितना आसान है ना, बहुत अच्छा, वेरी इजी। सबको आ रहा है, कोई बातचीत नहीं करेगा, ओनली पढ़ाई, ठीक है। चलो उनचास एक पचास सात सत्तावन और ये नौ एक दस तीन तेरह, भाई साहब कई लोग उड़ा, तेरह न मेरा, तेरह सत्ते इक्यानवे हासिल आया नौ, और तेरह पच्चे पैंसठ, पैंसठ दस पचहत्तर, एक ठीक कम कहता चौहत्तर। बढ़िया। अगला बताओ, विषम गुणनखंडों का योग, सम गुणनखंडों का योग, विषम गुणनखंडों का योग, मुझे लगता है लास्ट सवाल होगा ये। जल्दी करें, जल्दबाजी नहीं। वेरी गुड बच्चा पार्टी, बहुत अच्छा, मस्त चल रहा है सब एकदम नंबर एक का ना, मजा आ रही ना। ये एग्जाम लेवल के सवाल हैं, अब तक जीरो लेवल होता था, अब जीरो लेवल नहीं, ये जीरो लेवल से ऊपर लेवल है। आप चाहे यूपी पुलिस का एग्जाम की तैयारी कर रहे हो, या lekhpal, या एमटीएस, या ssc cchsl, cgl level का नहीं है, सीएचएसएल जो ट्वेल्थ लेवल का एग्जाम है, इसी लेवल के सवाल आते हैं, लगभग लगभग इसी लेवल के आते हैं। विषम गुणनखंडों का योग की बात हो रही तो सम वाला तो खत्म कर देंगे, बात खत्म। तो तीन की घात दो को हम ऐसा लिख सकता हूं, पांच की घात तीन को हम ऐसा लिख सकता हूं, एक धन तीन धन नौ। अभी ये मिला था कहीं यही सवाल, क्या लग रहा है मुझे?
इसको जोड़ लिया, नौ एक दस तीन तेरह, इनको जोड़ो, ये डेढ़ सौ, भैया एक सौ छप्पन। पीछे कहीं कुछ गलत हुआ था क्या? एक मिनट रुको, कुछ छूटा था शायद। नहीं छूटा नहीं है, मुझे लग रहा था छूटा था बट छूटा नहीं, ठीक है। यही मैं सोच रहा था केवल छप्पन लिख दिया था क्या। आइए गुणा करते हैं। थर्टीन सिक्स जा कितना होगा जानते हो? अठहत्तर, सेवेंटी एट। सेवेंटी एट का यहाँ एट लिखोगे, करिए आएगा आपका सेवन। अब तेरह पचे पैंसठ, पैंसठ पाँच सत्तर दो बहत्तर, हासिल कितना आया सात, और तेरह कम तेरह, तेरह सात बीस। ए भाई आई हूँ मैं, ये होता है वो सवालवा मिलाने दो तो एक ठोरे में और आया था, रुको, दोनों सेम नहीं था ना। ये सात नंबर सवाल है, आ, पाँच नंबर और सात नंबर दोनों में अंतर था। इसको ध्यान से देखो, ये चार अंक में है, तीन की घात दो, पाँच की घात तीन और दो का तीन, दो चार। इसमें देखो थोड़ा अलग था, तीन का दो और पाँच का तीन था ये, तीन का दो और पाँच का तीन, मतलब लगभग जो हल हुआ वही था, बाकी सम वाला कट गया। अगला सवाल की ओर आगे रुक करिए, चलिए भैया जल्दी करें। कहाँ जोड़ना है? हाँ ये अंदर में सबको जोड़ना है, हाँ हाँ अंदर में सबको आपस में जोड़ना है, अलग अलग पद का गुणा करना है। इसका जो योग आया इसका जो आया गुणा करेंगे। ऐसे तो इसमें भी हुआ था ना, ये जुड़ा था पूरा पूरा, ये पूरा जुड़ा था, ये जुड़ा था, इनका गुणा हुआ था दोनों का बस। अगला बताओ, चार से पूर्णतः विभाजित है। अब प्रैक्टिस कर लो थोड़ा सा, थोड़ा सा प्रैक्टिस कर लेते हैं, जल्दी करें। जिनको लगता है कि आठ नंबर सवाल में जवाब है ये वाला, वो कमेंट में लिखें आठ सी। जिनको ये लग रहा है वो आठ ए लिख दें। ये पूरी संख्या नहीं उतारना है आपको, सिर्फ ए बी सी ले बताना है बस। चलो देखो बाबू, जो चार का विभाज्यता नियम होता है उसमें लास्ट की जो दो संख्याएं हैं, लास्ट के अंतिम दो अंक वो चार से फुली डिवाइड होने चाहिए, लास्ट के दो अंक। अगर ऐसा है किसी संख्या में तो वो पूरी संख्या फोर से डिविजिबल होती है। इसमें ऐसा नहीं है तो ये नहीं होगी, इसमें भी नहीं है, इसका भी काम खत्म, ये वाला है। लास्ट के दो अंक 48 है जो कि फोर से डिविजिबल है। अब प्रैक्टिस देखेंगे, प्रैक्टिस। अगर आपने क्लास को लाइक नहीं किया बाबू, यूट्यूब पे या कहीं और देख रहे हो ना, तो लाइक शेयर जरूर करें। और वैसे ये क्लास PVR study app वाली है, मेरी आदत पड़ गई है तो मैं लाइक शेयर बोल देता हूँ, तो इसको लेके भ्रम में ना पड़ा करो कि ये तो काहे को बोल रहे हैं, एप्लीकेशन में तो लाइक शेयर होता नहीं है। तो मैं सिर्फ पढ़ना है बस, अगर मैं बोल देता हूँ इग्नोर करिए उसको, मान लीजिए मेरी आदत है, क्योंकि सत्तर क्लास चलती है यूट्यूब पर तो पंद्रह क्लास एप्लीकेशन में तो आदत पड़ जाती है बोलने की। चलो बताओ नाइन नंबर में नाइन ए नाइन बी या नाइन सी, जवाब दीजिए। Nine A nine B nine C या नाइन डी। चल भैया फास्ट, वेरी फास्ट, चलो चल चल चल, दौड़ दौड़ के दौड़ दौड़ के बताए रहो। मेरा पानी का बोतल कहाँ गया? ठीक है, बढ़िया, good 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 good, very good. अगला बता दा फिर सब ये लगे हाथ, जब ये बताऊता है हाथ है को बता दा, चला दस नंबर बता दा। ठीक है, टेन में बताइए सभी प्राकृतिक संख्याएं परिमेय होती हैं? हम्म, बहुत अच्छा बच्चा। देखिए अधिकांश बच्चों ने बताया, <clears throat> कुछ बच्चों ने शर्माया, कोई बात नहीं, कोई बात नहीं बेटा, बढ़िया है, गुड। ठीक है, अर्चना, वंश, सौरभ, सिंपल, नीलम कुमारी और एयरमैन राज तिवारी।
आइए, सबसे छोटी जो भाज्य संख्या है वो है फोर। फोर के नीचे जितनी भी संख्या है ये कौनो भाज्य नहीं है चच्चा, ना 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 ना, एक को भाज्य नहीं है ये, क्योंकि भाज्य संख्या के लिए वो संख्या एक तो खुद से डिविजिबल हो, दूसरा वन से डिविजिबल हो, तीसरा किसी एक से और हो। इसको मैं आपको बड़े एग्जाम्पल, अच्छे वाले एग्जाम्पल में बताया था कि जैसे आप एक बॉय हो, आपकी कोई महबूबा है, आप हो वो है, तब तो ठीक है, हाँ, तो क्या है, अभाज्य है, ये रिश्ता अभाज्य है। लेकिन अगर उसमें उसका कहीं एक्स्ट्रा अफेयर है तो फिर ये भाज्य हो गया, समझ रहे हो। अब एक्स्ट्रा एक भी हो सकता है, दस भी हो सकता है, सात भी हो सकता है, सत्रह भी हो सकता है, एक्स्ट्रा की कोई लिमिट नहीं होती। वैसे इसमें भी है कि जो भाज्य संख्याएँ हैं उनमें एक्स्ट्रा गुणनखंड होंगे, फैक्टर होंगे एक्स्ट्रा, और वो चाहे एक फैक्टर एक्स्ट्रा हो चाहे अठारह फैक्टर एक्स्ट्रा हो, वो भाज्य ही कहलाती है, ठीक है। जैसे फॉर एग्जांपल यहां पे देखो, जैसे संख्या फोर है, इसका फैक्टर तो वन है और फोर है, इतना तक तो ठीक है, लेकिन इसका एक्स्ट्रा दो है, ठीक है। वैसे अगर संख्या बारह ले लिया, इसका फैक्टर वन है और ट्वेल्व है, ठीक है, इतना बढ़िया है, लेकिन इसके एक्स्ट्रा में एक्स्ट्रा है, इसका दो भी है, तीन भी है, चार भी है, छः भी है, तो भैया एक एक्स्ट्रा अफेयर चार थी। तो मैंने कहा ना, एक्स्ट्रा चाहे एक हो चाहे चार हो, वो एक्स्ट्रा ही माना जाता है। और ऐसी दशमलव संख्याएं भाज्य होती हैं, कंपोजिट नंबर होती हैं, प्राइम नंबर नहीं होती हैं, ठीक है। चलो बताओ अगला टेन नंबर, टेन नंबर बताइए, जवाब दीजिए फटाफट। चलिए, कह रहा कि सभी प्राकृतिक संख्याएं, प्राकृतिक का मतलब होता है नेचुरल नंबर, ऐसे नंबर जिनको हम काउंट कर सकते हैं नेचुरल नंबर कहलाती हैं। कह रहा कि सभी काउंटिंग नंबर रेशनल नंबर होती हैं। क्या? सभी प्राकृतिक संख्याएं, मतलब जितनी भी संख्या हम गिन सकते हैं, काउंट कर सकते हैं, मींस पॉजिटिव नंबर, वो नेचुरल नंबर होती हैं। क्या है भाई, नेचुरल नंबर की तो बात हो रही, मतलब वो रेशनल होती हैं क्या, ऐसा पूछ रहा है।
हाँ होती हैं, होती हैं। काहे को होती हैं? क्योंकि परमीय संख्या से ही तो प्राकृतिक संख्या निकलती है, परमीय संख्या का ही तो एक भाग है ना ये, समझ रहे हो कि नहीं? तो बस जाहिर सी बात है, सिंपल सा है। जैसे हम कहें कि गणित जो है, गणित पूरी गणित परमीय संख्या है, बताओ ये सवाल समझना थोड़ा सा। जैसे मैं कहूं कि पूरी की पूरी गणित जो हम पढ़ते हैं जिंदगी भर सब परमीय संख्या है, तो क्या सही है? नहीं सही है। क्यों? क्योंकि गणित में हम सिर्फ परमीय संख्या नहीं पढ़ते, बहुत कुछ पढ़ते हैं। लेकिन अगर हम कहें कि जितनी भी परमीय संख्या है वो सब गणित का एक हिस्सा है, मतलब गणित है, math है, तो ये सही है ना? क्यों? क्योंकि गणित का ही एक भाग है ना, परमेय संख्या एक चैप्टर है, एक पार्ट है, बस ऐसे ही। Yes, all natural numbers are rational number. चल भैया इलेवन नंबर में आ जाओ फटाफट, चलो। राज तिवारी, अर्चना, बहुत अच्छा। देखिए कुछ बच्चे एक्टिव रहते हैं जो रोज आते हैं, उनका नाम मैं बोल देता हूँ कभी कभी, ठीक है। और जो कभी कभी आते हैं ऐसे भूल चूक के मेहमान, तो वो ऐसे आते रहते हैं। इसमें से जो जो बच्चे एप्लीकेशन में सब्सक्रिप्शन वाले हाथ उठाएं जल्दी से। तुम भी हो, शकल से लग रहे हो। चलो, कह रहा अठारह में कुल गुणनखंडों की संख्या बहुत आसान है। अठारह में कुल गुणनखंडों की संख्या के लिए मैंने बताया था, इसे जुगाड़ बताया, क्या बताया था? दी गई संख्या को पहले घात रूप में लिखेंगे, फिर घातों में एक जोड़ेंगे और फिर उनका गुणा करेंगे। तो 18 में कुल गुणनखंडों की संख्या 6 है। कितनी है? 6 है। नंबर 18 के ऑल फैक्टर्स जो हैं उनकी काउंटिंग 6 है। आओ लगे हाथ इनको हम दिखा भी देते हैं सबूतों के साथ, क्योंकि बहुत आसान है। तो आसान वाला करने में क्या ही तकलीफ है, जीने नहीं दे रहे हैं लोग, पता है तुम्हें। ये मच्छर जो होते हैं ना, इस पर बैठ जाते हैं, ये चलने लगता है, मतलब वो ड्राइव करने लगते हैं इसको, मैं बेरोजगार हो जाता हूँ। इसलिए इनको ना मैं इसी से ऐसे कर देता हूँ थोड़ा सा। आज आ रहे हैं पता नहीं कहाँ से, ये अभी तक गए थे अपने नैहरे। 18 के कितने फैक्टर हैं, कौन कौन से? देखो 1 2 3 6 9 18, खत्म। टोटल हो गए ना 6, गिन लो, बस यही फैक्टर हैं 6। इन्हीं को ट्रिक से उधर निकाल लेते हैं।
आइए, प्रैक्टिस हो रहा है अब, यूपीपी लेवल का सवाल नहीं है सब। स्टार्टिंग में जो था वो परीक्षा लेवल का था, अब बेसिक प्रैक्टिस करवा रहा हूँ थोड़ा सा। बताओ भैया, वृत्त का क्षेत्रफल का सूत्र जल्दी करें, वृत्त के क्षेत्रफल का सूत्र बताएं। अरे वृत्त मीन्स सर्कल, ऐसे होता है ना, वृत्त का केंद्र होता है, इधर त्रिज्या होती है, पूरा खींच दो लंबा सा तो व्यास हो जाता है। हम्म, ऐसे खींच देते हैं तो जीवा हो जाती है, ऐसे जीवा हो जाती है ना, पाई आर स्क्वायर होता है, है ना। बताइए अर्धवृत्त में बना कोण क्या होता है? अर्धवृत्त में बना कोण 180 होता है, 90 होता है, 360 होता है या नॉन ऑफ दीज होता है? क्या सत्यम, बहुत अच्छा। अर्धवृत्त में बना कोण समकोण होता है, बहुत बचपन से पढ़ते आए हो, बुढ़ापी में आ गए हो फिर नहीं याद कर पा रहे हो। समकोण होता है, 90 होता है। फोर्टीन नंबर बताओ, प्रैक्टिस करना बहुत जरूरी है, बेसिक वाला। परीक्षा लेवल का सवाल करवा चुका हूं। बताओ, एक वर्ग की लंबाई पांच सेंटीमीटर है तो क्षेत्रफल बताओ। वर्ग मीन्स स्क्वायर, इसकी लंबाई पांच सेंटीमीटर है तो क्षेत्रफल बताओ। किसी भी बंद आकृति का क्षेत्रफल बराबर लंबाई गुणे चौड़ाई होती है, और वृत्त के सॉरी वर्ग के क्षेत्रफल का सूत्र भी बन जाता है भुजा का स्क्वायर। क्यों? क्योंकि इनकी चारों भुजाएं बराबर होती हैं। तो अगर एक पाँच दिया है इसका मतलब पाँच छः पाँच है सब, ये लंबाई भी पाँच है चौड़ाई भी पाँच है, इसलिए हो जाएगा पच्चीस सेंटीमीटर स्क्वायर। चलिए अगला पंद्रह नंबर में आ जाओ। बहुत अच्छा, पिंकी राठौर, वेरी गुड, काफी सवालों का जवाब दिया इन्होंने। राज तिवारी, सत्यम त्रिपाठी, मोहित सिंह, अजमल अहमद। कह रहा है एक समकोण त्रिभुज एबीसी है जिसमें ए सी थर्टीन है, ए बी फाइव है, तो बी सी क्या होगी? यूपीपी लेवल का सवाल नहीं है, ये बेसिक कंसेप्ट वाला है। एग्जाम लेवल के सवाल खत्म हो चुके हैं, थोड़ा सा मैंने सोचा बेसिक का प्रैक्टिस करवा दूं।
आधार या लंब निकालना होता तो घट के आता पाइथागोरस प्रमेय क्या कहती है? कर्ण का स्क्वायर इक्वल लंब का स्क्वायर धन आधार का स्क्वायर, है ना? तो हमें आधार तो निकालना ये नहीं है, कर्ण निकालना नहीं है, मतलब घटेगा। एक सौ उनहत्तर और पच्चीस घटाओगे एक सौ चौवालीस आएगा, एक सौ चौवालीस का वर्गमूल करोगे तो बारह आएगा, तो ये ट्वेल्व हो जाएगा। डू you know क्या कह रहा था फिर भैया? बीसी पूछ रहा था, बारह हो गया काम खत्म। चलो सोलह नंबर बताओ, बहुत आसान है गुरु, फैक्टोरियल है ये। कह रहा कि फैक्टोरियल फोर का मान बताओ। मजा आ रही कि नहीं सभी, ये बताओ पहले मुझे। मजा आ रही ना खूब कि नहीं? मस्त वाली मजा आ रही ना? पढ़ोगे ना? देखो math एक ऐसी चीज है ना जो दवाई का भी काम करती है, मतलब नींद वाली गोली का, और ये आपकी प्यारी सी मोहब्बत का भी काम करती है। दोनों में अंतर है। ये नींद की गोली का का काम तब करती है जब ये समझ में नहीं आती है, तब बड़ा नींद आती है। जैसे लेकर बैठो ऐसे ऐसे होने लगते हैं, उलट पलट जाते हैं। कभी कभी हम पढ़ाते पढ़ाते सो जाते हैं, किसी को यकीन नहीं होगा, बहुत सारे वीडियो में देखोगे हम ऐसे पढ़ाते पढ़ाते ऐसे सो जाते हैं। और जब आती है मज़ेदार होती है ना, तो बिल्कुल आपकी उस मोहब्बत जैसे हो जाती है जिसमें आंखों में नींद ना दिल में करार वाली हालत हो जाती है। फिर ना तुम रात रात में पढ़ सकते हो। तो इसे थोड़ा मनोरंजक बनाओ, मतलब समझ में आए, सोचो, ठीक है? आसान तरीका करो, फिर देखो मज़ा आएगा, और मज़ा आएगा तो फिर समझ ही रहे हो, बाकी आगे क्या ही कहूँ। चलो फैक्टोरियल फोर का मान होगा भाई साहब फोर थ्री एंड टू, चौबीस आएगा गुरु। सब पढ़ा चुका हूँ तुम्हें, नहीं जानते हो तो फिर क्लास देखो पिछली, तब आएगा। चलो अगला बताओ, कोई डाउट ना इसमें? बढ़िया, बातचीत नॉट अलाउड, दौड़ाक मारेंगे जान लो अगर कोई बात किया तो। चलो देखिए ये टू अपान थ्री है, हम एक काम कर सकते हैं, सिक्स का पावर थ्री कर सकते हैं दो सौ सोलह को आई दो बटा तीन, घात के ऊपर घात जो होती है ना उनका हो जाता है गुणा आई से, तीन से तीन निपट जाएगा, छः का स्क्वायर बराबर छत्तीस हो गया आंसर। कितना आसान ना।
नो डाउट चलो। अठारह नंबर बताओ। जल्दी करो। अमन बाबू लास्ट वार्निंग है तुम्हारे लिए। लास्ट वार्निंग इसके बाद तुमको मैं बहुत नीचे दबा देने वाला हूँ। दोबारा कमेंट नहीं आएगा तुम्हारा। बहुत अच्छा। कह रहा है इसमें इसका क्या मान हो सकता है? देखो ये माइनस में घात है। ठीक है? अगर आपने पढ़ा होगा घातांक का नियम तो आपको अच्छे से पता होगा। नॉर्मली तो ये हो जाएगा नौ बटा पच्चीस, बट ये पलट जाता है तो पच्चीस बटा नौ हो जाता है। बी वाला सही। कौन सा बी वाला? चल भाई उन्नीस नंबर बताओ जल्दी से। नरेंद्र सिंह बाबू नीचे नंबर दिया है ना, उस पर जाके देख लो। या फिर आप यूट्यूब पे ऐसे सर्च कर दो बोल के क्या? Conversion PVR study conversion PVR study जैसे सर्च करोगे मिल जाएगा। उसमें समझाया गया कि आप कैसे किलोग्राम को ग्राम में, मीटर को सेंटीमीटर, डेसीमीटर, डेकामीटर ये सब कर सकते हो। ठीक है, मिल जाएगा। चलो। घातांक का नियम कहता है कि अगर घात के ऊपर घात लगी है ऐसे चढ़ चढ़ के तो इनका आपस में गुणा हो जाता है। तो सो ऑप्शन नंबर बी सही है। कौन सा? बी वाला। लास्ट सवाल है, मेरा सिस्टम डिस्चार्ज हो चुका है। जवाब दीजिए। ये class specially PVR study application वालों के लिए है। अगर आप कहीं डेमो देख पा रहे हैं तो बहुत अच्छी बात है, बढ़िया है, गुड है। नहीं तो आप PVR STUDY ऐप में जाएँ और जीत बैच ज्वाइन करें। जीत बैच के अंतर्गत ये पढ़ाया जा रहा है। ठीक है, गुड। इसमें करड़ी है जो, वो ये वाला है, बाकी सभी करड़ी नहीं है क्योंकि इनका एक पूर्ण संख्या आ जाती है वर्गमूल करने पर, तो ये करड़ी नहीं है। चलिए आगे बढ़ें। उम्मीद है सब बढ़िया है, गुड है। तो अभी मैंने दो टॉपिक लिया है यहाँ पर सामने, इन दो टॉपिक पे हम चर्चा करेंगे। अभाज्य गुणनखंडों की संख्या यानी number of prime factor and number of zero, ये दो चीज हम कवर करेंगे। ठीक है, पहले सवाल में क्या कोई जवाब बता पाएगा? कह रहा है इसमें अभाज्य गुणनखंडों की संख्या कितनी है?
जल्दी करें। बहुत अच्छा, देखिए बहुत आसान है। अभाज्य गुणनखंडों की संख्या वाला बहुत ही इजी है। ए में क्या करना भैया, आपको सारी घातों को जोड़ देना बस, लेकिन ये ध्यान रहे कि ये संख्याएं सब अभाज्य होनी चाहिए। ग्यारह होगा, ठीक है, बहुत अच्छा, वेरी गुड। ओनली पढ़ाई अलाउ है बस, जो बात करेंगे उन्हें भगा देंगे यहाँ से फट से। अगले सवाल में जवाब दीजिए फटाफट, कितना आएगा? बहुत अच्छे, वेरी गुड। देखिए काफी बच्चे एक्टिव हैं, नाम बाद में बोलूंगा, पहले पढ़ाई कर लें, नहीं भाग जाते हैं लोग। चलो कह रहा है इसमें अभाज्य गुणनखंडों की संख्या कितनी है। सबसे पहले आप इनके अभाज्य गुणनखंड ऐसे निकालोगे, तरीका तो मैं बताया ही हूं। पांच एकम पांच, पांच दूना दस, पचम पच्चीस। आप देखिए तो इनके जो संख्या आ रही कितनी आ रही है, चार घात लग रही ना, यानी इसको हम लिख सकते हैं सो we can say five की पावर फोर, और वही घात जो है वही आंसर होती है। तो इनकी अभाज्य गुणनखंड कितने होंगे, फोर। तीसरा बताइए, थर्ड नंबर जल्दी करिए। बहुत अच्छा, राखी कुमारी, वन शर्मा, पंकज सिंह, मोहित, लवकुश, लकी। कह रहा है कि इसमें अभाज्य गुणनखंडों की संख्या, नंबर ऑफ प्राइम फैक्टर, सभी के घात जोड़ लो भैया। देखो ये प्राइम फैक्टर हैं सब, हाँ, चार चार आठ सात पंद्रह, क्या होगा पंद्रह, सभी का घात जोड़ लो, चार सात ग्यारह चार पंद्रह। पहला टॉपिक खत्म हो गया, इसमें कुछ था ही नहीं, कोई दमी नहीं थी। सेकंड टॉपिक में आ जाओ, नंबर ऑफ जीरो, इसमें थोड़ी कहानी है, ठीक है। तो उम्मीद रखें बस, बिल्कुल पढ़ते रहें आराम से, रख हौसला वो मंजर भी आएगा और खुशियों का चलकर समंदर भी आएगा। थक करना बैठे मंजिल के मुसाफिर, मंजिल भी मिलेगी और, और क्या मिलने का मजा भी आएगा। चलो अगला देखो, शून्य कब आता है किसी भी नंबर में, आ, मतलब प्रोडक्ट में जीरो का जन्म कब होता है, क्यों होता है? जीरो का जन्म तब होता है जब पाँच और दो का कहीं गुणा हो, समझ रहे हो ना? हम्म, देखो बताता हूँ। जैसे मान लीजिए मैंने लिखा, कुल मिला के फाइनल क्वेश्चन ऐसे ही है कि जैसे तेरह पाँच बीस इनका गुणा हुआ तो कहा जाए इनके फाइनल गुणनफल में कितना शून्य आएगा, ऐसे क्वेश्चन आएगा, ठीक है। इनके गुणनफल में कुल कितना शून्य आएगा, हमें यही सवाल निकालना है। तरीका बताता हूँ। देखो जीरो तब आता है जब कहीं पाँच और दो का गुणा होता है, ठीक है, क्लियर? अच्छा अब कम क्लियर है। जैसे मान लो मैंने कहा कि यहाँ पर पाँच की घात चार गुणा दो की घात तीन में गुणनफल में कितना शून्य, मुझे ये बताओ, अगर पाँच और दो का एक जोड़ा बना, मतलब या हस्बैंड वाइफ में समझ लो, तो कितना जीरो आएगा? जोड़ा समझना, बच्चे नहीं, ये दोनों मिलेंगे तो एक नया प्रोडक्ट का जन्म होगा। बच्चे तो एक से अधिक हो सकते हैं, किसी के भी अनलिमिटेड हो सकते हैं। कुछ लोग तो कहते हैं भगवान की आशीर्वाद है, ऐसा तो नहीं है, मैं नहीं मानता। चलो आइए फिलहाल फिर पॉइंट में बात करते हैं। तो पाँच और दो के जितने जोड़े बनेंगे उसमें उतने ही जीरो की संख्या बढ़ेगी। जैसे देखो इसमें चार है घात, इसमें क्या है तीन है, या मोटा मोटा ऐसे समझ लो आप, कहीं अगर पाँच और दो की ऐसी मिक्स नंबर है ना, तो पाँच की घात चार है, तीन की कितना है, सॉरी दो की कितना है तीन, जिसकी कम घात है उतने ही जीरो आएंगे उसके अंत में गुणनफल में। बस इसमें घात तीन है ना, इन दोनों के गुणनफल में तीन जीरो आएंगे। बताऊं कैसे? चलो आओ। चार घात का मतलब ये है कि इनको हम पच्चीस गुणा पच्चीस लिख सकता हूं, इनको आठ लिख सकता हूं, तुम्हें कोई दिक्कत नहीं? हाँ क्लियर, बढ़िया। चलो अब पच्चीस चौका सौ पच्चीस अट्ठे होता है दो सौ, तो पच्चीस को अगर हम आठ में गुणा करेंगे दो सौ आ जाएगा, और पच्चीस दूना कितना आ जाएगा पचास, और दो जीरो उतार दिए बगल में, हो गया ना फाइनल, खत्म। तीन जीरो आ गया ना? बोलो, मैंने पहले कहा था तीन जीरो आएगा, देखो तीन आ गया ना, हमने इनको हल कर दिया, समझ गए ना? आप ये समझ लो कि पाँच और दो इनके जितने जोड़े बनेंगे उतने जीरो आएंगे लास्ट में, बस। यहाँ पे एक जोड़ा बना था, इनका गुणा करेंगे दस आएगा, एक जीरो आएगा। यहाँ पर जोड़े कितने बन रहे हैं? कहोगे तीन जोड़े कहाँ बने? भाई साहब इसमें पाँच चार बार शामिल है, इसमें ये तीन बार शामिल है, तो आओ तुम्हें वो भी दिखा देता हूँ। तीन जीरो आएगा वो तो ठीक है, विस्तार से समझ लेते हैं, बाकी चीज़ें तो ऐसे होती रहेंगी, बीच बीच में ऐसे आती जाती रहेंगी।
पढ़ने को तो कहीं से पढ़ लोगे, सिखाते कौन है भैया। देखो पाँच घात चार का मतलब है पाँच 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 पाँच, और दो का कितना है भाई साहब? इनके जोड़े बनाओ, चलो इनका जोड़ा बनाओ भाई, जोड़ा बनना बहुत ज़रूरी है। देखो इधर एक इनका इससे बना दिया, इनका भी जोड़ा बना दो, इनसे बना दो छोटी की चाची से, इनका भी बना दो, इनसे बना दो, इनका कौन जोड़ा नहीं बनाया, रणुआ बच गया इसे। क्या करोगे, बेचारा रहने दो, कोई बात नहीं। आजकल वैसे भी देखो कितने बच्चे पढ़ रहे हैं वैसे। तो कितने जोड़े बने, तीन ना। तो मैंने कहा था जितने जोड़े बनेंगे उसके गुणनफल के अंदर में उतने जीरो आएंगे, और वो सिर्फ हमें पाँच और दो देखना है, बाकी कोनो नंबर से कोनो मतलब नहीं। कंफर्म? चलो अब यहाँ पे देख लो, वही कहानी यहाँ पे लिखी गई है। किसी भी गुणा के गुणा में जितने जोड़, जोड़ नहीं जोड़े, गुणा में जितने जोड़े दो और पाँच के होंगे उसमें उतना ही शून्य आएगा। जैसे इसमें दो गुणे तीन, पाँच गुणे दो में दो और पाँच के कॉमन जोड़े दो हैं, अतः इनके गुणनफल के अंत में दो जीरो आएगा। क्लियर? अगला जवाब दीजिए। राजगुप्ता बाबू तुम अभी यहाँ निकल लो, कल आना कल, ठीक है। हाँ अभी फिजिक्स नहीं पढ़ा रहे हैं। कविता मौर्य बहुत अच्छा, वेरी गुड, ठीक है। निधि जी नमस्ते, बहुत अच्छा बच्चा। देखो कुछ बता रहे हैं कुछ लोग, उसी में टांग खींच रहे हैं, कोई बात नहीं, चलो पढ़ लो पढ़ लो। ये तो कह रहा है कौन ना सर एक का जोड़े काहे बनते हैं, ढेर सारे जोड़े काहे नहीं बनते हैं। पढ़ लो नहीं तुम्हारा एक को जोड़ा नहीं बनेगा, हम्म एक को नहीं बनेगा, ऐसे रह जाओगे। देखो इधर, तो इसमें क्या है, कह रहा कि गुणनफल के अंत में कितने शून्य आएंगे। पहली बात तो हमें दो और चार के अलावा और किसी से कोई मतलब ही नहीं है। जैसे तुम देखो ना किसी से तुम्हारी बड़ी गहरी वाली मोहब्बत हो जाती है स्कूल कॉलेज में, तो अगर आपका वो नहीं आया अगला, तो आपकी नज़र बार बार उसको खोजती है। लेकिन क्लास में तीन सौ में से अगर दो सौ बच्चे भी नहीं आए तभी तुम्हें कोई फर्क नहीं पड़ेगा। लेकिन तीन सौ में से टू नाइन्टी नाइन आ गए, अगर वो नहीं आई अकेले तो लगता है कुछ आया ही नहीं आज क्लास में, है ना? समझ रहे हो कि नहीं? तो मतलब तुम्हें एक से रहता है ना उसी से, वैसे इसमें क्या है, तुम्हें मतलब सिर्फ और सिर्फ दो से है। जमाना बदल गया ना, अब एक से नहीं दो से, पाँच और दो से। कितना भी गुणा बड़ा सा हो उसमें आपको सिर्फ दो और पाँच खोजना है बस, बाकी कोई मतलब नहीं, सबको काट दो, कोनो मतलब नहीं।
लोग सोच रहे हैं बहुत खोजे हो सर जी, नहीं ऐसी बात नहीं, मौका नहीं मिला मुझे इतना। चलो, तो इसकी चार घात है, इसकी दो घात है। जिसकी घात कम है उसके गुणनफल के अंत में उतने ही जीरो आएंगे, जीरो गुणनफल के अंत में उतने ही शून्य आएंगे। चलो, तो यहाँ पे आंसर होगा दो। भाई साहब इनके जोड़े दुइये बनेंगे, आंसर दो आएगा। इसमें कोई ऑप्शन सही नहीं, सब गलत है। क्लियर? बढ़िया। अभी पढ़ाई पे ध्यान दो, ओनली पढ़ाई, वरना अभी तभी हो जाओगे। हम्म, चलो भैया अगला पांच नंबर बताओ, चलो जल्दी करें। Five number Alok, very good. चलो तो इसमें शून्यों की संख्या कितनी होगी बताना भैया जल्दी से। अगर तुमको लगता है कि इसमें दो ही होगी तो तुम कमेंट में चुप्पे से लिख दो पांच सी। अगर आपको लगता है कि नहीं चार ठू होगा तो लिख दो पांच बी। ऐसा तो लिखना है। देखो देखो कुछ लोग कितना शर्मा रहे हैं, कुछ शर्मा रहे हैं, कुछ बड़ा बेशरम है। शर्मा इसलिए रहे हैं उत्तर नहीं लिख रहे हैं, बेशरम इतना है कि फालतू काम कर रहे हैं। चलो आ, आठ और पाँच, इनको जरा देखो। अगर हम आठ को दो का घात तीन लिख दें तो इसमें कोई बुराई नहीं, और बाहर तीन घात लगी थी लगा दो, पाँच की घात चार, हम इनको दो और पाँच के रूप में ले आए। आपको पता है घातों घातों का गुणा हो जाता है, तुम्हें अच्छे से पता है। दोनों में जिसकी घात छोटी है उतने ही शून्य होंगे इनके गुणनफल के अंत में। तो ये चार छोटा है यानी आंसर आ जाएगा फोर। इनके गुणनफल के अंत में चार जीरो हो। गुणा करके देख लो, आठ ढाई चौसठ से पाँच सौ बारह, पाँच सौ बारह को छः सौ पच्चीस में गुणा करो। बढ़िया, कोई डाउट ना किसी को? बात करने वाले को ब्लॉक करिए, हाँ एकदम ब्लॉक करिए, जिंदगी भर के लिए परमानेंट करिए। आइए छठवां में चलिए। इसमें क्या होगा, क्या आएगा जरा बताओ भैया। आसान है ना, बहुत इजी है, वेरी इजी। प्रीति बहुत अच्छा, Pratiksha Gupta very good, Pankaj, Shobhit, Nidhi very good. देखो अगर कोई किसी का नाम लेके कमेंट करा तो आप बिल्कुल परेशान ना हुआ करो, उनको ना हम पटक पटक के मारते हैं। मिलने तो, तो देखने, नजर तो पड़ने दो किसी की।
बता दिया बस कि हाँ मुझे परेशान कर रहा है। इन्हीं के लिए तो हम खड़े हैं यहाँ पे। कूड़ादान हमारा बहुत बड़ा है, उसी में फेंक देते हैं, चले जाते हैं। चलो, कह रहा है इसमें शून्यों की संख्या कितनी है? सिर्फ और सिर्फ आपको पांच और दो के जोड़े बनाने हैं बस। चलो भाई साहब अट्ठारह, पच्चीस, छत्तीस, इसमें अगर हम दो निकालेंगे तो एक ही दो आएगा। हाँ, आ, दो गुणा तीन घात दो यानी नौ दूना अठारह, ठीक है। इनको अगर हम देखें तो पाँच घात दो होगा, इनको अगर हम देखें तो दो का घात दो यानी चार और तीन घात दो। बोल भैया, दो दूना चार, तीन त्रिका नौ, नौ चौक छत्तीस, ठीक है। इनमें जोड़े फाइनल देखो कितने बनेंगे, दो की घात एक, दो की घात दो, फाइनल सब जुड़ेंगे तो दो का घात तीन, पांच की घात सिर्फ दो है एक जगह, यानी कि छोटी घात क्या है, दो है। यही तो देखते हैं ना कि उसके कुल फैक्टर में पांच और दो की कितनी संख्या है, और फिर पांच और दो की घातों में किसकी घात छोटी है, जिसकी छोटी है उसके गुणनफल के अंत में उतने ही जीरो आते हैं। बात खत्म, आंसर आएगा दो। चलो भाई सात नंबर में आ जाओ। ओनली पढ़ने वाले कुछ बच्चे कहते हैं सर इस क्लास में बच्चे कम काहे को आते हैं। अरे गधा, तुम्हारा ना भगवान को मनाने का तरीका अच्छा था, भगवान ने तुम्हें आशीर्वाद दे रखा है, पता है काहे को। और तुम ये बताओ कि समथिंग साठ हजार दो सौ चौवालीस वैकेंसी आई थी और उसमें फार्म कितना पड़े थे पता है तुम्हें? इससे प्लस देखना, ध्यान देना, इसके प्लस फॉर्म पड़ा था, मतलब समझ लो कि एक सीट के पीछे समथिंग अस्सी बयासी बच्चे हैं, यानी आपको एक सीट लेने के लिए इस अगर एक ही एग्जाम्पल बताएं यूपी पुलिस की वैकेंसी में तो कम से कम सैकड़ों लोगों को फॉर एग्जाम्पल आपको पीछे करना होगा। अगर आप सौ लोगों को पीछे करोगे, हराओगे, तब एक सीट मिलेगी। भाई साहब कहाँ हो आप? तुम्हें क्या लगता है हर कोई पढ़ेगा क्या? अरे वो हारने वाले इसी में तो होंगे, तो कोई दिक्कत नहीं है। अगर दो सौ बच्चे भी लाइव हैं तो कोई दिक्कत नहीं है, बहुत अच्छी बात है। हम कहते हैं दो सौ नहीं बीस होते तो बहुत बढ़िया है, सबका सिलेक्शन थोड़े होने वाला है। मैं आपको एक कड़वी सच्चाई बताऊं, PVRstudy application में हर दिन दस बीस चालीस पचास सौ बच्चे सब्सक्रिप्शन लेते हैं। कुछ ऐसे भी नमूने हैं जिनको मैं प्रणाम करता हूं, उन्हीं की वजह से मैं आज जिंदा हूं। वो हर महीने मतलब तीन महीने छः महीने रिन्यू करते रहते हैं, पेमेंट करते रहते हैं, पढ़ते नहीं। क्या नहीं पढ़ते हैं? क्योंकि पढ़ लेंगे दोबारा फिर रिन्यू नहीं करना पड़ेगा, फिर मुझे पैसा भी नहीं मिलेगा। वो कहाँ नहीं पढ़ते? क्योंकि माँ बाप की बिगड़ी औलाद है, पैसा बहुत है, तो मुझे कोई दिक्कत नहीं है। हाँ समझ रहे हो कि नहीं?
कुछ सीखो इनसे। तो आप पढ़ना शुरू कर दो जिससे आपको दोबारा से रिन्यू वगैरह न करना पड़े, सब्सक्रिप्शन वगैरह, टाइम ना खराब हो, और उनका सिलेक्शन भी नहीं होगा, उनका सिलेक्शन भी नहीं होने वाला क्योंकि पढ़ ही नहीं रहे। तो ये मत कभी सोचा करो कि बच्चे कम काहे को है, भीड़ कम काहे को है, तुम अकेले पढ़ रहे हो, बहुत अच्छी बात है। चलो, इनके गुणनफल के अंत में कितने शून्य होंगे? सेवन नंबर है, अगर इसमें एक आंसर आता है तो आप कमेंट में लिखो सेवन ए, अगर तीन आ रहा है तो आप कमेंट में लिखो सेवन सी। जल्दी करें। बहुत अच्छा। सबसे पहला जवाब नीलम कुमारी ने दिया है, फिर प्रतीक्षा गुप्ता, प्रीति यादव, आलोक यादव, निधि, शुभम, मोहित। बहुत आसान है। देखो इसमें ट्वेंटी है और फोर्टीन है एंड फिफ्टीन है। इसमें ट्वेंटी में देखो चार पंचे बीस होता है, यानी हम दो का घात दो लिख सकते हैं, पाँच की घात एक। चौदह में हम दो का घात एक लिख सकते हैं, सात की घात एक। आप देखो पाँच की घात एक और एक, ये हो जाएगा दो, और दो की घात तीन, दो की घात तीन और पाँच की घात दो, तो फाइनली इनके गुणनफल के अंत में दो ही जीरो आएगा। क्या आएगा? दो जीरो। कुछ लोग को लग रहा है भौकाल मार रहे हैं, चलो छोटा सा हल करके दिखा देता हूं तुम्हें। देखो ना सेकंडों में, देखो दो जीरो आएगा, दो जीरो। आओ देखो कैसे, पंद्रह चौका साठ हासिल छः, पंद्रह एकम पंद्रह, पंद्रह पाँच बीस एक इक्कीस। लो देखो इक्कीस का दो में गुणा करो बयालीस, और दो जीरो बचा चिपका दो ला के बगल में, खत्म। दो जीरो आया कि नहीं आया? इसीलिए कहते हैं ट्रिक कभी फेल नहीं होती। ठीक है बाबू, तुम एक थोड़ा नकाशा डार नाम रखे हो, कूड़ा कबड़ा मिला के सही कर लो। लास्ट मुझे एक ही बात समझ में आ रहा, बॉय, और शुरू में कूल, उसको नाम रख लो अपना, है? नाम रख लो, नहीं दोबारा कमेंट में नहीं पढ़ूंगा कभी। चलो आगे बढ़े। Cool boy, hot boy, cute girl, hot girl, ये सब नाम है इनके, ऐसे ऐसे कमेंट आते हैं। मेरे मुंह को मुंह से बोलना नहीं चाहिए ना। और भी पता नहीं क्या क्या रख लेते हैं। मैं बोलूं तो कैसे बोलूं, मतलब दिशा ही बदल जाती है। चले आगे। बहुत अच्छा। आठ में किनको लग रहा है कि बी है? जिनको लग रहा है नाइन जीरो होंगे वो कमेंट में आठ बी लिखेंगे। जिनको लग रहा है कि सात जीरो होंगे वो लिख देंगे आठ ए। खत्म।
आगे चलें, चलो देखो। तो अब ये क्या है, बत्तीस, तेरह, पचास। देखो बत्तीस को हम सबको कुल मिला के हमारा एक का उद्देश्य है कि इनको दो और पाँच के रूप में तोड़ेंगे, उसी नज़र से देखेंगे। जैसे मैंने कहा ना कि आपकी कॉलेज में कोई ऐसी थी अच्छी सी जिसे आप बहुत देखते थे, चाहते थे, तो कॉलेज में भले सब आए हैं, अगर तीन सौ लोगों की संख्या है, टू नाइन्टी नाइन आए हैं, तो तुम्हारा मन वहाँ आने लगता था, तुम्हारी नज़र एक एक को खोजती थी कुल। हम्म और बाकी अगर किसी दिन सौ लोग नहीं आए, दो सौ नहीं आए, लेकिन वो आई तो, तो कोई दिक्कत नहीं, कोई फर्क नहीं पड़ता। वैसे हमें दो सौ तीन सौ से नहीं मतलब, हमें पूरे सवाल में सिर्फ दुइये खोजना है, क्या एक दो को एक पाँच को, हमारी नज़र केवल उसी पर रहनी चाहिए। बाकी कोई भी है इसमें कितना बड़ा गुड़ा है उससे कोनो मतलब नहीं। आपको क्या खोजना है, सिर्फ दो और पाँच बस। तो इसके अंदर दो कितना होगा, देखो आठ चौक बत्तीस, भाई साहब दो दूना चार दूना आठ दूना सोलह दूना बत्तीस, पाँच घात, ये के पाँच घात यानी हमारा दो बार जो है पाँच बार शामिल है, इनमें एक को बार नहीं शामिल है। इसमें देखो तो कितना बनेगा ये, हम्म पच्चीस दूना पचास, दो के घात एक और पाँच घात दो बनेगा हमें। अब यहाँ अगर आप देखो तो दो का घात यहाँ पाँच, यहाँ एक, तो यानी दो का घात फाइनल छः और पाँच की घात कितना दो, पाँच की घात दो, यानी आंसर दो आएगा। ऐसे भी आप समझ लो, अगर इनको बॉय मान लो, इनको गर्ल मान लो, ठीक है, इनको गर्ल मान लो, इनको बॉय मान लो, गर्ल की संख्या कम है, बॉय की संख्या ज़्यादा है, तो ये बताओ जोड़े कितने बनेंगे, कितने जोड़े बताओ भाई साहब। मान लो चलो ब्याह करवाना है, इनका शादी करवानी है, तो कितनी शादी होगी? ये तो छह हैं, ये दो हैं, शादी कितनी हो सकती? दुइये हो सकती है, क्योंकि दुइये जोड़ा बनेगा, अकेला थोड़ा ब्याह होता किसी का। ऐसे होता तो फिर तुम्हारा हो गया होता अब तक, और पढ़ोगे नहीं तो कभी नहीं होने वाला, जान लो। लड़कियों का तो कहीं ना कहीं हो भी जाएगा। अरे डूब मरो लड़कों, तुम शर्म करो थोड़ी, ये तो बेरोजगार भी रहेंगी तो कहीं ना कहीं हो ही जाएगा, बस थोड़ा लीपा पोती किए रहे, तुम्हारा तो कोई नहीं पूछने वाला है। हम्म समझ रहे हो? चलो तो आंसर कितना आएगा, दो। गुणा कर लो पूरा पूरा, चाहे तो करके देखो, पूरा पूरा मल्टीपल करके देखो, दो ही आएगा। नहीं कहो तो गुणा करके दिखा दूं मैं, तेरह दूना छब्बीस कर लो पूरा, तेरह दूना छब्बीस हासिल दो, तेरह तिया उनतालीस, एक चालीस, दो बयालीस, सही है ना?
पाँच से गुणा करो, पाँच, देखो एक ज़ीरो ये, और पाँच छंग एक तीस का ज़ीरो, हाँ फिर आया तीन, और पाँच दूना दस, तीन तेरह, पाँच चौक बीस का कैसे हो गलो पकड़ो भैया, चलो देखो तीन दो जीरो आया ना, कितना आया दो ना, दो जीरो आया ना, ठीक है चलो आगे बढ़े। कोई कह रहा बेइज्जती हो गई, बेइज्जती वाली बात नहीं, सच्चाई यही है, सच्चाई यही है। जानते हो, सुने हो कि नहीं वो लाइन? कैसे उसे नौकरी मिल गई इसलिए वो ब्याह ही नहीं गई, और वो और वो बेरोजगार रहा इसलिए वो भी ब्याहा नहीं गया। कुछ समझा कि नहीं? लड़कियों को अगर नौकरी मिल जाती है तो उनकी शादी रुक जाती है, तो चार छः साल वो चाहे करें चाहे ना करें, लेकिन नहीं मिली तो भैया जल्दी घर वाले हटाओ हटाओ, बड़ा मुसीबत बनती जा रही होता है ना। लड़कों में नौकरी मिल गई अगर तो रिश्ते आने शुरू कल से, जल्दी हो जाएगी, अगर नहीं मिली तो पता नहीं भगवान ने बनाया भी था कोई कि नहीं उसके लिए, हो वो ना करेगी। ये दो अंतर होता है। अगर लड़की को शादी नौकरी मिल गई तो उसकी शादी रुक सकती है, और लड़के को अगर नहीं मिली तब उसकी रुक सकती है। लड़की का तो मान लो नौकरी मिल गई तो रुक सकती है, वो जब चाहे तब करे, फिर दो चार साल बाद। लेकिन लड़का का अगर रुक गई ना तो रुकी रह जाएगी, फिर उसके चाहने से नहीं होने वाला। कितना अच्छी बना रखे हो, अफेयर बढ़िया वाला चल रहा है, लास्ट में यही बोलेगी गवर्नमेंट जॉब वाला पापा लेके आएंगे अच्छा बढ़िया घर से, तो कहेगी बाबू पापा नहीं मान रहे हैं, बाकी तो तुमको हम दिल जान से चाहते हैं, लेकिन अंदर अंदर सोच रही है बेरोजगार आदमी क्या करेगा यार। 95% केस में ऐसा ही होता है, 5% केस में कोई ऐसा हो तो मत उसका एग्जाम्पल देना कि उनकी अपवाद हर जगह होता है, ठीक है। 95% में ऐसा ही होता है, एग्जाम्पल मेरे पास भी बहुत सारे हैं अगर किसी को लग रहा हो तो, ऐसे थोड़ा बोल रहा हूँ। चलो तो इसमें कितना आएगा? इसमें कोई जीरो नहीं आएगा क्योंकि इसमें दो और पांच का कोई जोड़ा ही नहीं बनेगा। चलो दस नंबर में बताओ, टेन नंबर कह रहा है इसमें शून्यों की संख्या कितना है, है ना गजब का सवाल, कितना है इसमें शून्यों की संख्या एको नहीं है। कहोगे है तीन दिखा तो है नहीं, जो लास्ट में जीरो होता है वो माना जाता है, लास्ट में कोई शून्य नहीं है इसमें, लास्ट में थ्री है, तो इसमें आप कहोगे कोई भी शून्य नहीं है इनमें। अच्छा इनमें कितना शून्य होगा?
क्वेश्चन नंबर डाल के कमेंट करो, ऐसे हवा में नहीं ए बी सी डी, ठीक है। अगर ग्यारह नंबर बता रहे हो, इसमें लग रहा है आपको बी सही है, तो आप कमेंट में ग्यारह बी लिखेंगे, ना कि बी लिखेंगे अकेले। और कुछ इससे भी एक लेवल आगे चले जाते हैं, बी नहीं लिखते, बी बी लिखते हैं डायरेक्ट। इतनी भी क्या जल्दी है, हाँ? चलो बहुत आसान है। देखो भैया पैंतीस और जीरो है एम एम दो जीरो है, इनके गुणनफल के अंत में कितना जीरो आएगा, बड़ा आसान होता है। पहली बात तो एक जीरो ये है, दो ये है, तो फाइनल में तीन जीरो तो आएगा ही। दूसरा और पैंतीस का दो में गुणा करोगे, आप पैंतीस दो का छोड़ो, तुम्हें देखो पाँच और दो के कितने जोड़े बन रहे हैं, तो एम एक दो है, एम एक पाँच है, एक का जोड़ा है, यानी एक जीरो और बढ़ जाएगा बस। वैसे देख लो पैंतीस का दो में गुणा करोगे सत्तर आएगा, सत्तर में एक जीरो आएगा, तो आप एक और लिख लो बस, होएगा चार जीरो। कितना? चार जीरो आएगा। बढ़िया। पंकज बाबू कोई भी इंक्वायरी है नंबर पर संपर्क करो, नीचे नंबर चल रहा है ना। चलो अगला ट्वेल्व नंबर बहुत आसान आसान है ये, लेकिन एग्जाम में इस लेवल के कभी कभी ऐसे आ जाते हैं भूल चूक से। ये परीक्षा लेवल का है, यूपी पुलिस का क्वेश्चन। अरे सब नहीं एग्जाम लेवल के हैं, ये भी एग्जाम लेवल का नहीं है, जो भी करवा रहे थे वो था, अभी आगे करवाएंगे वो होगा। बहुत अच्छा सूर्या, वेरी गुड। प्रीति ठीक है, ये लोग बहुत फास्ट बता रहे हैं, मीन्स काफी मेहनत कर रहे हैं। इसमें तो बड़ा आसान है गुरु, कह रहा कितने शून्य हैं, अरे गिन लो ना यार, दो शून्य इधर है, दो इधर है, चार दो छः, छः तो जीरो ऐसे दिख रहे हैं मोटा मोटा, बाकी पांच और दो के कितने जोड़े हैं, पांच एक यहाँ अकेले, एक यहाँ दो है, यानी पांच और दो के एक और जोड़े हैं, मीन्स टोटल सेवन जीरो है। कमेंट सही तरीका है करने का, ट्वेल्व ए, जो बिल्कुल ए लिख रहा है उसका गलत है, तरीका गलत। चल भैया एक थी अंग्रेजी में ले लो, कुछ लोग कहते हैं इनको अंग्रेजी नहीं आवत, तो का कैसे पता हमें नहीं आवत। देखो, find the number of zeros at the end in the product. बताओ थर्टीन में जिनको पता है कि एक सौ दस होगा आंसर, वो कमेंट में लिखेंगे थर्टीन ए। अगर जिनको लगता है कि डी सही है वो कमेंट में लिखेंगे थर्टीन डी। बताओ देखो बहुत इजी है। देखो गणित में भाषा का कोनो मतलब ही नहीं होता है, क्योंकि math की एक ही भाषा होती है और यही भाषा भगवान की भी भाषा है, समझ रहे हो कि नहीं? हम्म, जानते हो कि नहीं? भगवान ने भी बहुत अच्छा गणित का दिमाग लगाया है दुनिया को बनाने में, जोड़ घटा करके, माइनस प्लस करके, है ना, आधा तुम्हें बना दिया, आधा उसे बना दिया, तेरे बिन हम अधूरे हैं सनम। देखे नहीं मूवी से लेकर के गानों में दुनिया में लोगों की फीलिंग में घुसा रहता है ये सब, तो इसमें भी गणित लगी। चलो तो ये क्या है, हमें ये देखना मेन। पहली बात तो हमें सिर्फ दो और पाँच देखना है। मैंने कहा ना कॉलेज वाला एग्जाम्पल, आपको सिर्फ उसी को देखना है, सबको नहीं देखना है। तो हमें सात वात से कोनो मतलब नहीं है, तेरह से कोनो मतलब नहीं है। अब दो की संख्या एक सौ पंद्रह है घात का मतलब, पाँच की संख्या एक सौ दस है। मैंने कहा था जिसकी संख्या छोटी होगी उतने ही शून्य होंगे, तो आंसर होगा एक सौ दस। चलिए अगला बताइए, फोर्टीन नंबर जल्दी करें। सवाल की भाषा अलग अलग हो सकती है अलग अलग तरीके से। How many zeros in the end of the product? Rampal भैया समझ में आ रहा है? शुभम, रीमा, आ रहा है सबको? देखो आसान है, बहुत ही आसान है। इसमें हमें दो और पांच खोजना बस बस बस, और कुछ नहीं खोजना है। तो एमे देखो जरा, अब सब छोड़ो, एम एक जीरो है, एम एक जीरो है, एम एक जीरो है, तीन जीरो तो ऐसे दिख रहा है। बाकी तीन जीरो को अगर हम छोड़ दें तो हमें दो और पांच का कितना जोड़ा मिल रहा है भाई साहब? एक पांच यहाँ अकेले बच जाएगा, तनहा सा एक दो बच जाएगा, इन दोनों का मिलन करवा दोगे तो एक जोड़ा और बन जाएगा, यानी एक जीरो और बढ़ जाएगा, बस यही खत्म। चार जीरो होंगे इनके गुणनफल के अंत में, कितने होंगे? फोर जीरो। तुम्हें नहीं यकीन है गुणा कर लो सबका। बढ़िया, चलो पंद्रह नंबर बताओ जल्दी से। चलो भाई फिफ्टीन नंबर। गीता समझ में आ रहा है? रीमा पाल, सबको आ रहा है? बढ़िया ना, मस्त एकदम। ये class specially PVR study application के सब्सक्रिप्शन वाले बच्चों के लिए है, इसलिए इस क्लास में हो सकता है अगर कहीं डेमो वेमो मिल रहा हो, ज़्यादा बच्चे ना आए, क्योंकि ये फ्री बैच है नहीं, लेकिन हमारी कोशिश है फ्री करने की। अब बिल्कुल उम्मीद मत हारना अगर कहीं डेमो देख रहे हो।
और एप्लीकेशन में देख रहे हो तो बिल्कुल आप निराश भी मत होना, क्योंकि एप्लीकेशन वाली कभी यूट्यूब पर मिल ही नहीं सकती। जो चीज़ें उसमें मिलेंगी वो कभी उसमें नहीं मिल सकता। अगर ऐसा होने लगा तो हम यहाँ कहाँ रहेंगे, पता नहीं कहाँ चले जाएंगे। चलो तो दोनों लोग खुश रहना, मैं यही कहना चाहता हूँ बस। इनके जीरो की संख्या जोड़ो भाई, एक दो तीन चार, चार जीरो हो गए। उसके अलावा आप पेयर कितने बन रहे हैं, पाँच और दो के। यहाँ पाँच अकेला है, यहाँ दो अकेला है, फिर क्या झमेला है, चार जीरो है। कितने? चार जीरो है, एक जोड़ा बन रहा है, यानी पांच जीरो। आंसर होगा पांच जीरो, बात खत्म। चार जीरो तो डायरेक्ट दिख ही रहे हैं, एक ठोर जोड़ा बन रहा है पांच और दो का, तो वही का भैया पांच जीरो, बस खत्म। ऐसे करेंगे परीक्षा में आप धुआंधार, ऐसे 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 क्वेश्चन आ भी जाएंगे, ये भी मत याद रखना, मतलब गिनती मत याद रखना, गिनती बदल सकती है। वंश शर्मा, बच्चा आप बहुत छोटी क्लास में पढ़ते हो ना, मुझे जहाँ तक पता है। हम्म, अब छोटी क्लास में हो ना। अब अभ्यास से प्रश्न होगा Basic math का, क्योंकि ये आज के क्वेश्चन क्वेश्चन हो गए खत्म। बहुत काम की चीज होगी, लेकिन ये मत सोचना कैसे हवा में चल रहा है। यूपी पुलिस लेवल के सवाल खत्म हो गए, अभी तक जो था एग्जाम लेवल का था सब फाइनल। अब मुझे ये बताओ, निम्न में रेफनल नंबर है, यानी परमीय संख्या नहीं है, परमीय संख्या नहीं है, कौन नहीं है? पहला जीरो नहीं है, पाई नहीं है, तीन बटा सात नहीं है, अंडर रूट छत्तीस नहीं है। बताओ परमेय संख्या कौन नहीं है? जल्दी करें, जल्दबाजी नहीं। ये है सवाल नंबर सोलह। देखो जो भी सिंबल होते हैं, चाहे पाई हो, ओम हो, कैपिटल जी, स्मॉल जी वगैरह वगैरह, साइंस वाइंस पढ़े हो ना, वो सारे इरेशनल होते हैं। अगर उनकी न्यूमेरिक वैल्यू कहीं दी है तो न्यूमेरिक वैल्यू हो सकती है रेशनल, बट इनके सिंबल हमेशा इरेशनल होते हैं, तो परिमेय संख्या नहीं तो ही नहीं है। Zero is a rational number, कोई भी नंबर माइनस या प्लस कैसे भी है रेशनल नंबर। इसका फाइनल में छः आएगा, ये भी है रेशनल नंबर। चल भैया।
क्वेश्चन नंबर सत्रह, रेडी हो सभी? एक बार बोल दो यस। और जो बच्चे यूट्यूब या कहीं डेमो के रूप में देख रहे हैं वहां पर लाइक शेयर फॉलो सब कर लें जो जो हो सकता है। एप्लीकेशन में देख रहे हो ना तो हाथ बांध के नहीं पढ़ना है, कॉपी पेन ले लो और लिखते जाओ। हम दस सवाल कराएं तो आप अस्सी सवाल करो, तभी कल्याण है भैया। एक चीज़ मैं एग्जांपल बताऊं आज, गवर्नमेंट जॉब और प्राइवेट में क्या डिफरेंस होता है। अब तक मैं भी मानता था कि गवर्नमेंट जॉब का कोनो मतलब नहीं, नहीं करना चाहिए, बट ज़रूरी है। हमारे एक साथी हैं जो प्राइमरी में टीचर हैं पिछले दस साल समथिंग, अभी उनका सैलरी आया था हाल ही में। आप समझ लो कि काफ़ी अच्छी खासी सैलरी इतनी थी कि मतलब जितना भी प्रेजेंट टाइम में हमारा कुछ होता होगा सेविंग वगैरह, लगभग उतनी ही थी लगभग, और ज़्यादा नहीं थी। बट आप ऐसे ये समझो कि छः से आठ घंटा का स्कूल जाना है, वो भी जुगाड़ लगा लिए किसी भी तरीके से, तो जाना भी नहीं है। दूसरा वहाँ जाके कौन बहुत बड़ा दिमाग पकाना है, छोटे छोटे बच्चे हैं, हम्म, प्यार से उनकी सेवा करना, चले आना है। बाकी रात में बिंदास अपना सो, बीबी को ले जाओ शॉपिंग कराने, कुछ भी करो, टेंशन फ्री हो। मतलब कुल मिला के आठ घंटा अधिकतम भी मान लो तो सोलह घंटा फ्री हो। लेकिन इसमें क्या है जो देख रहे हो, तो मुझे रात के दो बजे भी यूट्यूब पे आओगे तो मैं लाइव मिलूंगा, है ना। दिन के दस बजे भी देखोगे तब भी मैं कहीं ना कहीं मिलूंगा, और जब मैं कैमरे के सामने नहीं हूँ तब भी मैं उसी में कुछ ना कुछ कर रहा हूँ। तो कहीं ना कहीं मुझे लगता है ना सुकून उधर ज़्यादा है। हाँ, लेकिन ये है कि देश सेवा या आप लोगों की सेवा और बहुत सारी चीज़ें हैं जो जितना इसमें हो सकती उतना वहाँ नहीं हो सकती, क्योंकि वहाँ एक लिमिट है, यहाँ अनलिमिटेड है। हाँ, यहाँ कमाई भी अनलिमिटेड है, काम भी अनलिमिटेड है, मेहनत भी अनलिमिटेड है, उसमें लिमिट है, समझ रहे हो ना। इसलिए अगर आरामदायक ज़िंदगी चाहते हो तो फिर मेहनत कर लो, मेहनत कर लो बस। बाकी अगर फिर हमेशा मेहनत करना चाहते हो तो फिर कुछ भी करो। अगला बताइए, संख्या सत्रह का पांचवा गुणज, फिफ्थ मल्टीपल बताओ, जल्दी करो। क्या कह रहे हो? बढ़िया।
पंकज जीत बैच ज्वाइन कर लो, जीत बैच PVR study app में, ठीक है। बात सुनो तब अच्छा लगता है यार ना, तुम्हारे बारे में दो बार बोला फिर भी तुम एक एक चीज़ का कॉपी पेस्ट कर रहे हो, ब्लॉक हो जाओगे सीधा सीधा। अठारह नंबर चलो, संख्या सत्रह का पांचवा मल्टीपल क्या होगा? फिफ्थ मल्टीपल होगा भैया साहब। फिफ्थ को सेवनटीन पे मल्टीपल कर लो, सत्रह पचे पचासी हो गया, पचासी आंसर। अठारह नंबर में आ जाओ, क्या कहता है? यूपीपी लेवल का क्वेश्चन वाला पार्ट खत्म हो चुका है, अब हम बेसिक का रिवीजन करवा रहे हैं, पीछे से प्रैक्टिस करवा रहे हैं, ठीक है, वो खत्म हो चुका है। तो ये मत सोचना कि इतना बेसिक काहे को हो रहा है। जल्दी करो भाई, eighteen number, A B C D क्या होगा? एक बार मैं फिर से बता दूं कि यूपीपी लेवल का जो क्वेश्चन था खत्म हो चुका है, हम बेसिक का रिवीजन करवा रहे हैं, प्रैक्टिस। बहुत अच्छा, वेरी गुड नीलम कुमारी, ठीक है, लौकुश, एयरमैन राज तिवारी। संपूर्ण कोण यानी कंप्लीट एंगल एक है, अनोखा है, वो है थ्री फिफ्टी, मतलब इसका और कोई दूसरा जोड़ नहीं है, इसके जोगे और कोई नहीं। ये बता भैया कि सबसे बड़ा न्यून कोण, सबसे बड़ा एक्यूट एंगल, क्यूट नहीं, क्यूट तो तुम सब हो, सबसे बड़ा न्यून कोण कितने अंश का होता है भैया? जल्दी करो, क्या शर्मा रहे हो बताओ ना, ठीक है शर्माओ नहीं, चलो। हम्म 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 ये अंडा थोड़ा बनाना है, अंडा अंडा इधर देखो, रुको मैं तुम्हें इसमें कुछ पूछ रहा हूँ, दिख रहा है ना लाल लाल? हम्म देखा, अब लाल के बाद हरियर देखा न, ज्यादा ये सही है। ये बताओ अगर इसमें हम बीच में सेंटर बना देते हैं, हम्म आ, या इधर है, इनको खींच देते हैं, कोई दिक्कत नहीं है, बढ़िया है, सुंदर है। इनका नाम लिख दूं ए, इनका बी, इनका ओ। समझना है मैं क्या होने वाला है। तो मुझे ये बताओ तुम सभी लोग ईमानदारी के साथ, अगर यहाँ खींच दिया, यहाँ खींच दिया, हाँ यहाँ खींच दिया, इनका नाम अगर हमने रख दिया सी डी ई एफ और एल एम, तो ये बताओ इसमें कितनी जीवा दिख रही है आपको? कितनी जीवा दिख रही? जीवा को अंग्रेजी में ऐसे कुछ बोलते हैं, मुझे स्पेलिंग थोड़ा कम सही लग रही होगी, ऐसे कुछ होती, बट इंग्लिश आप मेरी बहुत अच्छे मत समझना, क्योंकि मेरी अंग्रेजी चक्कर में पड़ोगे ना तो आपकी अंग्रेजी भाग जाएगी। जीवा कितनी जीवा है इसमें गिन के बताओ। सौरभ, नीलम, वर्षा, पूनम, मोहित, अंकित, बहुत ही अच्छा, वेरी गुड, वेरी गुड। सबसे छोटका न्यून कोण का है पता है? सबसे छोटका जो न्यून कोण है वो है 89 का। So you can say 19 fee and 20 में आ जाओ। कोई भी जो व्यास होता है ना वो भी एक प्रकार की जीवा होती वृत्त की। तो एक तो व्यास हो गई, एक हो गई, दो तीन चार, टोटल कितने हैं? फोर। कितने? फोर। यानी इसमें टोटल जो जीवाएं दिख रही है आपको ट्वेंटी फोर है। कितनी है? Four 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 four. Question number twenty one क्या है? ट्वेंटी वन। ईमानदारी के साथ भाई जागते रहो, जागते रहो। ये क्या निकल गया, ये क्या नया चीज आ गया गुरु, बढ़िया है। देखो इससे बढ़ेगा, इससे बढ़ेगा ये। इसका नाम जानते हो बताओ? सुंदर लग रहा है ना ये, बस ये देखने के लिए निकाला था इसको। हटाओ इसको, चलो भागो यहाँ से। मैं ये निकालने वाला था, हम्म, ये मैं ये निकालने वाला था। मान लो कि एक खेत है, क्या है भैया? ये एक खेत है जो कि आयत आकार का है। अब अगर किसान इसमें गेहूं की बुआई करना चाहता है, कहा गेहूं? वैसे तो आजकल सबसे ज्यादा ठगा हुआ इस दुनिया में किसान ही है, स्पेशली हमारे देश में, बाकी तो भगवान जाने। चलो देखो, गेहूं बोना। अब अगर वो दुकानदार के पास जाता है, वो पूछता है कि भैया कितने में गेहूं बोना है, कितना बीज देना है, कितना क्या कैसे, तो जो इसका हिसाब होगा उसके लिए हम क्या निकालेंगे?
क्षेत्रफल निकालेंगे कि परिमाप निकालेंगे, क्या निकालेंगे बताओ? गेहूं बोने के लिए क्या चीज निकालेंगे मुझे ये बताओ। दो ऑप्शन है, पहला एक कि आप इसका क्षेत्रफल निकालोगे, दूसरा कि आप इसका परिमाप निकालोगे। पेरीमीटर या एरिया क्या फाइंड करेंगे? जल्दी करें, क्या फाइंड करो क्या? चलिए देखिए, गेहूं जो बोना है पूरे खेत में बोना है। किसी भी बंद आकृति का क्षेत्रफल उस आकृति द्वारा घेरे गए संपूर्ण क्षेत्र को कहते हैं। ठीक है, किसी भी बंद आकृति द्वारा घेरे गए संपूर्ण क्षेत्र को उस आकृति का क्षेत्रफल कहते हैं, मींस एरिया कहते हैं। तो हमें गेहूं पूरे खेत में बोना है, मेड़ी मेड़ी नहीं बोना है, तो क्या निकालेंगे? क्षेत्रफल। और और क्या, अगर हमें यह कहा जाए कि भैया आजकल देखो बड़ी सारी गौ माताएं और गौ पिताएं इस खेतों में घूम रहे हैं, हाँ? कहते हुए थोड़ा सा गड़बड़ लग रहा होगा, ये तो एंटी नेशनल है। हमारे यहाँ भी पहले गांव में अगल बगल गाय हुआ करती थी, उनकी बड़ी इज्जत होती थी गांव में। अब बिल्कुल नहीं होती है अधिकांश जगह। पता है काहे लिए? क्योंकि उनको लोग बड़ी इज्जत से रखते थे, सेवा करते थे। अब लोग अपना स्वार्थ निकाल रहे हैं, जबकि गलत हो रहा है। काहे को पता, बीच में क्लास में बात नहीं करनी चाहिए, क्लास खत्म हो गई है, लेकिन आप भी इस देश के भविष्य आप समझो कि जब से कुछ सिस्टम चेंज हुआ है, उनको ना तो कोई खरीदता है ना कोई बेचता है। काहे लिए? क्योंकि खरीदने की जरूरत नहीं पड़ती, इतनी ज़्यादा मात्रा में लोग छोड़ छोड़ उनको भगा दिए हैं, बे-, बेसहारा होके घूम रहे हैं, इनको आवारा पशु कहा जाने लगा है। सड़कों पर एक्सीडेंट हो रहा है, गौशालाओं में सड़ रहे हैं, हाँ, लोग मार देते हैं, कट कट के घूम रहे हैं। ऐसा दुर्दशा कभी दिखा नहीं था कहीं। हम्म, क्या करते हैं लोग? दूध जब तक दे रही ठीक है, गांव में किसान भी छोड़ देते हैं दूध नहीं देती तो। तो एग्जाम्पल मैं इसलिए बता रहा हूँ, ये किसानों के लिए बड़ी दुविधा बना रखे हैं। जंगली जानवर भाग जाते थे एक बार टार्च जलाने पे, और ये इनके जो सींग वाले बड़े होते हैं ना, आके जान से मार देते हैं किसानों का अधिकांश जगह में। कुछ लोगों ने देखो घर पे छत पे चढ़ के कूद गए हैं, देखे हो गए वीडियो वगैरह वायरल होते। करना चाहिए, हर एक पशु पंछी की सेवा करनी चाहिए, लेकिन उनको एक दायरे में रख करके एक सिस्टम से, जो गड़बड़ सिस्टम का ही परिणाम है जो देख रहे हो। तो अब इसलिए खेतों में ये पॉइंट कहाँ से आ गया कि भैया इनसे बचाने के लिए बाड़ लगानी, दीवार उठानी है, तार बांधना है, तो उसके लिए क्या निकालेंगे, क्षेत्रफल या परिमाप? बताइए क्या निकालेंगे, क्षेत्रफल या परिमाप?
उसके लिए फिर क्षेत्रफल नहीं निकालेंगे, परिमाप निकालेंगे। क्यों? क्योंकि जो हम बाड़ लगाएंगे, दीवार उठाएंगे, वो खेत के किनारे किनारे जाएगी, ऐसे वो खेत में नहीं जाएगी, खेत में दीवार अंदर में नहीं उठेगी। तो हम निकालेंगे परिमाप और हम ये कहेंगे दुकान पे बनाने वाले से कि भैया हमें क्या चाहिए, क्या चाहिए हमें, हमें फलाना मीटर का या फिट का वायर चाहिए या इतने ईंट चाहिए जिससे हम किनारे किनारे मतलब ये चीज़ उठा सके, बना सके, ठीक है। तो ये होता क्षेत्रफल परिमाप का यूज। पिछली क्लास में आपने ये पढ़ा था कि अगर कोई नंबर ऐसे दिए हैं तो इनके गुणनफल में कुल कितना शून्य आएगा, ये पढ़ा था ना। छोटे में जान लो कि अगर ऐसे इनका गुणा करना हो तो कितना आएगा जानते हो? दो सौ आएगा यार, ठीक। इसके गुणनफल के अंत में कितना जीरो आया? दो जीरो आया ना, दो जीरो आया गुणनफल के अंत में। वैसे इसके भी गुणनफल के अंत में कितना जीरो आएगा, ये सारी चीजें पिछली क्लास में आप पढ़ चुके हो। इतना ही नहीं, आपने बड़ी बड़ी संख्याओं के गुणनफल के अंत में कितना जीरो आएगा ये भी आप पढ़ चुके हो कि नहीं? सभी पढ़ चुके हो, बढ़िया, ठीक है। PVR study ऐप के अगर कोई न्यू बैच के बारे में कंफ्यूजन है तो बाबू आपको रिकॉर्डिंग क्लास मिली है, उसको तब तक देखिए। live class की सूचना आपको व्हाट्सएप पे मिलती है, ठीक है, व्हाट्सएप पे। चलो आगे बढ़ें। तो ये सारी चीज़ें हो चुकी है, मैं ये बोल रहा था। आज हम फैक्टोरियल वाले में देखेंगे शून्य की संख्या। जैसे सवाल है कि फैक्टोरियल टेन, फैक्टोरियल टेन में कुल कितने जीरो हैं, इनको हम ऐसे भी लिख सकते हैं ना, जानते हो कि नहीं ऐसे। फिलहाल ये वाला नंबर थोड़ा कम जमता है, ऐसे। जल्दी कमेंट करके बताओ। चलो चलो बढ़िया, ठीक है, आइए। अगर मैं आपको एक जुगाड़ बता दूं सीधा सीधा, बिना किसी जुगाड़ के, पहले बेसिक देखो, एकदम बेसिक धुर बेसिक देखो। फैक्टोरियल का मतलब तो सभी जानते हो कि नहीं जानते हो? नहीं जानते मैं बताता हूं। देखो फैक्टोरियल का मतलब ये होता है साथी मेरे, जैसे अगर फैक्टोरियल दो है, इसका मतलब ये है कि दो गुणा एक बराबर दो।
समझते जाना, ये फैक्टोरियल तीन है, ये फैक्टोरियल चार है। इतने में तो आप कुछ समझ गए होंगे। ये फैक्टोरियल का मतलब होता है, क्लियर, नो डाउट। ये क्या है? फैक्टोरियल का मतलब। फैक्टोरियल का मतलब ये होता है कि उस एक छोटे से नंबर में बहुत बड़ा अंक समाया होता है। फैक्टोरियल पांच का मतलब 120 होता है, ठीक है, क्लियर, कोई डाउट ना किसी को? बढ़िया, चलो आगे बढ़ते हैं, ठीक है, गुड। तो ये सारी चीजें सबको पता है फैक्टोरियल के बारे में। अब अगर आपसे सवाल किया जाता कि ये बताओ भैया फैक्टोरियल पांच में कुल कितना शून्य है, बताओ, आपको दिख रहा है फैक्टोरियल पांच में कुल कितना शून्य है? एक शून्य है। कितना? एक शून्य है, है ना? अच्छा ठीक है, अगर हम इसमें थोड़ी सी और आगे बात बढ़ाएं, समझते चलना। अगर हमने कहा फैक्टोरियल छह में कुल कितना शून्य है, देखना, तो ये हो जाएगा छह गुणा पांच, भाई वही तो 120 का, ना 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 ना, गड़बड़ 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 गड़बड़, छह पंचे तीस, तीस का चार में गुणा करो 120, ये इतना मिला के 120, 120 को 6 से गुणा करो, बारह छंग बहत्तर, सात सौ बीस आएगा। यानी इसके गुणनफल में, या एक प्रकार से हम कहें फैक्टोरियल 6 में कितने जीरो हैं, कितने जीरो हैं? एक जीरो है ना। लेकिन ये लॉजिक कैसे आएगा, मतलब कैसे समझेंगे कि कितना जीरो है? ऐसे तो गुणा करने बड़ा लंबा हो जाएगा। जैसे मान लो कि हम एक नंबर ले लिए, बताता हूं इसका ट्रिक बताऊंगा, don't worry बच्चा। देखो अगर फैक्टोरियल टेन की बात करें तो ये बड़ा लंबा हो जाएगा। जैसे देखो दस, नौ, ये चीज तो आप सबको पता है, एकदम कूट कूट के बसा है दिमाग में कि कभी भी जीरो कब आता है, जीरो कब आता है, जब भी पांच और दो का मिलन होता है। विदाउट पांच और दो के मिलन के जीरो नहीं पैदा होता कहीं। बोलो होता है कहीं क्या? किसी भी संख्या का गुणा कर लो आप, कितना भी नंबर का आपस में मल्टीपल कर लो, जैसे सात का गुणा कर लिया तीन में, अठारह का गुणा कर लिया चार में, या किसी भी गिनती का गुणा कर लो, अगर उसमें बीच में पांच और दो का टकराव नहीं हो रहा है तो कहीं भी जीरो नहीं आता है। मैं छोटी छोटी गिनती की बात कर रहा हूं। बाकी अगर आप कहो कि अच्छा पांच और दो तो हम नहीं ले रहे हैं, लेकिन हम दस और पांच का गुणा कर दिए या दस और तीन का, भाई साहब हमें पहले जीरो है दिख रहा है, हम ऐसी बोल रहे हैं जिनमें जीरो ना हो, ठीक है। तो जब तक पांच और दो का गुणा नहीं होता तब तक कहीं भी जीरो का जन्म नहीं होता है। वैसे समझ लो, जैसे देखो एक बच्चा पैदा होने के लिए एक मेल फीमेल की जरूरत होती है, चाहे वो इंसान में हो, जानवर में हो, किसी भी तरीके के पशु पक्षी प्राणी में हो। ऐसा कहीं देखे हो कोई मेल ही हो या कोई फीमेल हो जो एक बच्चे को जन्म दे सके अकेले में? ऐसा नहीं हो सकता ना, समझ रहे हो? तो इनको तुम मेल फीमेल ही मान लो, पांच को मेल मान लो, टू को फीमेल मान लो, टू को मेल, पांच को फीमेल, जो भी तुम्हारा मन करे। लेकिन हाँ, मेरे हिसाब से पांच को आप क्या मानोगे? फीमेल, और दो को मेल। ऐसा मैं क्यों बोल रहा हूं? देखो देखो मैं ऐसा क्यों बोल रहा हूं, क्योंकि दो की संख्या ज्यादा आती है, दो की संख्या ज्यादा है। अभी आगे कैलकुलेशन में दिखाऊंगा, दो बहुत जगह आता है, पांच कम आता है, समझ रहे हो? क्योंकि इस समाज में, इंडियन में, पुरुष प्रधान देश में जैसा कहा जाता है, महिलाओं की संख्या थोड़ा बहुत कम पाई जाती है पुरुषों की अपेक्षा, है ना। तो इसलिए मैंने मेल फीमेल इसको इसलिए बताया जिससे आपको याद रहे थोड़ा सा, बाकी तो गणित की भाषा में समझ लो, बहुत अच्छी बात है, ठीक है। इसमें कुछ गलत भी नहीं है, कुछ सही भी नहीं है, सब बढ़िया है। चलो समझ गए। तो अब बात यह है कि पांच और दो का जहां मिलन होता है वहां जीरो बनता है। तो हम इसमें देखें कि पांच और दो का मिलन कहां हो सकता है। देखो इसमें, इसमें देखो एक दो और पांच है, यानी दो गुणा पांच करने पर दस होता है। इसमें तो पांच है नहीं, इसमें देखो दो है, हम जहां जहां दो और पांच आएगा उनको पकड़ेंगे बस। इसमें दो का घात तीन है, इसमें दो और पांच तो है नहीं, कोई मतलब नहीं है, इनसे कोई मतलब नहीं। इनमें दो है क्योंकि दो तिहाई छह होता है, तो दो गुणा तीन का एक, मजबूरी में लिखना पड़ रहा तीन, इसका कोई यूज नहीं है, ठीक है। पांच अकेले है बेचारा, पांच की घात एक, दो की घात कितना दो, और दो की घात यहाँ कितना दो एक। अगर आप इनमें टू काउंट करो तो दो की घातें बहुत सारी हो गई। देखो एक चार पांच सात आठ, यानी दो की घात कितना मिल गई भैया आठ, और पांच की घात देखो एक और दो, कितना भैया बाबू पांच की घात दो। तो याद रखना दो और पांच में जिसकी संख्या कम होगी उतना ही जीरो होंगे, मतलब वही आंसर होगा। तो दो की संख्या कितनी बार है इनमें शामिल? आठ बार है, पांच की संख्या सिर्फ दो बार है। तो ताकत किसकी ज्यादा है? इसकी। तुम्हें क्या लगता है ज्यादा संख्या होने से ताकत थोड़ा ज्यादा होती है? नहीं होती है। अभी देखो आप ये कि एक टेन बाई टेन एरिया में आप दस आम के पेड़ उगा दो और टेन बाई टेन एरिया में ही अगर आप एक आम का पेड़ उगा दो, देखना दस साल बाद जहां दस आम उगाए हो सब बर्बाद हो जाएंगे, सूख जाएंगे, या तो या तो एक आठी बचेगा सब सूख जाएंगे, या तो सब सूख जाएंगे। और जहां एक होगा अगर वो बचाना तो बहुत भयानक पेड़ बनेगा। क्यों? क्योंकि उसको पूरा स्पेस मिल रहा है। ये इस क्वेश्चन के लॉजिक को लेकर के है, बाकी ये चीज़ें हर जगह लागू नहीं होती, ठीक है, समझ गए? तो चाहे तो आप एक काम करो, कैलकुलेटर में इन सब का गुणा करोगे तो लास्ट में दो ये जीरो आएगा, करके देख लो, ठीक है। अब बता दूं दो जीरो कहां कहां बनेगा, कहां उत्पन्न होगा। देखो एक तो ये पांच और दो का गुणा करने पे आएगा और एक ये इसमें दस में है, बस यही दो जीरो आएगा। लेकिन कहोगे इतना बड़ा वजाई करेंगे पेपर में तब तो ऐसे नहीं कब निकल रहा है एग्जाम, ऐसे कैसे निकलेगा? हाँ तो जुगाड़ बता रहा हूँ, ट्रिक, ये तो बेसिक था, ये तो बेसिक था, ट्रिक बता रहा हूँ तुम्हें। चलो अब ट्रिक देखो, ट्रिक क्या कहता है, शुरू से देखो राम कहानी। फैक्टोरियल का मतलब क्या यहाँ पे लिखा है, जो बातें मैंने बोला वो भी यहाँ लिखा है। इसको पीडीएफ में आपको PVRstudy के Telegram channel पे भेज देंगे। ये स्पेशली एप्लीकेशन की क्लास है, ये स्पेशली PVRstudy ऐप वाली क्लास है, ठीक है बच्चा पार्टी। प्रतीक समझ में आ रहा है? ठीक है, चलो बढ़िया, वही सारी चीजें लिखी जो यहाँ पे मैंने बोला था। फैक्टोरियल वाली संख्या में जितना बार पांच शामिल होता है उसमें उतना शून्य होंगे, ठीक है। शॉर्टकट निकाल के रखा गया, सारा आंसर ये, बाकी चीजें मैं आपको डिस्क्राइब करके चिल्ला दिया हूं। जैसे इसमें देखो फैक्टोरियल आठ में क्या है, आठ गुणे सात छः पाँच चार तीन दो एक। इसमें अगर देखो तो दो कितनी बार शामिल है, आठ में देखो तीन बार दो है, छः में एक बार दो शामिल है, चार में दो बार दो शामिल है, दो में एक बार दो शामिल है, टोटल सात बार दो है और पांच कितना है, एक बार है। यानी फैक्टोरियल आठ के अंत में मतलब इसको हल करेंगे फाइनली तो एक जीरो आएगा। समझ गए? दस से दो जीरो शुरू हो जाते हैं। फैक्टोरियल नौ तक एक ही जीरो आता है। पता है कैसे आता है? बताता हूं, देखो एक जीरो कैसे आता है बताता हूं।
रुकना मेरे यार, रुकना जरा, तुम मिटा दिया क्या मैंने उसको? अच्छा फैक्टोरियल छः वाला ही लिखा है बस, ठीक है चलो। हाँ वो उधर साइड में है, मिटाया नहीं। देखो मैंने यहाँ फैक्टोरियल छः को डिस्क्राइब किया पूरी तरीके से। इधर अगर आप देख पा रहे हो तो इधर फैक्टोरियल दो से लेकर के पाँच तक सबको डिस्क्राइब किया है। लेकिन आपने ये देखा होगा कि दो से लेकर के छः तक के जो डिस्क्रिप्शन है इनमें कहीं भी एक से अधिक जीरो नहीं आया। पहली बात तो जीरो का जन्म पाँच वाले फैक्टोरियल से हुआ है, पाँच के पहले कहीं भी जीरो आया ही नहीं था, ठीक है। तो नौ तक भी एक है जीरो आएगा लास्ट में। देखो बहुत ध्यान से समझोगे समझ में आएगा, चीज़ें एक्सप्लेन कर रहा हूँ, बाद में प्रैक्टिस में जल्दी जल्दी हो जाएगा, लेकिन थ्योरी जब तक ये कॉन्सेप्ट समझना है तब तक ध्यान से देखो। ये क्लास स्पेशली PVR study application में चल रही है और जो बच्चे पढ़ रहे हैं ईमानदारी से, कमेंट सबका देख रहा हूँ, लेकिन कमेंट मैं नहीं पढ़ूंगा क्योंकि पढ़ाई स्पेशली होनी चाहिए ढंग की ना, ठीक है बच्चा पंकज। हम्म चलो तो ये हो गया क्लियर, आगे बढ़े आइए। हाँ ट्रिक पे बात करते हैं। तो देखो बच्चा इसमें दो जीरो होगा, क्या है बेसिक बता दिया हूं। ट्रिक का तरीका ये है, दी गई संख्या को आप पांच से करोगे भाग और जितना भागफल आएगा वही आपका उत्तर होगा, बस बस, ठीक है। लेकिन याद रहे कि वो संख्या दस से बड़ी होनी चाहिए, ठीक है। अगर हम कहें कि फैक्टोरियल आठ में नहीं, ऐसे भी कर सकते हो, इसमें भी कोई दिक्कत नहीं। फैक्टोरियल आठ में कितने जीरो होंगे? आप इनको पाँच से भाग करो, कितनी बार भाग जाएगा? केवल एक बार जाएगा, पाँच एक कम पाँच। शेषफल क्या आ रहा है उससे हमें कोई मतलब नहीं, शेषफल क्या आ रहा है उससे हमें कोई मतलब नहीं, भाग कितनी बार जा रहा है हमसे इससे मतलब है, ठीक है। शेषफल इसमें तीन आएगा, हमें तीन से नहीं मतलब है, भागफल से ओनली मतलब है। तो यानी फैक्टोरियल आठ में कितने जीरो आएंगे? एक जीरो, ठीक है। इसी क्रम में अगर हम बात करें कि फैक्टोरियल छः में कितने जीरो आएंगे, अभी दिखाया हूं एक्सप्लेन करके, तो फैक्टोरियल छः में कितने जीरो आएंगे? छः को भाग करो बच्चा पाँच से, तो पाँच एक कम पाँच, दो बार तो जाएगा नहीं, घटाने पर एक आएगा, लेकिन हमें जो शेषफल आ रहा है उससे कोई मतलब नहीं, एक बार भाग जा रहा है, इसका मतलब फैक्टोरियल सिक्स में वन जीरो होगा। आप कहोगे अच्छा इस लॉजिक से तो ही बता भैया कि फैक्टोरियल अगर हम चार में पूछ लें तब कहाँ ये ट्रिक लगेगा।
अगर हम चार में पांच का भाग करेंगे चच्चा तो भगवे न जाएगा, नहीं जाएगा ना, सिंपल तरीके से, जबरदस्ती नहीं ले जाना है, प्यार से ले जाना है अगर जा रहा है तो। हम्म, तो नहीं जाएगा ना। तो फैक्टोरियल चार में कोई जीरो होता ही नहीं है। अरे चार तीन बारह दूना चौबीस आता है इसका मान, चौबीस में कहाँ जीरो है? भगवान नहीं जा रहा मतलब जीरो नहीं आएगा, ठीक है। चलो इसमें भी कुछ टर्म एंड कंडीशन है, इसमें भी टर्म एंड कंडीशन है, अभी आगे एक्सप्लेन करूंगा। ये देखो पूरी दुकान लगी है, इनको देखो एक तरफ से पढ़ो क्या क्या लिखा है, सभी पढ़ो प्यार से। पंकज बाबू बीस में चार जीरो कैसे होंगे ये बताओ मुझे तुम। बीस में पांच कितनी बार शामिल है ये बताओ। ट्वेंटी के अंदर पांच कितनी बार शामिल हो सकता है? तुम्हें लग रहा होगा पांच बार, अरे गुणा करके देखना है, जोड़ करके नहीं। चलो यहाँ पे सारांश पढ़ देता हूँ, बाकी चीजें समझाऊंगा तब समझ में आएगा। साइड होके पढ़ता हूँ जिसे पूरा देखो। कह रहा है किसी फैक्टोरियल में पांच की संख्या निकालने के लिए उस संख्या को पांच से भाग करते हैं, भागफल आता है, उस फैक्टोरियल में पांच की संख्या होती है जो भागफल आता है। जो अभी बताया वही एक्सप्लेन करके लिखा है, अभी जो समझाया एग्जाम्पल में, ठीक है। शर्त यह है कि अंत में बचा भागफल अगर दस या दस से बड़ा है तो उसे फिर से पांच से भाग करते हैं, ठीक है। फिर पहले बचे भागफल तथा बाद में बचे भागफल को जोड़ते हैं और यही योगफल ही फैक्टोरियल में शामिल पांच की संख्या होती है। और किसी फैक्टोरियल में जितना पांच शामिल होता है उसमें उतना ही शून्य होता है, बस खत्म। इधर भी कुछ कंडीशन है, भाग प्रक्रिया में अगर पांच का भाग पूरा पूरा ना जाए, कुछ शेष बचे तो हम शेष को इग्नोर कर देते हैं, सिर्फ भागफल ही लिखते हैं, समझा? ये पूरी कहानी है, बाकी एग्जाम्पल में आओ। जैसे इधर देखो, संख्या 120 का पूरा सारांश यहाँ पे लिखा गया है, ध्यान दो। बीच बीच में साइड होता रहूंगा, देखते रहो प्यार से अच्छे से। देखो ये सबको समझ में नहीं आएगा, जो बिल्कुल दिल लगाएंगे इससे उसी को समझ में आएगा, और जिसने दिल लगा लिया है दिल वाली से फिर उसको तो समझ में नहीं आएगा। तो लगा लो दिल थोड़ा सा, इससे आएगा समझ में। टाइम दो थोड़ा, थोड़ा इज्जत करो इसकी। चलो आओ देखो, तो जो पीछे कंडीशन लिखी थी उसी को मैंने यहाँ एक्सप्लेन किया है कि अगर भाग करने पर शेषफल आता है तो शेषफल को हम इग्नोर कर देते हैं। इग्नोर देखो कैसे करते हैं।
पाँच से हमने भाग किया 120 में 24 बार गया, भागफल 24 आया, ठीक है, इतना कोई बात नहीं। यहाँ पे देखो शेषफल नहीं आया था, कुछ इग्नोर नहीं हुआ। मैंने कहा था कि अगर भागफल 10 या 10 से बड़ा है तो उसे फिर से पाँच से भाग करते हैं, अब पीछे दिखाया था। तो ये 24 10 से बड़ा है, इसलिए इसको पाँच से फिर से भाग करेंगे, पाँच से फिर से भाग करेंगे, चार शेषफल आएगा और चार है भागफल आएगा। ये यूजफुल है, ये नॉट इन यूज है, हमें सिर्फ इससे मतलब ऊपर वाले से, नीचे वाले से कोई मतलब नहीं ना, नीचे वाले से वैसे भी लोग मतलब नहीं रखते हैं, समझ रहे हो। जो आपकी क्लास में कैटेगरी में सबसे ऊपर होंगे लोग उन्हीं की इज्जत देते हैं, समझ में आया। तो ये क्या हुआ, फिर से भाग किया तो चार शेषफल आया, भागफल आया, बस। अब ये भागफल और ये भागफल जोड़ देते हैं, ये पहले वाला भागफल था, ये बाद वाला, ये छब्बीस आया, इसलिए फैक्टोरियल 120 में कुल 26 शून्य होंगे। फैक्टोरियल 120 का मतलब जानता चचा? नहीं जानता यार, देखा फैक्टोरियल 120 का मतलब ही हुए का 120 गुणा 119 गुणा 118 गुणा 117 गुणा dot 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 one. तुमको क्या लगता है हम पूरा लिखेंगे? हम बुढ़ाई जाएंगे पहले नहीं को खत्म करते करते। ऐसे जाएगा वन तक जाएगा, सत्रह फिर सोलह पंद्रह एक सौ पंद्रह एक सौ चौदह एक सौ अठारह मतलब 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 खत्म होगा जाके, समझ रहे हो। तो इतना बड़ा गुणा करना ये कैलकुलेटर में भी करोगे तो नहीं हम आएगा उनमें, नहीं छब्बीस जीरो वाली संख्या कैलकुलेटर में नहीं आएगी मुझे लगता है, करके देखना। तो इसलिए इसका यहाँ कोनो मतलब नहीं है, ट्रिक से सीखो बस, फटाफट एग्जाम निकालो, क्योंकि आप कंपटीशन वाली मैथ देख रहे हो, advance level, this is not basic level. चलो लगे हाथ बता दो, ईमानदारी से बताना, दिल पे हाथ रख के कौन सा सही है, झूठ मत बोलना। चलो जिनको लग रहा है कि इसका आंसर भैया ये दो वाला होगा, तो लालू लाल सी नंबर पे ऑप्शन है, वो क्वेश्चन नंबर दो है, कमेंट में एफ ए लिख दो चुप्पे से टू सी। जिनको लगता है पाँच होगा कमेंट में लिख दें टू ए। चलो पढ़ाई पे ध्यान, ओनली कमेंट बंद करके। बहुत अच्छा, वेरी गुड बच्चा, वेरी गुड। लाल टोपी बहुत अच्छे, हाँ तुम टोपी जैसे लगाओ तो तुम्हारा दिमाग भी टोपी जैसे काम कर रहा है, बहुत अच्छा। Not talking in class, only class. चलो अंग्रेजी में सुन ले ना पगला ही जावा, सब लोग भाग जावा यहाँ से, पहले हम हिंदी बोली थी। अंडर रूट, अंडर रूट नहीं है वह भाई, ये फैक्टोरियल है, थोड़ा गरीबी में चल रहा है इसलिए ऐसा लग रहा है। तो ये कितने शून्य है इसमें? दो। कितने? दो।
पता है कैसे? पच्चीस में भाग कर भैया पाँच से पाँच बार जाएगा और ये दस से छोटा है, बस यही आंसर हो गया। अगर ये दस से बड़ा होता दोबारा फिर से भाग करते। ये भाई पाँच जीरो आएगा। हाँ पाँच जीरो आएगा, दो नहीं आएगा। दो जीरो तो वहीं आ रहा था पीछे फैक्टोरियल दस में दो जीरो आ रहा है है ना, पाँच जीरो आएगा। ठीक है, फैक्टोरियल पच्चीस का मतलब ये होता है, ऐसे पच्चीस गुड़ा चौबीस गुड़ा तेईस गुड़ा बाईस, ऐसे गुड़ा करते जाओगे एक तक। ये क्या है फैक्टोरियल? ए भाई ये वाला सही है रे दादा, ये इस फैक्टोरियल का मान है पच्चीस का। चल भैया तीन नंबर जल्दी करें, जवाब दें। समझ में आ रहा सबको? बढ़िया मस्त है एकदम, गुड चल रहा है। हम्म आओ चलो, कह रहा है फैक्टोरियल पचास में शून्यों की संख्या कितनी है? फैक्टोरियल पचास में शून्यों की संख्या कितनी है? ट्रिक लगाएंगे, बेसिक नहीं करेंगे, बेसिक नहीं करना इसमें, ना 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 ना। चलो पचास में हम पाँच से भाग करेंगे तो इसका भाग दस बार जाएगा, पाँच दहमा पचास, और ये दस जो है पाँच दस से क्या है बराबर है। मैंने कहा था कि अगर ये भागफल दस आया या दस के बराबर आया तो एक बार और भाग करेंगे, तो फिर से भाग करोगे तो पाँच दूना दस, दो बार गया। अब इन दोनों को जोड़ लोगे, फाइनल में बारह आएगा। इन्हीं दोनों भागफल को जोड़ करके आंसर हो जाएगा बारह। अभी सारी कहानी दिखाया था, ध्यान से देखा होगा तो सब बताया था, जो किया इसे अभी पीछे बता चुका हूँ, लिख के दिखाया था ना बोर्ड पे पूरा। आइए फोर नंबर बताओ जल्दी से। सुधार लिया मैंने अपनी आदतें, नहीं पहले मैं एक एक कमेंट पढ़ता था खड़ा होके, एक कमेंट ना छूटने पाए क्लास भले छूट जाए, बड़ा गंदा लगता था। मैंने एक दिन खुद देखा अपनी क्लास तो मुझे दो चार थप्पड़ लगाने का मन किया अपने आप को। मैंने कहा भाई पढ़ाने वढ़ाने का नहीं, कमेंट पढ़ने से क्या मतलब है, ये सब तो ऐसे आए हैं, पढ़ने वाला तो पढ़ रहा है केवल, ये जितना भी कमेंट करता है खूब सारा ना, इसको पढ़ने वढ़ने नहीं मतलब होता है, उसको बाद ज़िंदगी काटनी है। चलो सत्तर में शून्यों की संख्या कितनी है? देखो सत्तर को ऐसे चुप्पे से भाग कर दो पाँच से तो आपको पता है चौदह बार जाएगा, चौदह पंचे सत्तर होता है, फोर्टीन फाइव से सेवेंटी। अब ये दस या दस से बड़ा है, दोबारा भाग करोगे तो दो बार जाएगा, तीन बार जाएगा, पंद्रह हो जाएगा, बस खत्म। इनको दोनों को जोड़ दो, चौदह दो सोलह, ये हो गया आंसर।
मतलब फैक्टोरियल सत्तर में कुल शून्यों की संख्या कितनी? सोलह है ना, कितना आसान यार ना। बेसिक मैथ में बड़ा मेहनत लगती है जीरो लेवल वाली में, एकदम दिमाग का ना एकदम जान निकाल लेता है वो। इसमें तो मजा आता है, ट्रिक करना है, ऐसे ऐसे करो, ऐसे वैसे उत्तर आता है बस। इसमें पढ़ना थोड़ी पड़ता, मेहनत होती नहीं कंपटीशन में, मेहनत तो बेसिक में होती जनाब। जैसे छत पे चढ़ना है ना तो कंपटीशन वाली मैथ वो है, ऑटो चलित सीढ़ियां, क्या बोलते हैं उनको अंग्रेजी में, पता नहीं क्या बोलते हैं। और बेसिक मैथ क्या है कि सीढ़ी चढ़ के जा रहे हो जीना, तो हम बहुत मेहनत करते हैं बेसिक मैथ में। आज मुझे एहसास हुआ जब से मैं ये यूपी पुलिस पढ़ाने लगा। अब मेहनत होना छोड़ो, अब डायरेक्ट कंपटीशन बढ़ाना है मजे से, है ना। चलो बच्चा बढ़िया है। चौबीस में चार जोड़ने पर छब्बीस नहीं अट्ठाईस होगा। ए भाई कहीं गड़बड़ाया है क्या? रुको एक मिनट, हे गुरु रुका हो। हाँ भाई यहाँ अट्ठाईस होए। हाँ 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 देखो देखो कहीं कहीं ना दिमाग ऐसे थोड़ा सा डिस्टर्ब हो जाता है, कोई बात नहीं। देखो तरीका सही होना चाहिए, ये चीज़ आप थोड़ा थोड़ा ध्यान दिया करिए, ठीक है। तरीका सही होना चाहिए बस। मैं बोल रहा था बार बार इनको जोड़ेंगे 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 ना, तो कहीं ना कहीं ये मेरी बड़ी गंदी आदत है, आपको ऐसी गलती मिलेगी। तीन में दो जोड़ेंगे पाँच होता तो मैं सात लिखाऊंगा, तीन लिखाऊंगा, वो चीज़ है। लेकिन मेथड कहीं गलत नहीं मिलेगा, मेथड आपको सही सीखना है बस। अब इतना तो आप जानबे करते हो कि दो में तीन जोड़ेंगे तो पाँच होगा, छः तो होगा नहीं, ठीक है, समझ रहे हो ना। आगे बढ़ें, चलो कोई डाउट ना किसी को, कोई भी इंसान पूर्ण नहीं होता बेटा, बाकी बात मैं नहीं करने वाला हूं, टॉपिक पे छोड़ो। जाकी रही भावना जैसी प्रभु मूर्त देखी वो वैसी। पांच नंबर में देखो अब अलग तरीके का बदल गया ये, ठीक है। अब क्वेश्चन का टाइप बदल रहा है। देखो अगर गुणा करने वाला रहे तब इसमें कैसे निकालेंगे ये समझना है यहाँ पे, ठीक है। पांच में दो जीरो होंगे कोई कह रहा है, ठीक है। आओ देखते हैं कैसे दो जीरो होंगे, चलो समझते हैं। इसमें क्या करेंगे ना बच्चा, हम दोनों का अलग अलग हिसाब करेंगे। पहले दोनों का अलग अलग हिसाब करेंगे, फिर जो आएगा उनको बाद में देखेंगे, ठीक है। तो पहले तो हम इनको पांच को बदल के चार को बदल के पांच कर देते हैं। ऐसा बदलाव इसलिए कर रहा हूं क्योंकि चार में तो कोई जीरो होता ही नहीं है, फिर आप कॉन्सेप्ट थोड़ा डिसमिस हो जाएगा। पाँच में जीरो होता है ना, पाँच से ही जीरो की शुरुआत होती है फैक्टोरियल में। चलो तो आपको पता है इसमें पाँच एक बार है, इसमें जीरो की संख्या कितनी होगी? वन। ठीक है, इसमें जीरो की संख्या कितनी होगी बारह में? पाँच से भाग करो, पाँच दूना दस। इसमें जीरो की संख्या कितनी होगी बाबू? दो। कुछ लोग कहेंगे इनका गुणा कर लें ना, इनका गुणा नहीं करोगे, गुणा करने में गड़बड़ा जाएगा। हमें टोटल जीरो की संख्या फाइंड करनी है। अगर तुम इनको गुणा कर दोगे तो दो आएगा, जो कि गलत है। देखो बहुत बच्चे कर लिए, ये गलत है। गलत क्यों है? देखो ये गलत है। देखो बच्चा, अगर मैं कहूं कि आप सौ और गुणा दस कर लो, ठीक है, तो कितना आएगा? एक हजार आएगा। हम्म, एक हजार, यानी जीरो की संख्या इसमें कितनी आई? तीन आई। अगर इनको आप जोड़ोगे तो कितना आया? एक सौ दस, एक आया ना। यहां पर आपको यह समझ के चलना है कि आपको गुणा नहीं करना है, गुणा करने पर बहुत ज्यादा हो जाएगा, ठीक है। हमें इनको क्या करना है? जोड़ना है, जोड़ना। हमें टोटल जीरो की संख्या निकालनी है ना भाई साहब। इनमें एक जीरो की संख्या है, अब इसमें दो है, तो ये बताओ टोटल का गुणा करके थोड़ी करेंगे, तीन जीरो होंगे, है ना। आंसर क्या आएगा? तीन। बताता हूं कैसे, देखो बताता हूं। तो याद रखना यहां पर गुणा वाले में आप कहीं भी गुणा नहीं करोगे, इनको जोड़ोगे। One plus two equal three, गुणा नहीं करोगे, नहीं तो संख्या बढ़ जाएगी उनकी बहुत सारी। जैसे फॉर एग्जांपल अगर मैं दिखाऊं बारह चौक अड़तालीस, बारह चौक अड़तालीस। अच्छा देखो, अगर मैं डायरेक्ट अड़तालीस कर लेता हूं तो क्या वो बात बनेगी वहां? नहीं बनेगी। इनको गुणा करके नहीं बना सकते इस तरीके की। बारह सॉरी बारह पंचे साठ, पाँच हो गया ना। हम्म, तो बारह चौक अड़तालीस और बारह पंचे साठ। अगर हम इनको भाग करेंगे पाँच से तो कितना आएगा जानते हो? देखो ऐसे बन रहा है कि नहीं, पहले देखता हूँ। पाँच एक कम पाँच, पाँच दूना दस। अभी ये बड़ा है इसलिए एक बार फिर से भाग करेंगे तो पाँच दूना दस, ठीक है ना। वो वाली कहानी नहीं बन सकती कि हम पाँच को बारह में आपस में गुणा कर लें तो जितना बनेगा वैसे बनेगा, ऐसा नहीं, बिल्कुल नहीं ऐसा। कुल मिला के ये जान लो कि अगर गुणा वाला है तो उनको जोड़ोगे आप, ठीक है, गुणा नहीं करोगे, गुणा करने पर कुल मिला के गड़बड़ हो जाएगा, ये ट्रिक है।
ये कंसेप्ट यहाँ पर नहीं बनेगा जो मैं बनाना चाहता था। चलो आगे बढ़ते हैं। छह नंबर पे आ जाओ जल्दी से फटाफट। प्रीति समझ में आ रहा है? सूर्या सभी को समझ में आ रहा है ना? ठीक है, बहुत अच्छे बच्चे। बात अलाउ नहीं कमेंट में ना, बात अलाउ नहीं। चलो कह रहा आठ और दस, इसमें शून्यों की संख्या कितना है? पहले तो ये जान चुके हो मेरे भाई कि आपको टोटल दोनों का अलग अलग निकालना है नंबर आप शून्य, और उनको जोड़ लेना है। गुणा नहीं करना, गुणा करने पे सब गड़बड़ हो जाएगा। ठीक है, गुणा करने पे सब गड़बड़ हो जाएगा, जोड़ना है। तो पांच इसमें कितनी बार शामिल है भाई? आठ को पांच से कर लो भाग, तुम बात खत्म। पांच एक कम पांच, घटाने पे तीन आएगा, तीन से हमें कोई मतलब है नहीं, शेषफल से ओनली भागफल से मतलब है। इसमें शून्य की संख्या वन आएगी, इसमें शून्य की संख्या कितने आएगी? दो आएगी, अभी पहले पढ़े हो, दोनों को जोड़ दोगे, फाइनल शून्य की संख्या कितना आएगी? तीन आएगी। क्लियर? तो जैसे आप अलग अलग निकालना सीखे हो ऐसे निकालोगे, उसके बाद उनकी संख्या को आपस में जोड़ दोगे, गुणा नहीं करना, याद रखना, ही गड़बड़ हो जाएगा। ठीक है, गुणा करोगे तो जैसे देखो दो एक में आ गया, मान लो एक में तीन आ गया, जोड़ोगे तो पांच होगा, गुणा करोगे छह हो जाएगा, और इस तरीके से बात बिगड़ जाएगी। अब ये कोई कॉन्सेप्ट नहीं है कि मैं बताऊं कैसे होगा क्यों होगा, ट्रिक है ये, ठीक है। और कहीं भी लगा लो, अगर कहीं गलत मिला तो मुझे बताना, एक्सप्लेन करके देख लेना, कहीं गलत होता है तो नंबर पे मुझे भेजिएगा, नीचे नंबर चल रहा है। ठीक है, किसू समझ में आ रहा है? सुशांत, पंकज, मोहित, प्रियंका, सबको आ रहा है? बढ़िया, मस्त चल रहा है सब। कुछ पूछो ना, चुपचाप पढ़ाई, ओनली पढ़ाई। चलो इसमें शून्य की संख्या जल्दी कमेंट में बता दो जल्दी से आप लोग। चलो जिनको लगता है वन होगा वो कमेंट में सेवन बी लिखेंगे, जिनको लगता है दो होगा वो कमेंट में सेवन सी लिखेंगे। नंबर आप जीरो बताओ। गुड, बहुत अच्छा, वेरी गुड। चलो भाई साहब, इनमें शून्य की संख्या कितना होगी? आपको पता है पांच एक बार आएगा सात के अंदर, क्यों? क्योंकि सात में पांच से भाग करो एक बार जाएगा, यानी एक। ग्यारह में पांच का भाग करेंगे दो बार जाएगा, जितना बार पांच का भाग जाएगा उतने शून्य होते हैं, ट्रिक बता चुका हूं। दोनों को जोड़ोगे तीन आएगा।
हो गया खत्म। यानी इसमें शून्य की संख्या कितना? तीन। आठ नंबर में देखो अलग चीज हो गया। अब अगर प्लस लगा रहेगा जोड़ोगे नहीं, प्लस में जोड़ोगे नहीं। आठ नंबर बताओ, चलो जल्दी बताओ भाई। बहुत अच्छा बच्चा, वेरी गुड। फैक्टोरियल है ये सब, रूट नहीं है यहाँ कहीं, रूट की बात नहीं हो रही। अरे खत्म नहीं हो गया, मैं बगल हो गया तो कह रहा खत्म हो गया। चलो ठीक है। फैक्टोरियल इलेवन में कितने जीरो? दो जीरो। फैक्टोरियल उनतीस में कितने जीरो? देखो उनतीस को पाँच से भाग करो, जितनी बार जाएगा उतना जीरो। पचम पच्चीस यानी पाँच जीरो, तो पाँच जीरो इसमें। देखो भाई साहब इसमें गड़बड़ होगा, क्या होगा पता है? अगर इन्हें जोड़ दोगे या गुणा कर लोगे तो बहुत ज्यादा हो जाएगा, बहुत ज्यादा। आप ऐसी कंडीशन में अगर बीच में प्लस लगा है तो इनके जो फाइनली आंसर होगा उनमें जो आंसर आएगा जीरो की संख्या, वो जो गिनती कम है वो होगा। ठीक है, अगर इसको कहते हो और डिस्क्राइब करें तो कल आपको एग्जाम्पल के साथ डिस्क्राइब कर देंगे। समझ में आया? अगर बीच में प्लस का साइन लगा है साथियों तो दोनों का अलग अलग निकालोगे, उसमें जो संख्या आपको छोटी मिलेगी वही आंसर होगा। ठीक है, क्लियर? कोई डाउट ना? तो फैक्टोरियल इलेवन प्लस ट्वेंटी नाइन, इसके जो अंत में शून्यों की संख्या होगी फाइनल कितना आएगा? दो। इसमें बता दो चलो। बहुत अच्छा किसु, वेरी गुड पंकज, ठीक है। आइए इसमें भी एक एक में करेंगे आप। पांच से भाग करो, छब्बीस में कितनी बार जाएगा? पांच बार जाएगा, घटाने पर एक आएगा। पांच से चौदह में भाग करो, दो बार जाएगा, घटाने पर चार आएगा। हमसे घटाने से कोई मतलब नहीं। तो इनमें जो गिनती छोटी है आपका आंसर वही होगा। इनमें दोनों में क्या है, ये छोटा है, यही आंसर होगा। यानी छब्बीस प्लस चौदह में शून्य की जो संख्या है वो कितना होगी? दो होगी। बस यही याद कर लो, कुछ नहीं। जो गिनती छोटी वही क्या होगा आंसर।
अगला बताओ, दस नंबर में। मनीष समझ में आ रहा है? अमित, सूर्या, बहुत अच्छा। आइए इसमें भी कर लो भैया। पाँच से भाग करोगे उन्नीस में, पाँच तीन पंद्रह, तीन बार जाएगा। पाँच से भाग करोगे तीस में, पाँच छंग तीस, छः बार जाएगा। इनके दोनों के अंत में शून्यों की संख्या कितनी होगी? तीन होगी। कितना होगी भैया? तीन होगी। तो जो भी साथी हमें टेलीग्राम पे नहीं ज्वाइन किए भैया बाबू ज्वाइन ज़रूर कर लें, जिससे आपको सारी क्लास की अपडेट मिलती रहे। और जो बच्चे PVR स्टडी ऐप वाले हैं, वो ध्यान दें स्पेशली, उनको यूट्यूब पर नोटिफिकेशन नहीं मिलता या इस पब्लिक वाले चैनल पे। अगर आप PVR स्टडी ऐप के सब्सक्रिप्शन वाले में इसको देख रहे हैं जीत बैच में, तो भैया बाबू आप ना ये नंबर ज़रूर ले लीजिए, आपके पास ये होना चाहिए। नाइन फोर पे ये नंबर है, लास्ट में थर्टी सेवन है। जो हमारे टोल फ्री नंबर हैं या जो हमारे व्हाट्सएप नंबर है उन पर मैसेज करके आप ये नंबर ले लीजिएगा अपना वेरीफाई करके मोबाइल नंबर से, ठीक है। जो नंबर से आप रजिस्टर हैं वही नंबर से मैसेज करना है सभी को, ठीक है। बढ़िया। तो बस ये क्लास यहीं पे ख़त्म होती है। आज हम लोगों ने क्या पढ़ा? फैक्टोरियल वाली संख्याओं में शून्य की संख्या निकालना, और और क्या, बस यही था। बहुत ही अच्छे अच्छे क्वेश्चन थे, इसमें से पेपर में एक आध कहीं ना कहीं लपेट के आ जाता है। अगर ये कॉन्सेप्ट आपने सीख लिया तो बहुत अच्छी बात है। तो ये सारी चीज़ें थी, ये सब आपको पीडीएफ में मिल जाएंगी चैनल पे, ठीक है। PVR स्टडी के स्पेशल प्रीमियम चैनल पे आपको मिल जाएगा ये सब। कुछ कहना है किसी को? पंकज, क्वेश्चन सात देखो, रूट है कहीं गलत लिखा है का यार? रूट में नहीं करना है भैया। ओ कहाँ रूट है? दिमाग उमाग खराब है का इसका? अच्छा इसमें ग्यारह पे रूट है, वो कौन लिखा यार ये? ये रूट नहीं रहेगा बाबू, सब में फैक्टोरियल है, सब में फैक्टोरियल, ठीक है। कोई रूट रूट नहीं है, रूट की कोई बात नहीं। ऐसे क्वेश्चन नहीं आएगा, अगर ऐसे आ गया रूट फैक्टोरियल तो वो फिर गड़बड़ है।
अंसारी बाबू नंबर पे संपर्क करो, ठीक है? ठीक है, तो शून्य की संख्या निकालना ये टॉपिक खत्म हो चुका है, पीछे की कुछ क्लासों में आपने देख लिया। आज एक नया टॉपिक होगा जिसका नाम है शेषफल प्रमेय, रिमाइंडर थ्योरम। कमेंट सबके आ रहे होंगे, कमेंट में किसी का नहीं पढ़ूंगा, कमेंट लास्ट में पढ़ूंगा, कुछ पढ़ा के तब देखूंगा जो कोई कह रहा होगा, ठीक है। क्लास सिर्फ सीखने वालों के लिए है, नाम बुलवाने वालों के लिए बिल्कुल नहीं है। चलो, जैसे हम फोर से अगर भाग करें थर्टीन में, आप देखो फोर थ्री जा ट्वेल्व, शेषफल कितना आता है वन। ये क्या है? रिमाइंडर है, शेषफल है। बताता हूं इसके पीछे क्या लॉजिक है, आओ आगे देखो। अब हम देखेंगे पॉजिटिव और निगेटिव रिमाइंडर। <clears throat> अब इनका आगे उपयोग होगा इसलिए दिखाया गया है। देखो साथियों, बचपन से हम यही पढ़े हैं कि अगर किसी संख्या में भाग करना है तो हम उसका पहाड़ा उतनी बार ले जाते हैं कि या तो उसके बराबर आ जाए या उससे कम रहे, लेकिन उससे ज़्यादा ना हो। लेकिन आज हम आपको बताएंगे कि उससे ज़्यादा बार ले जाओ। कहोगे ये क्या लॉजिक है? ये लॉजिक से आता है निगेटिव रिमाइंडर। निगेटिव रिमाइंडर का यूज कहाँ होता है अभी दिखाऊंगा ट्रिक में, ठीक है। अगर सात से हम भाग करें बाईस में तो सात त्रिक इक्कीस, घटाने पर आता है एक। ये बिल्कुल सिंपल तरीका है बचपन वाला, जैसे आप करें हो अब तक। जो एक शेषफल आया ये धनात्मक शेषफल है, यानी पॉजिटिव इंटीजर। दूसरे केस में अगर हम बात करें कि हम एक बार ज़्यादा भाग ले जाएंगे लेकिन कम नहीं, मतलब उस संख्या से छोटी गिनती यहाँ ना आए, उससे बड़ी आ जाए मंजूर है, ठीक है। अगर यहाँ सात त्रिक इक्कीस तीन बार जा रहा है तो हम चार बार ले जाएंगे। अगर दो बार जाने वाला होगा तीन बार ले जाएंगे, तीन बार होगा तो पांच बार ले जाएंगे, मतलब एक्स्ट्रा ले जाएंगे तो क्या होगा, निगेटिव इंटीजर आएगा। जैसे सात चौक अट्ठाईस, इसको घटाया तो छः आया माइनस में, ये क्या है, निगेटिव इंटीजर। इसका यूज कहाँ है अभी बताता हूँ, अभी क्वेश्चन करोगे तो बताऊंगा। चलो, अगर मैं इसमें निगेटिव रिमाइंडर पूछूं तो क्या आएगा? रिमाइंडर की बात हो रही, शेषफल की, इंटीजर नहीं। बताओ भैया, आओ बताता हूं। निगेटिव रिमाइंडर क्या होगा? जैसे अगर 14 से हमें 78 को डिवाइड करना है तो हम पांच बार ले जाएंगे तो आठ आएगा घटाने पर। ये क्या है, पॉजिटिव इंटीजर है। ये क्या है, पॉजिटिव इंटीजर है। लेकिन अगर हम इसको एक एक्स्ट्रा बार ले जाएं तो पांच बार ना ले जाके इसको हम छह बार ले जाएं, घटाओगे कितना आएगा? छः आएगा। कितना आया? छः। यहाँ पर ध्यान रखना, ये माइनस में आएगा। अगर हम इसको पॉजिटिव इंटीजर में ले जा रहे हैं तो जो शेषफल आ रहा है वो बड़ी गिनती आ रही, निगेटिव इंटीजर में छोटी आ रही। हम शेषफल वाली गिनती को छोटी से छोटी प्राप्त करना चाहते हैं, जिससे आगे वाले सवाल आसान हो जाएं। तो हम आगे चल के ट्रिक में निगेटिव इंटीजर यूज करेंगे। बता रहा हूं कैसे, देखो सभी समझ गए। निगेटिव इंटीजर कितना होगा बाबू? माइनस छः। कितना होगा? माइनस छः। समझ गए? ये साधारण तरीका है। ये पॉजिटिव इंटीजर आठ है, निगेटिव इंटीजर छः है, माइनस छः। निगेटिव इंटीजर तब मिलता है जब हम एक बार ज़्यादा भाग ले जाएं जितना जाना चाहिए उसमें। अब इसका यूज देख लो कहाँ होता है, समझो यहाँ पे। अभी धीरे धीरे बता रहा हूँ यूज क्या है, देखो समझो। इस तरीका का अगर सवाल है, इसमें शेषफल पूछा जाए तो क्या होगा? कुछ लोग कहेंगे दोनों को जोड़ के भाग दे दो। भैया जोड़ोगे तो इतनी बड़ी संख्या हो जाएगी, भाग करोगे टाइम लग जाएगा। आसान तरीका क्या है? आसान तरीका बताता हूं, देखो सिंपल सा ऐसे भाग करो अंजाद अंजाद के। पाँच का भाग करो इसमें तीस में तो कितना जाएगा? पाँच छंग तीस, कितना? इधर देखो भाग दे के तुम्हें दिखाई लेता हूँ, नहीं तो ऐसे कहोगे पता नहीं कहाँ से आ गया। पाँच छंग तीस घटाएंगे चार आएगा, ऊपर से आठ उतार लिया तो पाँच नवा पैंतालीस, घटाने पर आया तीन। शेषफल कितना आया भैया? तीन आया। कितना आया बाबू? तीन। यहाँ पर तीन लिख दिया, प्लस दो सौ अट्ठावन को भाग करो पाँच से, इसमें भी तीन आएगा। शेषफल कितना आया? तीन। तीन प्लस तीन बटा पाँच, जोड़ेंगे छः आएगा बटा पाँच। अगर जोड़ने के बाद फाइनल में जो शेषफल आया वो अगर भाजक से बड़ा है तो एक बार फिर भाग ले जाओगे, बड़ा है या उसके बराबर है, और अगर छोटा है तो वही उत्तर हो जाता है। ठीक है, तो ये पाँच से क्या है, बड़ा है ना, तो एक बार और भाग ले जाएंगे, पाँच का भाग छः में तो एक शेषफल आएगा। क्या आएगा? पाँच का भाग छः में ले जाओगे एक शेषफल आएगा, ये उत्तर होगा। ये होती है ट्रिक। ठीक है, डू you understand बच्चा लोग? चलो छापे रहो फटाफट। सभी को समझ में आ रहा है? चलो अगला, अभी निगेटिव इंटीजर का यूज बता रहा हूं, थोड़ा सा रुको बताता हूं, बता रहा हूं, रुको थोड़ा सा रुको।
ठीक है, आगे बढ़े। पहले जो चल रहा है वर्तमान में पहले इसको देख लेते हैं, फिर बाकी बाद में करेंगे, ठीक है। रिमाइंडर की बात हो रही है, इंटीजर नहीं, हम कहीं कहीं इंटीजर बोल रहे हैं ना, सॉरी, यहाँ रिमाइंडर याद रखना, ठीक है। ओनली रिमाइंडर की बात हो रही है हर जगह, नॉट इंटीजर। आओ चलो, हाँ यहाँ निगेटिव इंटीजर का यूज होगा। देखो समझो निगेटिव इंटीजर क्या है। अगर हम 20 का भाग उनसठ में करें, देखो बच्चा समझना, अगर 20 का भाग उनसठ में करें तो नियमानुसार 20 दूना 40, ये जाना चाहिए, क्योंकि 20 तिया 60 ज्यादा हो जाएगा। आ, लेकिन अगर हम निगेटिव इंटीजर यूज करेंगे तो तीन बार भाग जाएगा, शेषफल माइनस वन आएगा। दोनों बताऊंगा, दोनों समझना, ठीक है। उसी तरीके से अगर 20 का भाग 24 में करें, पहले मैं एक करके दिखाता हूं, फिर इसी सवाल को दूसरे तरीके से करूंगा, ठीक है, दोनों एक हम कंफ्यूज हो जाएगा। तो चलो मैं तुम्हें पहले पॉजिटिव इंटीजर में दिखा देता हूं, ठीक है। पॉजिटिव इंटीजर में उन्नीस आया, उन्नीस, फिर 20 का भाग जब करोगे 24 में तो 20 एक कम 20, 4 शेषफल आएगा, इसमें 4। 20 का भाग 78 में करोगे तो 20 तिहाई साठ, बीस चौका अस्सी ज़्यादा हो जाएगा, बीस तिहाई साठ, अठारह आएगा, डिवाइड बाई 20। अब इनका आप गुणा करोगे, ठीक है, कितना जाएगा कर लो, उन्नीस चौक छिहत्तर और अठारह से गुणा करोगे तो अठारह छक्का एक सौ आठ होता है। सबका गुणा करो भाई, चलो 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 चलो, अठारह छक्का एक सौ आठ के आठ हासिल आया दस, अठारह सत्ते एक सौ छब्बीस होता है, सात अठे छप्पन, सात एकम सात पाँच बारह, ठीक है, एक सौ छब्बीस दस एक सौ छत्तीस, गुणा कर लो सभी इतना आएगा ना। अब इसको फिर से भाग करो, इसको फिर से भाग करो और जो शेषफल आएगा वो आपका उत्तर होगा। भैया ये बड़ा हो जाएगा, हम थक जाएंगे करते करते। हम पॉजिटिव इंटीजर यूज, बार बार इंटीजर काहे को दिमाग में आ रहा है, रिमाइंडर, पॉजिटिव रिमाइंडर यूज नहीं करेंगे, क्योंकि इंटीजर पढ़ाया हूं बार बार, इसीलिए वही आता है, positive integer negative integer. Positive remainder, धनात्मक नहीं ऋणात्मक शेषफल का यूज करेंगे।
अभी बड़ा लंबा हो जा रहा है पॉजिटिव वाले में। देखो क्या दुर्दशा हो रही, फिर से भाग करो, कितनी बार जाएगा ये? बीस दहम्मा एक सौ बीस, ग्यारह बार तो जाएगा नहीं, ज़्यादा हो जाएगा, दस बार समथिंग जाएगा। भाई साहब कुछ भी जाए इनको छोड़ो यहीं पे, अब इसके आगे नहीं करूंगा क्योंकि लंबा हो जा रहा है। अब तुम्हें निगेटिव वाला ही बता देता हूँ, इसको देखो निगेटिव वाला बताता हूँ, देखो चुटकियों में इसका आंसर आएगा। कैसे? अगर हम 20 का भाग उनसठ में ले जाना है तो हम एक काम करते हैं, 20 का भाग जो उनसठ में ले जाना है इसको हम तीन बार ले जाते हैं, घटाने पर माइनस एक आया, हम माइनस एक लिख लिए, ठीक। फिर गुणा, 20 का भाग 24 में ले जाना है, दो बार बीस दूना चालीस, अगर 40 ले जाएंगे 16 आएगा घट के, शेषफल 16 आएगा, यानी निगेटिव इंटीजर 16 आ रहा है 20 का भाग 24 में करने पर, जो कि एक बहुत बड़ी संख्या आ रही, तो हम 16 नहीं लेंगे, जो छोटा हो वही संख्या यूज करेंगे, चाहे पॉजिटिव आए चाहे निगेटिव आए, ठीक है, चाहे पॉजिटिव रिमाइंडर आए चाहे निगेटिव। एक बात याद रखना, अगर मैं पॉजिटिव इंटीजर बोलूं तो आप रिमाइंडर समझना, निगेटिव इंटीजर बोलूं तब आप निगेटिव रिमाइंडर समझना। मतलब यहां पर हम सिर्फ रिमाइंडर की बात कर रहे हैं, इंटीजर का यूज कहीं नहीं है। वो मेरी आदत पड़ी इसलिए मैं इंटीजर इंटीजर बोल देता हूँ। इंटीजर मतलब पूर्णांक होता है, हमें यहाँ शेषफल बताना है आपको, ठीक है, समझ गए। तो जब 20 का भाग करेंगे इसमें तो पॉजिटिव वाला 4 आएगा, निगेटिव वाला माइनस सोलह आएगा। तो पॉजिटिव वाला क्या है, बड़ा है। ये मत कहना कि भैया चार माइनस सोलह और चार में कौन बड़ा है, तब तो सोलह तो छोटा है, ये तो बड़ा है। तो देखने में कौन बड़ा है, क्योंकि हमें हल करना पड़ता है। रियल में तो ये बहुत छोटा है चार के आगे, बहुत कई गुना छोटा है, लेकिन हमें सिर्फ संख्या देख के समझना कौन बड़ा है। सोलह बड़ा होता है नॉर्मली, सोचो बस, ठीक है। तो इसको हम पॉजिटिव लेंगे, इसका पॉजिटिव लेंगे। वैसे अगर हम 20 का भाग 78 में करें, आपको पता है 20 का भाग 78 में करोगे तो पॉजिटिव इंटीजर कितना आएगा, 18 आएगा। पॉजिटिव इंटीजर 18 आएगा और निगेटिव कितना आएगा, बीस चौका अस्सी, निगेटिव माइनस दो आएगा। तो हम ये बड़का वाला नहीं लेंगे, माइनस दो वाला लेंगे, समझना है। बटा दो बीस, गुणा करो चार दूना आठ, कितना आया आठ बटा बीस ना। अब ये जो आपका आया ऊपर आठ आया ना, अगर ये नीचे वाली संख्या से बड़ा है, क्या है, नीचे वाली संख्या यानी भाजक से बड़ा है, तो यही उत्तर हो जाता है। यही क्या हो जाता है, उत्तर हो जाता है।
लेकिन अगर ये भाजक से बड़ा या उसके बराबर है तो एक बार फिर से उससे भाग करते हैं। समझ में आया? तो इसका आंसर क्या होगा? आठ। क्या होगा? शेषफल कितना आएगा? आठ। देखो ये चीज आसान था, निगेटिव वाला या ये पॉजिटिव वाला, बताओ कौन आसान था? अगर निगेटिव ना यूज करते तो ये उन्नीस अठारह बीस का गुणा करके बहुत बड़ी गिनती आती, आई ही। और अगर निगेटिव इंटीजर यूज किया तो चंद कदमों में आठ आ गया, क्योंकि माइनस दो का माइनस एक में गुणा करके माइनस माइनस प्लस हो गया और प्लस दो का गुणा चार में हो गया आठ हो गया। समझा ना? चलो आगे बढ़े। तो यहाँ पे आप लिख दोगे आंसर कितना आया? आठ। वीडियो पीछे करके फिर देख लेना जिनको ना आएगा, ठीक है? कोई डाउट ना किसी को? विजेंद्र आ रहा समझ में? प्रीति, लवकुश, पंकज, मोहित, शोभित, सबको आ रहा है? ठीक है। इसमें क्या करना है? इसमें भी पूछ रहा शेषफल। चल भैया दस का भाग करो बयालीस में, दस चौका चालीस बचेगा शेषफल दो। दस का भाग करो अट्ठानबे में, दस का भाग अट्ठानबे में करोगे तो आठ शेषफल आएगा, दस नवाई नब्बे प्लस आठ आएगा। लेकिन अगर दस का भाग अट्ठानबे में करें और हम दस बार भाग ले जाएं, दस दहमत सौ, सौ में से अट्ठानबे घटाएं तो माइनस दो आएगा। तो इन दोनों में बताओ अगर चिन्ह को हम इग्नोर कर दें तो कौन गिनती बड़ी है बताओ। कंपेयर करते समय इसके लिए अगर कंपेयर करेंगे तो चिन्ह नहीं जोड़ते हैं, चिन्ह हटा देते हैं। अगर चिन्ह हटा दें तो कौन गिनती बड़ी है? दो बड़ी है ना? नहीं, आठ बड़ी है। तो हम क्या करेंगे, आठ बड़ा है तो जो बड़ा है उसको छोड़ देंगे, जो छोटा उसको ले लेंगे, तो माइनस दो चिन्ह के साथ। समझा ना? ये ट्रिक है। फिर दस का भाग करो सत्तर में, दस सते सत्तर घटाने पाएगा एक, इस तरीके से हो गया। दो दूना चार। समझना यहाँ पे भैया, समझना। यहाँ पर आ रहा है ऊपर माइनस चार, अब हमें नीचे वाली गिनती से मतलब नहीं है। ये बताओ क्या किसी संख्या का शेषफल कभी माइनस हो सकता है? किसी संख्या का शेषफल कभी माइनस हो सकता है?
नहीं हो सकता ना, रिमाइंडर कभी भी माइनस नहीं हो सकता। तो ऐसी स्थिति में क्या करोगे? ऐसी स्थिति में क्या करेंगे फिर भैया? हाँ बताता हूं। ऐसी स्थिति में दिया गया जो पहले भाजक था, जो भी भाजक था आपका, जैसे ये दस है, ये जो भी, उसमें से माइनस वाली संख्या घटा देते हैं, जो प्लस में आता वही उत्तर मान लिया जाता है, बस ये तरीका है। नो डाउट किसी को आगे चलें तो अगर इस तरीके से करने के बाद माइनस में आ रहा है तो उस माइनस वाली संख्या को शेषफल से घटा देना है, सॉरी भाजक से। दो सौ चौवन अठहत्तर अड़तालीस, बताओ इसको, बताओ चलो। बताओ कैसे करें। हम्म पहले क्या था, पॉजिटिव था, गुणा था सबका, गुणा हो जाता था। जोड़ वाले में बताओ, चलो जोड़ लेंगे सबको, उसमें क्या करना है। पच्चीस का भाग करेंगे इसमें, आपको पता है भाग करके देखो चार शेषफल आएगा प्लस में। इसमें देखो पच्चीस तिया पचहत्तर करने पर छोटा शेषफल आएगा माइनस एक। इसमें पच्चीस दूना पचास करने पर माइनस दो आ रहा है। इन सब का सिर्फ गुणा करो, अभी प्लस माइनस मत लगाओ, इनके बारे में आज मैं नहीं बताऊंगा, सिर्फ गुणा करो सब में। ये मल्टीपल हो गया चार दूना आठ, ये सब फाइनल में कितना आया आठ। कोई डाउट ना? क्योंकि भाजक जो था डिवाइजर आठ से बड़ा है। अगर ऐसा आता है कि भाजक से यानी डिवाइजर से बड़ी गिनती है तो वो शेषफल सही है, फिर ये जो आया, ठीक है, और काफी गुना बड़ी है इससे भाजक, तो कितना आया आठ, चार एक पाँच, चलें आगे। चलिए, जब शेषफल ऋणात्मक आए, ऋणात्मक आए शायद इसका एक आध बता भी चुका हूं और आगे बता देता हूं, ध्यान से देखो। जब निगेटिव आए तब कैसे, तो प्राप्त निगेटिव रिमाइंडर को भाजक यानी डिवाइजर से घटाते हैं और प्राप्त संख्या ही शेषफल होती है, शेषफल होगी, ठीक है। निगेटिव रिमाइंडर वास्तव में कुछ नहीं होता है, ये सिर्फ प्रश्न हल करने की निर्माण विधि का ट्रिक बनाने के लिए यूज किया है। बढ़िया है, चलो भाग करें, आओ। सोलह का भाग करेंगे बासठ में कितना आएगा, सोलह चौका चौंसठ, घटाने पर क्या आएगा, माइनस दो। सोलह पंचे अस्सी, घटाने पर आएगा दो। एक सौ पैंतालीस में सोलह का भाग करो, सोलह दामा एक सौ साठ, सोलह नवैया बताओ एक सौ चवालीस होता है, वो पैंतालीस है, तो सोलह नवैया एक सौ चवालीस घटाने पर आएगा एक, दो दूना चार, माइनस चार बटा चार, माइनस चार बटा सोलह। कोई डाउट ना किसी को? चलें आगे। मुझे लग रहा है कुछ बफरिंग वगैरह भी कर रहा है क्या? सतवां नंबर बता लेंगे, ये होमवर्क रहेगा, ठीक है। ऐसे ही आप भाग करोगे और फटाफट इसको कर डालोगे, जैसे अब तक सब किए हो ऐसे। चलो, सबको समझ में आ रहा है? जो जो जुड़े हैं फटाफट एक बार कमेंट कर दें कि आप जुड़े हैं। और सभी साथी thanks chat का जो ऑप्शन आता है और नीचे ज्वाइन का, उसे ज़रूर कर लीजिए, जिससे आप हमारे संपर्क में डायरेक्ट रह सकें। ये PVR study application के लिए स्पेशली क्लास है, इसमें करो भैया। चलो, तो आज कुछ देखो सिस्टम भाई बहुत कम सही है, आज ये क्लास अब बहुत बड़ी नहीं होना है। मैंने आपको सारा तरीका बता दिया, कुछ है नहीं, ये होमवर्क है, ठीक है। सारा होमवर्क कर लेना, यह भी होमवर्क है। नेगेटिव आने का बता दिया, पॉजिटिव आने का बता दिया, बस यही तो टॉपिक था आज।
ठीक है, धन्यवाद। आइए, आज का टॉपिक होगा घात वाली संख्याओं का शेषफल ज्ञात करना। शेषफल प्रमेय के अंतर्गत नंबर सिस्टम हम लोग पढ़ रहे हैं, इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट टॉपिक है ना। तो ऐसी संख्याएं जो घात के रूप में होती हैं उनमें शेषफल कैसे निकालेंगे, शेषफल प्रमेय वाला टॉपिक चल रहा था ना। बढ़िया है, आवाज़ पूरी है ना। चलो पहला सवाल है, बहुत ही छोटा सा है, कितने लोग इसका आंसर बताएंगे? आइए, बहुत आसान है। जैसे आप देखो बच्चों, एक चीज़ यहाँ पे समझना है कि 16 में हमें 5 का भाग करना है और शेषफल बताना है। ये तो हम बहुत आराम से कर सकते हैं। ऐसे है कि 16 में हमें 5 का भाग करना है तो पाँच तिया पंद्रह, घटाने पर आएगा एक, जो वन आएगा शेषफल ना, इसकी घात है। पहले हम पहली दफ़ा जिसे बोलते हैं ना, हम घात को इग्नोर कर देंगे, उसको नहीं ध्यान देंगे, ठीक है। तो अगर हम पाँच का भाग सोलह में करेंगे तो शेषफल एक आएगा, लेकिन कोई चीज़ सिर्फ इग्नोर कर देने से तो दूर नहीं होती है, है ना। तो क्या होगा, घात तो रहेगी, तो लास्ट में एक जो शेषफल बचेगा उसकी घात कर लोगे बारह, और वन की घात कितना भी कर लो, कोई भी घात लगा दो, उसका मान वन होता है, तो your answer is one. Clear? कोई डाउट ना किसी को? बढ़िया है, मस्त है सब, एकदम बिंदास जबरदस्त। चलो, तो ये चिन्ह के संबंध में यहाँ पे कुछ बातें लिखी गई हैं जो कि काम की हैं। अगर ये वन जो आया था प्लस की जगह अगर ये माइनस में होता तो इसकी कंडीशन क्या है वो भी थोड़ा समझ लीजिए। अगर वन यहाँ पे आया जो माइनस में है, उसकी घात सम संख्या है, तो उसका टोटल फाइनल आंसर प्लस में आता है। अगर उसकी घात विषम है तो माइनस में आता है। इसको थोड़ा मैं समझा देता फिर आगे बढ़ता भैया। चलो देखो, जैसे अगर वन की पावर यहाँ पर मान लो है तीन, क्या है तीन, ओनली तीन, तो इसका मान माइनस वन आएगा, ठीक है, जो कि ये क्या थी, एक विषम संख्या थी। और अगर माइनस वन की घात आठ है तो इसका मान एक सम संख्या, ओ सॉरी मतलब सम संख्या है तो मान प्लस में आएगा। अब ये सम और विषम जो संख्याएं हैं घात में, कितनी भी छोटी या बड़ी हो, मैं आपको बहुत छोटी संख्या से समझाता हूं। देखो इसकी घात चार का ये मतलब है भैया कि minus one into minus one मतलब ये चार बार आपस में गुणा हो रही है, ठीक है। तो इन दोनों दोनों के बन जाएगी जोड़ी, ठीक है। जोड़ी बन जाएगी तो दोनों का हो जाएंगे प्लस हो जाएंगे, माइनस माइनस प्लस हो जाएंगे। इनकी भी जोड़ी बन जाएगी तो ये भी प्लस हो जाएंगे, तो ये क्या हो जाएंगे प्लस, फाइनल में प्लस आंसर आएगा। लेकिन ए में देखना, इसमें क्या है, इसमें जो घात तीन है इसका ही मतलब है कि minus one into minus one into minus one. तो हिया का होगा ना, हिया सबका जोड़ी नहीं बनेगी। तो देखो जिसकी जोड़ी नहीं बनती उसको ज़्यादा जलन होती है, समझ रहे हो। इन दोनों की जोड़ी तो बन जाएगी तो इसका फाइनल मान तो एक आ जाएगा, लेकिन ये कहेगा हमारो खिलाड़ नहीं बिगड़ी खिलाड़, समझ रहे हो कि नहीं। सुने हो कि नहीं, पहले खेल में लोग करते थे, हमको भी खिलवाओ नहीं हम खेल में बिगाड़ देंगे। तो ये भैया इसका जोड़ी तो नहीं बन रही क्योंकि अकेला बच रहा है, तो ये सारा आंसर माइनस में कर देगा। क्या करेगा ये, इसमें माइनस वन से गुणा हो जाएगा, ये फाइनल में माइनस कर देगा, समझा ना। कमेंट सबका देख रहा हूँ, ओनली पढ़ाई वाले बच्चे यहाँ पे रहेंगे। कमेंट सबका लास्ट में पढ़ूंगा, लास्ट के दस मिनट। जिनको सिर्फ पढ़ना है वही जुड़ेंगे, जिनको ये करना है लाइव है कि नहीं है, रिकॉर्डिंग है, ये तो कैसे कपड़े पहने हैं, ये तो कैसे बोल रहे हैं, ये तो कैसे हो रहा है, उनके लिए यहाँ पे कोई जगह नहीं। जिनको सिलेक्शन लेना है उन्हीं के लिए ओनली। परीक्षा में क्वेश्चन ऐसे सिंपल सिंपल आते हैं जैसे पीछे करा रहा हूँ वैसे, ठीक है भैया। तो जिनको वर्दी चाहिए सिर्फ उनके लिए। तो ये समझ में आया, चिन्ह वाला कंसेप्ट समझ में आया। ये Basic maths नहीं है, ये बिल्कुल ट्रिक वाला है, यहाँ पर हम कुछ भी जोड़ घटा के नहीं बताएंगे। आइए अगला बताइए, सेकंड नंबर बहुत आसान है ना। देखो कंसेप्ट मैंने सिखा दिया, आगे की चीजें आप खुद कर ले जाओगे। भाई साहब थर्टी सेवन बटे छः है ना, अगर हम छत्तीस इसको लिख देते तो छः छंग छत्तीस फाइनल डिवाइड हो जाता, लेकिन सैंतीस है तो क्या होगा, एक शेषफल बच जाएगा। तो ये फाइनल में ये बनेगा बच्चा, ये फाइनल में बनेगा वन की पावर फिफ्टी सेवन, और संख्या एक की घात कितना लगाए दो वो हमेशा क्या होता है, वन ही होता है। तो इसका आंसर फाइनल में वन आएगा। क्या आएगा, वन ही आएगा ना। अगर ये माइनस में होता तब आगे कुछ बात होती माइनस प्लस की, क्योंकि ये यहाँ पे क्या है, कुछ माइनस माइनस तो है नहीं, सब प्लस है, तो ठीक है, कोई इसमें लफड़ा की बात नहीं है। मेन यहाँ से समझने वाली चीज़ें आती हैं, समझने वाली चीज़ें तीसरे नंबर से, ठीक है। कमेंट सबका दिख रहा है, तसल्ली रखो भाई। देखो कमेंट अगर पढ़ता हूँ तो मुझे यहाँ फ़ोन में देखना पड़ता है, क्योंकि बड़ी सी एलसीडी तो मैंने लगाया नहीं है, इसकी कोई ज़रूरत भी मुझे नहीं पड़ती फिलहाल। चलो देखो आगे आओ। पिछली क्लास में आपको निगेटिव इंटीजर बताया था, बताया था, समझो।
अगर हम भाग करें किसका, तीन का भाग करें बाईस में तो कितना शेषफल आएगा, सबको पता होगा। तीन का भाग बाईस में करोगे तो एक शेषफल आएगा। ये Basic math नहीं है कि भाग करके दिखाएंगे घटा के, नहीं। शेषफल एक आएगा, एक की घात हो जाएगी चौवन प्लस तीन का भाग जब बीस में करोगे भैया तो तीन सत्ते इक्कीस जाएगा और निगेटिव शेषफल आएगा, निगेटिव रिमाइंडर माइनस वन आएगा, ऋणात्मक शेषफल पढ़ाया हूं पीछे ना, तो ये आएगा माइनस वन की घात क्या, तिरसठ। फाइनल में ये कुछ भी आए, कैसे भी आए, एक की घात कुछ भी हो हमेशा इसका मान वन आएगा, इसकी घात भी कुछ भी हो वन ही आएगा, लेकिन क्योंकि ये माइनस में है, अगर घात विषम संख्या है तो उत्तर माइनस में आएगा, घात सम संख्या तो उत्तर प्लस में आएगा, तो फाइनल में ये आएगा उत्तर माइनस में। तो भाई साहब ये माइनस प्लस खुल जाएंगे, आपस में घट के हो जाएंगे zero. So you can say this answer is शून्य। छाप लो फटाफट। जिनको सिलेक्शन लेना है ये क्लास सिर्फ उनके लिए है, परीक्षा में आपके ऐसे ऐसे क्वेश्चन आएंगे, सेम ऐसे क्वेश्चन आ सकता है जैसे तुम्हें दिख रहा है, ये मत सोचना कि कुछ अलग होगा, सेम गिनती भी मैच कर सकती है। ठीक है ना बच्चा पार्टी, आगे बढ़ूं फिर? चलो मस्त है, जबरदस्त, बिंदास। चलो ठीक है, कमेंट थोड़ा देख लेता हूँ कुछ लोगों का। ये स्पेशली एप्लीकेशन वाले बच्चों के लिए क्लास है, कुछ बच्चे यूट्यूब या कहीं डेमो देख रहे होंगे तो उनकी कुछ अलग ख्वाहिशें होंगी। आओ चलो, ये भी बिल्कुल वैसे है, एकदम सिंपल सा, जरा दिल थाम के देखना भैया। आओ देखो, नौ का भाग जब हम पैंतालीस में करेंगे तो जीरो शेषफल आएगा, लेकिन ये छियालीस है तो नौ पच्चे पैंतालीस, एक बच जाएगा, यानी एक का घात अड़सठ। ये नौ सत तिरसठ, चूंकि ये बासठ है तो निगेटिव इंटीजर माइनस वन आएगा, उन्नीस। एक की घात अड़सठ करोगे एक ही रहेगा, प्लस माइनस वन की पावर एक विषम संख्या है, सो फाइनल में ये माइनस वन आएगा, माइनस प्लस घट के जीरो आ जाएंगे, इतना तुम बचपन से जान रहे हो, आंसर जीरो आएगा। चलो मुझे पांचवा में बता दो कितने लोग कर लोगे, फिर से बता दूं जिनको सिलेक्शन लेना ये क्लास सिर्फ उनके लिए है, बेसिक मैथ या चैटिंग वैटिंग करने वालों के लिए नहीं है। पूजा भारद्वाज, नीलू वर्मा, पीहू मौर्य, राम बाबू, सूर्या, कृष्णा, वंश, संता देवी, पायल, अनामिका, छोटू, सबके कमेंट आ रहे हैं। ये मत उम्मीद करना कि मैं दोबारा नाम बोलूंगा किसी का, ओनली स्टडी। कोई डाउट है लास्ट में सब क्लियर करूंगा।
चलो बढ़िया मस्त है सब। आ, ये तो मुझे लगता है वैसे ये भी हो जाएगा, क्या कर लोगे ना इसको पक्का? चलो बता ही देता हूँ। आठ का भाग करो, पैंसठ में कितना जाएगा? देखो एट एट जा सिक्सटी फोर, एक बच जाएगा, सो वन की पावर हो जाएगी थर्टी एट। लेकिन ये गुड़ा है चच्चा, गुड़ा है यहाँ पे, देखो गड़बड़ है, गड़बड़ का है, यहाँ पे प्लस था, यहाँ भी क्या था, कुछ नहीं था, यहाँ भी प्लस था, यहाँ भी प्लस था, अब गुड़ा है, अलग है ये, याद रखना। वैसे जीरो नहीं कर दोगे, वैसे जैसे बचपन में पढ़ा था ना, अरे खेला था खेल खेल में, चिड़िया उड़, मैना उड़, तोता उड़, बिलार उड़, भैंस उड़, तो उड़ सब उड़ा देते थे ना। तो इनको लग रहा होगा कि जैसे वहाँ माहौल बन रहा था वैसे इधरों बन रहा था, इधरों जीरो हो जाएगा, इधर जीरो नहीं होगा। नहीं, एक ही रास्ता जिंदगी में हर जगह नहीं पहुंचती है। देखो एट एट जा सिक्सटी फोर, इसमें निगेटिव इंटीजर आएगा माइनस वन, एक की घात अड़तीस का मान एक होगा और माइनस वन का पावर फोर्टी सेवन जो कि विषम संख्या है, फाइनल में माइनस वन आएगा। अब यहाँ जीरो नहीं आएगा, मैंने बताया ना कि मैना उड़ तोता उड़ के साथ बिल्ली मत उड़ाना, जैसे पीछे करते हैं वैसे नहीं होगा। माइनस प्लस माइनस प्लस है, अपोजिट जेंडर है, तो भैया कुछ ना कुछ तो होगा ही। तो यह क्या आएंगे, माइनस आएंगे, और वन का वन में मल्टीपल करोगे तो नहीं आएगा, तो माइनस वन आएगा, तो आंसर बदल जाएगा ये। छठा नंबर में आ जाओ फटाफट, उसके पहले ये पोस्टर देख लो प्यार से अच्छे से। जिनको गणित में कुछ नहीं आता, गणित में गोल है उनके लिए है। सिक्स नंबर कितने लोग बता लोगे, ईमानदारी से बताओ, समझ में आ रहा सभी को? एक बार यस बोल दें। मस्त है सब, बढ़िया, गुड चल रहा है एकदम भैया, मस्त। चलो ठीक है ठीक है ठीक है, आओ चलो तो ये सवाल कर लेंगे। आइए देखते हैं। बारह का भाग करो बच्चों, वन फोर्टी फोर जाएगा तो एक बच जाएगा, वन की पावर फोर्टीन, ये बारह पंचे साठ, इसमें निगेटिव रिमाइंडर आएगा। हम कहीं कहीं इंटीजर बोल दे रहे हैं, सॉरी उसके लिए, निगेटिव रिमाइंडर यानी ऋणात्मक शेषफल। तो एक का घात चौदह एक ही रहेगा और ये माइनस वन होगा क्योंकि घात विषम संख्या है, फाइनल में माइनस एक आएगा, बस खत्म। समझ में आ रहा ना? है बहुत आसान, परीक्षा में ऐसे सेम टू सेम आ जाएगा अगर यूपीपी के एग्जाम में नहीं ध्यान से पढ़ोगे गड़बड़वा के आ जाओगे, क्योंकि 145 की घात चौदह और उनसठ की घात पैंतीस करके और भाग देना पाँच मिनट लग जाएगा। पाँच मिनट में ना पांच पीढ़ी पीछे चले जाओगे, समझ रहे हो? अगर ये ट्रिक, ये तरीका सीखे रहोगे, पांच सेकंड में कर लोगे, पांच सेकंड में कर लोगे भाई। सिंपल सी बात है, बारह का भाग करना, बारह बारह में एक सौ चौवालीस, तुम्हें पता है, एक बचेगा, एक का घात चौदह का मान एक होगा, इसमें माइनस एक, माइनस एक, प्लस एक, माइनस एक उत्तर आएगा, खत्म। और अगर तुम कहो कि हम एक सौ पैंतालीस को गुणा करें, गुणे एक सौ पैंतालीस, एक सौ पैंतालीस, एक सौ पैंतालीस करें चौदह बार, फिर इसको उनसठ को पैंतीस बार, तो ऐसे बुढ़ाए जाओगे, लड़का बच्चा बुढ़ा जाएंगे। समझ रहे हो कि नहीं? करके देख लो, कैलकुलेटर में भी नहीं हम आएगा, इतना बड़ा आएगा। चलो सात नंबर बताओ, चलो फास्ट। बहुत अच्छा बेटा, बहुत अच्छा, ठीक है। अजय, नीलू सिंह, रानी कुमारी, जो रेगुलर आंसर देंगे सिर्फ उन्हीं का कमेंट हमें देखता हूं बस, चाहे आप एप्लीकेशन में देख रहे हैं या कहीं डेमो देख रहे हैं, जहां भी देख रहे हैं। लेकिन अगर कहीं डेमो देख रहे हैं तो इसको PVRstudy app में ज्वाइन करें, जिससे आप पूरा क्लास रेगुलर पढ़ पाएँ। चलें आइए, पंद्रह का जब भाग करेंगे हम नाइन्टी वन में, आपको पता है पंद्रह छक्का नब्बे, बचेगा एक, एक का पावर सत्रह, पंद्रह सत्ते एक सौ पाँच, इसमें क्या बचेगा बच्चा? एक सौ पाँच, इसमें भी एक बच जाएगा, तो एक का घात क्या पच्चीस। तो फाइनल में कुछ भी कर लो, मुझे लगता है एक ही आएगा क्या? हाँ देखो कितना आएगा, इसमें निगेटिव इंटीजर नहीं आ रहा है, पंद्रह छक्का नब्बे एक बच रहा है, पंद्रह सत्ते एक सौ पाँच एक बच रहा है, तो ठीक है, बढ़िया है, चलो खत्म। बहुत अच्छे बच्चे, वेरी गुड वेरी गुड। क्या आएगा? एक गुणा एक बराबर एक आएगा। अब थोड़ा सा सवाल का तरीका बदल गया। मेरी कोशिश है कम समय में ज़्यादा प्रकार के सवाल हों, कम समय में ज़्यादा प्रकार के क्वेश्चन हो और सबको समझ में भी आए। इसीलिए आपने देखा होगा एक एक टाइप के मैंने दो दो तीन तीन चार चार क्वेश्चन कर दिए। नहीं कहीं भी पढ़ोगे कोई एक एक टाइप का एक एक टाइप का करा के जल्दी जल्दी खत्म करता है। हमारी कोशिश सिर्फ ख़त्म करना नहीं, हमारी कोशिश आपको समझाना है, सिखाना है। आइए, इसमें कह रहा है इन सभी numbers को जोड़ना है, इनके योग में पाँच से भाग करें तो शेषफल बताना है। नहीं समझ में आ रहा होगा इंग्लिश वाला देख लो, सेम क्वेश्चन है, नंबर अलग है बस। इंग्लिश वाले देखो जिनको नहीं हिंदी समझ में आता। कह रहा when the sum of ये फलानी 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 number is divided by seven, what will be the remainder, what will be the remainder. Hindi में आ जाओ पहले, अंग्रेजी जाने दो। चलो, इसका मतलब ये है भाई साहब कि ऐसे करेंगे हम इनको, ऐसे करेंगे कह रहा है अगर इसको हम पाँच से डिवाइड करें तो शेषफल क्या आएगा, यही पूछ रहा है, ठीक है। देखो बड़ा आसान है ये, काहे को पाँच का भाग अगर हम करेंगे बच्चा पार्टी, एक बार देखो पाँच चौक बीस, हाँ पाँच चौक बीस बचेगा एक हो जाएगा ये बारह, तो पाँच दूना दस, इसमें शेषफल आएगा दो, ठीक है। इसमें भी पाँच दूना दस शेषफल आएगा तीन, इसमें पाँच दूना दस शेषफल आएगा चार, इसमें पाँच तीन पंद्रह शेषफल आएगा जीरो। भाग करके देख लो, खत्म खत्म। इनको पाँच से भाग करो, अरे भाग काहे को करोगे, भाग तो हो ही गया कि नहीं, भागे करने तो आया था। तो चार दो छः तीन नौ, कितना आएगा भाई हमें, नौ आएगा ना। बट यार मैंने भाग तो कर दिया था, तो भाग तो कर दिया, अच्छी बात है, लेकिन जो नौ आ रहा है शेषफल, ये बताओ कभी भी शेषफल भाजक से बड़ा होता है क्या? नहीं ना। हम इनको जोड़ तो रहे हैं, चार दो छः तीन नौ, तो भाजक तो हमारा पाँच ही था, तो नौ को फिर से भाग करोगे पाँच से तो क्या आएगा, नौ को फिर से जब पाँच से भाग करोगे तो बच्चा पार्टी शेषफल आएगा चार, क्या आएगा चार, और this is the answer. याद रखना अगर उसमें भाग जा रहा है शेषफल में तो भाजक से भाग तब तक करते हैं जब तक भाग जाता है, ठीक है। साक्षी PVR study app में पूरा करिए, एप्लीकेशन के अंदर है DELED का सारा सेमेस्टर। आइए अगला नेक्स्ट कह रहा है when the sum of six four five six four six and six four seven and six four eight is divided by seven, what will the remainder. आइए आइए जनाब, आपका ही इंतजार है, आसान है, इनको मैं लिखूं तो उसमें टाइम वेस्ट होगा। सेवन से भाग करो, आपको पता है कि सात कितना होता है, सात नौ तिरसठ, सात नौ तिरसठ बचता है एक, हो जाता है पंद्रह, तो सात दूना चौदह शेषफल आएगा एक, इसमें सात दूना चौदह शेषफल दो, इसमें सात दूना चौदह शेषफल तीन, इसमें सात दूना चौदह शेषफल चार, जोड़ लो चार तीन सात दो नौ एक दस, दस आया ना। भाग हमने सात से किया था तो दस में सात से फिर से भाग करोगे तीन आंसर आएगा। बताओ कितना आसान है, बोलो आसान है कि नहीं। परीक्षा में सेम टू सेम क्वेश्चन आते हैं ऐसे, चाहे आपका यूपीपी का एग्जाम है, यूपीएसआई का एग्जाम है, या बिहार का पुलिस भर्ती है, या आर्मी एग्जाम है, कोई भी जो भी इस लेवल के एग्जाम्स हैं, आप एक समझ, बार समझ लो कि पुलिस कांस्टेबल परीक्षा लेवल के सवाल में ऐसे सेम टू सेम क्वेश्चन पूछे जाते हैं।
कहीं कोई डाउट है, कहीं कोई बाय मिस्टेक कुछ गड़बड़ है, कुछ भी आपको सुझाव देना है, आप हमें नीचे दिए गए नंबरों पे दे सकते हैं। अगला सवाल बताओ, चलो अगला। बहुत अच्छे, बहुत क्लियर दिख रहा है आज, बहुत मस्त दिख रहा है ना आज, काफ़ी चेंजिंग हुआ ना यहाँ पे, इसलिए ठीक है, बढ़िया। आइए, इसमें थोड़ा सा अलग टेस्ट है भाई। देखो कह रहा है कि if 51 into fifty two into fifty three is divided by five, what will be the remainder. अंग्रेजी वाले खुश हैं, हिंदी वाले थोड़ा नाराज गरिया रहे हैं। इनमें कुछ बड़ा बात थोड़ा है यार, अंग्रेजी हम लोग नहीं आवत। कह रहा है कि यदि इक्यावन बावन तिरपन को आपस में गुणा करके और पाँच से भाग करें तो शेषफल क्या होगा। बस यही तो है, यही तो है। अंग्रेजी वाले गड़बड़ा जाते हैं, हिंदी नहीं समझ पाते हो, काहे से पैदा हुए नहीं होते, वो गूगल से डाउनलोड होते हैं। चलो बुरा ना मानना, किसी को खुश करने के लिए किसी को बोलना पड़ता है। चलो तो क्या होगा ये, अगर पाँच से हम भाग करेंगे इक्यावन में आपको पता है पाँच दाम पचास हो जाएगा, फाइनल में एक आएगा शेषफल, इसमें एक आएगा, इसमें दो आएगा, इसमें तीन आएगा, तो तीन दूना छः, फाइनल में क्या आएगा तीन। भाई साहब क्या हो भगिया हम किससे कर रहे हैं, पाँच से ना। अगर पाँच से हम भाग किए हैं, हमारा शेषफलवा छः आ रहा है, यानी भाजक अभी छोटा है ना और शेषफल बड़ा है। फिर पाँच से भाग करोगे छः में तो क्या आएगा, एक आएगा शेषफल, एक आंसर आएगा। इसमें कोई उत्तर सही नहीं है, सब गलत, सगरो गलत। इसको मान लो ना, बना लो ना ये, जिसकी लाठी उसकी भैंस, उत्तर भी मेरा, क्वेश्चन भी मेरा, मैंने बना दिया। चलो ऑप्शन में ऐसा नहीं आएगा वैसे, फिलहाल ऑप्शन सही आएंगे। अगला बताओ चलो। अच्छा मैं इसको थोड़ा छोटा कर दूं, दिखेगा नहीं, मुझे हटना पड़ता सामने से ना, लोगों को लगता है कहाँ चला गया। सही है अब, अब सही है। नहीं मुझे इधर से हटना पड़ता है, साइड होना पड़ता है। बढ़िया चल रहा है ना? आ, कृष्णा यादव समझ में आ रहा है? पंकज आ रहा है समझ में? सबको आ रहा है? चलो बढ़िया मस्त। कह रहा है if one two one into one two two into one two three is divided by eleven what will the remainder. कह रहा है यदि एक सौ इक्कीस, एक सौ बाईस, एक सौ तेईस इसका गुणा करके ग्यारह से विभाजित किया जाए तो शेषफल क्या होगा। कर लो भैया। देखो ग्यारह का भाग करोगे पहले इसमें तो क्या आएगा, जीरो आएगा। ग्यारह ग्राम में एक सौ इक्कीस, इसमें क्या आएगा शेषफल, एक आएगा, इसमें दो आएगा। फाइनल में गुणा करोगे सब सुनना आएगा चचा, ये क्या आएगा, सब तो जीरो हो जाएगा, इसे चौपट हो जाएगा तो फिर बचेगा ही क्या, जीरो क्या है, ग्यारह से छोटा है तो आपका शेषफल भी जीरो आएगा। ऑप्शन नंबर लास्ट वाला।
आगे बढ़े, चले, कोई डाउट ना किसी को? बढ़िया, ठीक है, मस्त चल रहा है। जो लोग पढ़ाई पर ध्यान दे रहे हैं बहुत अच्छी बात है। कुछ लोग कमेंट में ही अपन सब ऊर्जा निकाल दे रहे हैं, क्या ही कहूँ। चलो अगला कह रहा है, ये थोड़ा सा अलग टाइप का भी है, ये थोड़ा सा अलग टाइप का है, बिल्कुल अलग टाइप का है। अब तक जो आपने किया उन सबसे अलग टाइप का है, एक प्रकार से कठिन टाइप का है अगर आप कहो तो। कठिन नहीं है फिलहाल, देखो समझना है, इसमें थोड़ा अंडरस्टैंडिंग लगेगी। कैसे देखो यहाँ पे आओ, अगर हम 25 का भाग करेंगे, देखो हम ये शॉर्टकट वाली क्लास है, ये कोई बेसिक नहीं कि हम एक्सप्लेन करेंगे, हमें केवल उत्तर खींच लाना बस। 25 से भाग करेंगे उन्नीस में तो आपको पता है निगेटिव रिमाइंडर आएगा। क्या आएगा बच्चा? निगेटिव रिमाइंडर आएगा। उन्नीस पच्चीस में अगर घटाओगे छः आएगा, यानी माइनस छः का घात क्या आएगा? इकतालीस। जब हम भाग 25 का करेंगे उन्नीस में तो माइनस छः आएगा शेषफल। निगेटिव रिमाइंडर पढ़ाया हूँ। 25 का भाग इसमें करोगे तो प्लस छः रिमाइंडर आएगा, ठीक है। इसको हल करना है। इन दोनों में अगर हम छः का घात इकतालीस कॉमन ले लें, तुम्हें पता है माइनस एक का घात क्या आएगा? इकतालीस आएगा। और ये जब हमने निकाल ही लिया तो फाइनल में क्या आएगा? एक का घात इकतालीस आएगा। कोई डाउट ना किसी को कि नहीं? यार ये घात लेकिन कहाँ आएगी भाई? रुको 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 रुको, अंदर में तो जो हमने घात बाहर निकाल लिया पूरा पूरा, तो घात बचा कहाँ इसमें? अंदर में कुछ ना बचेगा घात वात, ये गलत मामला है, इसमें घात वात नहीं बचेगा। हमने इसको पूरा पूरा निकाल लिया। देखो कॉमन का मतलब भाग करना होता है, याद रखना। यहाँ पे समझो थोड़ा सा, निकालने का मतलब ये नहीं कि खत्म हो जाएगा, जीरो जीरो नहीं होता। देखो जैसे अगर कहीं लिखा है चार धन मान लो छः, ठीक है, हम कहें इसमें कॉमन ले लें, मान लो कि ये आठ लिखा है, ठीक है, हमने कहा इसमें हम चार कॉमन ले ले रहे हैं, तो चार कॉमन का मतलब है कि इस चार को हम चार से ऐसे भाग करेंगे, एक आएगा, तो इसकी जगह पे बच्चा एक लिखोगे, ठीक है। और चार कॉमन लिया है, चार से आठ में भाग करेगा जब हम भैया तो दो आएगा। तो कॉमन का मतलब ये होता है, ठीक है। इनको जोड़ोगे तो आठ चार बारह आएगा, और हिया भी बारह ही आएगा, इनको जोड़ोगे तीन चार तीन बारह, यानी कॉमन लेने से मान पर कोई फर्क नहीं पड़ता है।
कॉमन का मतलब समझ में आया? कुछ लोग सोच रहे होंगे कि एमे तो भाई साहब चार कॉमन ले लिए तो चार तो खत्म ही हो गया, जीरो बचा। जीरो ना बचा दादा, कॉमन का मतलब भाग करना होता है, घटाना नहीं। तो अगर चार को चार से भाग करेंगे एक आएगा, ठीक है। अगर घटाना होता तो चार कॉमन ले लेते तो इसमें तो चार बचता फिर, तो यहाँ लेकिन चार नहीं बचेगा, दो बचेगा। यहाँ हम सिर्फ और सिर्फ भागफल लिखते हैं, ठीक है। तो चार में चार का भाग करेंगे भागफल एक आता है, चार में इसमें आठ में चार का भाग करेंगे भागफल दो आता है, उसको लिखते हैं, इनको जोड़ के गुणा करेंगे, समझा ना। वही चीज़ पीछे भी था, इधर साइड भी यही था। तो जब हम छः का घात इकतालीस कॉमन निकाल लिए तो इसकी जगह पे एक बचा था, तो ये प्लस एक और माइनस एक घट के जीरो आ जाएगा। सो आपका छः का घात इकतालीस गुणा जीरो फाइनल में आ जाएगा जीरो, मतलब उत्तर लास्ट में शून्य आ जाएगा। लेकिन तरीका सीख लो, कोई डाउट ना किसी को? बढ़िया, चलिए मस्त चल रहा है एकदम बिंदास जबरदस्त। चलो इसका आंसर बताओ आप लोग, थोड़ा छोटा कर देता हूँ क्योंकि मुझे उधर जाके भागना पड़ता है। चलो बताओ, मुझे हटना नहीं पड़ेगा, दिख जाएगा यहाँ से। कितना आएगा? बहुत अच्छा, very good very good GS Vikas, बहुत अच्छा। लौकुश मोहित, ठीक है। कुछ बच्चे पढ़ रहे हैं, रियल में पढ़ रहे हैं, मेहनत कर रहे हैं, उनको जुनून है वर्दी लेने का, है ना, जरूर मिलेगी। दिल से चाहो ना तो भगवान भी मिल जाता है। चलो 45 से भाग करना है 40 में। जब 45 का भाग 40 में करेंगे तो निगेटिव रिमाइंडर बचेगा माइनस का क्या 5, और घात इसकी क्या है तिरपन। 45 का भाग 50 में करेंगे तो पॉजिटिव रिमाइंडर 5 बचेगा, इसकी घात तिरपन। भाई साहब ध्यान से समझना, प्यार से समझना, एकदम बिल्कुल दिल लगा के। माइनस में है, इसकी घात क्या है तिरपन है। हमने क्या किया था, भाग किया था, वही तरीका अपनाएंगे पीछे वाला फंडा। माइनस पाँच की घात, हम पाँच की घात तिरपन कॉमन लेंगे बस, ए में माइनस एक बचेगा, धन यहाँ धन एक बचेगा, तो पाँच की घात तिरपन, ये माइनस प्लस जीरो हो जाएगा, फाइनल में आपका जीरो आएगा, बात खत्म। समझ में आया ना? कोई डाउट ना किसी को? कुछ कहना है?
चलिए आगे, आगे तो खत्म, क्वेश्चन ही खत्म। इस तरीके के सवाल कर लोगे आप लोग कि नहीं बताओ ईमानदारी से। चलो एक बार फिर से दिखा देता हूँ, एक बार फिर से दिखा देता हूँ, देख लो ध्यान से। यूपीपी जीत बैच, जिसे जिसे इसमें कोई डाउट है मुझे बताओ। क्लास नंबर थर्टीन है, ये तेरह नंबर क्लास है। टेलीग्राम पे नहीं ज्वाइन किया तो कर लीजिएगा। स्पेशली PVR study application वाले बच्चों के लिए मैं पढ़ा रहा हूँ। अगर आप कहीं डेमो देख रहे हो तो बड़े भाग्यशाली हो। मेरी आवाज़ तो क्लियर है ना? ये टॉपिक था आज का, ये पॉइंट था, इसी पर हमने सारे क्वेश्चन किए हैं। एक टॉपिक खत्म। उसके बाद दूसरा क्वेश्चन ये वाला था, इसमें मैंने आपको माइनस का चिन्ह समझाया था। सेकेंड और थर्ड क्वेश्चन ये थे, फोर क्वेश्चन ये था। पाँच पाँच सेकंड में सबको हल करना है। बढ़िया, तो ये क्लास बस यहीं तक। जिनको कोई डाउट है बताओ, जल्दी बोलो, टाइम मत लगाओ। जितना देर में कह रहा मुझे डाउट है, मुझे डाउट है, अरे बोलो ना क्या डाउट है, सीधा सीधा वो बोलो ना यार। चलो ठीक है, अपना डाउट लेके बैठे रहो, कोई बात नहीं। नंबर नीचे चल रहा है, उस पर संपर्क करिएगा, जिनको डाउट है बताया जाएगा, ठीक है, क्योंकि इतना टाइम मेरे पास है नहीं। चलो भैया गुड, आओ चलो, ठीक ठीक ठीक। ये जो सवाल है ना, अब परीक्षा में ऐसे ही सवाल पूछे जाते हैं, जैसे सवाल है ऐसे एग्जाम में सेम टू सेम सवाल आते हैं, हूबहू ऐसे आते हैं। देखो इनमें क्या करना है, कैसे करना है। कह रहा है इसको आठ से भाग करने पर शेषफल क्या आएगा। बच्चा देखो तीन का अगर हम कहें बारह बार गुणा करने का, ऐसे ऐसे तीन को बारह बार अगर गुणा करें तो ये बड़ा लंबा हो जाएगा। आप देखो मैंने केवल छः बार लिखा है बस, तीन त्रिका नौ त्रिक सत्ताईस तिया इक्यासी, इक्यासी तिया दो सौ तिरालीस, फिर उसको तीन से गुणा करेंगे दो सौ तिरालीस को तो पता नहीं क्या आएगा, बड़ी सी संख्या आएगी। और अगर ऐसे हम बारह बार करेंगे तो एक बहुत बड़ी संख्या आएगी, और उसका एक घटाएंगे फिर आठ से भाग करेंगे, बड़ा लंबा प्रोसेस हो जाएगा, फिर कंपटीशन में नहीं हो पाएगा। इसका शॉर्टकट जुगाड़ क्या है बताता हूँ, देखो समझो। हमें तीन की घात बारह है, माइनस एक, इसको भाग देना आठ से, और हमें क्या ज्ञात करना है बच्चा पार्टी, हमें निकालना है शेषफल, यानी रिमाइंडर हमें फाइंड करनी है। तो हम एक काम करेंगे, हम आठ से भाग करेंगे इसको, तीन की घात बारह को, बारह को काहे करेंगे, तीन को। तो आप कहोगे कि का आप पागल हो गए हो का, आठ का भाग तीन में कहाँ जाएगा, पूरा पूरा नहीं जाएगा, कोई शेषफल आएगा ही नहीं, है ना। हमें काम करेंगे पता है क्या, हम एक काम करेंगे, हम तीन की घात बारह को बच्चा अगर हम तीन की घात दो लिख लें और इसको बहरे छः लिख दें, माइनस एक बटा आठ, इसमें तो कोई बुराई नहीं है, नहीं ना? समझ में आ रही मेरी बात? देखो हमने क्या किया है, हमने जो तीन की घात बारह थी इसको दो भाग में तोड़ दिया। आपको पता है घातांक के नियम में आपने पढ़ा होगा, जब ए का पावर यम इसकी पावर यन होती है तो इसको यम इंटू यन कर लेते हैं, जानते हो ना? तो ये यम इंटू यन थी ऑलरेडी, यानी दो छंग बारह पहले से थी, हमने इसको तोड़ दिया, घात के ऊपर घात कर दिया, तो ये छः दूना बारह हो जाएगा, फिर से बारह आ जाएगा, कोई फर्क नहीं पड़ेगा, लेकिन हमारा काम बन जाएगा। ठीक है, कैसे देखो, ये हो जाएगा बच्चा नौ, अब ये बन जाएगा नौ की घात छः माइनस एक बटा आठ। अब हम नौ में आठ का भाग कर सकते हैं सीधा सीधा, घात को इग्नोर कर दो, छोड़ दो पहले। तो जब साथियों आठ का भाग नौ में करोगे तो शेषफल एक आएगा, हमें ओनली रिमाइंडर से मतलब है, रिमाइंडर एक आएगा उसकी घात छः, यानी एक की घात छः माइनस एक, वन की पावर कितना भी लगा दो हमेशा वन आता है, तो ये वन माइनस वन बराबर क्या आएगा, जीरो, है ना? कितना आसान, एक बार बता दो समझ में आया? सिर्फ उनके लिए है जिनको वर्दी चाहिए, हाँ बिल्कुल, जिनको कंपटीशन का एग्जाम क्वालिफाई करना है, बाकी ये मज़ेदार क्लास खेलने वाली है नहीं। नीलू वर्मा समझ में आ रहा है, दीपक समझ में आ रहा है, अंजलि कुमारी समझ में आ रहा है, राज राठौर सबको आ रहा है, दीपका आ रहा है, बढ़िया। चलो इसमें क्लास में भीड़ भी नहीं रहेगी, देखना 818 बच्चे समथिंग इस बैच में ज्वाइन है, लेकिन इस बैच में मुझे पता है अगर 200 बच्चे भी पढ़ रहे हैं रेगुलर तो बहुत बड़ी बात है, क्योंकि वो हमारी बेसिक क्लास में आए हैं अब तक, उसी मजा लिए हैं, तो इसमें टिकेंगे नहीं, मुझे पता है इसमें टिकेंगे नहीं हो। अगला सवाल देखिए, इसी को मैंने इंग्लिश लैंग्वेज में लिखा है, सेम क्वेश्चन है, इसलिए इंग्लिश में है कि कुछ बच्चे हिंदी में नहीं समझ पाते हैं। ये सेम सवाल इंग्लिश में है, कह रहा है what will the remainder when five की power ten minus one is divided by twenty four. बस लैंग्वेज का कमाल है, हमें ये फाइंड करनी है, फाइव का power ten minus one upon twenty four, then शेषफल यानी रिमाइंडर फाइंड करनी है। देखो भैया, अगर पाँच की घात दस का हम एग्जैक्ट वैल्यू निकालें तो हमें कुछ इन ढर्रों से गुजरना होगा। ऐसे।
मैंने अभी सिर्फ पांच बार लिखा है, इनको दस बार लिखना पड़ेगा, पांच ही बार लिखा हूं अभी। तो पचम पच्चीस पंचे एक सौ पच्चीस पंचे छह सौ पच्चीस पंचे तीन हजार के ऊपर हो जाएगा। और फिर यही प्रक्रिया अगर हम दस बार करेंगे तो इतनी बड़ी संख्या आएगी, इतनी बड़ी, खूब बड़ी। और फिर उसमें से एक घटा करके चौबीस से भाग करेंगे ना तो हम बुढ़ा ही जाएंगे तब तक, और फिर परीक्षा वरीक्षा ना निकलने वाली। तो हम ये तरीका नहीं करेंगे। हम क्या करेंगे देखो, देखो पाँच की घात दस हमें चाहिए कि चौबीस का भाग पाँच में करना है, बट पाँच तो बड़ा छोटा बच्चा है इसके सामने, तो पाँच में चाहे तो क्लास खत्म हो जाएगी, तो बाद में फिर से देख लेना। चलो डन, चलो इसका आंसर कर लोगे इसी तरीके से। होमवर्क दे दूं अगर इसको तो कर लोगे पक्का? बता देता हूं, थोड़ा सा जुगाड़ आंसर बताना। देखो एक्चुअली ये चार की घात अड़तालीस है माइनस एक भाग हमें पैंसठ से करना है। तो बच्चा पार्टी हम पैंसठ का भाग चार में तो कर नहीं सकते, तो हम चार की घात तीन कर देंगे और बहरे से लगा देंगे सोलह माइनस एक बटा पैंसठ। चार की घात तीन जानते हो, चार चौक सोलह चौका चौंसठ होगा, अलग तरह का है ये चौंसठ ना। एक बात बताओ तुम, अगर हम चौंसठ में पैंसठ का भाग करें तो कहोगे है पगला गए हो का, चौंसठ में पैंसठ का भाग कैसे होगा? याद करो, याद करो, क्या आपको मैंने पढ़ाया था निगेटिव रिमाइंडर, पिछली क्लास में पढ़ाया था ना। अगर पीछे की चौदह पंद्रह क्लास जो अब तक हुई समथिंग तेरह क्लास देखा होगा तो याद होगा। तो इसमें निगेटिव क्या आएगा? रिमाइंडर आएगा, ऋणात्मक शेषफल आएगा। कितना आएगा बच्चा? पैंसठ कम पैंसठ, आपका ऋणात्मक शेषफल आएगा इसमें माइनस वन, माइनस वन आएगा और माइनस वन की घात सोलह। कोई भी संख्या माइनस में है अगर उसकी घात एक सम संख्या है तो उसका मान हमेशा प्लस में आता, बताया हूं। तो फाइनल में वन आएगा, वन माइनस वन जीरो आएगा, तो ये भी क्या आएगा? जीरो। इसी को कहते हैं कंपटीशन वाली ganit है। अभी तुमको जीरो लेवल पढ़ाते तो हम इसको घटा घटा के जोड़ जोड़ के चीर फाड़ के पोस्टमार्टम करके दिखाते। यहाँ इतनी फुर्सत है नहीं हमें। नहीं आता है तो PVR study app में जा करके फाउंडेशन बैच ज्वाइन कर लेना, फिर इसमें आना। चलो भैया चार नंबर में आ जाओ। निगेटिव रिमाइंडर वाला ये भी है क्या, बताओ। ये class specially PVR study application के बच्चों के लिए है। जो बच्चे जीत बैच में ज्वाइन है, इनरोल हैं, सिर्फ उनके लिए है। हमारे यहाँ जितने भी बच्चे आते हैं इसमें सब पेड स्टूडेंट हैं, कोई फ्री वाला नहीं, क्योंकि फ्री वाले इसको पढ़ते ही नहीं है।
काहे नहीं पढ़ते हैं? क्योंकि मेहनत लगती है, मेहनत कोई करना चाहता नहीं है, है ना। चलो देखो बच्चा, कह रहा छः की घात आठ माइनस एक को पाँच से भाग करने पर शेषफल ज्ञात करिए। छः की घात आठ माइनस एक भाग करना है पाँच से, ठीक है। आ, क्या होगा? होगा क्या वही जो अब तक करते आए हो। एक बार ट्राई कर लो, फिर मुझे बताओ, फिर हम आगे बढ़ते हैं। चलो फटाफट। हाँ जी लॉकुस कमेंट आ रहा है आपका, देखो कमेंट सबका देख रहा हूँ मैं। गुड, चार नंबर पे पहुंच गए हम लोग। रुकना फिर, चलो इधर साइड में मैं कुछ और भी टाइप के क्वेश्चन लिया हूँ, बट उसको यहाँ लिखा नहीं गया, मुझे लिखना पड़ेगा बाद में। चलो जाने दो, इनको भी वैसे कर देते हैं जैसे पीछे वाला देखो कह रहा है इसको ना, तो बच्चा इसको हम कुछ ऐसा करेंगे, काहे करेंगे, कुछ ना करेंगे, हम डायरेक्ट पाँच का भाग छः में कर सकते हैं। पाँच का भाग छः में करेंगे, एक आएगा शेषफल, एक का घात आठ करोगे तो एक ही रहेगा, माइनस वन करोगे फाइनल में जीरो आ जाएगा, क्या आएगा, जीरो शेषफल आएगा, बात खत्म। अब जो है ट्रिक एक नई तरीके की दिशा में जा रही है, ध्यान से देखना, प्यार से समझना। इसमें कह रहा है कि जब किसी संख्या में दो शेषफल की बात हो और दो भाजक की बात हो, तब प्रथम शेषफल को द्वितीय भाजक यानी फर्स्ट रिमाइंडर को सेकेंड डिवाइजर से डिवाइड करते हैं, एंड then जो मिलता है वो आंसर होता है। ठीक है, बढ़िया समझ में आ रहा है। चलो आगे आओ, कैसे करते हैं देखते हैं। पहले क्वेश्चन देखेंगे तब। एक चीज और यहाँ याद रखना, कंडीशन है उपरोक्त ट्रिक के लिए, इस तरीके के ट्रिक के लिए प्रथम भाजक हमेशा दूसरे भाजक का गुणज यानी मल्टीपल होना चाहिए। अगर ऐसा नहीं है तो उसका आंसर नहीं निकाला जा सकता, आप लिखोगे can not determine. ये क्वेश्चन नंबर पांच है फिलहाल, यहाँ जो चार पड़ा है ये पांच नंबर है। चलो तो इसको चार ए बना लो। सबसे पहले मुझे ये चेक करना है बच्चा कि जो प्रथम भाजक है, ये फर्स्ट भाजक, ये सेकेंड डिवाइजर फर्स्ट डिवाइजर, और ये क्या है? कह रहा किसी संख्या को 145 से भाग करें तो शेषफल इतना आए, यदि उसी संख्या को इतना से भाग करें तो शेषफल क्या आएगा? भाई साहब दोनों भाजक है, भाजक है यार, दोनों भाजक भाजक है वो। यहाँ कुछ गलत है क्या? रुको, ये प्रथम भाजक होगा यहाँ, नाट शेषफल। ना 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 ना, एक मिनट एक मिनट एक मिनट, ये सही है। सो प्रथम भाजक दूसरे भाजक का गुणा होना चाहिए, हाँ सही है, सही सही है, सब सही है, ये सही है अपनी जगह। ये तो ट्रिक वाला है, ये ट्रिक हम तब अप्लाई करेंगे जब हमारी ये कंडीशन अप्लाई होगी। अगर हमारे नीचे की कंडीशन फॉलो नहीं हो रही तो ये ट्रिक अप्लाई नहीं होगी। आइए, नीचे की कंडीशन हमारी ये है कि जो प्रथम आपका भाजक है वो द्वितीय भाजक से भाग करने पर जीरो शेषफल आना चाहिए। अगर ऐसा है तो वो ट्रिक लग जाएगी। भाई साहब 145 को भाग कर लो बच्चा उनतीस से, आप देखोगे पांच बार जाएगा, पांच बार जाएगा, 145 आ जाएगा। तो हम वो ट्रिक लगा सकते हैं इसमें, और विदाउट ट्रिक भी हम इसको हल करके दिखाएंगे आपको, बिना ट्रिक के भी दिखाएंगे। देखना तुम पहले, पहले तुम बेसिक सीखो, ट्रिक भाग जाने दो, हटाओ पहले, ट्रिक बाद में। कहते हैं किसी के घर अगर जाना है, हमें रास्ता पता है रोड वाला, तो हम पिछवाड़े से भी जा सकते हैं, है ना, खेतहरिया से भी जा सकते हैं। लेकिन अगर हमें रास्ता नहीं पता है कि उसके घर जाना कहाँ है, उसका घरवा कहाँ है, गाँव का नमूना नहीं पता, तो कहाँ जाएंगे? तो वैसे हम बेसिक सीख के पहले रास्ता जान लेते हैं, फिर शॉर्टकट बाद में खोजते हैं। चलो देखो, कह रहा बच्चा किसी संख्या को 145 से भाग करना है, किसी संख्या को करना हमें नहीं पता है, तो किसी संख्या को करना है तो हमें नहीं पता है, भाग 145 से करना हमने कर दिया। कह रहा शेषफल 40 आता है, शेषफलवा जो आएगा ना भाई वो यहीं बचेगा यहीं, ठीक है, बस बनेगा होएगा जुगाड़। किसी संख्या को भाग करना है, शेषफल 40 आना है, जरा सोचो 145 से भाग करना है, शेषफल कब एक सौ, वो सॉरी 40 आएगा? मैं बताऊं कब आएगा 40? तुम देखो ना, इसी में 40 जोड़ दो, 40 को यानी शेषफल को भाजक में जोड़ दो, जोड़ो 185 ना, यानी वो जो किसी संख्या थी वो क्या है, 185 है। यहां लिखो 185 लिखो, एक बार भाग ले जाओ, घटा लो 40 आएगा। यानी हमें वो संख्या तो मिल गई जुगाड़, जुगाड़ से। हम्म, इसको वैसे भी निकाल सकते हो आप, भाज्य बराबर भाजक गुणे भागफल धन शेषफल वाले जुगाड़ से, लेकिन ये भी तरीका बहुत अच्छा है।
ठीक है, अगर हमें भाज्य नहीं ज्ञात है, डिविडेंड नहीं मालूम है, लेकिन हमें भाजक और शेषफल मालूम है, तो हम बड़े प्यार से उसको निकाल सकते हैं। हम शेषफल को क्या करेंगे, भाजक में जोड़ देंगे, जोड़ देंगे, बस हो गया काम खत्म। यानी किसी वाली संख्या जो थी क्या है, एक सौ पचासी है। ठीक है, आप समझना स्टेप बाय स्टेप। कह रहा किसी संख्या को 145 से भाग करने पर 40 आता है, ले बाबा कर लिया मैंने, इतना तक मैंने खत्म कर लिया, आ गया 40। कह रहा उसी संख्या को 29 से भाग करें तो क्या आएगा, चलो देखो, उसी संख्या का मतलब वही आपका एक सौ पचासी, एक सौ पचासी, उनतीस से भाग कर लो भैया, लगभग छः बार जाएगा, छः नवाई चौवन, हासिल आया पाँच, छः दूना बारह, पाँच सत्रह, घटाओगे ग्यारह आएगा, क्या आया ग्यारह, हो गया आंसर। हमारा आंसर क्या आ गया ग्यारह। यानी किसी संख्या को 145 से डिवाइड करने पर 40 आता था, यदि उसी संख्या को 29 से डिवाइड करेंगे तो हमारा रिमाइंडर 11 आएगा। बट अब ट्रिक लगाएंगे इसमें, ट्रिक, ट्रिक क्या कहती है, ट्रिक कहती है प्रथम शेषफल को सेकंड भाजक से डिवाइड करो, तो प्रथम शेषफल को सेकंड भाजक से डिवाइड करो, प्रथम शेषफल 40 है, सेकंड भाजक 29 है, भैया एक बार जाए हो 11 आए। अभी बताओ हम इतना कर लें तो ये अच्छा है या इतना देर जो वजाई किया पकाया वो अच्छा है, बताओ कौन सा अच्छा है भैया, ये पी वाला है या क्यू वाला है, कौन सा अच्छा है? कहोगे दोनों अच्छा है। जरूरत और वक्त के अनुसार अच्छाइयाँ बदलती रहती हैं। जिस चीज़ में आज हमें अच्छाई लगती है कल हमें वो बुराई दिखने लगती है, है ना। तो इस समय इस क्लास के लिए ये वाला अच्छा है, ये भी थोड़ा बहुत अच्छा है, लेकिन एग्जाम हॉल के लिए ये बहुत ही अच्छा है, ये बिल्कुल काम का नहीं होगा, समझ रहे हो ना। तो दोनों पवन समझ में आ रहा है? विकास बाबू एक बार वीडियो रिपीट कर लेना, ठीक है। शिवम मिश्रा, ज्योति, सूर्या, सभी को आ रहा है? चलो ईमानदारी से सारी क्लास देखोगे तभी आएगा, क्योंकि ये परीक्षा में पूछे जाने वाले सवाल हैं, ये बिल्कुल हल्के में लोगे नहीं आएगा, हवा हवाई करने से नहीं आएगा। तो ये हो गया ट्रिक से भी बेसिक भी, इसका आंसर आ गया इलेवन। दोनों तरीके से आपका उत्तर एक सेम आना चाहिए, बेसिक से भी और ट्रिक से भी, ठीक है। कंप्लीट, आगे बढ़े।
समझेंगे तो ठीक है, बाकी तो मैं मिटा देता हूँ। अगला सवाल इसको इंग्लिश में भी दिखा देता हूँ आपको, देखो इंग्लिश में देख लो, जिनको लग रहा है हिंदी नहीं समझ रहे, इंग्लिश में देखो, सेम क्वेश्चन है। कोई डाउट किसी को नहीं? चलो बच्चा मस्त बढ़िया बिंदास जबरदस्त, इसको हल कर देता हूं। एक इंग्लिश लैंग्वेज में है, फिर उस पर चलते हैं। सेम तरीके का सवाल है, कह रहा है if a number is divided by three four three the remainder is three, यानी यदि किसी संख्या को तीन सौ तिरालीस से भाग करते हैं तो तीन शेषफल आता है। If the same number is divided by sixteen what will be the remainder, what will be the remainder. पूरा सवाल का मतलब समझो, कह रहा किसी संख्या को यदि तीन सौ तिरालीस से भाग करते हैं तो तीन शेषफल आता है, और यदि उसी संख्या को हम सोलह से भाग कर दें तो शेषफल क्या आएगा। अरे इतना अंग्रेजी हम काबे लगी है, बाकी तो हिंदी में पढ़ा रहे हैं, आसान है। हम ट्रिक लगाएंगे, बेसिक ना लगाएंगे, ना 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 बेसिक ना लगाएंगे, फटाफट ट्रिक लगाएंगे, फटाफट आंसर लेके आएंगे। चलो देखो, आ, ट्रिक हमारी क्या कहती थी, ट्रिक क्या कहती थी, प्रथम रिमाइंडर, प्रथम रिमाइंडर और सेकेंड डिवाइजर, ऐसे कुछ था। देख लो एक बार पीछे करके भैया, भाग करते हैं ना। देखो ट्रिक हमारी कहती थी प्रथम शेषफल सेकेंड भाजक बराबर आंसर, लेकिन मुझे लगता है हमारे साथ तो धोखा हो जाएगा। क्या है, आ, प्रथम जो शेषफल है बड़ा छोटा है वो, और सेकेंड डिवाइजर सोलह है, तो फिर क्या होगा, फिर तो ट्रिक लगेगी नहीं। आइए बेसिक करके देखते हैं, इस पर कुछ लगता है कि नहीं लगता है। चलो आओ देखते हैं। वैसे ऐसे आएगा नहीं सवाल, कभी भी उल्टा पुल्टा नहीं आता एग्जाम में। ये तो मैंने बनाया है थोड़ा कम टाइम में, तो हो सकता है मेरे सवाल में कुछ चीज़ें डिसबैलेंस हो तो उनको हम हल करके बैलेंस करेंगे, ठीक है। बाकी एग्जाम में ऐसे नहीं आएगा डिस्टर्ब वाला। कह रहा है if a number is divided by three four three, तीन सौ तिरालीस से एक संख्या को क्या करते हैं, डिवाइड करते हैं, शेषफल तीन आता बच्चा। तो शेषफल तीन जब आएगा जब हमारा भाजक, सॉरी भाज्य, भाजक और शेषफल को जोड़ करके बना होगा, तो इनको दोनों को जोड़ेंगे तो तीन सौ छियालीस आएगा, और भाग जाएगा एक बार, घटाएंगे तो तीन आएगा।
ठीक है, खत्म। यानी हमारी वो संख्या जिसके बारे में बात हो रही थी 346 है। अब कह रहा था कि if the same number is divided by 16, अब यही सेम संख्या 16 से डिवाइड करेंगे तो शेषफल क्या आएगा? 346 को 16 से डिवाइड कर लो बच्चा, 346 को 16 से डिवाइड कर लो, 16 दूना 32, घटाने पर आ गया कितना 2, 16 कम 16, घटाने पर आ गया 10, यानी आपका आंसर कितना आएगा 10। क्या आएगा आंसर? 10। ठीक है। अच्छा, अगर हम ट्रिक लगा दें तो क्या होगा? अगर हम ट्रिक लगा दें तो क्या होगा? हमारी ट्रिक के अनुसार हम इन दोनों को यूज करेंगे बस, प्रथम रिमाइंडर एंड सेकंड डिवाइजर। तो प्रथम रिमाइंडर में हम इससे भाग करेंगे 16 से। भाई साहब अगर एक बार ले जाएँगे घटाएँगे तो कितना आएगा? 13। 13 क्या आएगा? ये आएगा रिमाइंडर, निगेटिव रिमाइंडर, पढ़ाया था ना आपको पहले। लेकिन इस पर ये ट्रिक अप्लाई होगी नहीं, और ये समझ लो कि ऐसी कंडीशन में आप ट्रिक नहीं लगा सकते हो। एक चीज़ और, जहाँ तक पिछले एग्जाम्स हुए हैं कभी भी इस तरीके के सवाल नहीं आए हैं जिसमें आप ट्रिक ना लगा सको। ठीक है, बेसिक तरीके से तो ये हो गया, ठीक है, लेकिन ट्रिक इसमें अप्लाई नहीं होगी क्योंकि इसमें ये जो है बहुत छोटा नंबर है। अगर ये नंबर थोड़ा बड़ा होता तब हो सकता था, पॉसिबल था, ये 16 से बड़ा होता बस। ठीक है, तो ये सवाल हम एक प्रकार से कहें तो पूरी तरह से सही नहीं है, मतलब आपको समझाने के लिए मैंने बता दिया, समझ गए ना। तो जैसे आपने पहला सवाल किया था ये बिल्कुल परफेक्ट था, इसमें कोई गड़बड़ नहीं था। उस वाले सवाल में क्या है कि थोड़ा सा सवाल डिस्टर्ब था, ऐसा पेपर में आएगा सबको नंबर मिलेंगे, वैसे ऐसा आएगा नहीं। चलो इसको करते हैं, ठीक है, बढ़िया। इसमें ट्रिक भी लग जाएगा, बेसिक भी लग जाएगा, दोनों लग जाएगा। कह रहा किसी संख्या को 512 से भाग करने पर 82 आता है, यदि उसी संख्या को 64 से भाग करें तो शेषफल क्या आएगा? बच्चा पहले ट्रिक देख लो। ट्रिक कहता है कि जो प्रथम शेषफल है उसको सेकेंड भाजक से भाग करेंगे तो 18 आएगा। हो गया आंसर 2 सेकंड में, कितना आ गया 18। लेकिन अब हम बेसिक भी करेंगे, क्या करेंगे? अब हम बेसिक भी करेंगे। बेसिक क्या है? कह रहा किसी संख्या को 512 से भाग करने पर शेषफल 64 आता है, नहीं शेषफल बयासी आता है। तो बच्चा शेषफल बयासी तब आएगा जब भाज्य हमारा इन दोनों को जोड़ के आया होगा, यानी पाँच सौ चौरानवे हमारा क्या होगा, भाज्य होगा। तो एक बार जाएगा ये पाँच सौ बारह घटा लोगे बयासी आ जाएगा, यानी हमारा डिविडेंड फाइव नाइन फोर आएगा। अब हम फाइव नाइन फोर को अगर चौंसठ से भाग करें तो अठारह आ जाए, तो मान लो सही है। चलो कर लेता हूँ, देखो गोंज गांच दिया इनको। क्लियर? चल भैया फाइव नाइन फोर इनको भाग कर लो चौंसठ से, कितनी बार जाएगा वो? आ, नौ बार समथिंग जाएगा। देखो नौ चौक छत्तीस, हाफिल तीन, नौ छंग चौवन तीन सत्तावन, हाँ नौ चौक छत्तीस हाफिल तीन, नौ छंग चौवन तीन सत्तावन, ये आठ आएगा, एक अठारह। सही तो है गुरु, मस्त तो है। तो ये बेसिक भी था, ये ट्रिक भी था, ठीक है। जो अभी क्वेश्चन मैंने इंग्लिश लैंग्वेज में लगवाया वो सवाल गलत है एक प्रकार से, ठीक है, क्वेश्चन ही गलत है। अंकित समझ में आ रहा है? उत्तम यादव समझ में आ रहा है? लवकुश पंकज मोहित सबको आ रहा है? बच्चा ये क्लास स्पेशली PVR study app के लिए है। एक चीज़ और मैं आपको यहाँ पे क्लियर कर दूं, आप सभी PVR study application के स्पेशल स्टूडेंट हैं। अगर आप इस सेशन को लाइव ज्वाइन करना चाहते हो, लाइव, तो ये जो नंबर है ना, इस पर अपना पेमेंट का प्रूफ सेंड करके आप हमारे स्पेशल टेलीग्राम और व्हाट्सएप चैनल में जुड़ सकते हैं। वहाँ पर मैं आपको इन्फॉर्मेशन देता हूँ, सारी अपडेट देता हूँ कि आप इस तरीके की लाइव कैसे अटेंड कर पाएंगे और उसका टाइम क्या होता है, कैसे देखेंगे, ठीक है। लेकिन अगर इसको आप नहीं करते हो तब भी कुछ गड़बड़ नहीं है, आप बाद में इस तरीके की क्लास की रिकॉर्डिंग पाओगे, आप आराम से देखो पढ़ो, कोई दिक्कत नहीं है, ठीक है। और ये नंबर नीचे चल रहे नंबर जो इंक्वायरी वाले हैं उन पर फ़ोन या व्हाट्सअप करके आप प्राप्त कर सकते हो, क्योंकि ये नंबर हम पब्लिक नहीं करते हैं। अगर मेरी बात को अनदेखा कर दोगे, इग्नोर कर दोगे, तो आप जानोगे आपका काम, हमारी कोई जिम्मेदारी नहीं। बच्चा अलग तरह का सवाल, मज़ेदार सवाल, चलो कह रहा है यदि संख्या ए को तीन से विभाजित करें तो शेषफल पाँच आता है, यदि ए के वर्ग को तीन से विभाजित करें तो शेषफल क्या आएगा?
बताओ। इस तरीके के सवाल के लिए कुछ रूल हैं। कह रहा है ऐसे प्रश्नों में हम प्रथम शेषफल को ही अज्ञात संख्या मान लेते हैं और उसका वर्ग करते हैं, फिर द्वितीय भाजक से भाग करने पर उत्तर मिल जाता है। बहुत आसान है, हो गया खत्म, आंसर डन। क्या कह रहा है फिर से पढ़ो। ऐसे प्रश्नों में हम प्रथम शेषफल को ही अज्ञात संख्या मान लेते हैं, यानी जो अननोन नंबर है वो आपका प्रथम शेषफल ही होता है। जैसे पांच है ना, यही क्या मान लगे अननोन नंबर, फिर उसका वर्ग करते हैं और द्वितीय भाजक से भाग कर देते हैं, यानी पांच का वर्ग करेंगे और तीन से भाग कर देंगे, जो आएगा वही आंसर आएगा। ठीक है, खत्म। बहुत आसान है, फिर इजी है। माना हमने वो अज्ञात संख्या क्या मान लिया, मान लिया मैंने क्या पांच, अब मैंने इसका वर्ग कर दिया तो ये हो गया पच्चीस। ठीक है बच्चा, अब फिर क्या करोगे, इस पच्चीस को द्वितीय भाजक यानी तीन से भाग कर दोगे, तो तीन से पच्चीस को भाग करोगे, तीन अठे चौबीस, शेषफल आएगा एक, क्या आएगा वन, तो आपका आंसर हो जाएगा वन। है ना आसान? फिर से समझ लो, जो आपकी अज्ञात संख्या थी, अननोन नंबर थी, उसको हम जो सेकेंड रिमाइंडर है उसके बराबर मान लेते हैं, फिर उसका स्क्वायर करके सेकेंड भाजक से भाग दे देते हैं, खत्म। नहीं समझ में आया वीडियो बैक करके दोबारा देखना, तीन बार देखना, आठ बार देखना। Educational by seven seven, Lokush Ramchandra tempo service. बच्चा ये सबको नहीं समझ में आएगा, इसके पीछे की थर्टीन क्लास हो चुकी है, तेरह क्लास, अगर उनको नहीं देखे हो तो नहीं आएगा, इसमें कोई बुराई नहीं है। और इसके लिए आपको Basic math भी आनी चाहिए, अगर बेसिक भी नहीं आता तब भी नहीं आएगा। अगर मैं आपसे पूछूं कि एक त्रिभुज के दो कोण दिए हैं, एक कोण अस्सी अंश का दिया है, दूसरा कोण साठ अंश का दिया है, तीसरा कोण कितने का होगा? अगर इसका जवाब आपकी अंतरात्मा में पाँच सेकंड के अंदर नहीं आ गया तो फिर आपको बेसिक नहीं आता मान लेना, और बेसिक नहीं आता तो ये कभी नहीं आएगा जान लेना। इसके लिए PVR study app download कर लेना और उसमें जी जान लगा देना, फिर एक महीने में आ जाएगा। हाँ, एक दिन में नहीं कहूँगा मैं, जिनको बेसिक नहीं आता, कुछ math नहीं आता, उनको मैं कभी नहीं कहूँगा कि एक दिन में सीख जाओगे, कम से कम एक महीना, मिनिमम वन मंथ। चलो, कह रहा बच्चा किसी संख्या p को नाइन से भाग करने पर, विभाजित करने पर शेषफल सात आता है, यदि p के वर्ग को नौ से विभाजित करें तो शेषफल क्या आएगा? नहीं समझ में आ रहा भाषा, चलो इंग्लिश में देख लो, इंग्लिश में देख लो इसको, इंग्लिश में देख लो। सेम तरीके का क्वेश्चन है बट अलग है, टाइप सेम है।
कह रहा है on dividing the number T, on dividing the number T, T क्या है? एक नंबर है, किससे डिवाइड हो रहा है? सिक्स से, ठीक है। द रिमाइंडर इज फोर, शेषफल सात आता है। What remainder will be left when the square of T is divided, किससे? डिवाइडेड बाई सिक्स, यानी यदि एक संख्या टी को छह से विभाजित करते हैं तो शेषफल चार आता है। कह रहा है अगर हम टी के स्क्वायर को छह से डिवाइड करें तो शेषफल क्या आएगा? सेम तरीका है। क्या कह रहा था? जो अननोन नंबर है यानी टी, उसको हम फर्स्ट रिमाइंडर के बराबर मान लेते हैं। तुमको बताया हूं पहले भी, बताया हूं। फिर कहता है कि यदि टी के स्क्वायर को the square of T is divided by six, इसका स्क्वायर कर लो चचा, स्क्वायर करोगे सोलह आएगा, डिवाइडेड बाई सिक्स, सोलह को सिक्स से डिवाइड करोगे तो छः दूना बारह, चार सोलह यानी चार आएगा, तो आपका आंसर हो जाएगा फोर। क्या हो जाएगा आंसर? फोर, यानी इनमें से कोई नहीं। अब ये चीज़ समझ लो, थोड़ा सा ढर्रा बदल रहा है क्वेश्चन का, ये बहुत ही बेसिक चीज़ें हैं, सबको पता है। अंकित समझ में आ रहा है? एक कह रहा है कि हिंदी नहीं आ रहा है और आप इंग्लिश में दिखा रहे हो, इतना बड़ा पाप। भैया तीन सवाल में मैंने दो सवाल दिए हैं हिंदी में, एक दिया इंग्लिश में, तो कोई बुराई नहीं, हमें सबको लेके चलना है, ठीक है। तो मैं हिंदी इंग्लिश दोनों लेके चल रहा हूँ। चलिए, जिस संख्या से हम भाग करते हैं उसको भाजक बोलते हैं, और जिस संख्या में भाग करते हैं यानी जो संख्या ये भाग करवाती है उसको भाज्य बोलते हैं, इंग्लिश में डिविडेंड बोलते हैं। और ये पूरी प्रक्रिया के बाद जो उत्पन्न होता है वो क्वोशिएंट होता है, समझ रहे हो? क्या होता है? भागफल। और जो नीचे बच जाता है वो क्या होता है? शेषफल, समझ रहे हो? ये मान लो दो लोग का ब्याह हुआ, इन लोगों में प्रोसेस हुआ जो ब्याह के बाद होता है, तो एक जो बच्चा पैदा हुआ वो क्या है? भागफल। लेकिन शेषफल क्या हो गया यार? जाने तो नहीं बैठ रहा एग्जाम्पल, फिर भी आप समझ गए ना, पॉइंट समझ गए ना, ठीक है। तो जिस संख्या से भाग करें वो भाजक, और इस प्रक्रिया में जो हमें प्राप्त हुआ वो भागफल, और जिसमें भाग किया गया वो भाज्य यानी डिविडेंड। अब इनका आगे काम लगेगा। देखो सवाल भले ना समझ में आए लेकिन ब्याह बच्चा प्रक्रिया सब समझ गए। देखो मजा आ रही ना, यही तो दिक्कत है ना। हम्म, यही तो दिक्कत है। देखो सवाल नहीं समझ में आया, सवाल किसी को नहीं समझ में आ रहा है, सिर्फ एग्जाम्पल समझ में आता बस। अब ऐसे एग्जाम्पल बीच बीच में अगर ना हो तो बोरिंग भी लगने लगता है। लेकिन शेषफल बीच में आके गड़बड़ कर दिया सब, शेषफल ना आया होता तो फिर बन जाता बात। चलो देखो आगे।
कह रहा है एक संख्या को पंद्रह से भाग करने पर चार भागफल तथा शेषफल के रूप में सात प्राप्त होता है, तो वो संख्या क्या होगी? बहुत आसान है। कह रहा है यदि एक संख्या को पंद्रह से भाग करने पर, भाई साहब हमें वो संख्या पता नहीं है, लेकिन भाग पंद्रह से कर रहे हैं, कह रहा है भागफल चार तथा शेषफल के रूप में सात प्राप्त होता है, हे लो मिल गया, तो वो संख्या ज्ञात कीजिए। अच्छा तुम्हें पहले बताया था ना, कहाँ तुम्हें पहले बताया था कि अगर शेषफल दिया है और भाजक दिया है तो हम भाज्य चुटकी में निकाल सकते हैं, इन दोनों को जोड़ करके पंद्रह सात बाईस। हे भैया गड़बड़ गड़बड़ का है, कह रहा भगिया चार बार जा रही है, मतलब रुको रुको, पंद्रह चौका कितना होता साठ। अभी तो तुक्का लगा रहा हूं, अभी तो सूत्र नहीं बताया रामबाण वाला, उसको यूज करोगे देखना, अभी तुक्का लगा रहा हूं। जो जो दिया था मैंने वैसे लिख लिया, बस स्ट्रक्चर बना लिया। कह रहा था किसी संख्या को पंद्रह से भाग करने पर मैंने कर दिया, कह रहा है कि भागफल चार आता है, मैंने भागफल चार लिख दिया। कह रहा शेषफल सात आता है, मैंने नीचे शेषफल भी सात लिख दिया। और जब चार बार भाग जाएगा तो साठ तो आएगा, यहाँ लिख दिया। अब तुम इतना दिमाग खुद लगा लो खोपड़ी यूज करके कि ऐसी कौन सी संख्या होगी जिसमें से हम साठ घटाएंगे तो सात आएगा, किसमें से? तुम सभी लोग जान गए ना। ऐसी कौन सी संख्या से हम साठ को घटाएंगे कि सात बचेगा, तो बच्चा वो होगा सड़सठ। तो हमारा आंसरवा क्या होगा? सड़सठ। ये तो बिना दिमाग के आ गया है ना, आया ना। अब दिमाग लगाओगे तो क्या होगा? दिमाग लगाओगे तो यही वाला, भाज्य बराबर भाजक गुणे भागफल धन शेषफल। लेकिन ये प्रक्रिया से ये आसान है, कौन सा? ये आसान है, लेकिन ये हर जगह काम नहीं आएगा। पता है कहाँ नहीं आएगा? मान लो पंद्रह की जगह दे दिया एक सौ पाँच और तुम्हें यहाँ दे दिया उन्नीस और शेषफल दे दिया एक सौ अट्ठाईस, तब दिमाग नहीं काम करेगा। ऐसी स्थिति में आप लगाओगे फार्मूला, कौन सा लगाओगे? ऐसी स्थिति में तुम ये लगाओगे, भाज्य बराबर भाजक गुणे भागफल धन शेष। तो भाजक कितना है? पंद्रह, भागफल कितना है? चार, शेषफल कितना है? सात। तो पंद्रह चौका साठ धन सात बराबर सड़सठ। ये सूत्र वाला तरीका है, इसमें कौनो भी सवाल आ जाएगा, सब निकल जाएगा एकदम।
आगे बढ़े, चलिए। देखिए, कुछ लोग सवाल करते थे, अब तक आप तो जीरो लेवल ही पढ़ाते हो हरदम हरदम, पिछले छः साल से देखते देखते ऊब गए, हम बोर हो गए, हम जीरो लेवल सीख गए, हमारे लड़का बच्चा भी हो गए हैं, वो भी वही सीख रहे हैं, तो क्या करोगे? हमको भी जीरो लेवल तक सिखाए, हमारे बचौआ को वहीं तक सिखाओगे? अरे गुरुजी, कम से कम अपना नई शादी ब्याह कर रहे हो तो हमें लड़कवा तो आगे बढ़ाए दो, है ना। तो इसलिए मैंने सोचा कि थोड़ा लेवल बढ़ाया जाए। तो अब लेवल बढ़ा दिए तो अब मम्मी पापा को नहीं समझ में आ रहा लड़कवा कब आएगा, है ना। चलो कोई बात नहीं, आएगा। आप यूट्यूब पर विंटर बैच फॉलो करिए, जिनको हवा नहीं लग रही इसकी ना, विंटर बैच फॉलो करो। और विंटर बैच फॉलो करोगे तो उसमें हम बिल्कुल बेशर्मों की तरह पढ़ाया हूँ, ऐसे सात छः जोड़ेंगे तेरह आएगा। बेशर्मों का मतलब मैं इसलिए बोला क्योंकि इसको पढ़ाने में लोगों को शर्म लगती है। शर्म जानते हो ना, समझ रहे हो कि नहीं? शर्म इसलिए लगती है कि भैया इतना छोटा छोटा चीज़ आखिर कौन पढ़ाता है आजकल के स्मार्ट ज़माने में। हम तो उस ज़माने में जी रहे हैं जिनके खोपड़ी का सारा बाल भड़े झड़ गया है, लेकिन वो बाल लगा लेते हैं अलग से लाके बना बनाया, काहे को बिना बाल के शर्म लगती है। तो भैया इस ज़माने में भी हम यहाँ से पढ़ाते हैं, हमें शर्म वर्म नहीं लगती। चलो आप देखो इधर, कह रहा है on dividing a number by 23 we get 18 as the quotient and 17 as the remainder, what is the number. अंग्रेजी हमका खुद है ना आवत, एको ना आवत तो है कसम, पक्का ना आवत, लेकिन मजबूरी है कि हमारे कुछ लड़के उड़ीसा से हैं, कुछ मध्य प्रदेश से हैं, जम्मू से हैं, कुछ तेलंगाना से हैं, कहीं कहीं से हैं, उनको हिंदी हम नहीं समझ में आवत, तो मजबूरी में बताना पड़ता है। चलो आगे, कह रहा है on dividing a number by 23, एक नंबर को 23 से डिवाइड करने पर we get 18 as quotient, हम 18 भागफल के रूप में प्राप्त करते हैं, एंड 17 एज रिमाइंडर, और 17 शेषफल के रूप में प्राप्त होता है। तो कह रहा है what is the number, what is the dividend, कर लोगे ना पक्का? अब यही में तो भैया हवा न लगेगी। हम अगर 23 का 18 का गुणा भी करें मशक्कत करके तो एक बड़ा सा नंबर मिलेगा, और फिर कैसे होगा? हम सूत्र लगाएंगे वो वाला जो अभी दिखाया था पहले वाला, है ना, वो फार्मूला लगाएंगे, बस फटाफट दौड़ के आ जाएगा। चलो।
भाज्य बराबर भाजक, भाजक कितना? ट्वेंटी थ्री, अब तुम जान रहे हो इतना, गुणे भागफल, भागफल कितना? अठारह, धन शेषफल कितना? सत्रह, अठारह तिहाई चौवन का चार हासिल आया पाँच, अठारह दूना छत्तीस, छत्तीस में पाँच जोड़ेंगे तो छत्तीस चार चालीस एक इकतालीस, धन सत्रह, जोड़ लो भैया, देखो बड़ा प्यार से जोड़ो, सत्रह में तेरह जोड़ देते अगर हम तो तीस आ जाता, और एक ही ज़्यादा है तो इकतीस आ जाएगा, इकतीस, और चार सौ है तो चार सौ इकतीस, तो हमारा आंसर कितना है? चार सौ इकतीस। ए भाई कुछ गड़बड़ा नहीं रहा हो, अठारह बार गया है, कोई दिक्कत नहीं, चलो गुणा कर लो, अठारह दूना छत्तीस, एटीन थ्री जा फिफ्टी फोर होता है, हासिल पाँच, अठारह दूना छत्तीस, कहीं कुछ भूल चूक हो रही तो बता देना, बाकी आंसर आ गया चार सौ इकतीस, कोई भी ऑप्शन सही नहीं है, कोई भी ऑप्शन सही नहीं है, ठीक है। भखर सिंह, ऐसा ऐसा नाम भी रख लेते हैं ना, एक बार बोल दो तो कुछ देर पेट वैसे दर्द हो जाए। चलो कोई बात नहीं, नाम खोजने वाले को बधाई। आजकल लोग ना, सही बताऊं, देखो आप बुरा ना मानना, मैं आपके नाम पे नहीं बोल रहा हूं, लोग कुछ अलग करने के चक्कर में ना कुछ ऐसा कर जा रहे हैं जिस वजह से वो बर्बाद हो जा रहे हैं, तुम्हें पता है कि नहीं? अभी देखिए उत्तराखंड के जंगलों में बड़ी भीषण आग लगी है, ऐसा सुनने में आया है सूत्रों के हवाले से कि कुछ प्रेमी जोड़े कुछ अलग करने के चक्कर में, रील बनाने के चक्कर में एक छोटी जगह आग लगाए थे, और उस आग के चक्कर में वो आग बड़ी विकराल हो गई, और अब उनकी अच्छी खासी सेवा की जा रही पुलिस के द्वारा, और आग भी नहीं बुझ रही अभी तक। तो कृपया करें और कुछ इतना अच्छा या अलग करने की कोशिश ना करें, नहीं तो आप तो अपनी ज़िंदगी बर्बाद करेंगे ही, साथ में और भी लोगों की करेंगे। रियलिटी बता रहा हूँ। अभी लखनऊ की सड़कों पे एक महबूबा वायरल हो रही थी, वो अपने महबूब के गोदी में बैठ के स्कूटी चला रही थी, मतलब ऐसे इधर को मुंह करके वो उधर को किए थे, ऐसे कुछ करके, तुम समझ सकते हो। अब उनको पुलिस वाले पकड़ के ले गए, मीडिया के कैमरे पे उनसे पूछ रहे हैं। लेकिन हमारे देश में बड़ा गंदा कानून है, पता है क्या? महिलाओं को तो छोड़ दिए, दो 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 जोड़ी थे, और उन लड़कों को बेचारों को मार रहे हैं। आखिर वो छोटी बच्ची थोड़ी एक पकड़ के बैठाया था, उनकी भी तो शौक थी ना, तो वो सेवा उनको भी होनी चाहिए ना वहाँ जो उनकी हो रही है। लेकिन क्या ही कहेंगे।
बड़ा गंदा सिस्टम है, बोलता हूँ मैं तो लोगों को लगती है। इस देश में एक पक्षीय कानून है। आपको एक चीज़ भी पता होगा, बहुत से पुरुष मेरी बातों से रिलेट कर पा रहे होंगे और बहुत से पीड़ित भी होंगे। बहुत सी ऐसी भी महिला, युवा महिलाएं हैं जो पुरुषों के साथ बहुत अच्छा लिव इन रिलेशन में संबंध में रहती हैं, आठ साल, दस साल, सात साल, किसी बात पे लड़ाई झगड़ा होती है जाके केस कर देती हैं। क्यों? क्योंकि उनके सपोर्ट में कानून है। रियलिटी है, ये सच्चाई है। इस वजह से रिश्ते गड़बड़ हो रहे हैं। तो ये क्या है, कुछ अलग करने की चाहत में सब बर्बाद हो जाता है। मेरी बात समझ रहे हो ना? रियलिटी है ये, कुछ झूठ नहीं बोल रहा हूँ, न्यूज में है, नेशनल मीडिया पे चल रहा है। हाँ, नेशनल मीडिया वही जो राजनीति से अगर फुर्सत पाता है, चटुकारता से थोड़ा देर ये भी दिखा देता है, मज़ेदार चीज़ तो दिखाता है। उसको चाहिए मज़ेदार चीज़ दिखाने का, इसलिए कि तुमको मज़ा आए, मज़ा आएगा तो टीआरपी बढ़ेगा। अभी बेरोजगारी पे बात करेगा, भूखमरी पे बात करेगा, शिक्षा पे बात करेगा, देखबे नहीं करोगे। अब अगर ऐसी महबूबा महबूब की फोटो दिखा रहा है, आमने सामने बैठे हैं, स्कूटी चल रही है भरे रोड पे, तो कौन ना देखेगा भला, है ना? चलो, ये काम की बातें हैं, लोग हमें कहते हैं फालतू बातें हम करते हैं, सब काम की बातें हैं। कह रहा है एक भाजक भागफल का बारह गुना तथा शेष का छह गुना है। यदि भाजक, भाजक नहीं भागफल तेरह है तो भाज्य क्या होगा? आसान है, देखो आसान है, बताता हूं कैसे। जो जो कहा है वैसे करना है, कोई ट्रिक नहीं लगाना, कोई जुगाड़ नहीं लगाना। बारह नंबर सवाल है ना, देखो इसका ट्रिक उरिक मैं रखा हूं क्या, शायद होगा, नहीं तो वैसे ये बिना ट्रिक के भी हो जाएगा। इसमें कोई ट्रिक उरिक का काम नहीं है। सवाल की नब्ज पकड़ना, इसकी अंतरात्मा कहाँ है? देखो, एक भाजक यानी डिवाइजर, भागफल यानी क्वोशिएंट का बारह गुना है, ट्वेल्व टाइम्स, एंड शेषफल का छः गुना है, सिक्स टाइम है। क्वोशिएंट थर्टीन दिया है तो हमें डिविडेंड बताना है। हिंदी नहीं समझ में आ रही, हमें इंग्लिश में दिखाना है। देखो इंग्लिश में क्वेश्चन बदल गया इंग्लिश में, लेकिन है वही टाइप, सेम टाइप है, सिर्फ गिनती बदल दिया मैंने बस। ये इंग्लिश में है। कह रहा है divisor is twenty times the quotient and fifteen time the remainder, if the quotient is ten, what is the dividend. आओ पहले मैं हिंदी में ही पढ़ाऊंगा, ये तो मैं आपको समझने के लिए दिखा दिया था। हमें मेन भाजक नहीं भागफल दिया है, तो हम ऐसे इनको बनाते हैं। यहाँ पे हमें तेरह दिया है। कह रहा है एक संग भाजक जो है भागफल का बारह गुना है। भाजक क्या है? भागफल का बारह गुना है, भागफल का, अब भागफल तेरह है तो तेरह का वो बारह गुना है। कौन? भाजक। भाई साहब ये कहाँ है? ये तेरह का बारह गुना है, इतना बड़ा है।
आगे देखना, तथा शेष का छह गुना है। कौन कौन शेष का छह गुना है? अरे वही भाजक। क्या है? शेष का छह गुना है। कौन? सब भाजक के बारे में ही बात हो रही है। तो चलो शेष को भी लपेट लिया अपने में। कह रहा है कि शेष का छह गुना है, शेषफल को आर मान लेते हैं, इसका कह रहा है छह गुना है। कौन छह गुना है? भाजक। भाजक हमें मिल कितना गया है? तेरह गुणे बारह, छह से काट दो, छह दूना बारह, तो आर बराबर कितना आ गया? छब्बीस, यानी रिमाइंडर कितना आ गया? छब्बीस। नहीं समझ में आया देख लो, फिर से सुन लो, फिर से सुन लो। परीक्षा में आजकल ऐसे सवाल आते हैं, अगर वर्दी लेनी है तो सेम ऐसे क्वेश्चन आएगा एग्जाम में, ऐसे तुम्हारे मुंह पे फेंक के मारेगा, तुम कहोगे पढ़ाया तो था लेकिन मैं तो हल्के में ले लिया। ऐसे आएगा सेम परीक्षा में ऐसे आता है, एकदम सेम गिनतियों मिल जाएगी तुम्हें। कह रहा है एक भाजक जो है भागफल का बारह गुना तथा शेष का छह गुना है। समझाने में पाँच मिनट लग जाएगा, समझ जाओगे तो पाँच सेकंड में कर लोगे। हमने पहली बार क्या किया, सिर्फ और सिर्फ भागफल लिख दिया तेरह। फिर कह रहा था जो भाजक है वो भागफल का बारह गुना है, भाजक यानी डिवाइजर क्वेशिएंट का ट्वेल्व टाइम है, तो हमने ये ट्वेल्व टाइम कर लिया, ठीक। तथा शेषफल का छह गुना है। कौन है शेषफल का छह गुना? अरे वही भाजक, तो इसको इसके बराबर कर दिया छह गुना के। रिमाइंडर आ गया छब्बीस, कितना आ गया? छब्बीस। यहाँ लिख लो भाई साहब, ये तो फिर वही स्थिति बन गई ना, हमें सब तो दिया है, भाजक दिया है, भागफल दिया है, शेषफल दिया है, तो भाजी निकालने में क्या मुसीबत है? चुटकी में निकाल लो फटाफट, निकाल लोगे ना? चलो इनका गुणा कर लो, तेरह दूना छब्बीस के छः हासिल आया, दो तेरह कम तेरह दो पंद्रह, यानी आ गया एक सौ छप्पन। कितना आ गया बच्चा? एक सौ छप्पन। निकाल लो फिर फार्मूला लगा दो खटाखट। चलो तो भाज्य बराबर क्या हो जाएगा? भाजक यानी एक सौ छप्पन गुणे भागफल धन शेषफल, तो तेरह छंग अठहत्तर के आठ हासिल सात, तेरह पच्चे पैंसठ, पैंसठ और सात कितना हुए हो? पैंसठ पाँच सत्तर दो बहत्तर, हासिल आया सात, तेरह कम तेरह सात बीस, आठ छः चौदह चार हासिल आया एक, दो दो चार एक पाँच, सो दो हज़ार चौवन आएगा बच्चा। कितना आएगा? दो हज़ार चौवन। सी वाला सही है, है ना? कितना आसान, दिमाग लगाओगे तो आंसर आएगा। चलो कोई डाउट ना किसी को, तो कोई दुख दर्द इस सवाल में ना बच्चा? बढ़िया मस्त चल रहा है, एकदम गुड चल रहा है, बेस्ट चल रहा है, बेहतर चल रहा है, जबरदस्त चल रहा है। एग्जाम में पूछे गए सवाल हैं, सेम टाइप के सवाल इस साल में आएंगे।
चलो अगला इसी में लैंग्वेज इंग्लिश में है, बाकी सब वही है। बच्चा सब परीक्षा में पूछा गया सवाल है। अगर अभी हल्के में लोगे ना, ज़िंदगी हल्की हो जाएगी धीरे धीरे। इनको हल्के मत लेना, सीरियस लेना। इसी तरीके के और क्वेश्चन करना, प्रैक्टिस कराऊंगा अभी आगे। चलो कह रहा a divisor is twenty time the coefficient and the fifteen time the remainder. If the coefficient is ten, हमें कोएफिशिएंट दिया है ten, what is the dividend? कह रहा divisor is twenty time of coefficient, जो डिवाइजर है वो ट्वेंटी टाइम है कोएफिशिएंट का, तो ये तो टेन है बच्चा, तो इसका ट्वेंटी टाइम हो गया, खत्म, दो सौ है इसका मतलब। और and fifteen time the remainder, यानी रिमाइंडर का पंद्रह गुना है। कौन? अरे यही जो आपका बना है। भाई साहब मामला फंसा दिया इसने, का है ये पंद्रह से पूरा पूरा डिवाइड नहीं होगा, डिवाइड नहीं होगा तो आर का मान दशमलव में आ जाएगा। तो हम इसको अपनी सुविधा के अनुसार बदल लेते हैं। हम पता है क्या करेंगे, इसको तीस बना लेंगे। देखो सवाल जो बना होगा एग्जाम में सुलझा हुआ होगा, उसमें आपको ऐसे बनाना नहीं पड़ेगा। चूंकि ये क्वेश्चन मैंने बनाया है पढ़ाने के पहले, तो संख्या बैठा नहीं पाया था, इसलिए वो बैठ नहीं रहा था, ठीक है। तो हम बीस की जगह क्या कर लेंगे, तीस कर लेंगे, आप सही है। तो यहाँ भी क्या कर लेंगे, तीस, ठीक है। अब यहाँ भी क्या हो जाएगा, तीस। अब पंद्रह दूना तीस, तो आर बराबर आ गया कितना, ट्वेंटी। Are कितना आ गया, ट्वेंटी। खत्म, देख लो, स्क्रीनशॉट ले लो, समझना आप बातों को। चलो तो ये कितना हो गया आपका, तीन सौ हो गया, ठीक है, बढ़िया। आओ शेषफल भी आ गया, सब आ गया, निकाल लो फिर। भाज्य बराबर भाजक यानी तीन सौ गुणे भागफल यानी दस धन शेषफल ट्वेंटी, ठीक है भैया। हम्म तो ये हो जाएगा आपका तीन हजार धन बीस, फाइनल में आपका आएगा तीन हजार बीस। हे भाई सुनो, इसको हम सिद्ध करके भी दिखाएंगे, अगर ये सही है तो ठीक है और गलत है तो यहीं इसको पटक के मारेंगे। अभी देखो कैसे। चलो ये हमारा क्या आ गया, भाज्य। कह रहा भाज्य ये है, भाजक ये है, शेषफल आना चाहिए अपने आप। हमें तो लग रहा है कहीं लोचा है कहाँ, देखो देखो सही करके दिखाता हूँ, आओ।
आप इसके उत्तर की जांच भी कर लेते हैं, पता नहीं सही है गलत है, वैसे सही है, आपको संतुष्टि करने के लिए देखो। चूंकि तीन हज़ार बीस आया है, क्या भाज्य आया है, और भाजक हमारा बना था तीन सौ, एक बार जाएगा, घटाओगे दो आएगा, फिर बच्चा क्या करोगे, ऊपर से जीरो उतार लोगे, अब इसमें भाग तो जाएगा नहीं, फिर एक जीरो बढ़ा के एक जीरो और उतार लोगे ना, एक जीरो और भी उतार लोगे अगर, तो यहाँ जीरो जाएगा बस, ट्वेंटी शेषफल आ जाएगा, तीन सौ दामा तीन हज़ार ट्वेंटी, सही तो है यार, बीस शेषफल आ तो गया, सही है। इस तरीके की आज की क्लास ख़त्म होती है। आपने सीखा फोर्टीन सवाल, ठीक है, कोई डाउट ना किसी को, परीक्षा में ऐसे सेम क्वेश्चन आते हैं, सेम, बढ़िया, चलिए ठीक है। तो एक क्वेश्चन नंबर रिपीट था इसलिए आपका तेरह हुआ, बाकी चौदह सवाल आज थे इसमें। एक इंपॉर्टेंट सूचना ये है कि अगर आप इस क्लास को कहीं डेमो के रूप में देख पा रहे हैं, कहीं भी किसी भी प्लेटफॉर्म पे, तो आप PVR study app download करके इसका फुल कोर्स ले सकते हैं, जिससे आप आराम से घर बैठे पढ़ पाएँ। और ये क्लास आपके पुलिस लेवल परीक्षाएं जितनी भी होती हैं, अगर आप SSC टेन प्लस टू भी दे रहे हो तो उसके लिए भी फ़ायदेमंद है, ठीक है। तो जितनी भी आपकी पुलिस लेवल के एग्जाम्स हैं सबके लिए इंपॉर्टेंट है, सिर्फ बैनर लगा पुलिस का बस, ठीक है। Thank you. तो जो बच्चा पूरा क्लास देख रहे होंगे, बातों को समझ रहे होंगे।